तो आज की सेशन से आप लोग का एक कह सकते हैं कि नई स्रीज है और वाज 2021 में देखें कितने वीडियो एपिसोड हो सकते हैं इसके यह अपने आप में अलग इसलिए है क्योंकि इसमें एक ही सेशन में पर्टिकुलर पूरा सब्जेक कम्प्लेट होगा आपका ठीक है जैसे आज पहली स्रीज है पहला वीडियो है तो उद्गाटा नौराइस का भारत के भगोल से और भारत के भगोल से इसलिए क्योंकि जोग्रोफी के बिना आगे के सब्जेक अधूरे हो जाते हैं तो सुरुवात पहले भारत का भगोल फिर विश्व का भूगल फिर इसके बाद प्राचीन भारत या फिर एक काम ये कर सकते हैं इतिहास में कि पूरा सब्जेक्ट एक साथ लब की पूरा प्राचीन मद्यकाली नाधुनिक कि आपको एक एक चीजे दिखेंगी क्लास लंबी होगी ये दो घंटे धाई गंटे की क्लास नहीं है ये क्लास आपकी लगबग दस से बारा घंटे की क्लास जाएगी यहां तक इस्टिमेटेड हम लेकर के चल रहे हैं इससे जादा ना हो कमी में समराइज हो जाए तो जादा बेटर है तो मेरा विचार यह है कि चीजे आपके दिमाग में सारी याद होती चली जाएगी इस बारा घंटे की अवदी में एक तो बारा घंटे की क्लास कोई देखता नहीं है है यह आम तोर पर हमारी संकल्पना बनी हुई लेकिन हो सकता इस संकल्पना को आज से हम तोड़ दे इसमें दोनों के लिए एक टास्क है मेरे लिए टास्क है कि मैं बारा घंटे तक खड़े हो करके आपको पेटिकुलर सब्जेक को आप तक संप्रेशित करके जाओं और मेरी छमता प्लस आपकी छमता ठीकsoft है तो आम तोर पर होतागिया है जो बहुत लमबी क्लासत होती तो तरीका यह करते है कि क्लास Murge करके बनाया जाता है ठीक है, पॉसिवल होता तो ये काम मैं भी कर सकता था, लेकिन ये कहीं न कहीं पे मेरे ख्याल से नैतिक नहीं है, एक सिक्षक के तौर पे मुझे आप लोगों को इंस्पायर करना है, तो फिर बहतर यही बनता है कि मैं भी उसी फॉर्मेट में रहूं, जिस फॉर्मेट में आ पढ़ातर पढ़ा के जाओ, तब बात बराबर के होगी, आपको भी मज़ा आएगा, आपको भी पढ़ने में समझ में आएगा, ठिक, पहले चीज़ तो ये, तो इस सिरीज का नाम है इंटायर वीडियो, इंटायर मतलब संपूर्ण, एक ही सेशन, एक ही क्लास में सब फॉर्मेट इसलिए बेटर है ये, क्योंकि इसमें सारी चीज़ दिखेंगे आपको, मास्टर वीडियो में बोर्ड नहीं दिखाई देता, मेरी आवास सुनाई देती और दो घंटे में आप एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं, यहाँ पे हर चीज़ दिखे हैं तो आपको यह लए कि यह सब्जेक्ट आपका हो चुका है, आपको याद हो चुके हैं, फैक्ट तथे, तो आज फैक्ट का, तथ्यों का, कॉंसेप्ट का अमबार आने वाला है, एक एक विसेवस्तू आपके दिमाग में छपती चली जाएगी, यह प्रयास भी रहेगा इसके बाद 200 पढ़ाऊंगा, पहले इंडिया, फिर 200, फिजिकल जोगरोफी देखो अलग टॉपिक है, फिजिकल जोगरोफी को यहाँ पर हम नहीं लेंगे, फिजिकल जोगरोफी एक अलग वीडियो आएगा, लेकिन यहाँ पर जहाँ पर मुझे जुरुत पढ़ेगी कि भारत को समझाने में फिजिकल जोगरोफी का एक महत्पूर्ण योगदान है, वहाँ पर मैं फिजिकल जोगरोफी भी लोगा, ठीक है, तो हम देखने क्या वाले हैं, पहले तो समपूर्ण भारत के भुगोल के अंतरगत, लोकेशन, दो चीजे देखना है, प्राक्तिक और कृतिम, यानि की राजनितिक पोलिटिकल मानचित्र को समझेंगे, और साथ साथ फिजिकल मानचित्र को समझेंगे, और फिर भारत में जितनी भी महत्यपूर्ण सनरशना है, यहाँ पर, सनरशना है, प्राक्तिक सनरशना है, और कृतिम सनरशना है, मानुनिर्मिस सनरशना ह थीक है उन दोनों को समझने का प्रयास करना है बस यहीं पूरा का पूरा हमारा शेशन रहेगा ठीक उसके पीछे के कारण को जानेगे तो थोड़ा बहुत फिजिकल जोग्रोफी को समझ पाएंगे तो यह पार्टिकुलर हमारा टास्क है आज के शेशन का ठिक तो इस टास की और बढ़ेंगे पहले चीज तो यह हमारा प्रयास रहेगा दूसरा प्रयास मेरा यह रहेगा कि देखो क्लास तो लंबी है बीच में आप लोगों को थोड़ा सा यह ध्यान रखना होगा तो कि अभी हम सुरुआत कर रहे हैं सुरु कि आपको वहां पर मज़ा आता रहें चीजे सीखते चले जाएं और दूसरा एक संकल्प लेते हैं सुरुआत में ही कि कुछ सीख के जाना है आज आज आप बहुत बड़ा सीखने वाले हो तो बारा गंटे दिये जा सकते हैं इससे ज्यादा मैं नहीं लूँगा इससे कम प करती बढ़ाऊंगा फर्ष्ट गेर से सुरू करेंगे और पांचवें छट्वें गेर तक जाएंगे ठीक है बाद में मैं स्पीड बहुत तेजी से स्पीड भी लोगा लेकिन सुरुआत मैं स्पीड में नहीं लोगा ठीक तो चलते हैं पहला यह स्रीज है पहला वीडियो ह है तो बेरा भी प्रयास रहेगा कि सबसे बहतर शुरुआत अच्छी होनी चाहिए प्रारंब अच्छा होता है तो फिर इसके बाद चीजें बहतर होती चली जाती ठीक चलिए सुरू करते हैं कि यह आपका वैसे अर्थ है गूगल अर्थ है तो इसका प्रयोग बीच- यह प्रयद्ट्व theo याए था लेकिन 2020 के इसाब से तो नया मान चित्राप का चुका है मान चित्र से पहले राजणितिक देखते हैं राजनितिक के बाद फिर हम लोग एक बार प्राक्तिक देखेंगे और इसके बाद फिर आपका विष्यवस्त में प्रवेश्थ कर जाएं तो यह आपका नविंतम पूरा मांचेत्र है ठिक यह किसने बनाया है कि संविधान ने संविधान के भाग एक ने बनाया है यह जितने भी राज्य हैं इन सभी राज्यों को भारतिय संविधान के अनुसूची एक में सूचित किया गया है ठिक और भाग एक में इनको बनाने क पूरा तरीका दिया गया यह प्रकति नहीं बनाया प्रकति नहीं बनाया प्रकति ने उच्चावच बनाये हुए है ना कहीं पर परवत बना दिया कहीं पर कहीं पर पठार बना दिया कहीं पर मैदान बना दिया कहीं पर नदिया है कहीं पर जीले है तो प्रकति की देन है कहीं पर पश्मी घाट है पूर्वी घाट हो प्रकिती की देन है यह लेकिन जो अंदर आप निवास कर रहे हैं जहां रहे हैं यह जो आपकी भोगोलिक पहचान है वो कृतिम तरीके से बिक्सित हुई है ठीक है तो आपको सायद यह चीजें बहुत क्लियर्टी के साथ एक बार दे 2019 को यह बिल पूरी तरीके से क्या हो गया लागू हो गया लद्दाग डिश्टिक बना दिया गया दोनों यूटी बना दिये गया पहले एक राज्य होते थे अब क्या हो गए यह यूटी हो गया ठीक है दोनों यूनियन ट्रेक्ट्री में बदल दिये गए अब इसको लेकर अधिकत है प्राधिकृत है यही आपका पी आई बी में भी प्रेस रिलीज किया गया था ठीक है तो यह ध्यान रखना है यह जो राज्ज है इसका नाम लद्दाक है यह जो केंसासित राज्ज है इसका नाम लद्दाक है ना कि ले यह ध्यान रखना ठीक है यहां पे आपका एक लद्दाखे रिया है, इसकी राध्धानी ले है, और यहीं पर कारगिल है, तीन चीजे भर हैं यहां पर कारगिल, तो जितना भी पाक अधिक्रित कश्मीर था, यह गिलगिट बालिश्टान वाला है, यह पूरा हिस्सा किसके पास है, लद्दाख के पास, ठीक, दूसरा पूरा मिला करके जंबू कासमीर, जिसकी राध्धानी आपकी स्रीनगर और जंबू है, दो राध्धानी इसके अभी भी हैं, तो यह भी एक यूटी हो गया, यह भी एक यूटी हो गया, दोनों में गवर्नर सासन हो गया, लेटिनेंट गवर्नर के द्वारा, राष्ट्प देखिए दोनों मिलके एक हो गए दमन द्यूब एंड दादरा नगर हवे लिए पूरा एक बना दिया गया केंसासित प्रदेश पहले अलग-अलग होते थे ठीक है और इनकी राजधानी जो है वो दमन बना दी गई है ठीक तो यह भी द्यान रखना आपको यह दोनों अलग- संक्या कितनी हो गई आठ यह को क्लियर होना चाहिए बहुत बेसिक बात है बच्पन में हम लोग देखते हैं अभी ज्यादा इतना सोचने की जुरूत नहीं है तो यह आपका कृति में एक बार राज राध्धानी और एक बार मैं आपको सारे स्टेट क्रम से पढ़ा देता यह आपका नौर्थ इंडिया है इसको अलग इंटिटी में बांट दो यह आपका नौर्थ इस एन्डिया है यह आपका पश्मी भारत है यह आपका साउथ इंडिया है ठिक इसको साउथ बाढ़ दो यह आपका पूर्वी भारत है और यह आपका सिंट्रल है केंद्र में ठिक तो हमने इसको और यह आपका पश्यम है पूरा गुजरात महराश्ट्रा यह पूरा हिंसा को पश्यम तो यह आपका वेश्ट है यह आप आपका साउथ है यह आपका इस्ट है और यह आपका नौर्थ इस्ट है पांच भागों में हमने भारत को बांड़ दिया ठेक मोटा-मोटा इस इतनी छहत्री परसिदे भी है चेत्री परस्त बनाई गई है ना कि यह आप पढ़ेंगे बहाग एक में मैंने पढ़ाया पॉलिटी में तो अब देखे एक एक करके देखते हैं उपर से चलते हैं सबसे उपर आपका है यूनियन ड्रेटरी लग्दाक इसकी राद्धानी क्या है ले उल्टा मत कर दीजेगा बहुत साथ लोग ले बोलते हैं तो ले राद्धानी है लग्दाक यूनियन ड्रेटरी का नाम है यूटी का नाम है ठीक जम्बू कास्मीर राद्धानी आपकी जम्बू है इसके जस्ट नीचे हिमाचल प्रदेश पढ़ता है आप हम जो देखेंगे जो नीचे उतरेंगे अच्छांसी विस्तार की हिसाब से उतरेंगे जिसका अच्छांस पहले पड़ेगा उसको ले करके आएगे इमाचल प्रदेश राद्धानी दो है इसकी एक सिम्ला है दूसरी धर्मशाला है धर्मशाला को भी इसकी राद्धानी गोसित किया गए ये भी ध्यान रखिएग ठिक सिम्ला और धर्मशाला तो आम तोर पर जो अफीशिली वर्क हैं सारे सिम्ला से हो रहा है ठिक इसके बाद आपका पंजाब है पंजाब और हरियाना इन दोनों की साजह राजधानी है चंडिगर ठिक बिलकुल बेशिक है जानते हैं आप लोग भारत की राजधानी भी यहाँ पे दो राजधानी गीरी हुई है एक उत्तर प्रदेश दूसरा हरियाना दो ही राजधानी यह ध्यान रखियेगा कई बार इसमें भी कंफ्यूजन होता है बहुत सारे लोग राजधान भी समझ लेते हैं तो राजधान नहीं है इसमें हरियाना और उत्तर इरिया एक है लुटियंस दिली जिसे बोलते हैं वही है नई दिली जिसमें राजी उचाओक है जो आपका सेंटरल सेकेर्टेट केंद्री सचिवाल है यह पूरा हिंसा जहां पर पार्लेमेंट हाओस यह नई दिली ना कि आप जाएंगे मुखरजी नगर मुखरजी नगर नह है यह दियान रखना भारत की राध्धानी अधैडली एरिया है डेली उसके राद्धानी नए दिल्यार आपका है यह आगे वड़ते हैं यह आपका राजिस्थान है राइस्थान की राध्धानी जैपूर, गुजरात की राध्धानी गांधी नगर, ठीक, इसके नीचे आएंगे महाराष्ट, महाराष्ट की राध्धानी, मुंबई एक और है इसमें, दूसरी राध्धानी है नागपूर, ठीक, यह भी दोनों याद रखनी है, जैसे कि हिमा और धरमशाले करता है क। गonजी तो पिर कहां पर कौन सा नदी है तलाव है पहाड़ पर wants pictured कि बाद में देखने तो पहले एक बार हम कृतिम भी भाजन देख लेते हैं इसी के अधार पर हमने चिन्नित किया है जो भी आप देखेंगे तो हर जगे पर फिर यह होता है कि भाई केटु गार्डवी नाश्चिन कहां पर है अब बदल गया भूगल बहुत साई चीज़े तो आपका लद्दाक में पड़ेगा पहले हम जम् कि पर्टिकुलर हम लोकेशन जाने है ठीक है तो यहाँ पर पणजी है आपका इसके बाद आपका आता है करनाटका करनाटका की रध्धानी बंगलूरू है ठीक इसके बाद आपकी जो पांड़ी चेरी है पुदू चेरी चार राज्य है टोटल ठीक है और तीन माफ जो कि तीन राज्यों में छितराय हुए है पुदू चेरी में चार जिले है चार जिले तीन राज्यों में छितराय हुए है तीन राज्य कौन कौन से है पहला है आपका केरला केरला में है माहे ये भी पुदू चेरी का ही एक राज्य है पुदू चेरी जो है फ्रांसीसी ब तो इसका एक तो है माहे आपका केरला में पढ़ता है लेकिन इसके चार और है एक तो पुदुचेरी खुद भी है ठिक यह आपका तमिल नाडु में पढ़ती है कराईकल यह भी पुदुचेरी का ही हिंसा है यह भी आपका तमिल नाडु में पढ़ता है तो दो तमिल कराई कर ठीक इसके बाद यह आपका है आंद्रप्रदेश रिजब में यनम यनम आपका पुदुचेरी पर ठीक तो चार हो गएं माहे आपका केरल में चार जिले तीन राज्यों में छितराए हुए है केरल तमिलनाडू और अंद्र प्रदेश तो यदि आप इसको clockwise देख लें तो clockwise पूछेगा तो clockwise में गड़बा इंटी clockwise तो दोनों याद रखना है देखो यहां जी यह नहीं है कि आपको चार पता चल गए clockwise में सबसे पहले है यनम ठीक है जो याद करने वाल जो question यहां फसाएगा वो जरूरी है यनम ठीक यनम के पुदूचेरी यदि हम clockwise देख हैं पुदूचेरी इसके बाद तीसे नंबर पे हैं आपका कराईकल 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 और यह आपका कहां पे हैं के रल पे बहुत इजी है याद रखेगा कुश्चन इस तरीके से पूछ सकता है और पूछा भी एक बार तो इसलिए आपको यह पता हूं जी राददानीन की पुदुचेरी हैं ठीक यहां पे भी है चुकि आपको पता होगा कि दो ही केंसासित प् मंद्र पंडल का भी कॉंसेप्ट किया गया है तीनों जगाओं पे जंबू काश्मीर दिल्ली और पुदुचेरी ठीक है तो तीसरा आपका पुदुचेरी अभी यहां पे सायद मेरे ख्याल से किरन बेदी हैं पुदुचेरी में हाँ ठीक है तो केरला हो गया आपका इसके राध्धानी आपकी चन नहीं बहुत बेसिक है आंध्प्रदेश यह देखो 2014 में दोनों बने 2014 में आंध्प्रदेश का पुनरगठन किया गया दो राज्य बनाए गए तिलंगाना और आंध्प्रदेश का इसकी राध्धानी को लेकर के बहुत सारे अभी भी आप लोग को को समझ नहीं है बहुत सालोग बीजयवारा कहते है किसकी राध्धानी बीजयवारा है बहुत साथ लोग कहते हैं कि अमदा बनाईप्ती अमरवति और लिए और इस को नहैं बहुत फेमस प्लेस है तो इसी को राध्धानी में परिवर्तित कर दिया गया है तो आंध्र प्रदेश की राध्धानी जो है विजय वाड़ा के अंदर एक अमरावती सहर है तो इसलिए वाड़ा डिस्ट्रिक है ठीक है तो अमरावती को भी डेवलब किया जा रहा है तो इस धीरे-धीरे आपका अमरावती को डिबलब की जा रहा है जैसे डिबलब हो जाएगी अमरावती करती जाएगी इसकी राध्धानी August 24 तक में हो जाए ठीकर तो गुम्रावुती आपकी और इसकी तिलंगाना की हैधराबार तिक इसके बाद नेक्स्ट सेपका ओडिशा भूनेश्वर ओडिशा के बगल पर ही लगा हुआ है च्षतिसगर ठिक है इसकी राध्धानी रायपूर है ठिक इसके बाद आपका पड़ता है वेश्ट बंगाल पा जरती है तो राची जो है करक्रेखा में अवस्तित है अगे बाद में चर्चा करेंगे इसके बाद जो है हमावर उपर जाये तो यह हो गए आपका यहां तक सिमठ गया अब यहीं से हम पहले एक बार पूरे इस धर के भारत को हैं फिर इस भारत बाद में जाते हैं यह आपका नौर्फ-ईश्ट इंडिया है बिहार है बिहार की राधधानी पतना उत्तर प्रदेश अपना राधधानी लख्नौ मध्व प्रदेश राधधानी भोपाल तो यह आपका इतना भारत नहीं पट गया पूरा का पूरा अब इधर आ जाओ यहां पे आपका सेवन प्लस वर्न का कॉंसेप्ट है सिक्किम एक है और सेवन सिस्टर है ठीक है आठ राज हैं आपके नौर्थ इस्ट में ठीक सुरुवात करते हैं यहां से सिक्किम से राध्धानी गंगटोख है बारत का पहला राज जहां पूरी तरीके से जैविक खेती होती है ठीक है यहां पे यह पूरा आपका 32 किलोमेटर का एक चिकन निक कॉरिडोर बोलते यहां से भी आप देखेंगे तो यह पूरा हिस्सा दारजलिंग वाला हिस्सा यहां भी अंतराष्टी सीमा है बहुत कम हिस्टा है और इधर यह ट्राइजेक्शन है यहां पे आपका चाइना बाडर लगती है इधर भूटान की बाड़ डोगलाम वाला हिस्सा यहां से ही नेक है तो बहुत छोटा हिस्सा है कोरिडोर यदि चाइना की चाल यही है कि आने वाले समय में इसको अलग करें प्रिथक करें भारत को तो यह बड़ा मुश्किल है क्योंकि नीचे बांगलादेस की बाड़ है देखो यहां पे चाइना भूटान इधर नेपाल इधर बां मड़ीपूर राध्धानी इंफाल तो इस पर हम लोग थोड़ा सा ज्यादा मतलब ऐसा नहीं होना कंफ्यूज नहीं होना इसमें राध्धानियों को क्योंकि इधर की राध्धानिया आपको हो सकता बोल भी गई हो गड़बड आप कहां पर होते हो मिजोरम मड़ीपूर औ नागलेंड में नागलेंड तब भी कोहिमा याद रह जाती पर इंफाल और आईजोल इन दोनों को ले करके थोड़ा सा दिक्कत होती है तो मिजोरम की राध्धानी है आईजोल यह ध्यान रखना है मिजोरम की आईजोल मड़ीपूर की इंफाल मड़ीपूर इंफाल और मि मिघाले मिघाले की राध्धानी है सी लॉग ठिक बेसिक आपका पूरा का पूरा जितना भी मान चित्र है आशम है आपका आशम की देश्पॉर्ट आठ प्लस यहां पर आठ राज्ज हो गए आपके ठीक है बाकी हमने यहां पर देख लिए 20 राज ती आपका बेसिक है अब जो भी हम पढ़ना है हमें जो भी देखना है बात यहां तक नहीं जाती है और आगे जाए एक आपका यहां पर है ठीक है बंगाल की खाड़ी पर है अंडमान निकोबार द्यूप समों इसकी राध्धानी पोल्ट बलेयर है और एक आपका यहां पर है इसकी राध्धानी क् सब्सक्राइब यह बहुत बेसिक है मैं नहीं चाहिता यह चीज आपको याद करानी चाहिए लेकिन फिर भी एक बार देखने में कोई बुराई नहीं सुरुवात यहीं से करते हैं ठीक है ना आगे बढ़े हैं नेक्स्ट इस्टिप चलें तो यह तो हो गया राजनितिक में ब्रस and 53 विश्तार दिए गया है मैं पहले आपको देख लेता हूँ किसमों नहीं है यह वह अ आको अथि युए क्री य क्रित्म देख लेते हैं कि कैसे प्राक्तिक विभाजन देख लेते हैं ये है प्राकितिक विभाजád और несколько तो जो आपने देखा ये हमारे भारती सम्मिधान ने बनाया था अब ये प्रकती ने दिया है प्राकति कि इस तरीके से भारत कुछ दिखता है सेटलाइट्स के मौद्यम से आप देखें हैं तो हमारी भारत भूमी कुछ इस तरीके से दिखती है अब क्या क्या आपको यहां पर दिखेंगी संरचना है सबसे पहले यह वाला हिस्सा देख रहे हैं पूरी तरीके से बर्ब से ढखा हुआ हिस्सा आपको दिख रहा है उपर ज्यादा नहीं जाना है क्योंकि उधर चाइना चालू हो जाता है हम इतने तक ही सीमित रहेंगे थोड़ा बहुत हिस्सा तो यह आपका सबसे पहले क्या है पर्वतिय चेत्र हम देखने को पाते है सबसे पहला है पर्वतिय चेत्र उच्चा वच की द्रिष्टी से हम देख रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर्वती चेत्र यह पूरा पर्वत है हिमाले पर्वस रेडी है यह तो पहली सरशना हम भारत में पाते हैं हिमाले पर्वस रेडी की ठिक दूसरी सनरशना आप देखेंगे पहले नमबर पे आपका हिमाला है दूसरे नमबर पे आपको ये पूरा का पूरा ये हिस्सा ये पूरा का पूरा हिस्सा है आप देख रहे हैं नदिया ही नदिया है ये हिस्से में भी नदिया है लेकिन ये पाकिस्तान के पाश है बट ये हिस्सा आप देखेंगे तो ये पूरा नदिया बहुल छेत्र है पूरा नदी ही नदी आपको दिखेंगे ये पूरे छेत्र में नदी ही नदी दिखेंगे आपको तो ये पूरा मैदानी छेत्र है दूसरी सनरशना आपकी मैदान है नदियों के द्वारा लाए गई जो दान ही है लेकिन रेतीला है तो यह आपका मरुस्थली अच्छेत्र है मरुस्थल है यहां पर वर्सा का भाव है मरुस्थली अच्छेत्र है यहां पर परवस्थ रेड़ी भी पाई जाती है भारत की सबसे प्राचीन तब परवस्थ रेड़ी है आरावली ठीक है तो हिमाले क है यह अभी बना है इधर कहें सभी अभी बना यह भी नभीवा यह न्यंहें लेकिन जो नीचे का हिस्था यह यह अभी का नहीं है यह पैंज्या के साथ लगा हुआ था जही जब मaronika स्पावन होना चलो है कला है तो यह इससा जो है अब प्रिंगुलर से पहले ससमझते हें प्रिंगुलर से पर weld से यहां पर भी अब देखे तीन तरफ से सागर टट है तो वह छेत्र को हम प्रायद्यूप एक जहां पे चारो तरफ सागर नहीं चारो तरफ से सागरjem हों एक तुप जल है लिए वेशन थालबों में जहां पर तीन तरफ से समुद्र छेत्र में जिस समुद्र छेत्र में तीन तरफ से भूमी हो उसे बोलते हैं खाड़ी ठीक है ऐसा समुद्र छेत्र ऐसा यह समुद्र छेत्र है इसमें तीन तरफ से इस्थल भाग हो तो उसे क्या बोलते हैं खाड़ी ठीक दोनों चीज़ों को ध्य दोनों अलग अलग है इधर देखेंगे तो यहां पर जितनी भी खाडियां यहां पर गल्फ सब्द प्रयोग करते हैं यहां पर बे बंगाल यूज करते हैं तो बे मतलब जहां बड़ी जलरासी है और गल्फ मतलब जहां छोटी जलरासी दोनों चीजों को देख लेना है जलर तरफ से जमीन को घेरा है तो द्यूब बन गया तीन तरफ से घेरा तो प्राइद्यूब बन गया और यहां पर आपका ठीक है यदि भूमी ने चारो तरफ से किसी जल को घुम गेर लिया तो क्या बन जाएगा सागर बन जाएगा जील बन जाएगा दो चीज बहुत आसान असान चीजें इसमें जांधा कुछ जो नाम दिये है तो यह उपी भारत है जिसको तीन तरप से समुदृ के द्वारा गीड़ा गया है एक तरप आपका। पूरा हिंद महाशाङर है थिक पूरे हिंद महाशागर को हमने कई नामों तिक है चुकि इस हिस्से को हिंद महास अगर के इस हिस्से को तीन तरफ से इस थल ने गेर लिया तो इसका नाम हमने बेअप बंगाल दे दिया लेकिन है यह भी आपका हिंद महास आगर ठीक भारत के भूमी के नाम से इसका नाम हिंद पड़ा है देखो वायू पुराण में वायू पुराण में भारत का नाम जो मिलता है वो भारत वर्स मिलता है ठीक है भारत के नाम को लेकर के भी एक पूरा पर्टिकुलर एतिहासिक विकास है अलग अलग नाम है भारत का तो वायू पुराण में भारत वर्स सब्द का नाम प्रयोग करते हैं लेकिन बाद में कह आती है राजदुश्यंत के बेटे भरत के नाम से तो वहां से भारत सब्दी निकल के आता है इसके नाम बहुत अलग अलग है अपने देश के देखेंगे तो बहुत पर्टिकुलर नाम है तो भरत आता है राजदुश्यंत और शकुंतला की संतान थी राजबरत उनी के नाम इसका नाम भारत का डिया लेकिन पर्टिकुलर इसके नाम और भी है जैसे एक नाम आर्या वर्त आप लोग सुनते हैं आर्य कौन थे सिंदुगाटी सब्विता के बाद एक जंजाती का भारत में प्रवेश हुआ ऐसा कहा जाता है कि ये लोग इरान वाले छेत्र से या फिर भारत में प्रवेश किये बहुत साई लोग यह भी मानते हैं कि आर्य भारती ही थे भारत में ही रहते थे इसको लेकर बिभी मत्य मैं यहां पर डिसकस नहीं करूंगा यह इतिहास के भी सवस्त हुए तो आर्या वर्त भी भारत का नाम है जहां पर आर्यों का निमास हो तो भी एक नाम आता है तो भारत वर्स भारत आर्या वर्त और नाम आते हैं भारत के जैसे कि जब यहां पर अर्भी यात्री आना प्रारम हुए तो अर्भी यात्रियों ने चुकि यहां पर इंडस नदी है सिंदू नदी है तो सिंदू को उने किस नाम से प्रयोग किया साको ह का नाम तो हिंदू प्रयोग किया अब यहां पर रहने वाले जितने निवासी थे सब को हिंदू बोला तो हिंदू बोला तो हिंदू रहने हिंदू के रहने का इस्थान हिंदूस्तान तो इसका नाम बात में हिंदूस्तान भी पड़ गया ठीक है तो हिंदूस्तान सब्द आ भारत और इंडिया एक ही सब्द है ठीक है जो राज्यों का संग होगा तो भारती सम्मिधान में इंडिया और भारत दोनों नाम मिलते हैं ठीक है तो अलग-अलग कारण है अलग-अलग कारणों से अलग-अलग इसका नाम है यह महत्यपूर इतना नहीं है लेकिन आगे इहां पर देखे बहुत सारी परुफत स्रेडी यहां पर आपकी देख रहे हैं यह इोन यह आपकी नदी है नर्वधा और यह आपकी तापी तो यहां पर एक आपकी पर्वस्रेडी है जिसका नाम है सथपुड़ा ठीक है सत्थ पूरा और इसके ऊपर है विंध्यान चल यह पूरा जो है आपका विंध्या चल इसमें बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं दिखाए गया मैं आगे अभी आपको दिखाऊंगा तो यह है आपकी विंध्यान चल परवस्त रेड़ी ठीक है इसमें कई सारी पहाडिय यह लगता है कि परवत है तो लगने लगा जैसे बीर आप बैठें तो जिस हिंस्से में मैं हूँ आप लोग वैठें आप मेरों ही समय नीजे धै तो मैं मुझे लएगा कि आप लोग पहाड़ में बैठें अना तो आब हाश है और कुछ नहीं है इसके बार माूंटेन नही आपको एक टट यह मिला प्राइदी उप में प्राइदी उपने दो टट बना एक टट यह चुकी है हिस्सा नुकीला तो तीसरा टट बनी नहीं सकता था तो यह इसको बोलते हैं पश्मी घाट अब दो चीजे ध्यान रखना है याप दो चीजे अभी आप समझे यह पश्मी घाट है यहां पर बहुत सारी परवस्त रेडिया है ठीक इसके आगे यह वाला हिस्सा मैं इसको एक बार ब्लैक कर देता हूं जो बिल्कुल समूर्ट टट से लगा हुआ है यह इधर का हिस्सा बिल्कुल यह पश्मी टट टटिये मैदान है यहां पर बहुत सारी नदियां पिर भी लेते हैं यह आपका यहां पे देखेंगे तो यह पूरा complete आपका पूर्वी घाठ है जैसे पश्मी घाठ यहां पर भी बहुत सारी परवर्षरी यह इने भी देखेंगे लेकिन इसका जो यह टट वाला चेत्र है टटी यहां पर बहुत सारी नदिया है जो बंगाल की खाड़ी में जल गिराती है इनके द्वारा एक मैदान का निर्माण किया इसको बोलते हैं पूर्वी टटी मैदान तो दूनों अलग अलग चीज़ है और पूर्वी घाट अलग है पश्च्वी घाट अलग है यह भी आपको समझना चाहिए थीक है है तो हमने पहले देख लिया अभी पहले एक हमने देखा कि हैं पर्वति रह फिर मैदानी च्छेत्र है फिर यहां पर छेत्र रेटीला च्छेत्र भी मैदान ही लेकिन रेट जो है वो पवन के साथ हो एक मैदान में नहीं रहती कभी तीले में बदल जाती है कभी तो वह देखेंगे इसके अलावा और भी देखिए प्रकति के इससाब से और इसको बाड़ सकते यह आपका पठार ही यह चेतर, यहाँ पर बहुत सरे पठार है, यहाँ पर आपका एक मालवा का पठार है, यहाँ पर आपका एक छोटा नागपूर का पठार है, यहाँ पर जारकंड वाला है, छोटा नागपूर का पठार है, यहाँ पर दक्कन का पठार है, दक्कन के पठ तो टटी यह मैदान है टटो को भी कई नाम से जाना जाता है हम अभी टटो के नाम देखेंगे यहां पर है तो काठियावाइट के नाम से जानते हैं फिर इसको कुंकर टट के नाम से जानते हैं फिर इसको मालाबार टट के नाम से जानते हैं इधर कोरोमंडल टट है फिर तो तट्टो के नाम भी हम लोग करम से देखें बहुत असान है कुछ नहीं है तो यह आपका प्राकतिक भी भाण लिए दिवारत में देखने को मिलती है यह जिसे जल लासियां है बहुत जलरासियां है तो हम नदी तंत्र देखेंगे नदियों को पढ़ेंगे ठीक उच्चावच के हिसाब से हम एक बार परवत मैदान और पठारों को पढ़ेंगे ठीक है जितनी भी परवत स्रेडिया पश्मी घाट की पूर्वी घाट की मध्ध की पठारी चेत्री के सारी प्रियास करूंगा कि सब हो जाए तो यह आपका प्राक्तिक मानचित्र है एक हो गया कृतिम मानचित्र जो पॉलिटिकल था अब होता क्या है आम तोर पर जो कुछे जाते हैं दोनों को मिक्स करके पूछे जाते हैं पूछेगा प्राक्तिक सनरशना का नाम लेकिन पता टो लोकेशन और उसको मिक्स कर दिया गया है वह laquelle जानना जरूरी है जब तक दोनों की जनक नहीं होगी आप को those नहीं कर पाएंगगे आपके जितने भी प्रस्षनी प्र हैं प्राकतिक और कृतिम और यूनिवर्स फिर उसके बाद हम चीजों पर आए तो वह अलग प्लास है उसको हम अलग सेशन पर देखेंगे यहां पर मैं ट्रूली आपको किवल इंडियन जोगरोफी पढ़ाने वाला हूं और कुछ ने इसके अत्रिक तेदिया आपको सोच के बैठे हो तो आप निरास नॉर्मली जो कोश्चन जादातर बनते हैं पहले इसका प्रयास करेंगे और इसके अंतरगत अवस्थिती विस्तार यह सारी चीज़े जो हैं बेसिक एक एक चीज़े करके अब हम लोग चलेंगे चलिए शुरू करते हैं अब यहां से आपका सेशन प्रॉपर शुरू होता अब ही तक तो हमें एक प्रॉपर इंट्रोरेक्शन देख रहे थे भारत का यहां से सुरूवात करते हैं अब यहां से आपको कुछ चीज़े लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो समझना चाहो तो समझ भी सकते हो बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है हर एक चीज को समझते चल ठीक याद करते हुए आपको यहां से निकलना है कि अधिक दिख रहा है ठीक इसमें कई सारी चीजे हैं जो समली थे इस पूरे मानचित्र में सभी चीज़ों को देखने का प्रयास करेंगे हैं अब अस्तिती विस्तार के अंतरकर दो चीज़े होती हैं दो चीज़े समझना हैं दरसल जो भूगर्व बेता है या भूगोल बैग्यानिक है उनके द्वारा अवस्थिती को समझने का सबसे आसान तरीका बनाए गया है लेटिटिटूड और लॉंगिटिटूड ठीक है अच्छांस और देसांतर अच्छांस और देसांतर यह आपका जीरो डिगरी अच्छांस है यह आपका जीरो डिगरी देसांतर है मैंने ऐसा प्रयास किया है कि दोनों ठीक है तो इस आधार पे प्रत्वी चार भागों में बन जाती है आपकी ठीक है गोलार्द आपने क्वाडिनेट यह पढ़ी हो तो क्वाडिनेट में पहला चतुर्थांस है चार चतुर्थांस इसमें एक दो तीन चार यह दूसरा चतुर्थांस है यह तीसरा चतुर्थांस है यह चौथा अच्छत उठान से यह मूल बिंदू होता है क्वाडिनोट में आप देखते हैं जीरो जीरो इसका जो है ना तो यहां पर प्रतिभी जो है यदि आप देखें तो पहले सबसे पहले हम यदि सबसे पहले केवल हम अच्छान से रेखा को खीषते हैं वूमद्य रेखा को खीषते हैं एक लाइन यहां से ड्रॉ करते हैं जीरो डिगरी विस्वत रेखा को तो दो भागों में बट गई उत्तर और दच्छड में यानि की नौर्थ यह है साउथ यह है ठिक यदि हम इसको चार भागों में लत रहे हैं आपका पश्चिम हो गया यह आपका पूर्व हो गया कुछ नहीं इसमें तो अभी इसको इसमें बढ़ देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या Lecations होगी यह आपका गोलार्थ है इस गोलार्थ का नाम क्या देंगे इस जगह का यह आपका चुकिए इधर पूरब है और इधर उत्तर पूरब हो गया ठीक है इसका नाम क्या होगा यह उत्तर है और इधर पश्यम है यह उत्तर पश्यम हो गया इधर की बात करें नीचे आ वहां तो ल οπο कहा पूराव हो जाएगा ठीक है और यह वाल हिससे को देख लेंगे तो है आपका हो जाएगा दच्छन पस्य wes큼 चार गोला रभारत आपको यहां पे अवस्थी था का पर वस्तित है उत्त्री गोलार्त में और पूर वी गोलार्स यह अब आपको याद हो जाना चाहिए ठहिक है भारत हमारा कहां पर अवस्तित आ है उत्तरि आवां पूर्वी गोलारतं भीकुल दिमाग में बैठा लेना इसको बहुत आसाने वहां पी इसे बहुत जग्रस आपको तनाव नहीं लेना है ठीक है तो भारत हमारा अवस्तित है उत्तर पूर्वी गोलार्थ पे ठीक आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पहली अवस्तिती आपको यह समझनी आवस्तिती और विस्तार्मी की प्रत्वी में कहां अवस्तित है प्रत्वी में कहां लोकेटेड है ठीक है तो प्रत्वी इसकी लोकेशन अब प्रत्वी एक बार खोली लेते हैं यह आपकी अर्थ यह आपकी लोकेशन ठीक है अब इसको ठीक है इसको कुछ हैसे बाट देते हैं यह यह आपका जीरो डिग्री कुछ यहां से जाता है ठीक और चुकि मैं इधर कर नहीं दिखा सकता क्योंकि लंदन से जाता आपका जीरो डिग्री तो लंदन आपका यह पूरा गल्फ वाला हिस्सा है तो यूरोप और गयरा मालो यह वाला हिस्सा यह भी गलत ही है ठीक है तो ज्यादा नहीं इसको दिमाग लगाते हैं यह आपका उत्तर हो गया और यह आपका पूराब हो गया यह वाला हिस्सा आपका उत्तर पूराब हो गया नीचे का यह गोलार्द आपको पता होना चाहिए गोलाद भी पूसता है तो हम उत्तर पूरी भी गोलार्द में भारत अबस्तित है बहुत बेसिक है छोटी सी बात है जादे दिमाग नहीं लगाना है इसमें ठीक है आप भारत का जो देख रहे हैं ना आधा हिस्सा भी नहीं देख पा रहे हैं प्रत्वी का अर्थ का अर्थ का हम क्योंकि प्रत्वी जो है पूरी तरीके से गोल है ठीक है और आधे हिस्से में ही तो आपका यह है क्या नाम है प्रसांत महासाग औरों को भी एक बार देख लेते हैं रफली थोड़ा सा यह वाला हिंस्सा यह आपका प्रसांत महासागर है देखिए प्राशांत जो ज्यादा गहरा होता है जिसमें ज्यादा ग्यान होता हो सबसे सांत होता सबसे सांत सागर है कि सबस्यादा सांथ है ठीक है क्योंकि सबस्यादा बड़ा सागर है देखिए कितना हिस्षा है पूरा का पूरा यह पूरा प्रसांती है आपको प्रसांती देख आधी धरती पूरी प्रसांत महासागर में ठीक इसके बाद यह वाला हिस्षा आपका यह अट्लांटिक सागर यह इसे आप देखेंगे तो यह आपका है यह कौन साभादीब है आंटार्किटिक तो यह अंटार्किटिका महाद्यूप भी जो है यह इसको हम बोलते हैं दच्छ्णी सागर दच्छ्णी महासागर दच्छ्णी महासागर जो है ये इंडियन ओसन का ही कुछude सा इंडियन ऑसन चुकी पूरा जाकर कि यहां पे आपका तो ये आपका दच्छ्णी महासागर है हिस्स्सा आपका neighborhood इस के साता है इधर being सब्सक्राइब दोनों चीज़ें आपको अभी देखेंगे इसका प्रयोग करेंगे जिज़ों को जब लोकेशन पर आएंगे तो चीज़ों को देखेंगे तो यहां पर मैं रफली आपको समझाना चाहता था कि आपकी जो आपका भारत अवस्थी थे वो कहां पर है पहले चतुर्थांस में हैं पहले चतुर्थांस में मतलब समझ रहे हैं ना नहीं समझ रहे हैं समझ रहे हैं अच्छा ठीक है पहले चतुर्थांस में यानि उत्तरपूर्व में पहला चतुर्थांस हो गया ये भी पूछ लेता है कई बार चतुर्थांस भी पूछ लेता है तो इसमें भी आपको टेंशन नहीं लेना है किसी भी तरीके से ठीक चलिए यह हो गई एक बात एक जनकरी हो गई अब यहां पर बात करते हैं सबसे पहले इसके अच्छांस यह विस्तार की अच्छांस देसांतर मैं यहां पर समझाना नहीं चाओंगा समझा दू कुछ है नहीं अच्छांस देसांतर हैं बहुत आसान है देखे पूरब से पश्चिम खीची गई जितनी भी रेखाएं हैं यह पूरी तरीके से ब्रत्य भी होती हैं यह अच्छांस रेखाएं ठिक और जो उत्तर से दच्छन या कहें उत्तरी ध्रू को दच्छनी ध्रू से मिलाने वाली रेखाएं होती हैं यह आपकी देशांतर होती हैं तो देशांतर रेखाएं उत्तरी गोलार्थ को दच्छनी गोलार्थ से मिलाती हैं अच्छांस रेखाएं आपकी उत्तर से पूरब की और खींचे गए गड़त हैं ज्बाती की बाता है तो यह भ्रत हैं मतलब पूरा सर्क्ल 요ें किए अपकी अच्छांस रेखा लेख्वाएं अर्द ब्रते हैं आधा बते अंड लग चीज कि खेओं को क्या कोड़ी ये दियूरी देखे दरसल बहुत आसान इसको खीचा कैसे गया होगा माली ज्य पृत्वी है कि यह प्रत्वी प्रत्वी का एक केंद्र वाला हिस्सा यह प्रत्वी के अंदर जाके देखा हमने तो केंद्र वाला हिस्सा है तो यहां से कुछ नहीं है केंद्र एक इन्हों रोग किया विश्वतरएखा एब केंदरवाले हिंसे से एक रेखा खिस दि और इससे कोडिये दूरी बनाते उए जैसे माली ईह 0 डिग्री वन डिग्री ठीक है यहाँ पर टू डिग्री यहां पर त्री डिग्री तो क्या है बहुत आसान है यह वन डिग्री अच्छांस हो गया उत्री अच्छांस हो गया है तू डिग्री अच्छांस हो गया है फोर डिग्री हो गया तो यह कोड़ी यह दूरी और कुछ नहीं है बहुत आसान है मूल बिंदू से खीची गई कोड़ी यह दूरी ठीक है इतना आसानी से खिंज दिया इसलिए वन डिगरी टू डिगरी ठीडिगरी बोल रहे हैं यह आप पूरप से पश्चिम पूरप से पश्चिम क्या है अच्छांस रेखा है ठीक है बस इतनी सी बात है अब बात कर रहा है कि भारत की अवस्तिति और बिस्तार के बारे में बात करीए अभी से याद करना चालू करना है भारत की अवस्तिति बिस्तार आज की बिस्तार की में आपको याद हो जाना चाइए सबसे पहली चीज़ देखो एक तो यहां पर एक सब्द middle भारत का खोज करता वास को डिगा मैं यह कौन हो गया भारत को खोजने वाला यूरोपिये लोग आज ने इससे पहले बहुत बार आ चुके हैं रोमन ब्यापार होता था हमारे हां प्यारुक मेरी बंदरगा एक बुख है पेरी प्लसाब्दा इरीथियन सी है ना उसके है ये पूरी मी इक मूंस सब खाते थे महां सारी करते थे तो मसाले को लेकर यूरोप का जितना भी धन है जितना सब भारत के बंदर गाऊं में आगे जमा धर Iya पिलनी कॉस्टा इस चीछ को ले कर ke तो भारत एक ऐसा देस है जिसकी खोज को आते थे यह अफ्रीका टट से जब पहली बार यहां पर आटोमन समराज जिका जब इस्तांबूल वाला तुर्की वाला हिस्सा है इस वाले हिस्से से पहले पुरा बयापार होता था ठीक है लेकिन क्योंकि पहले समुद्री यात्रा और यह सारी चीजें सब अंधि विश्वा किवास को डिगामा ठीक है और इस नहीं किसे से भारत आया जा सकता था रासता आप से आता है ठीक है वहां से यह उस राच्वराज्टें क آپ लिखता एक कोस्टन भी आते हैं तो आप वास कोडिगामा आयसा थो करनी सकते टीक तो करके आने ही पड़ेगा ठीक पुर्टगाली नाविक था यह वासको डिगामा और भारत में यह बीस में अठा चौदा सो अंठानवे को आया था काली कट पर उत्रा था सबसे पहले यहां पर सासक था जमूरिण है ना ठीक है तो एक गुजराती पत्प्रदर्सक था अब्दुलमनीद उसी की सहायता से यह भारत पहुंचा था ठीक है अलग बात है इस पर अभी छोड़ता है तो कहने का ताथ पर मेरा यहां पर यह है कि अ कि यह आपका है जीरो डिग्री भारत हमने बोला कि यहां पर अवस्थी थे पहले चतुर्थांस में यहां पर अवस्थी थे भारत इस वाले हिससे पर तो भारत की जो अवस्थती है यानि कि जो भारत का मुख भूमी है यह जीरो डिग्री है एक दो तीन चार पांच छे सा हो जाता भारत वेसे ठीक है भारत आपका है चारर चार मिनट से चार्लु हो जाता है हमारा जो इंद्रा है सबसे देच्छ επंद्थी चार्मिट से चाहろ हो जाता है लेकिन मुख ह성 तो भारत आपके यहां पर इस वाले हिस्से पर यहां से चालू होता है और यहां पर खतब हो जाता है इतना हिस्सा में किस तो यह जो आपको यहां की श्टर्टिंग दिगरी चार मिनट ठीक है तो याद रखेंगे एक मोबाइल नबर की तरह याद रखेंगे और एक ज़्याद रखेंगे पूरा पूरा भारत कहां पर उत्तरी घुलारत पर कि एच चांस की बात कर दौब साथ का 3 THIS होगा नहां आप तो आज डिगरी चाय मिनट रेकर साइटिस डुए चाय मिनट रि eighty calories तर यानि 84 से लेकर 30 cafe Devo藏 को आपका 308 यह याद रखना है भारत की अवस्थथि चाय मिनट चाय मिनट से लेकर 30ела लिजयें दोनों को 84 से लेकर के 306 ठीक 84 306 एक मोबाइल नमबर याद करेंगे आठ डिगरी 4 मिनट से आठ डिगरी 4 मिनट से लेकर के आठ डिगरी 37 डिगरी 6 मिनट तक ठीक यह याद कर लेना यह आपका हो गया अच्छांसी विस्तार मुख्ख भूमी का चांसी विस्तार 84 से लेकर 376 तक बहुत आसान है इसी है अब बात कर रहे हैं इसका देसांतरी विस्तार तो देसांतरी विस्तार की बात करेंगे तो हमेशा पूरा कब आएगा क्यों कहां पर हम उत्तर पूरव में नाम तो देशांतर पूरवी देशांतर हैं जितने भी देशांतर ने सारे पूरवी देशांतर यह भी याद रखना है ठीक है इसमें गड़बर नहीं होना चाहिए तो 687 से लेकर लिएक disposUS यह याद कर लेना हम 24 से लेकर 376 Saasitabe whoa अरफ डिगरी साथ मिनट इसकानवे 25 मिनट भारत का 56 विसतार डिगरी 34 मिनट से लेकर 37 ब्यक्री च्छाय मिनट तक है और यहां प्या है अरफ 6 डिगरी साथ मिनट से ले करके 97 डिगरी बहुत असाने कुछ नहीं है इसमें पिंटु सा चेज है लेकिन ये तब भी आपको याद होना जाना चाहिए इसमें कोई है नहीं बेसिक चीज है ठीक लेकिन ये भारत का सबसे दच्छंतम बिंदु नहीं है मुख भूमी के दच्छंतम बिंदु आपका कन्या कुमारी हो जाता है लेकिन जो हमारे भारत का सबसे 10.6 मिन्दू है वो यह है आपका यह आपका यह वाला हिस्सा ठीक है यह सबसे 10.6 मिन्दू है जब 2004 में दिसंबर में सुनामी आई थी तो यह हिस्सा अभी तक कहते हैं कि पूरी तरीके से जल्मग नहों गया था लेकिन अब दिरे दिरे बाहर आ रहा है तो यह है आपका 6 डि चार मिनट पे ठीक तो आपको बहुत आसान है 84 से लेकर के 366 ठीक है 687 से लेकर 97 पाच्चिस और चाहए यह याद रखना है आठ डिग्री चार मिनट से लेकर 376 मिनट तक 68 डिग्री साथ मिनट से लेकर 97 डिग्री बस कुछ नहीं है क्या इसमें विल्कुल इजी है अच्छांसी और देसांतरी विस्ता दिमाग में बैठ जाना चाहिए ठिक एक बात तो यह हो गई बहुत इजी है कुछ नहीं है अभी इस सिर्फ यह देसांतर ही महत्यपूर्ण नही जो है और एक अच्छांस भी महत्यपूर्ण है उस अच्छांस का नाम बताइए है आट थे साडर तेश बिग्री पुत्रय अच्छांस लिए गया 52 यह आपकी कहां से आती है यह घुब हाँ क्हाँ आपकी है भारत से ही हों कर ने फुक हुत है एक अच्छांस यह आपका important है साड़े तेश डिगरी उत्री अच्छांस उत्री है यह साड़े तेश डिगरी दच्छनी अच्छांस को मकर रेखा बोलते हैं इससे उपर जो है आपका दूसरा यह है साड़े 82 डिगरी पूर्वी देशांतर इसको हम बोलते हैं भारत की मानक समय रेखा जिससे हमारे देश का समय निरधारित होता है यह आपकी माफ किए मानक समय रेखा समय रेखा यह आपकी है प्लस साड़े पाँच गंटा है ना इतने गंटे यह 0 डिगरी से आगे है इसका समय ठीक है तो अभी आपको पहले आपको अब एक करके हम लोग देखेंगे कि इन दोनों को लेकर के कोश्चन भी पूझाते कॉंसेट भी है उस कॉंसेट को मैं आपको यहाँ पर एक बार क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर एक कोश्चन है अब देखें इनका पश्चिम से पूरब विस्तार आपने यह तो देख लिया कि उत्री अच्छांसी विस्तार कितना है देसांत्री विस्तार कितना है अब बात कर रहे हैं इनका विस्तार कितना है दिमान लोग आप यहाँ से किलो मीटर में विस्तार देखना चाहें तो एक बार इस विस्तार को समझ लेते हैं ठीक है यह विस्तार है आपका पूरब से पश्चिम विस्तार ठीक सबसे पहले पूरब से पश्चिम विस्तार अब मुझे एक चीट बताइए पूरब से पश्चिम विस्तार है दी हमें देखना है किसी च चांस का मतलब यह है यह मालीजी आपका 0 डिग्री है यह आपकी आठ डिग्री चार मिनट है तो अच्छांस जो होगा जालिए आप यहां पर खड़े हैं और यदि हमें पूरब से पश्यम की दूरी नापनी हो तो हमें देशांतरों का सहरा लेना पड़ेगा कि देशांतर हमें पूरब से पश्यम की दूरी बताते हैं और अच्छांस हमें कुछ नहीं है इसमें बहुत आसान है बहुत सिंपल है तब यहां पर आप देखिए पूर सिद Cordail 4 520 पुरविविने में अवस्थित है और यहां पर पूरव यहीं समाप्त हो जाता है इस वाले हिससे में मिजोरम कह처 में तो यह पूरा टेना है ठीक तो यह पूरी दूरी आपकी कितनी इस यह िमस्थे कितना है two nine three three पूरबसे पर्शचिम विस्तार कितना है two nine three three बहुत असान है two nine three three two nine thirty पूरबसे पर्शाम बिस्तार भारत का two nine three three अब देखो इसको ले करके जो सबसे अंतिम पॉइंट है जब भारत में आप जो है माली यहाँ से यात्रा करते हैं और यहां तक पहुंचते हैं तो सबसे अंतिम राज जब का उनांचल प्रदेश पड़ेगा और अंतिम जो गाउं है वहाँ पर कीविथू नामक गाउं है जिस गाउं के बाद आपको म्यानमार चालू हो जाएगा अगला देश चालू हो जाएगा ठीक है त है तो सबसे पूर्वांतम बिंदू जो है आपका कितनी का क्या है धुर्व इसी तरीके से तया आप यहाँ से पशिम की और चलेंगे तो रचाने कुछ नहीं रट जाना चाहिए और पूरफ से पश्चिम विस्तार यदि आप गोर मोता से चले और किभुतु तक पहुंचे तो कितना दूरी तै करना पड़ेगा ठीक है 2933 किलो मीटर किलो मीटर किलो मीटर केवल किलो मीटर किलो मीटर स्कॉयर नहीं ठीक है किसी लै ठीक है अब हम बात करते हैं यहाँ पे तो यह 8 डिग्री 4 मिनट सबसे दच्छणी वाले छेत्र है यहाँ पे आपका है तमिल नाडु और तमिल नाडु का है केप के मुरिन यानी कि किन्या कुमारी सबसे दच्छण में आपका है कन्या कुमारी ऐसे मजाएगा आपको या आप देख रहे हैं समुद्र का कुछ इससा हारा दिख रहा होगा आपको यह आपका छेत्रीय सागर है है ना सेत्रीय सागर आपको अभी मैं पढ़ाऊंगा अधार रेखा क्या होती है छेत्री सागर क्या होता है सनलगने छेत्र क्या होता है और अनन्य आर्थिक छेत्र क्या ह है आपका Sunset Point यहां पर आप जा करके ठीक है रामेश्वरम यहीं पर है यहीं पर आपका जो वो रॉक है जहां पर बिबेकानन जो है खड़े हुए थे ठीक है तो यह आपका कन्या कुमारी है कन्या कुमारी से सीधा-सीधा चले जाएंगे उपर साइकल से यात्रा करेंगे नहीं देखा क्यानों को जानते हैं उन्होंने भलब भारत की हैं अब बहुत यंग है बीस्यों का वर Amat साइकल से करनेव हो पूरेम इस कब्रंट का अभी लोगुग्डवर्म नीजस धेंद। हरे हुआ से टेस को जो है वो साइकल से ही पार कर रहा है साइकल साही ना पूर तो कर सकते हैं कोई impossible नहीं है लेकिन वही है कि सोच के परे और थुला जुनून भी होना चाहिए इन चीजों में जुनून होना बहुत जरूरी है ठीक है तो यह आपका यहाँ पे सबसे उत्तरतम पॉइंट है विंद्रा कॉल यहाँ पे दिखाये गया है यह नहीं दिखाये देख लेते हैं एक बाद कार्गिल वाला हिस्सा है कि देखिए यहां बरफ ही बरफ है यह आपका केटू गाडविन कि सायद इसमें मेंसन नहीं किया इसी छेत को लेकर लड़ाई है सारा दंस इसी छेतर का है एक तरफ से पाकिस्तान दूसी तरफ से चाइना इस्तिती अभी भी समाने नहीं हुई है इस चीज को लेकर के कि इंद्रकॉल यहां पर भी चलिए टाइम लग जाएगा इसको धूंड़ने में नहीं तो यह तो फिर हो सकता है कि इसमें में इंसन ना किया गया हूं तो जो हमारा सबसे दच्षणतम मिंदू है उसकी तरफ बढ़ता है सबसे उत्तरतम मिंदू तो आपका हो गया इंद्रकॉल ठीक है सबसे उत्तरी छेतर में इंद्रकॉल है और सबसे भारत के मुख में दच्षणी छेतर में कन्या कुमारी केप के मुरीन है तो आठ डिग्री चार मिनट आपका कन्या कुमारी है ठीक और आपका जो है सबसे उ चंद्व मिन्दू हमारा यह पिग्मेलियन पॉइंट भी बोलते हैं इंद्रा पॉइंट यह सबसे दचन्द नहीं है यह आगे बढ़ते हैं यह लक्षद्यूप नहीं है बहुत लोग यह लक्षद्यूप में आपका दो चैनल आएंगे देखेंगे आठ डिग्री चैनल और नाइन डिग्री चैनल नाइन डिग्री चैनल ठीक है आठ डिग्री चैनल का क्या महत हो है नाइन डिग्री चैनल का क्या महत हो है और टेन डिग्री चैनल का क्या महत है टेन डिग्री चैनल भी है टेन डिग्री जो है अंडमान निकोबार को प्रतक करता है एट डिग्री च चलिए आगे बढ़ते हैं, अब यहां पर यह तो क्या होगा है, बहुत कठी नहीं हैं, आसान है. अब आगे बढ़ते हैं next point पे अगला है भारत के छेत्रफल को ये भी याद कर लो आज ठीक है ये छेत्रफल अभी इतना ही है 32, 87, 263 आगे 3, पीछे 3 ये बहुत याद जरूरी है ठीक है 32, 87, 263 क्या है ये किलोमीटर स्कॉयर ये याद कर लो 32, 87, 263 मोबाइल नमबर की तरह ये भी याद रखना है आपका ये भारत का छेत्रफल है विश्व के कुल छेत्रफल का दो दसंबलो चार प्रिस्वत हिस्सा ही भारत के पास है यानि कि हमारे यहाँ पे लेंड एरिया बहुत कम है क्यों भारत विश्व में यदि छेत्रफल के इससे आप से देखें तो सात्वा इस तान है इस से उपर शे देश हैं सबसे एक नमबर एक रुप सिम्हार नमबर एक रुप से डुरु केनेड़ा नमबर तीन अमेरिका यूए सांवरी इस नंभर हो गई उपेन करें गे तो कहीं पर चीन देर्खा कई अमेरिका देर अधर का लेकिन नंबर 3 पर अमेरिका ही है घो सद continues on नंबर तीन पर अमेरिका नंबर चार पर चाइना कहां कौन साउथ में कौन है अब साउथ अफ्रीका कहां से आगा यहां पर नंबर एक रूस नंबर दो कनेडा ठीक है रुख जवाएं से नहीं याद होगा अब लोगों मैं मानचितर में याद कराता हूं कि यह यह विश्व का मानचितर है नंबर एक नंबर दो ठीक है नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच नंबर च्छे नंबर साथ क्रम से याद कर लो रसिया कनेडा अमेरिका चाइना ब्राजीन अस्ट्रेलिया भारत बहुत इजी है कुछ नहीं है यह आपको याद रखना है इसका जो कन्फ्यूजन है चीन एक बार मैंने भी जो है मास्टर वीडियो में बोल रखाए है विश्व के बिखोल पर गलत है और डेटा गलत है नमबर चार पर आपका चीन है नंबर तीन पर युएस्वेसे आप देखेंगे मल्टिपल वेब्षाइट पर को युएसे ही मिलेगा और जितने भी आयोगों ने इतने अंसर दे रहे हैं इसलिए इस पर कन्फूजन नहीं होना चाहिए आपको ठीक चलिए तो हमारा च्छे तफल के अधार पे दो देसम्दू चार परसेंट यानि लेंड एरिया काफी कम है भारत के पास ठीक तो आपको यह याद रखना चाहिए लेंड टोटल कितनी है हमारे पास टोटल है थ्री टू एट सेवन टू सिक्स थ्री भूल जाओगे आप लोग पता नहीं मुझे क्यों लग रहा भूल जाओगे 32,862,862,862 km2 32,862,862,862 बहुत बेसिक है याद कर लो आ जाएगा ठीक है इसके बाद ये इसके बाद आती है पॉपुलेशन की जन संख्या देखो दोजार गेरा का दो डेटा कभी बदलेगा नहीं जो नया आएगा वो देखा जाएगा ठीक है तो डोटल जन संख्या जो पॉपुलेशन है वो कितनी है 121 करोड एक सो अब ये बाकी का डेटा की जुरुवत नहीं है आपको यदि देखना चाहो ठीक है नहीं देखना चाहो तो कोई जुरुवत नहीं 121 करोड बस आप रफली याद कर लो इतना भी ठीक है 121 करोड की अबादी ये दोजार गेरा के डेटा की हिसाब से आब हम लोग बहुत तेजी से कीड़े मकोडों की तरह बढ़ते चले जा रहे हैं संख्या लगबग लगबग हो गई होगी 133 के आसपास आ जाएगी देख तो आने वल सामें लैंड क्या करनी पड़ेगी कभजा करनी पड़ेगी कहीं ना कहीं से ठीक एक ही तरीका प्योके भारत का हिस्सा है भाई हमारा ही है हाँ प्योके में है भारत का लेकिन ठीक है प्योके नहीं है भारत का यह अबैद कभजा है ठीक है लद्दाक वाले हिस् कहां पर हैं अब यह थोड़ा सहां यहां पर डेटा अप चेंज करते जाएंगे लद्दाग हो जाएगा आपका इंद्रा कॉल प्योंके में गिलगिट बालिस्तान वाले अरिया में है जो की लद्दाग का हिस्सा है ठीक है तो यह आपको याद कर लेना है ठीक अवस्तति मैं आपको उत्त्री गोलार्द बताई थी उत्त्री पूर्वी गोलार्द एसिया महाद्यूप में है भारत इस्थलिये सीमा कितनी है यह वाली सीमा यह जो पूरी इस्थलिये सीमा है यह भी रटना है यह यादी करना है आपको अभी देखो यहां से जहां पर इस्थल इस्थल टोटल कितना है 1560 किलोमीटर आपका क्या है इस तलिए सीमा कि विकुल आसान है इसको याद कर लोगी सीमा 15106 यह वाली जो बॉडर है टेरी मेरी बॉडर आपको दिख रही है यह आपकी कितनी किलोमीटर है 15106 ठीक है और ज़्याद दसम्मलों में 107 यह टोटल आपकी है यह विद्यान रखना है स्थ्रिय सीमा टटी यह सीमा यह वाली सीमा यह कितनी है टोटल यह याद रखना है 7516 देटा बढ़ता चला जाएगा धीरे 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 मैत के खल इसको थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग रखो पीछे वालों को ज्याद है याद मत करो जो लेटेस्ट बताता जा रहा हूं याद करते जाओ 7516 ठीक है टटी यह सीमा है 7516 दोनों को जोड़ देंगे तो बाइस जयार के असपास कुछ टोटल निकल के आएगा ठीक है तो यह आपको ध्यान रखन है इसके बाद विदेशी सीमाओं से संबध राज्य ठीक है कौन-कौन से राज्य हैं जो विदेशी सीमाओं से जुड़े हुए हैं तो टोटल संख्या इनकी 17 है अभी देखेंगे कौन-कौन-कहां-कहां से लगता है इसके बाद भारत के इस्थलरूद यानि लैंड-लोग स्टेट कौन से हैं इनकी भी संख्यां देखें के टोटल है पाँच लैंडलोग मतलब जिनके पास समुद्र नहीं है खुला 지금 नहीया बारत में भारती सीमा से कितने देश हैं जितने सानागते हैं इस तुप sick में टोटल आँड़ आठ देश हैं, नवा देश जो सारक नहीं हूँ है चीन क्योंकि चीन है पूर्वी एसिया का देश सॉर्फ है दच्छिद एसिया के देशों का संगतनगउड़ट इसलिए चीन को इसमें लेना किसी भी तरीके से तारकिक नहीं है ठीक है तो ये आपका हो गया रफली थोड़ा सा ये जानकारी फिर से एक बार देख लेते हैं छेत्र फल है हमारा 32,87,263 किलो मेटर 32,87,263 किलो मेटर जनसंखे 121 करोड की अबादी है विश्चु का 70.5% लोग भारत में रहते हैं और विश्चु का 2.4% भूमी हमारे पास है ठीक इसके बाद इस्तिलिये सीमा हमारी कितनी है 15,167 या 15,16 15,16 इस्तिलिये सीमा है बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना बहुत आसान है और जो हमारी टटिये सीमा है वो है 75,16 75,16 75,16 या 75,16 75,16 विल्कुल रट लो ये टटिये है ठीक है टटिये सीमा आपकी ये है ठीक आशान नेक्स्ट अगला क्या है आपका विदेशी सीमाओं से संबंध भारती राज्यों की संख्या कितनी है टोटल 17 भारत के इस्थल रुद्ध राज्य कितने है पांच भारती सीमा से संबंध देशों की संख्या कितनी है नौ जिसमें साथ इस्थली है नौ दो टटी है ठीक बस इतनी सी बात है अब देखो यह तो हो गया बेसिक कुछ में फैक्ट और लिख करके लाएं वह आप लोगों के लिए अब एक एक करके आपसे पूछूँगा आप लोग बताते जाएंगे नहीं तो फिर मैं बताऊंगा इसमें आपका थोड़ा से सिंसेस का भी डेटा है बहुत सारा डेटा है ठीक है तो देश का नाम है भारत अन्य नाम इसके मैंने क्या क्या आप लोगों को बताए आर्यवर् राणों में जायन ग्रन्त ओमें जायन ग्र Settings वहां पर जम्बू दियुप ञार्ण नाम नामग बरिक्षक्रानी करें लिजब का भातका नाम आप लोगों को पता है नई दिल्ली आ तक तक मानक समय रेखा काओन सी है इसकी 85 डिगरी पूरवी देशांकर पूरा बोलना है साड़े 82 डिग्री पूर्वी देसांतर इलहाबाद के समीप 90 से जाती है ठीक है ग्रीन वीच माद्द से यानि कि जो आपकी 0 डिग्री देसांतर है उस देसांतर से कितना समय जादा है साड़े 5 गंटा बहुत आसान है कुछ नहीं आब इसमें बताइए किन किन राज्जों से मानक समय रेखा हो करके जाती है ठीक है पांच और आज जबाब को एक एक करके देखते जाने है कि यह रहा तो यह होगी आपकी माली यह आपका कौन सा था यह कौन सी है यह रेखा यह आपकी 68 डिगरी 7 मिनट यह कौन सी है आपकी 97 डिगरी 25 मिनट दोनों के बीच का डिफरेंस निकालते हैं तो लगबग 30 मिनट के आसपास 30 डिगरी के आसपास आता है ठीक है तो यदि हम यानि कि इनका माध्ध निकालते हैं भागे दो तो 15 डिगरी के आसपास मालो रफली आता है एक में 15 जोडेंगे तो आपका बीचों बीच का माध्ध निकल के आ जाएगा ठीक है इसी का आपका टाइम है मालो आप यहां बैठे हैं गुजरात में बैठे हैं समय आपका यहां का बताता नैनी वाला यहां आपको लग रहा है आपका समय सही नहीं है गड़ी में लेकिन चुकि आप भारत वर्स के अंदर भरमाड कर रहे हैं तो एक ही टाइम जोन मना दिया गया है बहुत समय से डिमांड चल रही चाय बगान टाइम जोन की अंग्रेजों के था भी तो पूर्वी पूर्वत्त अलग है आप लोग का वर्किंग फिरेट अलग है तो ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि हमारा टाइम जोन अलग कर दीजे ताकि उसी सब्सक्राइब जैसे माल लिजे यहां पर आफिस टाइम आपने हर जिगाए ऑफिस टाइम हमने दस बज़े बना रखा है दस बज़े यहां का दस बज़े और यहां के दस बज़े में अंतर है ना यहां दस बज़े पहले हो जाएगा यहां पर तब नौ बज़े होंगे लेकिन इन लोग इनका इनको यहां का यहां जब नौ बज़ रहे हैं ठीक है तब इनके यहां पर दस बज़ चुके एक घंटा पहले हो गया है ल चुना हुए थे तो पूरा मुद्दा भी था वहां का कि हम एक अलग टाइम जोन ले करके आएंगे लेकिन गौर्वर्मेंट को लगता है कि थोड़ा सा हम एक टाइम जोन दीजिए लेकिन भारत सरकार को लग रहा है कि ट्रेने चलेंगी तो फिर दो टाइम जोन भारत की जनसंख्या इतना ज्यादा आप लोग पढ़े लिखे भी नहीं हो अभी 24 गंटे वाला समय थाई से नहीं देख पाते हैं 24 गंटों का समय 19 बजा है तो वही से लग रहे हैं कि दो टाइम मना देंगे यहाँ जाने वाली ट्रेनों का पिर कैसे लोग निर्धारीद करेंगे कैसे अपनी क्लॉक सेट करेंगे कैसे तो भारत त्विपान चलाते हैं क्शृक्ता के न की जिए झ publi UV को भी आगाता है थारी इक तरफ है लेकिन यहां तर पर यहां पर प्रसाशनी कारे करने में दिक्कत आ रही है भारत सरकार करें आपको दिक्कत आ रही है आपके दिक्कत को सुल्यान चक्क में पूरा देश दिक्कत में आ जाएगा ठीक हमें सब कुछ पर्फेक्ट टाइम के हिसाब से चल रहे हैं प्रयाग राज वाले को फिट टाइम से चलते हैं हम लोग होंगे थोड़ा बहुत फ्लेक्ट होगा यहां पर देखेंगे तो सत अत्तर अठतर पे होंगे लगभा इतने के असपास होंगे तो बहुत ज़्यदा अंतर नहीं होगा हमारा एक डिग्री मतलब चार मिनट तो पांच डिग्री मतलब कोई दिक्कत नहीं इतने इतनी घड़ी चलती है हमारी तोड़ा से ज्यादस हो लेते हैं ठीक है तो यह आपका पहला यूपी दूसरा एंपी ठीक है मानक समय कहा कहा से पांच राज्यों से होके जाती है पांच राज्यों से होके जात पहला कौन सा है आपका फिर से सबसे पहले उत्तर प्रदेश दूसरे नुम्ह बप्रदेश तीसे अभर प्रोडीशा और फिर आंद्र प्रदेश इसके बाद अगला है आपका करक्रेखा पर चलते हैं ठीक है यह पांच राजवीकुल आपको ध्यान से दिमाग में बैठा ले अब त्रिपूरा उपर है त्रिपूरा मिजोरम दोनों होगा रोजी रुख जाए रुख जाए हाँ राइस्तान में भी जाएगी यह यह है चत्प्रद नहीं है आए आए ना अब नमबर एक गुजरात ठिक नमबर दो राइस्तान के थोड़ा से इससा है राजिस्तान नमबर तीन एंपी चत्तिस गड़ भी है देखो यह आपका है चत्तिस गड़ उत्तर प्रदेश नहीं है इस पर तीसरा आपका राची या जहारखन जहारखन फिर इसके बाद आपका पश्यमंगाल यह ज्य जादा कन्फ्यूज करता है औरीशा का ओप्शन हर बार देता है तो अडिशा नहीं है इस पर फिर आपका है त्रिपुरा फिर आपका अंतिम है मिजोरा मिजोरा थिक तो यह भी आपको आठ के आठ याद कलेने नमबर एक गुजरात राजिस्तान मध्य प्रदेश अब देखो थोड़ा सा एक काम जरूर करना होगा एक हाई लाइटर लेना और लेके जहां पे करकर रेखाजाती है उसे हाइलाइट कर लेना थोड़ा सा हाईलाइट करने का बेनिफिट ही होगा कि आपको यह पता चल जाएगा कि आसपास के सहर कौन कौन से हैं जैसे न सिपाल कितना नस्डेग है विदिशा कितना नस्दीक है है यहां पर राची कितना तो यह आपको एपना पड़ेगा कि टिक नौर्थीष के दो हैं चैनल और मजारम मรीपर बिलकुल भी दिमाग से अटा चलते हैं पांच जो है लेंड लॉक स्टेट है पांच लेंड लॉक स्टेट का नाम बताई एक कि मद्धप्रदेश तलंगाना मद्धप्रदेश चत्ति सगर्ड हरियाडा धारखंड तलंगाना यहीं पर देख लेते हैं सबसे एक नंबर एक है आपका ये ये देखे ये बंद है इसके पास कुछ नहीं है इसके पास कुछ नहीं है इसके पास कुछ नहीं है ये भी बंद है ये पांच बंद है नंबर एक हर्याणा नंबर दो जारखंड नंबर तीन ठीक है मद्द प्रदेश नंबर 4 36 गर नंबर 5 तिलंगाना तिये 5 यह भी याद रखना चाहिए और तो कोई नहीं है बाकि या तो अंतराष्टी सीमा साजा कर रहे हैं या तो समुट टिये सीमा साजा कर रहे हैं बाकि सारे लेंड लॉक हैं आपके एक राज जी के साथ ही सीमा साजा कर रहे हैं तो यह पांच आपको याद रखना चाहिए पांच लेंड लॉक इसके बाद आपका जो है भगोलिक विस्तार मैंने बताया था उत्तर से दच्षण कितना है या अंड़े वो नहीं अब भिस्तार किलोमीटर मताना से 22 14 वाटर से दच्षण विस्तार 3214 22 14 दिमागों बैठा लेना है और पूरवसे पस्षिम विस्तार कितना था 29 तेशे 29 तेशे तिस दिमागों बैठा लो यह फी ठीक है अब बात करते हैं एक बार अंतरश्टी सीमा वगएरा को लेकर कि कि इंटरनेशनल बॉर्डर हम किस से कहां सेयर करते हैं कि अगर करें कि अगर कि अगर कि अगर कि सबसे पहले देख लेते हैं कि से कितनी है तो सबसे ज्यादा है मुड़ी वड़र है और ये कई राज्यों के साथ है पष्चिम बंगाल है फिर इधर आपका अश्यंких है पर इसके बाद एगाल है और पिर संबिदान संसोधन आपका बेरु बारी वाला छेत्र ये भारत को मिल गया था बेरु बारी इस तरफ का काफी छेत्र भारत को मिला और काफी हिस्सा उनके पास चला गया ठीक है तो पहला हो गया बांगलादेश बॉर्डर साजह करने में बड़ा देश दूसरे नंबर पर हमा से भी बारर साजह करता है चाइना और यहां पर आवडान चल पर देश से भी वार्डर साजह करता है को neri узgf 003 गत आखé टिक यह आपका चाहिना है ठीकlex के इधर वाले हैंसे में मियानमार आ जाता ता है टिकए यहां तक इधर है यह यह भी रेड़कलिफ ही है इधर ये आपका यह हिस्सा पूरा का पूरा लद्दाक और कस्मीर के साथ यहां पे पंजाब पंजाब के वाद राजिस्तान फिर आपका गुजरात अफगानिस्तान यहां पर हलकी सी वाडर है तोड़ा छोटा से 106 किलोमेटर यहां पर इस वाले स्थे में प्योके से तो यह आपका जो है यह भी रेड क्लिफ लाइन है रेड क्लिफ डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान की बीच में नहीं रही अब ठीक है डूरंड के साथ यहां पर छोटा सांघिसरा है आपका यह हिस्सा यह 106 किलोमेटर का यह हिस्सा इन के साथ है इसके बाद जो Bena his यहां आपका नेपाल के साथ 1759 किलोमेटर का और सबसे second largest मैं आपका भूतान है 16 одelets यह यहalin यहां कितनी और इधर हो गया मैंनमार आपका यहां से मैंनमार चलो होता है 1643 यह मैंनमार हो गया ठीक तो कितने हो गए यहां पर हमारे पास नंबर एक में आपका बंगलादेश हो गया नंबर एक यह हो गया, नंबर दो यह हो गया, नंबर तीन यह हो गया, नंबर चार, नंबर पांच, नंबर च्छे, और कौन बचा, नंबर साथ, साथ यहां पे थे, तो साथ के साथ यह हो गया, एक बर सब के देख लेते हैं, कौन कौन किसे किसे कर रहा है, सबसे पहले सबसे ज्यादा है आपका बंगलादेश 4096 याद कर लेना है दूसरा है आपका दूसरा कौन सा है बारत चीन 3488 3488 फिर इसके बाद तीसरा है आपका पाकिस्तान 3323 ठीक है 33-23 इसके बाद आपका है नेक्स नमबर पे नेपाल 1759 किलोमीटर फिर इसके बाद आपका है म्यानमार 1643 किलोमीटर फिर इसके बाद आपका भूटान तो ascending or descending order पर भी आपको याद रखना है पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा पांचवे नमबर पर म्यानमार है चटवे नमबर पर भूटान और साथ नमबर पर सबसे कम सीमा साजा 106 km ठीक है और 699 km आपकी भूटान से तो यह आपको याद रख लेना है ठीक 6 हो गए आपक दो स्ट्रेट आपके यह भी यहाँ पर जल्डमरू मद्ध है एक पाक स्ट्रेट है यहाँ ठीक है और 9 डिग्री चैनल है दो है 9 डिग्री चैनल से माप करेगा 8 डिग्री चैनल से 8 डिग्री चैनल से लक्ष द्यूप जो है माल द्यूप से अलग होता है तो 8 डिग्री चै यहां पर आपका डिगृरी चैनल है कि यह वाला हिस्सा एडिगृरी चैनल चैनल क्या है देखो जलसन्दी यहां पर पाक किस्ट्रेट है यह आपका पाक स्ट्रेट है कि यह सी郡ंका सेहिए सलंक इसा सती और जबतर जगा ठर्ट्ट सबसे सस्ता जगह इंडोनेशिया कभी आपको घूमने टैलने जाना हो तो आप लोग इंडोनेशिया की ट्रिप बना सकते हैं लगबग 10-15,000 में काम हो जाएगा सस्ता सस्ता आपको बता रहा हूँ इदना सस्ता है वहाँ पर मतलब भारती रुपिया जो है काफी लगब काफी वैलियू रखता है 12 रुपया 38 एक मुझे एक जैक्ट याद नहीं है ठीक है लेकिन कहते हैं कई जगे पर कई दूपों में डॉलर चलता है तो वहां पर दॉलर ही लेते हैं तो फिर हमाई लिए महेंगा हो जाएगा पड़ कुछ दूप हैं जो सस्ते हैं वहाँ ठीक है चलते हैं एक बार इसको स दल संदी है देखिए क्या होता है कई जगे पर मैं आपको गूगल अर्थ दिखाता हूं कि अगरा कि अगरा कि अगरा कि अगरा कि अगरा कि एक सो बान बेरूपय मुद्रा कौंस यह स्थानी वां कि नाम तो लिखा होगा ना यह चुक्की सागर आपका अट्लांटिक आर्केटिक ब्रित्य पर आर्केटिक महाशागर पर यह आपका है बेरिंग जलसंदी अब यहां पर यह जलसंदी वाला जो पूरा एक कॉंसेप्ट है इसे थोड़ा से समझ लेते हैं यह है आपका अलाशका यह है यह आपका है साइबेरिया ठीक है यह रूस का हिस्सा है पहले रूस का हिस्सा यह भी हुगा करता था लाशका ठीक है लेकिन अमेरिका नहीं क्या किया इससे कृरीद लिया क्योंकि रण नितिक तवर बहुत महत्य relay पूर्ण था रहने तो यह यह वाला छेत्र जो है यह छेत्र इसको बोलते हैं Bearing जलसंदी यहाँ पे हैं आपकी Bearing जलसंदी ऐसी विश्व में बहुत सारी जलसंदिया है जब हम वर्ड जोग्रोफी देखेंगे तो सारी जलसंदियों को भी देखेंगे तो जलसंदी क्या मतलब यह होता है एक बड़ा जलिये भाग यह है यहां पर बड़े इस ताप एक जलिये जलरासी है जलिये राशी ठीक है और यह आपका एक जलिये राशी है बिसाल जलरासी और इन दोनों बिसाल जलरासीों को जोड़ने का काम कर रहा है एक पात तो जब दो विसाल जल रासियों को एक संकीड जल रासि के द्वारा जोड़ा जाता है तो इसे क्या कहते हैं जल संधी जल संधी दो जलों को जो संधी का मतलब होता है जोड़ना ठीक है अब एक चीज़ और समझेगा या फिर इसको दूसरे भाग में देखते हैं एक विसाल भुखंड इधर है दो विसाल भुखंडों को प्रथक करने वाली संकीड जल रासि को क्या कहते हैं जल संधी जल संधी दो तरीके से प्रिभासित करते हैं या तो विसाल जल रासियों को जोड़ती है या विशाल भूखन्णों को प्रथक करती है ठीक है? इसे जलसंदी कहते है ठीक? एक सब्द और आता है जल डमरू मद्ध ये क्या है? डमरू क्या है? यहाँ पे तो एक बार हम चलते हैं मलक्का के पास मलक्का जलसंदी पे यहाँ पे देखेंगे मलक्का स्ट्रेट है? यह सिंगापूर का इस पे अधिपत्य है यही है? मलक्का स्ट्रेट यही है न? नहीं नहीं मलक्का स्ट्रेट मलक्का तो यह है मलक्का स्ट्रेट पे जो पूरा का पूरा कैप्चर है वो सिंगापूर के पास है तब ही सिंगापूर इतना रिच है ये वाला हिस्सा ही आपका यहीं पे इस्ट्रेट है तो मलक का इस्ट्रेट जो आपका है ये जो पूरा का पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं ये पूरा ये पूरी स्ट्रेट ही है ये भी स्ट्रेट ही है पूरी की पूरी ये प्रसांत महास महासागर है इन दोनों को आपस में जोडती है इन महासागर को प्रसांत महासागर पर लेकिन आप एक चीज देखिए यहां पर विशाल भुभाग भी है आप एक चीज देखिए एक विशाल भुभाग यह है एक विशाल भुभाग यह है यहां पर देखिए एक संकीर छेत्र है संक्रित पर से जल से घिरा हुआ है तो यह एक डमरो से आकरिती बनती है जल डमरो मदDIC को बोलते हैं जल डमरो मदD का मतलब है दो विसाल जर्रासियों को जो आपस पर चोड़े तो यह इस्थल भाग है जल da भाग की बात कर रहा है तो मलक्का इस्ट्रेट यहां से चालू होती है और यह पूरी मलक्का इस्ट्रेट ही है पूरी आपकी मलक्का इस्ट्रेट ते प्रसांत महासागर को यहां से खतम कोई यह पूरा जोड़ती हिंद महासागर से अंडमानसी है इधर और इधर आपका यह पूरा का पूरा प्रसान्त महां सागर चालू हो जाता है ठीक है, तो यह आपको थोड़ा सा ध्यान रखना और इस पे जो पूरा कैपशर करता है इस फे सिंगापूर करता है सिंगापूर के पास राइट है कश्टर्म डूटी शारा कुछ करने का ठीक तो यह द्यान रखना एक आपका तो जल्डमरू मतलब इस्थाल भाग की बात हो रही है और जल्डसंदी की बात हो रही है तो जल्डसंदी आपका जलिये छेत रही है मलकन इस्ट्रेट ठीक है अब यहां पे हम इस्ट्रेट की बात कर रहे थे दो हमारे कि यह आपका पा पाक जलसंदी है यह अभासी है ठीक है अभासी मतलब यह चीज समुद्र सेटेलाइट से फोटो खीची गई तो अब देखे यहां पर है वास्तों में आपका जो है सिलंका और भारत के बीच में ब्रिज बनाए गया है यहां पर पेट्रोलियम संसाधन और एक बड़े इस्तर है लक्ष द्यूप से लेकर के यह है आपके यह द्यूप है माल द्यूप यह सारे माल द्यूप है यह भी पूरे आपके प्रवाल द्यूप है और इसके उपर यह आपका लक्ष द्यूप है ठीक है तो यहां पर यह मिनी काय है और इसके बीच में माल द्यूप के बीच में पर 8 डिग्री है यहां पर 9 डिग्री है मिनी काय लक्ष द्यूप से अलग हो जाता है 9 डिग्री से और 8 डिग्री से भारत से पूरा यह अलग हो जाता है मिनी काय लक्ष द्यूप का ही एक द्यूप है ठिक ट्लियर ठिक तो यह हमारे टोटल कितने हो गए Now state हो गये, चलिए अब आगे बढ़ते हैं कहां पे हम, बात हो गई हमारी सारे अंतराष्टी सीमा साझा करने वाले राज्यों से तो कौन-कौन से अंतराष्टी सीमा उत्तर पश्चिमें कितने हैं, पाकिस्तान, अफगानिस्तान हमारे हैं ये उत्तर पश्चिम में ठीक है लोकेशन के इस आप से देखेंगे तो उत्तर पश्ची में क्या है पाकिस्तान अफगानिस्तान उत्तर में कौन से हैं चीन नेपाल भूटान पूरब में कौन-कौन से म्यानमार और बंगलादेश दच्छण में दच्छण हिंदमासागर में दो हैं आपके पाक परिंदमरू और मनार की खाड यह से प्रतथक होता है स्ईलंका और अट डिग्री शकतम होता है ठीक अंधर रश्टी सीमा वावली राज जी कौन-कौन से हैं भारतीी राज कौन-कौन से हैं जो सीमा-साजा करते हैं इनकी तरब चलते हैं कि से क्मड़ बहरती-ज्द सीमा- से भी आता है यह इसको देखें या फिर हम पॉलिटिकल मानचितर को निकालते हैं यह ठीक है बताईए बताते जाएगे सबसे पहले हम सुरुआत करेंगे यहां से बांगलादेश से सुरुआत करते हैं नमबर एक बांगलादेश से सीमा साजा करने में पश्ची मंगाल छotz सीमा है इसकी ठीक है नंबर दो अजम करें कर लिए चो एक चोता सा-स इस्सा आपको कि पिर्पुरा नेक्स्ट यह वाला हिस्सा भी आपका बांगलादेश ही है तो पांच ये याद कर लिजे नमबर एक पश्यमंगा नमबर दो आशम नमबर तीन नमबर चार नमबर पांच ठिक कितनी है टोटल 4096 बांगलादेश से सबसे यदा सीमा साजा करने वाला ठिक इसके वाद नेक्स्ट अगला कहां पर चले चीन के साथ देखते हैं चीन के साथ पहला कौन सा हो गया ये नमबर दो अब याद क्या जम्बू कास्मीर चीन के साथ सीमा साजा कर रहा है नहीं कर रहा है क्लियर इसके वाद दूसरा इमाचल प्रदेश उत्राखंड करता है या नहीं करता है करता है ठीक इसके बाद इसके बाद ठीक ये आपके पांच इसके साथ भी हो गए पांच इसके साथ पांच इसके साथ लद्दाक इमाचल प्रदेश उत्राखंड सेक्किम और रांचल प्रदेश ठीक है इसके बाद नेक्स चलते हैं हम इस वाले चैत्र में पाकिस्तान वाले चैत्र में पाकिस्तान में बताईए नंबर एक लद्दाक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच अब कौन सो बचा मियान मार पहले इसी में रहते हैं अफगानिस्तान रुख जाई अभी अफगानिस्तान रुख जी पहले चार होते थे या पांच हो गए हां हां बस यही ठीक है तो लद्दाक जम्बू कास्मीर पंजाब ठीक है एक प्लस होगे आपका लद्दाक वाला इंशा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आपका है इधर म्यानमार इधर आते हैं म्यानमार में नमबर एक नमबर दो नागलेंड नमबर तीन मरीपूर नमबर चार कितने हैं इसके साथ टोटल चार म्यानमार के साथ चार चाइना के साथ पांच बांगलादेश के साथ पांच और इसके साथ पांच हमने का यह कम पढ़ रहा है इसको भी एक डिवेत है तो कब करने नेपाल नेपाल के साथ नंबर एक नंभर दो नमबर तीन नंबर चार इसकार इसके पाशे हैं ठिक पाशन्वार नहींट बूटान के पास नंबर हैं बूटान के पास चार हो गए उसके साथ इसके पास एक ही है योके के लद्दाक वाला च्छेतर इसके पास है ठीक है तो यह हो गए हमारे अब इसमें से जो कुश्चन पूछा जाएगा वो यह पूछा जाएगा कि कौन सा राज्जी है जो तीन से ज्यादा देशों के पर एक यह देखें यह वाला एक तरफ से तो इससे कर रहा है एक तरफ से इससे कर रहा है एक तरफ से इससे कर रहा है तो पहला तो आपका हो गया पश्चिम बंगाल जो बांगला देश नेपाल और भूटान से सीमा साजा करता है ठीक नंबर दो अवडांचल प्रदेश के बंगार दूसरा हो गया उडान चल प्रदेश और बताईए नेक्स्ट पर कहां पर चलने लद्दाख में लद्दाख तीसरा कौन सा लद्दाख के पास है पहले इसके पास चलते हैं तीन के साथ ये भी कर रहा है नमबर एक चीन नमबर दो अफगानिस्तान नमबर तीन पाकि ये भी अपडेटेड है नेक्स्ट अगला सिक्किम सिक्किम के पास पहला है आपका नेपाल दूसरा है आपका चाइना तीसरा है आपका बोटान ठीक है तो ये आपका हो गया तीसरा सिक्किम और कोई बचा और कोई है कि बस हो गए ये है नहीं ये है नहीं ये है नहीं इसके बस की बात नहीं है ये है उगया अशम अशम आपका सिर्फ एक साथ तरफ इस से एक तरफ इस से दो तरफ से ये करता है बागी ठीक है पर्याप इतने ही है तो ये चार ये रटने हैं आपको किससे किससे करते हैं पश्यमंगाल अव तीन से ज्यादा सीमा साजा करने वाले राज आशान है ठीक है कर लेंगे अब चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इस लिए सीमा कितनी थी भारत की 15106 किलो मीटर जलिये सीमा कितनी थी भारत की 7516 किलो मीटर ठीक है अब बात करते हैं एक बार भारत के जो प्रदेशिक यह तो जलिये सीमा है जलिये सीमा से जुड़ी हुई कुछ समाने जनकर ये पार देख लेते हैं कहां पर क्या क्या है ठीक है तो यूनाइटट नेंशन कंविंसान आफ सी एक कानून मनाया गया है संयुक्त राष्ट के दौरा समुद्र पर एक कानून मनाया है जिस कानून के अधार पर संयुक्त राष्टर ने ये बोला है कि आपको अपनी जैसे आप चाइना देख रहा हो ना चाइना ने क्या किया है दच्छनी चीन सागर पर उसने एक 9-line खीज दिया बोलिए हमारा इतियास रहा है तो हम इस line को नहीं त्यास सकते हैं इसको नहीं छोड़ सकते हैं ठीक है तो एक बार हम इस पर देखते हैं यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले आप ये देखिए ये जो पूरी line है ये line बहुत कटी फटी है ठीक है तो सबसे पहले काम करते हैं इसको मिला देते है सबसे पहला काम क्या किया जाता है इसको आपस में मिला दिया जाता है ताकि ये सीधी लाइन हो जाए ताकि समुद्र भी कटा फटा ना रहे यदि ये कटी-फटी रहेगी तो समुद्र में भी जो हम distance लेंगे हो भी कटी-फटी हो जाएगी तो पहला काम ये कर दिया गया है इसको बोला गया है आधार रेखा क्या बोला गया इसे? आधार रेखा समुद्र के कटे-पटे-टट को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? आधार रेखा ठीक है? आधार रेखा के अंदर जो जल होता है आप देख रहे हैं इसके अंदर भी वाटर बॉड़ी है ना? तो इसके अंदर के जल को क्या बोलते हैं? बताइए आंतरिक जल हाँ, अरे कुछ नहीं है आप लोग सोचने लग जाते हैं, इसको बोलते हैं आंतरिक जल आंतरिक जल, यानि कि ये जल अंदर का ही जल है, लेंड वाला ही हिस्सा है और कुछ नहीं है ठीक है? अब इसके बाद डिस्टेंस ली गई है पहले डिस्टेंस ली गई है है थे कि तीन डिस्टेंस हैं पहली में बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं नमबर 1 सबसे इंपोर्टेंट है यह प्रादेशिक समुद्री शीमा इसमें भारत का संपूर अधिकार होता है संपूर अधिकार का मतलब भारत सरकार यहां पर कोई भी कारे कर सकती है रिसर्च अंसंधान कर सकती है इसको जो है लैंड एरिया पर बदल सकती है जैसे नीदर लैंड की नीदर लैंड के पास किसी भूम बहुत कम है तो उसने क्या किया है दिवाले खड़ी करके पूरे समुद्र को पलट दिया तरप है और उस भूमी को धिक्री कल Intक के रूप में यूझ कर रहा है टेकनोलॉजि की मदद से तो हम चाहें तो इस लैंड को हम किसी भी रूप में यूज कर सकते हैं इस पर हमारा संपूर्ण अधिकार है संपूर्ण अधिकार ठीक है नंबर दो है अपकी इसको बोलते हैं सनलगने छेत्र या इसको बोलते हैं अभी छिन मंडल ठीक है अभी छिन मंडल भी बोलते हैं 24 नौटिकल मेल अभी पर क्या क्या कर सकते हैं हम लोग सबसे पहले यहां पर हम स्वक्षता रख सकते हैं साब सफाई करने का भारत सरकार को अधिकार है साब सफाई करने का भारत सरकार क्यों क्यों क्योंकि यहां पर साब सफाई नहीं करेंगे तो जो हमारा प्रदेशिक सीमा है ये भी अभिवस्तित हो सकती है, मालनो यहां पर कोई समुद्री तेल, कोई टैंक है, वो फट जाए, कुछ भी हो जाए, दूसरा, यहां पर हम सीमा सुलकी वसूली भी कर सकते हैं, कस्टम ड्यूटी ले सकते हैं, इस छेत्र में, सीमा सिमा सुल्क की वसूली कर सकते हैं सीमा सुल्क की वसूली कर सकते हैं ठीक है तीसरा क्या काम और यहां पर कर सकते हैं हम लोग हमारे यहां पर सारे वित्ती अधिकार है यानि यहां पर किसी भी तरीके की गत्विधी कोई दूसरा देश आके करेगा तो भारती राज्चेत्र के अंतरगत आएगा ठीक पहले वाले छेत्र में हमारा सारे right से हमारे पास डूसरे वाल चेतर में सापसपाई और वित्ती अधिकार हमारे पास सारे custom duty भी हम कर सकते हैं तीसरा अनन्य अर्थिक छेत्र इस्क्लिशीव economic zone तीसरा है ई ईजेड इस्क्लिशी उक्षी इकॉनमिक जोन तो یہ क्या होता यहां पर पहली बात यहां पर जितने भी संसादन है जितने भी प्राक्तिक संसादन है उन सब के दोहन करने का हमाई पास राइट होता है हम सब को सब को दोहन कर सकते हैं वहां पर जो भी पेट्रोलियम पदार थे जैसे बंबे हाई है हमारा ठीक है जो हो भी है तो वहां पर पेट्रोलियम मिलता है किसी भी तरीके के खनीच लवन मिलते हैं तो यहां पर सबसे पहला काम हम क्या कर सकते हैं यहां पर हम कोई भी कौनमी गद्विदी यहां पर भी कर सकते हैं दूसरा काम हम यह कर सकते हैं कि यहां पर मान लिजे कल की दिन आबादी बहुत जादा हो जाए यां पिर हमें कोई कोई क्रयोकसा बनानी हो कुछ ऐसे आने वाले वीचर मैं टो यहां पर हम नए चाहिना ने यही काम कर रहा है तो संधान को रिसرच को लेकर के और यहां पर किसी भी तरीकेodelी को लेकर संसाधनों को दोहन को लेकर के यहां पर हमाँ पास सारे राइट होता है यह तीनों चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए पहली आधार रेखा आधार रेखा से ही हम इस दूरी को लेते हैं 12 नौटिकल मिल 24 नौटिकल मिल और 200 नौटिकल मिल के प्रदेशिक जल सनलगनी छेत्र आपको 24 नौटिकल और प्रदेशिक जल सीमा आपकी है वह है 12 नौटिकल मिल तक ठीक है आगे बात करते हैं भारत का छेत्रफल 32-28233' किलोमिटर विष्व के को ल छेत्रफल का कितने प्रिशत है 2.42 प्रिशत है दो दे संबलो 4 प्रिशत है चहत्रफल की दिरशत के भारत का कौन सा इस्थान है विष्व में सात्व इस्ताने च्छै बड़े देश कौन से हैं पहला है रूस दूसरा है कनेडा तीसरा है अमेरिका चौता है चाहिना पांचवा है ब्राजील छटवा है अस्ट्रेलिया सात्वा है आपका भारत विश्व की कुल जन संख्या कितनी है भारत के पास 121 करोड यदि हम टोटल देटा देखें जो जितना था 121 करोड 5,79,573 यह टोटल था लेकिन 121 करोड आपको याद रखना है 121 करोड 5,79,573 व्यक्ति भारत में थे उस टाइम पे दोजार गेरा की जन गरना पुरुष जन गरना की बात करें अब इस सेंसेस की बात हो गई आसपास पूरुष थे 62 करोड हां 62 करोड बासट करोड 31 लाग 21,843 इतने पूरुष थे महिलाओं की संख्या थी 58 करोड के आप आसपास 59 करोड 74 लाग यह महिलाओं की संख्या ठीक है तो 62 इस टूट रफली याद रखे बाहाँ सट आर सट लगवक कितने का अंतर है कितने क रखे चार करोड के आसपास डिफरेंट है महिलाओं की संख्या चार करोड का में नेक्स्ट उस चार करोड में आप भी हो सकते हैं कि विवार ना हो आपका मैलाई नहीं तो कहां से विवार होगा ठीक है ध्यान रखेगा इस चीज़ का हां अरे बाद में आपका हिसावी दे ठीक है समझना पड़ेगा निश्चिंत रहिए आप बताऊंगा किस दिन क्लास में चर्चा करेंगे अगला चलते हैं आज थोड़ा से लंबी क्लास है यह दस से बारा घंटी की क्लास है आज आपको दस से बारा घंटे बाहर से दरवाजा बंद कर दिया गया है कि पता है आ गाउं में लोग ज्यादा रहते हैं कि सहरों में गाउं में कितने लोग रहते हैं लगबग 68.8% लोग गाउं में रहते हैं लगबग 83 करोड़ लोग बागाउं में रहते हैं बारत में दोजार गेरा की जनगरना के अनुसार लगबग 31% लोग कहां पे रहते हैं सहरों में रहते हैं 37 करोड के आसपास लोग सहरों में रहते हैं ठीक है ठीक रफली आपके दिमाग में आइडिया होना चाहिए 68 करोड और सट दसमलो आठ प्रिस्थत लोग कहा रहते हैं गाओं में 31.2 प्रिस्थत लोग कहा रहते हैं सहरों में ठीक दस्किय जनसंक्या ब्रिद्धी कि 2001 से 2000 गेरा के मद्ध मेंद सकी sırी कितने प्रिस्तग जंसंध्रां बढ़ गई थी हुरं कि ऐसे 17 दसम्लों साथ प्रिस्तग दस्की जंच्छ अब्रिद्ध यह हुई थी दस्की द assert षब नंसंध्री कितनी हुई थी सत्रा सम्लों साथ प्रिस्तग लिंगा नुपात कितना था दोजार गेरा की जंगणना में covers है एक हजार पुर्सों में 943 महिलाएं तो लिंगा्न नुपात नकरात्मक 948 महिलाएं शिशु लिंगानुपात कितना था है मोजो बैसमग थैक है 919 एक हजार पुर्सों में जनसन्ख्या घनत्थो 382 382 एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में लोग रह रहे थे और शतन है ठीक है 382 व्यक्ति एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में लोग रह रहे यह और शतन है सबसे कम आपका कहां पर है अवडांचर प्रदेश में वहां पर 17 लोग रहते हैं एक वर्क्रम और दिल्ली में सबसे ज्यादा राज्यों में बिहार में सबसे ज्यादा लोग पढ़े लिखे लोग ठीक जिसमें पुरुष सक्षर्था कितनी होगी पूरुष सक्षर्था ज्यादा होगी कि महिला सक्षर्था पूरुष सक्षर्था कितनी 81 प्रिस्ट के आसपास 80.9 प्रिस्ट लोग पूरुष साक्षर थे माईदा साक्षर तक कितनी थी 64.6 प्रिस्ट ठीक है रफली डेटा है एक परिचे के तौर पे भी फिर डेटेल में आगे आएंगे इसके बाद भारत में अनसूची जातियों की जनसंख्या कितनी थी यह दोनों याद कर लेना डेटा अनसूची जाति और अनसूची जनजाति यह दोनों अलग-अलग चीज हैं सी कटेगरी का जो परसेंटेज है टूटल जनसंख्या में अनसूची जाति का जादा होगा कि अनसूची जनजाति का जादा होगा पहले यह बताओ अनसूची जात कि अंसूची जन जाती अंसूची जाती 16.6 प्रसाथ अंसूची जन जाती के लोग थे कितने 16.6 st category कितना है 16.6 st category कितना है 8.6 st आदा है just st से यह द्यान रखना वह तो यह आपको याद कर लेना है ठीक है राज्यों की संख्याब कुल कितनी हो गई है आपकी 28 केंसासित प्रदेश आठ प्राक्तिक विभाग उत्तर भारत को प्राकितिक तौर पर अभी यह सब देखेंगे कैसे हम बाटेंगे वैसे पांच भागों में भारत को हम प्राकितिक तौर पर बाटते हैं पहला है उत्तर का परवतिय मैदान यानि हिमाले परवत्षेत्र दूसरा है उत्तर का विशाल मैदान तीसरा है दच्छिंड का प्राइज दूपिये पैठार चौता है समुद्र टटिये छेत्र और नेक्स्ट है आपका दूपिये छेत्र तो पांच वागों में ऐसे बाठते हैं और डिटेल में जाएंगे तो आठ भाग हो जाएंगे वह बाद में भी आपको दिखाऊंगा ठीक है इसके बाद इसको और भी हम देख सकते हैं और भी जादा टोटल यदि आप देखें तो भारत में पर्वतिय छेत्र का विस्तार 10.7 प्रिस्त पर्वत हें यदि हम पहारी चेत्र पहार और परवत में अंतर होता है कि नहीं पहार बड़ा houता की परवत कि पहाडियां हो जो होती है इनकी ऑसत उंचाई एक हजार मीटर होती है और परवतों की मुचाई इससे उपर होती है ठीक है तो पहाड़ी अलग चीज़ है परवत अलग चीज़ है पहाड़ी हो सकता आपके गाउं में भी हो ठीक है? पर्वत जो होती है एक सरंखला में होती है बिस्तारी सरंखला में होती है पहाड़ी एक सिंगल भी हो सकती तो दोनों के अलगरग परिभास hai बनाए गई है पहाड़ी लगबग 18 पिरिस्द के आस पास हैं भारत में पर्वत 10 पिरिस्द है 10.7 प्रिस्ट मैदानी छेत्र 43 प्रिस्ट है कुल भारत के टोटल लेंड का 43 प्रिस्ट हिंसा मैदान है द्यूपों की कुल संक्या भारत में 247 है और इसके अलावा अब बहुत सारी चीजे हैं जो एक एक करके देखेंगे ठीक है बड़े बंदर गाहों की बात करें तो बंद ठीक है चलिए अब कहां पर चलना है अगला चालू करना है काफी कुछ डेटा हो गया दिमाग में भरता जा रहा है समझ में आ रहा है यह बहुत जरूरी है देखो डेटा बहुत ज्यादा है तो इसको संप्रेशिद भी करना है समय कम है एक आपका कुश्चन पूछा गया ह एा रहा है त्रिपुरा सून ने रहा क्या है क्या कर अब देखते हैं वसलाइडी से तीन तरब से घिरा हुआ है यह इसको बोलते हैं त्रिपुरा और बंग्ला देश यह का पूरा यह सीमा रीखा है इसको बोलते हैं त्रिपुरा सुने रेखा यह द्यान रखना यह पूशा जाता है तो 856 किलोमीटर की पूरी जो रेखा है यह पूरी रेखा आपकी कहला त्रिपुरा सुने रेखा क्योंकि ठीपुरा एक मात्र भारत का राज है जो तीन तरफ से अंताराष्टी सी दीमा से घीरा हुआ राज कौन सा है त्रिपुरा यह भी ध्यान रखिएगा ठीक है चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट अब तो इसमें हमने क्या क्या सारा लगबलब मोटर मोटर यह सारी चीजें यह वाला हमने ग्राप पूरा देख लिया देख लिया कुछ बचा ने इसमें टट रेखा भी देख लिया हमने अभी तिके इसके बाद चारों तरफ के देख लिए उनकी सीमाव संबंद अच्छांसी ओर देशांत्री विस्तार एक कुश्चन यह वे बनता है इसको भी शासत क्लियर ही करता चलूँ मैं आप देखते हैं कि भारत के अच्छांसी और देशांत्री विस्तार के बीश डिफ्रेंस देखें हम तो डिफ्रेंस जैसे निकाले आप कितना है 97 डिग्री 97 डिग्री 25 मिनट माइनस 68 डिग्री 7 ठीक है एक तो यह हो गया दूसरा आपका क्या है 37 डिग्री 6 मिनट माइनस 8 डिग्री 4 मिनट ठीक है इन दोनों का डिफ्रेंस दिया आप रफली देखेंगे तो 29 देसमलों कुछ यहाँ पे आएगा तो हम यह देखने को पा रहे हैं कि इनका अच्छांसी और देशांत्री विस्तार इक्वल है ठीक है अच्छांत्री और देशांत्री विस्तार में बहुत अंतर नहीं है लेकिन हम देख रहे हैं कि पूरप से पशिम विस्तार और उत्तर से दच्छन विस्तार में अंतर है क्य आम तोर पे यब यह मेंस का कुश्चन है यह पूछा जाता है कि भारत का चांसिया और देशांत्री विस्तार के बीच का अंतर एक ही है लेकिन दोनों का उत्तर से दच्छन विस्तार और पूरव से पश्चिम विस्तार पर्यापत अंतर है लगबग कितने किलोमीटर का अंतर आप पाएंगे लगबग आपका 200 से ज्यादा किलोमीटर का अंतर है तो क्यों है तो इसका एक सिंपल सा सीधा सांसर आपको देना है क्योंकि द दूरियां होती हैं, ध्रूओं की और जाने पर कम होती जाती है, आप देखेंगे, देशांतर रेखा को, यहाँ पर दूरी इन दोनों के मद्द कम है, यहाँ पर दूरी थोड़ा बढ़ गई, यहाँ पर दूरी और बढ़ गई, यहाँ पर दूरी पर्याप्त है, देखें, कम हो रही की नहीं हो रही है तो आप यहां पर एक चीज़ देखए भारत का युए वाला विस्तार है कयसा उत्तर से दच्छण केसे पता से पता चलेगा तो उत्तर से चुकि देश्चान से रेखाओं के मद्ध बराबर दूरी होती है अच्रγο के बिछ दूरी बराबर होंगी जथी इसके मद्ध यहां पर वही है यहां पर कम होती जाती है यहां यह कम है तो इसका आंसर आपको यह देना है यही इसका शही आंसर होता है ठीक है तो यहां पर रफली ये भी आपको जान लेना चाहिए थीक इसके बाद राज नितिक भी मैंने आपको इता दी अब करते हैं अगला यह एक प्रती को से जुड़ा हूआ है आ semb सब जानते हैं टीका एक मिनट में बताęता हूं रात धनी आपकी नई दिली है राश्टी दğज आपका तिरंगा है अ Obviously आपका बंदे मात्रम है राश्टीके यहां संभत है आपका सकhmen रहे आपका कनिषिक कृषराजरृण होता Aim it 78 80 में तब से प्रारंब होता है 하나 둘 से विक्रिमी समबच जो है वह आपका 572 है तो दोनों के बीच में दिन डिफप्रेंस देखते हैं तो 135 वर्स का डिफप्रेंस है दोनों के बीच में भी क्रीब करेंफ़ और सकसंबच के बीच में ठीक है ये दियान रखना अबको दोनों को ठीक है जो यह आपका सक संभत सक कलेंड हमारा राश्री, चैarm फॉल जो है मैंगी फेरा इंडी का यह नहीं आम है राश्ट भासा हंधी है यह थोड़ा से गलत लिख आपका बर्गत है राश्टि पक्षी मोर है राष्टी रुपिय का सिंबल एक बनाए गया है रुपी है नदी है आपका गंगा ठीक है राष्टी चिन आपका सोके स्थांबर रफ्ली यह जानकारी आपकी यहाँ पर होनी चाहिए ठीक है आगे बढ़ते नेक्स्ट यह है यह थोड़ा सा यहाँ पर दिया गया कि कौन कब अब्य चैन्बू काशमिर कीशता क्टूबर निस सचने चैन्बू कासमिर को आप यह नहीं कहेंगे कि यह एक ऐस्सскटूबर 2019 को बना कि बहुत sixसी स्थापित 26 क्टूबर को जब साइन होए थे राजा अरी चिंगे से माना जाता है तो सब का इस्थापना लेटेस्ट आपको देखना हो तो लेटेस्ट मैं आपको थोड़ा से बता दू तिलंगाना आपका दो जून है ठीक है लगदाक का आपको पता ही है तिलंगाना का दो जून है इस्थापना दिवस और इससे पहले जो बने हैं इससे पहले कौन बने थे तीन बने 2000 को बना है ठीक है 36 गड़ आपका मेंपी से अलग हुआ है दूसे नंबर पर आपका उत्रा खंड नाव नौंबर 2000 को और तीसे नंबर पर आपका जहार खंड 15 नौंबर सन 2000 को तो तीन यह याद रखे कि इसके बाद आपका तिलंगाना है दो अक्टूबर दो जून यह हो गया आपका बाकि सबके दिये गये हैं कोई बहुत जाई जरुवत नहीं है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग यह राज राद धानिया मैंने सबसे पहले बता दी थी आपको नेक्स्ट है आपका यह चट्टानों को क्रम एक बार देख लेते हैं कि भारत में चट् में क्या हुआ है क्या हुआ है थो ब्रत्वी को धर दरतलि भूवबाग जो 24 प्रिष्तत का भूवबाग सबसे फेक ने ज़सरी पूछी आती हैं कि यहां पर खनीज पाई जाते हैं हमारे जितने भी खनीच जितने भी लौग जक्रीव यर् tutaj जितनी भी धातों यह जितने भी आपके खनि अंसलने ऍवास सब आपकी यह जह जाते हैं अलग अलग छेत्र में तो सबसे पहला चठथानी करहलों आपका क्या है आर्वार करण कि चठ्थान हैं दूसरे नंबर भए आप baka farming कि चठ्थान है ठीक है और यह सब यहां पर राइस्थानवरे छेत्र में भी हैं कुछ महाराज छेत्र में भी यह चट्टानी चेत्र हैं यह आपका उडीसा का छेत्र है यह आपका जहारखंड का छेत्र और पश्चिमंगाल का छेत्र है तो जहां जहां पर यह चट्टानी सनचनाएं हैं दर लेकिन आंध प्रदेश नहीं पाएजाती दिख़ो यह फ़गा करनाटका में have सबस्ते बदे अंगर्वाद 500 की चत्तानों के बाद सबसे ज़ाधा को tenían बिंध्यन क्रम की चट्टानों में भवन निर्मार्ट समागरी पाई जाती है कि क्या हो गया इसे अब ठीक है यह जितना भी आप देखते न मकराना से आपका मार्वाल आता है या फिर सीमेंड निकलती है जितना आपका बिंध्यन बिंध्यन स्रेडी है तो वहां पर आपका भवन निर्मार्ट समागरी का छेत्र यह है बिंध्यन क्रम की चट्टाने गुंडवाना क्रम की चट्टानों से कोईला सबस्यादा कोईला यहीं पाय जाता है ठीक है तो छोटा नाकपूर का पठार हो गया राजमहल पहाड़ी छे चट्टाने टर्सरी क्रम की चट्टानों में ही आपकी जितने भी पेट्रोलियम पदार थे पेट्रोलियम पदार थे सारे टर्सरी क्रम की चट्टानों में और इसके बाद हैं आपकी क्वाट्नरी चट्टाने तो टोटल आपको एक क्रम याद रखना सब सबसे पहले आर्क यार इन क्रम टिक नंबर 6 में तरसरी चरम और फिर कवर्ट्नरी को यह याद कर ले ना है यह को फिले नमबर पे आर्क्यान क्रम नंबर दोपे दारवार क्रम नंबर तीन पे लुडप्प् नंबर 4 में विनलें क्रम नंबर 5 सांट जुद कर दुद धर घं Karim नमबर साथ पे टर्सरी नमबर साथ पे आठ पे क्वाट नरी यह याद रख लेना आपको ठीक है चलिए आगे नेक्स्ट अब परवतिये छेत्रों में पहले बाद में जाएंगे प्राक्तिक विवाजन पहले भारत का देखेंगे कि भारत को कैसे कैसे कहां कहां पर क्या-क्य छेत्र बाटा गया है फिर इसके बाद देखेंगे तो यह आपका जो है यह आपको बिल्कुल दिमाग में बैठा लेना है ठीक है क्लियर है यह यह नहीं भूलेगा ठीक है चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं भारत की परवत एवं पहाडिया इससे जुड़े हुए कुश्चन देखेंगे और यह एक बड़ा सेक्षन है लेकिन इससे पहले भारत का प्राक्तिक विभाजन देखो समान परिचे से जुड़ी हो मैं लगता है सभी बाते हमने देख लिए समान परिचे में अब कुछ ब ठीक ना अभी कोई दिक्कत तो नहीं है अभी बैठ सकते हो ना ठीक है टेंसर नलो फोड़ा जाएंगे नहीं ना ठीक अभी तक चीज़े समझ में आ रही है ठीक है बहुत कठिन नहीं है यह सारी चीज़े पढ़ चुके हो यही आपका रिवीजन हो रहा है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग प्राक्तिक चेत्रों में तो सबसे पहले एक बार प्राक्तिक चेत्रों को विभाजित करके देख लेते हैं पहले रफली पान चेत्रों में बाटेंगे फिर इसके बाद और डिटेल में बाटेंगे आपका प्राक्तिक मान चेत्र पे ही चलते हैं यहीं पर इसका विभाजन करता है तो सबसे पहला यह मैंने शुरुवात में आपको बताया भी था लेकिन फिर से इसको एक बार देख लेते हैं एक विवाजन आपका यह यह पूरा हिस्सा यहां से ले लेते हैं कि थोड़ा समय आपको हिमाले के पत्ति बताऊंगा यहां पर कि कैसे हिमाले बना यहां पर प्रकतिक सनशनाइक कैसे आई कि यह पूरा एक छेत्र है मारा पर्वतिय छेत्र कि इतना हिसाब भूल यह राज ज्वाज दिमाग से अटा दीजिये एक छेत्र तो आपका यह है दूसरा छेत्रे आपका यहाँ से ले करके यह वाले हिस्से से ले करके यहां पर सत्लुच का थोड़ा मैदान चालू हो जाता है पंजाब वलत छेत्र आपका सतलूज का मैदान है और यह आपका पूरा MP में चंबल बेतवा ठीक है सोन का मैदान इधर जो है आपका महान दमोदर का और यह पूरा हिस्सा इधर चेटर ब्र database मैदान ये पूरा मैदानी चेत्रे है मारा कीुट है यह हमारा मैदान है कि टेय के मैदानों और भी यहां पर टूटिए च्छा सब्सक्राइं भी मैदान ये यतने भी नदीया है नदियों के द्वारा लाए गया एक मैदानी चेत्रिये है एक मैदानी चेत्रिये ठीक है इसके बाद नेक्स्ट है अपका मरुस्थलिय चेत्र पूरा रायुस्थान मरुस्थल नहीं है जदी आप जाएंगे यहां से गंगनगर वाला यहां से गंगनगर चालू होता है गंगनगर में तो मरुस्थल नहीं मिलेगा आपको आपको लेगा कि दिल्ली जैसा ही सहर है लेकिन गंगनगर से जैसे आगे बढ़ेंगे आप हनुमानगर जिला है हनुमानगर जिला पहले गंगनगर और हनुमानगर एक ही जिला होते थे तो अब हनुमानगड जिले में भी आपको मरुस्थल उस तरीके से नहीं मिलेगा लेकिन हनुमानगड के बाद जबाप आएंगे उसके बाद सूरतगड पड़ता है सूरतगड के बाद बीका नेर बीकाँ यह से मरस्थाल चालो हो जाता है सूरतगर सी आप रेट के टिबे देखने चालू कर देगे फिर बीका नेर से आपको थोड़ा मरस्थाल के दर्शन होंगे लेकिन जैसी आप जैसल मेर और इधर प्रवेस करेंगे तो आपको विकराल मरस्थाल मिलेगा killing तो यह आपका यहां से मरुस्थली चेत्र जो बड़े इस्तर पर यह वाले हिंसे पर सघन मरुस्थल आपका यह पूरा मरुस्थल इधर जो है आपका मरुस्थल इतना नहीं है कई सारी नदिया भी है लोकल लेकिन इतना डेंस नहीं है डेंस मरुस्थल यह ठीक है जैपूर हो गए रहा में तो आपको दीखेगा भी नहीं कि मार उस्थल है कहीं आसपास ठीक यह हो गया हमारा तीसरा इसके बाद नेक्स्ट प्राक्टिक तौर पे आपका इधर जो है आपका पठारी रचेत्र एक चीज यहां पर ध्यान रखने वाली बात है पठार आपका जो है यहां पर भी है यह यह भी पठार है मेगालय का ही पठार है यह हिंसा थोड़ा सा यहां तक जाएगा यह ठीक है इसके बीच में एक गैप है इसको बोलते हैं यह राज महल यहां पर राजमहल पारी आया राज महल गारो ग depression गैप दोय मालदा भी बोलते इसे बंगलद्र है कि पूरा टार है इसको भी आपको ध्यान रखना है से पूरा रहया अब कर चुछ Спींद पूरा गूंप्लीट आपका पुछ निया टतार है ऊससे दाक्कन ट्रेप है और यह पठार यहां बहुत चाहिए बहुत चाहरी पहाड़ी भी है तो उनको इतना ज्याद़ द्यान नहीं रखेंगे तो पहली सनरस्णा हमारी ये प्राप्तुई दूसरी सनरस्णा हमें प्राक्तिक ये प्राप्तुई तीसरी सनरस्णा प्राक्तिक हमें ये प्राप्तुई इसके बाद यहाँ पर दूपी ये छेत्र हैं ये हमारी चौथी सनरस्णा है चौथी सरशना हमारी दूप है पांचवी सरशना हमारी यह है ठीक है छट्वी अब आप यहां पर यह चट्वी आपकी टटीय मैदान है ठीक है और यहीं पर आपका नेक्स्ट और क्या बचा और क्या बचा यह वाला हिस्सा इसमें भी कुछ आपका पठारी छेत रहे है यहां तक यह पूरा पठारी छेत रहे है यहां पर आपका रनाव कक्ष है एक तरीके से दलदली छेत रहे है यहां पर आपका दलदली छेत रहे है ठीक है बाकी यह पश्मी घाट है पश्मी घाट परवस्त्रेडी है पूर्वी घाट परवस्त्रेडी है पूर्वी घाट परवस्त्रेडी है ठीक तो अब एक एक करके देखना है सबसे पहले में उत्तर भारत का विशाल मैदा परवतिय छेते देखना है फिर उत्तर भारत का विशाल मैदान देखना है फिर पठारी छेते द तोड़ा मुद्दा है इसमें दो सिध्धांत काम करते हैं पहला सिध्धांत है आपका प्लेट विवर्तनिकी सिध्धांत दूसरा काम करता है आपका कोबर का भू सनती सिध्धांत दो लोग में निकल के आते हैं पहला है कोबर और दूसरा है ठीक है प्लेट विवर्तनिकी य यहारी हैस ने दिया था हैरी हैस महोदय का दिया हुआ है और कोबर ने ख़ुद अपना सिध्धान दिया ठीक है अब दरसल है क्या दुनें बहुत आसान वासर में सबस्ते हैं बहुट ज्यादा जटेल नहीं यहां पर चुक्क एक डाइग्राम बनाना पड़ेगा विशाल एक समुद्र था ठीक है यहां पर क्या था इस वाले छेत्र में प्लेट थी एक भूभाग था इस भूभाग का नाम था यूरेसियन प्लेट यूरेसियन भू सन्नती नाम दिया उसने और इधर आपका इंडो अ इस छेत में बहुत सारी नदियां बहती रही होंगी जो आ करके टेथिस सागर में अपना जल गिराती थी इस छेत में भी बहुत सारी नदियां बहती थी जो अपना जल कहां गिराती थी इसी है कुछ नहीं तो जब नदियां अपना जल गिराती थी तो अपने साथ भारी भरक मातरा में आवशाद भी लाती रही होंगी है ना तो जी आवशादों का जमाव टेथिस भूसन्यती में होता चला गया टेथिस भूसन्यती में आवशाद भरने चालू हुए ठीक है दोनों तरब के नदियों के दोरा औसाद भरना सुरूब किया गया कालांतर में इस छेतर में एक बहुत दबाव पड़ा प्रिसर पड़ा और उस प्रिसर के पैडाम सुरूब क्या हुआ यहां पर कुछ इस तरीके से उसने बताया यह जो पूरा औसादी मलवा था यह दोनों चट्टा ने एक दूसरे के नजदी के आ गई और औसादी मलवा पूरा उपर उठ गया यही औसादी मलवा हिमाला है ठीक है यह एक बहुत लंबे समय काल पे हुआ यह एक दिन के उत्पति नहीं बहुत लंबे समय काल पे तो उसने क्या किया उसने बताया कि कुछ ऐसी इस्थति बनी इधर उसने बताया ये Eurasian plate है ये आपकी Indos Australian plate थी बीच में तेथि सागर था जब ये मलवा उठा तो एक स्रेड़ी यहां पर बन गई एक पर्वस्रेड़ी यहां पर बन गई और बीच में पठारी सन्रशन आ गई तो इसे उसने तिबबत का पठार बोला इसे उसने क्या बोला हिमाले परवस्रेडी बोली और इसे उसने बोला कुलनोंसाम ठीक है एक बार गूगल अर्थ में देखते हैं यह सन्रशन आपको देखने को मिलेगी तो हिमाले की उत्पती की व्याख्या सबसे बेधर तरीके से करता है कौन कोबर का भूस अनति सिद्धांत यह कुश्चन कभी बी आता है यह आपका तिबबत का पठार है ठीक है पठारी छेत्रे यहाँ पर आपकी जो है हिमाले परवस्रेडी है यह हमारी हिमाले है ठीक यह लग्दाख वाला छेत्र है यह सारा यह सब हिमाले परवस्रेडी है यह सब्सक्राइब आपका यह कुल्न उनसान यह रिदी आप जो देख रहें तूसने का पहले कुल्न तो यह उसका कोबर का कहना था यह कोबर का सिध्धान्त है और एक तरह से देखें तो सही प्रतीत होता है इसके बाद जो है यह दूसरे परसंद थे आपके ठीक है दूसरे परसंद थे आपके इनका नाम था गो अपां अलेर से हरी है्स महुँआ ओंप फूर्स यहीं बताया कि प्रत्वी पूरी की पूरी प्रत्वी जो है वह प्लेटों में बट्व हुई है जब प्रत्वी गरम गोला थी जब ठंडी हुई तो बहुत सारे क्रैक्स पड़ गए प्रत्वी में और कई सारी प्लेटे बन गए जिसमें से कुछ प्लेटे महाद्यूपिये प्लेटे हैं कुछ महाद्यूपिये प्लेटे हैं और कुछ जो है आपकी महासागरिये प्लेटे हैं महासागरिये प्लेटे हैं ठीक है यह ओसनिक प्लेट है आपकी कॉंटिनेंटल प्लेट है कि आशान अब चुकि महासागरी प्लेट क्या है महासागर जो है महासागरी प्लेट नीचे है और यह आपके ऐसे चट्टानों से बनी है इसलिए उपर है हल्की चट्टानों सा बनी हैस लिए ये अपकी हल्की है ये भारी है तो इस ने कहा प्लेट ब्रती की शिधान्त्र निए बताया कि दो नूंद fingers मिलन से दो प्लेट नाम उसने बताये एक प्लेट थी अपकी रेशन प्लेट और दूसरी ये इंडो आस्टेलियन प्लेट दोनों प्लेटों के आपस में अभी सरंड से दोनों एक दूसरे के नस्दीक आ रहे थी और आने के कारण से चुकि दोनों प्लेटे महादूपी ये प्लेटे थी ये भी ओसनिक प्लेट थी तो जब दोनों ओसनिक यानि हलकी प्लेटे एक यहां पर आपका कि देखेंगे आपका जो र्जाने वले चृत हैं यहां पर पत्रोलियम प kulli- próxima रहोंगे जो पिरस Day रहे पास इसम्दा लगे पना टाने सवाने घ। उस्थ इसागर यहां पर ओशाथ हैं उसी कशनीज को सब प्रकॉडgebot और पर पाए जा रहे हैं तो इसने बताया कि प्लेट भी ओतनी की सिद्दान ने जब दोनों प्लेटों का भी सरण हुआ तो अभी सरण के पैडाम सुरूप दोनों प्लेटों के मत देख बलन पढ़ गया और यही बलन जो है यही आपका क्या है दोनों जैसे बलन का मतलब प्लेट है तो प्रसांत महासागर की प्लेट चुकीं रहे हैं समर्ज हो जाएगी क्योंकि भारी एन्हां और पर बलन पढ़ जाएगा इसमें तो चुकी यहां पर क्या होता है यहां पर चुकी यह नीचे जाएगी and हो जाएगी जैसे दर तक तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर आपके ब्ल Biraz attendant आप कॉंटिनेंटल थी इसलिए हिमाले मेंना तो कोई कोई जवाला मुखी है कि जपनीज हुगी आप ठीक है यह फंड़ा बहुत इजी उसने बताया है क्योंकि ओसनिक प्लेट नीचे जाके क्या होगी समर्ज होगी और पिगलेगी मेल्ट होगी और मेल्ट होने के बाद वही लावा के रूप में उपर आएगी ठीक है बहुत असान है बहुत ज्यादा कुछ है नहीं इसमें फिर यह प्लेटे दोनों कैसे एक दूसरी की और आगती है जाती है उसके लिए उसने बताए संभाई नहीं अधारा सिध्धांद क्कमेंशनल सेल नीचे कंवेंशल सेल डेवलाप होती है ज्यसे पानी को गरम करते हैं ना जब नीचे गरम करते हैं तो उपर तक पानी गरम कैसे होता है समभाण की प्रक्रिया के द्वारा तो ऐसे यहां पर पिगली हुई चटाने जैसे ऍसी नीचे जाते टमपरेचर कम हो स्थिति में कन्वेंसिन के एक सेल का निर्माड़ होता है और यह सेल जिस में सबस्था की ओर क्या होगी या करती सील हो जाएंगी ठीक है तो एक दूसरे की तरफ प्लेटे जब आती है तो अभिशारी एक दूसरे से दूर जाती है तो अप शारी बहुत सिंपल और अशाने कुछ आए नहीं इसमें तो इसी कारण से यूरेसियन प्लेट का इंडो अस्टेलियन प्लेट से आपस में टक्रा हुआ और यहां पे विशाल मोड़दार परवस्त्रेडी का जन्म हुआ जिसका नाम है हिमाले परवस्त्रेडी इन दोनों ने यह बताया है ठीक इतनी सी बात है अब इसको समझ करते हैं डिकोड करते हैं केवल हिमाले परवस्त्रेडी को कि हिमाले परवस्त्रेडी है क्या ठीक है इसको डिटेल से एक बार एक पूरी स्रेडी को समझने का प्रयास करें अब यह बहुत की परवत्रेडी पहाड़ी इसमें पूरा कंप्लीट है मैं एक एक करके लेकर चलूंगा अब जो हम पूरा एक गंटा लए गंटेंगे पूरा कंप्लीट कर देंगे जितनी भी परवत्त पहाड़ी आ ध्यान से बैठना है ऑक्सिजन की कमी तो नहीं हो रही आप अराम से बैठो प्यास व्यास लगे तो बता देंगे तो चलिए भारत की परवत्रेव पहाड़िया अब देखिए हिमाले परवस्च्रेडी को हम तीन भागों में बाटते हैं ठीक तीन भाग समझें कौन कौन से सबसे पहला है ट्रांस हिमाले ट्रांस मतलब हिमाले के उस पार का हिमाले एक तो है मुख हिमाले जिसको हम बोलते हैं ब्राद हिमाले ग्रेट हिमाले आप यहां से देख सकते हैं यह आपका जो एक यह आप यहां से देख रहे हैं यह वाला यह पूरा यह हिमाले का हिंशा आपका यह पूरा हिमाले का हिंशा यह आपको ग्रेट हिम दूसरा है आपका लगु हमाल ऐ》 और तीसरा है आपका सिवालिक पर वस्रैड़ी यह तीन प्रमुखिस की ब्रांच घजने बांकि उस पार कही माले अलग है ट्रान्स हिमाले तिबबत वाले ज्य चेत में या फिर सुलेमान पाकिस्तान में ठीक है इधर कुलनुंसान और इधर हिमाल है और यहां पे एक पुरा नौट बनती है पमीर विश्चु की छत बोलते हैं पमीर नौट को ठीक है चलिए अब एक एक करके यहां पे देखते हैं तो ट्रांस हिमाले की जो आपको याद करना है तीन प्र रांसिमाले की कारा कूरम स्रेडी ही जब तिबत वाले छेत में प्रवेश कर जाती है तो इसको कैलास स्रेडी कहते हैं कैलास मांसरोर की जो यात्र हम करते हैं या फिर जो हमारे पुराणों में कॉंसेप्ट है भगवान सिव के निवास इस्थान का वो यही स्रेडी है कैलास कि यहां पर आप जब कहलावाश मिन्सोडर करेंगे तो यह पर कहलास प arrow पूरे उसमें दिखा तो यह तो कहला है कारा कोरम का ही विस्तार है तिब्बत्वाले छेत्र में ठीक तो पहला है kaरा कोरम दूसरा है लद्दाक और तीसरी है जासकर ठीक है इसके बाद ब्रहाद हिमाले को भी कई नामों से जाना जाता है हर जगे प्यालग अलग इसका नाम हो जाता है तो ब्रहाद हिमाले में आपका एक हिस्सा जो जंबू कास्मीर में इसको बोलते हैं पीर पंजाल सरेली ठीक है पीर पंजाल यह आपका ज तो यदि हमें क्रम देखें, कारा कूरम, लदाख, जासकर, पीर पंजाल, धौलदार और सिवालेका, पूरा क्रम है, complete क्रम है, ठीक है, अब यहाँ पे आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे यह पूरा हिस्से पे आप एक एक करके देखेंगे, तो यहां सब्सक्रा इससे आखे और बार में अलग अलग से भी दिखाऊंगा लेकिन एक एक नंग करके ब्रहाद समझता है ब्रहाद हिमाले को जिखाय न buffन इसको समझना कर लिए कि कर दो दो चीज़े करें सीदह सिदह डिरेक्टिकल्याद करते हैं जो चीज़मी दोके से ट्रिक भूल गई और पूरी कहानि बिगड़ जाती है ठीक है तो कारा कोरम लद्दाख जासकर पीर पंजाल धोलदार सीवालिग 6 सेडिया है क्रम से सजाने को कई बार कोश्चन आ चुका तो हमें क्रम से इसको ठिक, कारा कोरम, लद्दाख, जाशकर, पीर पंजाल, धौलदार, सिवालिक ठिक, यह आपके ट्रांस हिमाले की है अब यह हिमाले का देखो कई प्रकार से भी भाजन किया गया पहले तो उत्तर से दच्छन भी भाजन किया गया उत्तर से दच्छन विभाजन में चार भाग हैं ट्रांस हिमाले, ब्रात हिमाले, लगू हिमाले, सीवालिक हिमाले एक हिमाले का पुपश्यम से पूरब भी इसको विभाजित किया गया है तो हिमाले का ये विभाजन बाडिया महोदे ने किया है तो इन्होंने जो राज्यों के अधार पे हिमाले को बाटा है देखो चार भागों में बाटा है इन्होंने हिमाले को पहला है इसको बोलते है पंजाब हिमाले ठीक है पंजाब हिमाले जो है आपका सिंधु नदी से ले करके 17 नदी तक के छेत्र को इन्होंने नाम दिया है पंजाब हिमाले ठीक है लगबख कितना एरिया है इसका 560 किलो मीटर का एरिया है ठीक इसके बाद दूसरे नमबर पे आपका है कुमायु हिमाले ये 320 किलो मीटर का एरिया है कुमायु हिमाले ठीक है तीसरे नमबर पे आपका है नेपाल हिमाले नेपाल हिमाले को देखो कुमायु हिमाले आपका 17 नदी से लेकर काली नदी तक है ठीक है नदियों के हिसाब से इसको भी वाज़ित किया गया है सिंदु नदी से लेकर सतलब नदी तक पंजाब हिमाले सतलब नदी से लेकर काली नदी तक कुमायू हिमाले काली नदी से लेकर तीस्ता नदी तक नेपाल हिमाले और तीस्ता नदी से लेकर ब्रंपुत नदी तक अशम हिमाले ठिक तो ये बाडिया महोदे ने हिमाले का पश्यम से पूरविस्तार किया है पश्यम से पूरविस्तार तो पश्यम से पूरविस्तार के इतने भागों में हैं चार भागों में हिमाले सबसे पहले आपका पंजाब हिमाले दूसे नमबर पे कुमाई हिमाले तीसे नमबर पे आपका नेपाल हिमाले चौथे नमबर पे आपका clear? समझ में आ रहा है? ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ये हिमाले का बाडिया महोदे के द्वारा किया गया पश्चिम से पूरविस्तार है ठीक है? आगे ये पूरवत्तर की पहाडिया हैं इनको अभी देखेंगे पहले हम एक बार हिमाले के परवस्षिकरों को देख लेते हैं जितने भी परवस्षिकर है प्रमुख प्रमुख परवस्षिकर हाँ यह है परवसी का तो दो तरीके से हिमाले को बाटा गया उत्तर से धच्छन, ट्रांस हिमाले, ब्रात हिमाले, लगो हिमाले और सिवालिक उसके अंतरगत हमने देखा कारा कोरम, लद्दाक, जासकर, पीर पंजाल, धौलदार, सिवालिक है भाग वहां पर देखें, इसके बाद हमने इस तरीक से बाटा पंजाब हिमाले, कुमायpoint हिमाले, नेपाल हिमाले, असम हिमाले, अब परवत्चोटिया, देखो परवत्चूटिया भी आपको पुरवा पुरव से पश्令 मेंसे देख सकते हैं। सबसे उंची पर वह सड़ी मांट औरेश्ट है अभी इसको फिर से इसका डेटा आया था उस अधार पे इसकी उंचाई और बढ़ गई है कितनी हो गई है एक फाइब जीरो है क्या और प्लस हुई है और नहीं टोटल अच्छा फोर एट पॉइंट टू बढ़ी है अच्छा एट एट इसक्स है और एट पॉइंट पॉइंट एट शिक्स अच्छ यह आपका लेटेस्ट डेटा यह ना ठीक तो यह यह दिखाता है कि यह जो अभी भी देखो हिमाले नया नया है अभी भी यह ध दीरे दीरे इसका विस्तार चली रहा है तो आने वाले समय में हिमाले पर वस्तिटी अभी चुकी नई है तो हो सकता अभी यह बहुत उंचे तक जाए और उंची हो जितने वी क्यों यहां पर आने वाले समय सिस्मिक जोन पर बैठे हुए आप भूकंप जोन चार पर बैठ हुए ठीक है कभी भी कोई इस्तिती हो सकती है तो अब एक एक करके देखते सबसे उंची चोटी अब यहां पर जो बेसिक समझने का है दो तरीके के कोश्चन यहां पर बनते हैं माउं टरेष्ट भारत में अवस्तित नहीं है यह हिमाले की सबसे उंची चोटी नहीं है वि हारत में इस्तित सबसे बड़ी चोटी जो है आपकी वह लगदाख में पढ़ती है जिसका नाम है केटू ठीक है केटू आपकी साइद ऊपर है कि हाँ यह दिया हुग गया है केटू यह आपकी सबसे उंची चोटी है लगदाख में लेकिन आप और आल देखें तो यह लग यह आपकी कारा कोरम पर है किस पर हैं कारा कोरम में तो भारत की सबसे उची चोटी केटू रहेगी लेकिन हिमालय में अवस्तित भारत की सबसे उची चोटी कंचन जंगा हो जाएगी ठीक है तीन चीज़े ध्यान रखना है हिमाले की सबसे उची चोटी माउंट एवरेश्ट भारत की सबसे उची चोटी यह हिमाले की नहीं है यह कारा कोरम की है लेकिन यह केटू होगी यह ध्यान रखना है लेकिन हिमाले में भारत में अवस्थित हिमाले की सबसे उची चोट यह कंचन यंगा इसको द्यान रखना आपको यह मलब बेसिक तीन चीजे हैं इस पर भी हम बहुत मिश्टेक करते हैं यह हिमाले में अवस्थित भारत की सबसे उची चोटी है भारत की सबसे उची चोटी यानि कारा कोरम में हो जिसमें हो तो वह हो गई केटू हिमाले पे नंगा परवत और एक है नामचा बरवा ठीक है यह है आपका नामचा बरवा इसका सबसे पश्मी और सबसे उंची सबसे पूर्वी और सबसे उंची चोटी ठीक और यह आपका नंगा परवत यह इसकी सबसे पश्मी चोटी है ही मालिकी सबसे होची यह दो चोटियां ठिक अब इनके बीच की चोटियां सारी देखते हैं सबसे इसके बाद नामचाबरवा फिर कंचन जंगा ठिक इसके बाद मकालू मकालू के बाद अन्यपूडा अन्यपूड़ा के बाद धौला गेरी ठीक है इसके माफ करेगा एक बार फिर से पहले है नामचा बर्वा दूसरा है कंचन जंगा तीसरा है आपका मउंटे आरेश्ट। ठीक है , तीसे नमबर पर मॉंटे रेश्ट' । चौते नमबर पर अन्यपूढ फिर यहीं पर है का धौलागिरी यहीं पर मनसालू मनसालू इसमें दिया नहीं गया है मकालू के बाद आता है यहीं पर मनसालू आता है साइद यहां पर है आपका मनसालू इसके बाद आपका है नंदा देवी, कामित, बद्रिनाथ, बंदरपुक्ष, बंदरपुक्ष में ही गंगोट्री ग्लेशियर है, फिर आपकी यहाँ पे है आपका माशेर ब्रूम, यहाँ पे गाशेर ब्रूम, ब्राडपीक, फिर यहाँ पे नंगा परवत और राका पोशी राका पोशी सबसे तीब्र ढ़लान का परवसिखर है, सबस्यादा तीब्र ढ़ल लेदी किसी की है, तो राका पोशी की है, ठीक है, तो यह आपका पूरप से पश्ची में एक बार आपको याद रखना चाहिए, बहुत कठी नहीं है, फिर से एक बार देखते हैं, नामचा का जो है, यहाँ पर मकालू के बाद मनसालू आता है, यदि ये का है, का मतलब कंचन जंगा, का से कंचन जंगा और इसके बाद सा आता है, तो थोड़ा से यह दोनों डिस्टप करती है, यदि कभी पोश्टा है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए, पहला है नामचा बरवा फिर इसके बाद कंचन जंगा, फिर मकालू, मकालू के बाद अनपूंडा, अनपूंडा के बाद धौला गिरी, धौला गिरी के बाद नंदा देवी, नंदा देवी के बाद कामेद, कामेद के बाद बद्रीनात, बंदर पुक्ष, मासेर ब्रूम, प्रासेंबू, ब्राड प सेविन भी है राका पोशी नंगा परवत यह क्रम है आप एक बार इसको फिर से अगें सुनिएगा या फिर अपने उसमें डिनोट कर लीजिएगा आपको मिल जाएंगे ठीक है अर्ग इसमें क्लियर बहुत आसानिक कुछ नहीं है इसमे एक बार फिर से भीघ्र यहां से लिख तेंसे नमबर एक में कंचन जंगा, नमबर तीन में मकालू, मकालू के बाद एवरेष्ट, पाचवे नमबर पे अन्य पूंडा, अन्य पूंडा के बाद मन सालू, मन सालू, मन सालू के बाद धौला गिरी, धौला गिरी, धौला गिरी के बाद नंदा देवी, आठवे नमबर पे नंदा देवी, नंदा देवी के बाद कामेत, ठीक है, फिर बद्रीनाद, बंदर, पुक्ष, बाकी के, ठीक है, तो यह आप आपको एक क्रम याद रखना चाहिए नामचा बर्वा कंचन जंगा मकालू एवरेष्ट अनपूडा मनसालू दौलागिरी नंदा देवी कामित ठीक है फिर बद्रीनाथ आपकी बंदरपुक्ष बाकी की है ठीक है तो यह आपको याद रखना है बहुत असान है कुछ नहीं ह ही अभी हिमाले को और डिकोट करते हैं आगे यह हिमाले का भोगोली विभाजन यहाँ पर था यह वाली ठीक है हा यहाँ पर दिया तो गया है नामचा बरवा फिर कंचन जंगा फिर यहाँ पर मकालू माउंट एरेष्ट अन्यपूर्डा मनसालू इसमें भी गयव है मनसालू धावला गिरी नंदा देवी ठीक है फिर आपकी सारी दीख है यहाँ पर complete ठीक है चलिए अब कि पहाड़ियां यह देख लेते हैं ठिक यह भी पूस्ता है बहुत आसान है कुछ नहीं है इसमें भी एक-एक करके पुर्वत्तर भारत की पहाड़ियां यह भी देख लेते हैं कि बताइए इसमें कुछ नहीं है देखो एक चीत ध्यान रखना जो ब्रहात हिमाले परवस्त्रेडी है आपकी ब्रहात हिमाले फिर नीचे लगू हिमाले और फिर सिवाली कि यह जाकर उत्तर पारत में एक साथ मिल जाते हैं और मिलने के बाद इनमें क्रैक्स पड़ जाते है तो यह एक साथ नहीं है पूरी परवस्त्रेडिया हिमाले जैसे जैसे उत्तर की तरफ जाता है संकिन होता जाता है पूरप की ओर जाता है संकिन होता जाता है तो यह पूरी आपकी बिखरी हुई पहाडिया है उत्तर पूर में जितनी पहाडिया है सारी बिखरी हुई पहा 4पाड़ियं आपको याद रखेना उड़ांचे प्रदेश की DM AM एक मिरी अबोर मिश्मिन डाफला मिरी अबओर मिश्मिन डाफला मिरी अबुर्मिश्मिन चार पाढ़ियं आपकी क्या है चारों जिन जात्यों के नाम पे हैं बहुत आशान है ठीक है नागा इंड की दो पहाड़ियां है यह पटकाई भूम भी आपकी आती है उडांचे प्रदेशकार नागा इंड का थोड़ा सहिसा है तो पटकाई भूम इसके बाद यह हम बराइल पहाड़िया इसके बाद देखेंगे यहां पर मिजोरम वाले हिस्से पर हैं लुसाई पहाड़िया ठीक है लुसाई पहाड़िया इसके पश्चमी छेतर पर हैं मिजो पहाड़िया त्रिपूरा में हैं त्रिपूरी पहाड़िया अशम वाले छेतर में जाएंगे त डाफला, मिरी, अबोर, मिस्मी, पटकाई भूम, नागा पहाड़ियां, फिर यहां पर बराइल पहाड़ियां, बराइल के बाद लुसाई पहाड़ियां, लुसाई के बाद मीजो पहाड़ियां, फिर आपकी त्रिपुरी पहाड़ियां या त्रिपुरा पहाड़ियां, इस पुर्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मिश्मि कुछ नहीं है इसमें अब बात करते हैं प्रायदूपी भारत को ले करके ठीक है प्रायदूपी भारत में प्रमुक जितनी भी परवत हैं पहाडिया हैं स्रेडिया हैं एक बार इनको भी देख लेते हैं ठीक एक-एक करके सारी देखते हैं और फिर इसके बाद प्रयदुपी पहाडियों का जो क्रम है वह भी देख लेंगे तो हिमाले कुछ नहीं है कुछ पहाड़िओं का क्रम दिया गया है वहाँ पर भी जो परवस्त रंकला हैं उनका क्रम है ठीक है उत्तर से दच्छड क्रम पर आपकी कारा कोरम लद्दाक केल जे जासकर फिर पीर पंजाल फिर धौलदार फिर सिवालिक छह पाड़ियां यह हैं आपकी क्रम से उसके पार ट्रांस हिमाले की तीन पाड़ियां कारा कोरम लद्दाक जासकर ट्रांस हिमाले की ब्रहाद हिमाले में पीर पंजाल फिर धौलदार लगू हिमाले और सिवालिक तीन यह आपका हो गया इधर पंजाब हिमाले फिर कुमाई हिमाले फिर नेपाल ह मिमाले फिर आसा मिमाले बहुत इजी है फिर हमने सारी की सारी जितने भी हैं परवसिखर देख लिए उसके जुड़े हुए फिर इसके बाद हमने यहां की पहाड़िया देख ली ठिक जितनी भी बेसिक पाड़िया है इधर छुटकी हुई पाड़िया यह सारी देख ली आपकी आरावल्य परवस्ट्रिणिया है रह स्थान में खास्कर मुख शिंकर रह स्थान में लेकिन दिली में भी जो परवस्ट्रिश स्रंखला आप देखते हैं आपको जायेंगे जो राश्पती भवन भवन है ठीक है या फिर आप जब मुखरजिन अगर कभी जाईएगा तो उसके बगल पर हिंदू राव हस्पिटल है वो दिली रिज के पास ही है ठीक है तो आपका वह अरावली ही है राय सीना हील जो है या फिर यहां पर जेन्यू के अंदर आपका बना हुआ है ग्रेट रॉक करक है जबकि सबसे आदर समय में वहीं व्यतीत किया हूं काफी टाइम तक जाके बैठता था बताओंगा भी नाम याद आएगर तैसे बताता हूं दिमाग से निकल गया ठीक है तो आरावली परवस्त्रेडी है दिल्ली तक यह गुजरात के पालनपूर से लेके दिल्ली तक है है जिसतरी ठीक है यहाँ पर मद्वर्देस वाले चेत मैं आपकी बिंध्या चल परवस्त्रेडी है ठीक है इसके बाद यहाँ पर आपका यह अपका ऊजह अपका तीन पाडिया है कर्वस्त्रेडी पाडी यही आगे चलके आपकी पाडिया है कक्ष पाडिया है मांडव पाडिया है गिरी पाडिया है ठीक यह आपकी सत्पुड़ा परवस्रेडी है उससे ही जुड़ी हुई सत्माला परवस्रेडी सत्पुड़ा परवस्रेडी महादेव परवस्रेडी मैकाल परवस्रेडी यही आगे चलके आपकी गरजा पहाड़ी और यह आजंता स्रेडी ठीक है इसके बाद यहां पर आपकी है यह आपका उड़ी सवलत छेत्र मलाइगिरी इसी पर महेंद्रगर परवत सिखा रहे नयागर पहाड़िया है और फिर इदर आपका पश्मी घाट है भी पश्मी घाट और पूरी घाट के हम लोग प जो पहाड़ियां है यही पर आपकी नाल कुंडा पहाड़ियां है जावेदी पहाड़िया है तो यहें सब आपका पूरी घाट का हिससा है और यहां पे जाकर के नील गिरी के पास से आपस हूं मिल जाती है नीलगेरी अन्नाइमुडी और यहाँ पर आपका जो हैं ये कार्डमम हिल है इलायची पहाड़ियां बोलता है तीकर यहीं से एक निकलती आपकी पालेनी पहाडियां तो टोटल जो आपकी हैं यहां पर पूर्वी घाट की प्रमुक पहाडियां पूर्वी घाट में यह पूरी आ जाएंगी नयागर पहाडियां रामपा पहाडियां सेचा सलम पहाडियां पाल कॉंडा पहाडियां नाल कॉंडा पहाडियां जावेदी पहाडियां सेवराय पहड़िया तो इनका है क्रम मैं आगे बता दूंगा तो यहाँ पे आपको यह पूरा कंप्लीट क्रम होना चाहिए ठीक है वैसे इसकी पीडियेप मैं आपों को साज्ळा कर दूंगा तो यहाँ पे आप यह है आपकी क्रम एक बार बना लेते हैं इसका ताकि बेसिक आपको भी पता रहे हैं सबसे पहले हैं पूर्वी घाट की पहाड़ियां पूर्वी घाट आप भी लिखते जाएगा ठीक है पूर्वी घाट में सबसे पहले हैं आपकी मलय गिरी मलय गिरी उड़ीशा में रमपा पहारिया नमर चार है आपकी सेसा चलम पहारिया पांच है आपकी नला मलाई पहारिया थीक है тот के बाद नेक्स्ट है पाल कॉंडा पाल कोंडा पहाडिया पाल कोंडा के बाद है जावेदी पहाडिया जावेदी फिर आपकी है सेवराय पहाडिया फिर आपकी है पंच मलाई पहाडिया पंच मलाई पहाडिया यहां से जा करके यह आपका पूरा का पूरवी घाट है नील गिरी पहाड़ियों के पास जुड़ जाता है पश्मी घाट से और पश्मी घाट का ही हिस्सा बन जाता है ठीक है यहां पे नील गिरी पहाड़ियों के पास यह क्या होता है आपका तो यह आपको क्रम से लिख ले ठिक क्रम से आपको यह लिखना है लिख गया ठिक आगे अब एक बार इसको आगे इधर की भी समझ लेते हैं जो पशनी घाट कि पशंी घाट की पहाडिया पश्मी घाट में अब देखो यहां से अदि आप लेखर के चलोगे वैसे यह हिंसा पूरा का पूरा आपका इनके साथ जुड़ जाता है सत्पूरा पहाडियों के साथ तो हम यहां से लेकर चलते हैं इस वाले हिंसे से ठीक है तो यहां पर आपकी है हरिश्चंद्र पहाडियां हरिश्चंद्र पहाडियां हरिश्चंद्र के बाद चि आपका पढ़ता है बाबा बूदन की पहाड़ियां इसके बाद नेक्स्ट है आपका नीलगिरी की पहाड़ियां ये आपका जंक्सन पॉइंट है नीलगिरी के बाद है अन्नाई मुदी की पहाड़िया अन्नाई मुदी की पहाड़िया अन्नामलाई पहाड़िया या अन्नाई मुदी की पहाड़िया नेक्स्ट है आपकी कार्डमम ही लिया इलाइची पहाड़िया इलाइची पहाड़िया इसके बाद यहीं से पालेनी पहाडियां पालेनी पहाडियां तो पालेनी पहाडियां जो है वो इलाइची से थोड़ा उपर हैं माफ करेगा इसको पालेनी को उपर कर लीजे इलाइची को नीचे क्योंकि पालेनी पहाडियां आपकी तमिल नाडु में प्रवेश कर जाती है यहां से नील गिरी से ही एक ट्रांजेक्शन पॉइंट पड़ता है लेकिन पालिनी पहले फिर इलाची तो सबसे लाश्ट में आपकी काड़मा मिलस है ठीक है सबसे लाश्ट आपका काड़मा मिलस है अब चलिए एक एक करके सबको समझते हैं नेक्स्ट आगे आगे आपके यह है टटीय परवस्रेडियां सारी की सारी परवस्रेडियां आपकी यहां पर दी गई है जितनी जितनी मैंने अभी आप लोगों को बताई देखें यहां पर आपकी सबसे उपर है बालागाट पहाडियां इससे उपर ही सत्माला है इसके नीचे सत्माला के नीचे अजंत तरफेस है सत्माला जंता बालाःघाट पहाड़िया सिर शित्रदूर्ग पहाड़िया बाबा बूदन की पहाड़िया तुमालाई आपका है पाल नी पहाड़िया ऑब लुए आपको याद़ रखना है पूरा कापूरा जितना भी क्रम हैं और इधर की याद रखना है दोनों करब जरूर याद रखेगा क्रम गड़ बढ़ाएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगी क्रम कूषता है क्रम दिया गया है क्रम दिया गया है पूरा का पूरा कि किस तरीके से मैंने बता भी आपको ठीक है अब भारत के प्रमुक परवस सिखर जितने भी है सबसे पहले एक परवस सिखर याद कर लो दच्छन भारत का सबसे उचा परवस सिखर है अन्नाई हमें तेक इसके बाद दूसरे नंबर पे आपका दोर्धा पेट्टा दोंदीड आपका निल गृते ये आप का पढ़ता है अन्नमलाई पहाडियों में और ये आपका पाण नेल गृत पारी हो दोनूं की पहाडियां भी अलग-अलग है ठीक है यह याद रख लेजे ठीक है फिर इसके बाद यह है आपका कुद्रे मुख पहाडिया यह आपके परवस्थिकर हैं ब्रह्म गिरी कुद्रे मुख और महाबलेश्वर इन तीनों का एक महत्वूर महत्व है जब अभी हम नदियों को पढ़ेंगे तो नदियों में इहीं से निकलती है ब्रहम गिरी से आपकी है निदि तो प्रहरब गिरी से कावेरी नदी निकलती है यहां से कोई पट्रिकुलर नहीं इस्थानी जब आगे आँगा आपको ठीक है भारत की सबसे दच्छंधतम चोटी इसको ले sophomore रहता है एक चोटी पीगा है यहां प Hackie सैडल पीक उत्री अंडमान में हैं और यह बैरन haniop के पास ही है इसके बाद आप्की आज है मौन्ट डियो बेली है मांट को що Yo है मांट हैरियट है मांट फुलियर है तुम मुट छोड़ी छोड़ी छोटी चोटिया है आप पर जो अंडबान के परवस्तिखर के तौर पर ठीक इसके बाद हिमाले की यहां पर दस सबसे एक दिया गया है बर फिर से इनको देख लेते हैं मैंने बता भी दिया वैसे आपको फिर से बार देख लीजिए नामचा बरवा है नामचा बरवा के बाद आपका कंचन जंगा है नमबर एक पर मांट एरेस्ट है नमबर दो पर केटु गाडविन है लेकिन केटी गाडविन आपकी कारा कोरम पर हिमाले की नहीं है ठीक नमबर तीन पर आपकी कंचन जंगा है ठीक नमबर चार पर आपके स्रेडी यहां पर है लुहोसो नमबर पांच मकालू है नमबर छह पर आपका चोईू यह भी आपकाशीं वाले या नेपाल वाले छेतर पर नेक्स्ट आपका मंसालू लुग। पेमर खानेक यह नमबर साथ एक देख मैं घृळची क्याह完 मतार hybrid University दस रेडिया इसमें इन्हों में दी हैं ठीक है एक बाद ले लिजेगा पीडियेफ देख लिजेगा अजाद इस एकेडमी के में टेलिग्राम चैनल पे इसको आप लोगों को दे दूँगा नेक्स्ट आपकी प्रमुख धर्रे भारत के प्रमुख धर्रे अब देखो दर्रे क्या होते हैं दरसल दर्रे भी एक तरीके से नदियों के रास्ते होते हैं आम तोर पे नदियां दो परवतों को काट करके कई बार होता है कि नदियां अपना रास्ता नहीं बदलती है ठीक है नदियां क्या करते हैं इसे नदियों के बीच में कोई भी किसी भी तरीके से औरोध आ जाता है तो वो उस औरोध को काट देती है माल लिजे नदिया किसी इस छेतर से बह रही है और नदियों के छेतर में यह औरोध आ गया तो नदिया अपना रास्ता नहीं बदलेंगी बलकि इस औरोध को ही काट देंगी और इस औरोध को काटने के दौरान वहाँ पर वो गार्ज का निर्मार करती है कैनियन का निर्मार करती है ठीक है? जैसे माल लेजे आपका ये वाला बिवर्तनी घटना भी माल लेजे कोई हो जाती है कोई नदी नदी हमेशा समुद्र टल से नीचे कभी बह नहीं सकती है नदी समुद्र टल is समुद्र तल आपसे मुड़ितार के बराबर उससे उचाई पे डिन भी रही है तो धीरे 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 वह परवती कुण काट देगी कभी भी आप जाएंगे हिमालेई चेतर में या उत्तरा खंडोगरा कभी भी जाएंगे तो अप देखेंगे नदी जो है पहाडों के नीचे से ही बहर रही है उसने अपने पहाडों के कांट से रास्ते नहीं बदले तो इसलिए वो गार्ज का निर्मार करती है या फिर आई अकार की आकरती का निर्मार करती है ठीक है वी अकार की गाटे का भी निर्मार करती है तो नदी अपने मार्ग को कभी भी बदलती नहीं है छोड़ती नहीं है तो यह जो दर जितने भी दर्रे दिखाई देते हैं बड़े-बड़े पहाड़도 के बीच में दर्रे यह 무श्य ऑपके कुश दर्रे हैं जो सबसे पहले सबसे पहले एक दर्रा है बनीहाल दर्रा है ठीक है बनीहाल दर्रा की क्या विसेश्था है यदि आपको जंबू से स्रीनगर जाना है तो आप बनीहाल दर्रे से ही आपकी ट्रेन गुजरेगी बनीहाल दर्रे से यह रास्ता जाता है जो जम्बू को स्रीनगर से जोड़ता है पहले तो आपको यह याद रखना है ये कि जब आप स्रीनगर से ले की तरफ जाएंगे तो आपको यहां पर दिया नहीं गया है दिया गया है जोजिला पास यह दिया गया है तो फिर जोजिला दर्रे से आपको गुजरना पड़ेगा ठीक है यहां से जंबू से स्रीनगर जाने के लिए बनिहाल दर्रा और बरिहाल से आपको ले जाने के लिए जोजिला दर्रे से गुजरना पड़ेगा ठीक है यहां से ले जाने के लि पर चौटता और स्त्री णर को लेच साथी जौडने वाला है जोटीला दो दर्रें इसके बाद हिमाचल प्रदेथ के दो दर्रें एक है है रोतांगला यहां इसी के पास से ही यह नदी निकलती आपकी कौण से नहीं सब्सक्राइब निकलती राकस ताल से यहां पर कौन से निकलती है दो दर रहे हैं एक बाराज वाचला है यह बाड़ा चला एक नदी यहां से निकलती एक नदी रोत अंगला के पास से निकलती है ब्यास नदी ब्यास कुंड इसे निकलती है जब कुलू मनाली जाओगे तो कुलू मनाली के पास आप पाओगे कि वहीं पर ब्यास कुंड है वहीं से ब्यास नदी निकलती है कि यहां से रोतांगला से रावी नदी निकलती है बाड़ा लाचला से आपकी चिनाब नदी निकलते हैं चिनाब नदी और रोतांगला से रावी नदी यह सिंदु नदीतंत की दो प्रमुक्ष नदिया है ठीक है दो दर्रों के पास से एक दर्रा है आपका सीपी कीला ठीक ये भी आपका प्रमुग दर्रा है लेकिन सीपी कीला दर्रे के पास से सतलज इससे नहीं प्रवेश करती है सतलज का मार्ग लग है ये सीपी कीला दर्रा लग है तीमाचल प्रदेश के तीन दर्रे हैं पहला है आपका रोतांगला बाड़ा लाचला और सी पिकिला यहां के दो प्रमुक दर्रे हैं पहला है बनिहाल और दूसरा है आपका क्या नाम है इसका जोजिला बाकी आन्ने देखो बहुत सारे दर्रे हैं जोजिला जो आपका है यह अब लद्दाक में पड़ेगा लद्द पीर पंजाल वनीहाल यह तीन दर्रे आपके बचल गाल ऑखी के दर्रे आपके लगदाक छेत्र हैं अills दर्रा का रादंग बुर आपका चला गई जंबो में चांगला दर्रह खांद उंगला जो दर्रह है इसकी विस्टा यह है कि जब हम कभी भी मनाली से ले की तरब जाते हैं तो हम खारदुंगला दर्रे से होके जाते हैं यहां से जाएंगे इमाचल प्रदिश से ले तो आपको खारदुंगला पकड़ना पड़ेगा और यहां से जाएंगे तो यहां से जोजिला पकड़ना पड़ेगा जंबू से ठीक है इ आपके प्रमुख जो है वो खमुख दर्रे हो गए जंबू के और यह तीन दर्रे आपके प्रमुख हो गए पहला है आपका रोतांगला दूसरा आपका सिपी कीला तीसरा है बाड़ाला चला यह तीन दर्रे आपके हो गए ठीक यह तीन ही याद करिए बहुत ज्यादा याद क करेंगे तो परसान भी जाएंगे तीनी चार से कोश्चन पोस्ता है ठीक नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगला है आपका जम्बु उत्राखंड पर चलते हैं उत्राखंड पर मानाला है लिपू लेक है आपका लिपू लेक इस पर दिखाया नहीं है साइद मानाला है नीतिला है लिपू लेक दर्रा है यहीं पर लिपू लेक इस पर विवाद भी चल रहा है नेपाल ने इस बार इसको अपने उसमें दिखाया है ठीक है तो तीन प्रमुख दर्रे यहां पर इसके बाद यह आपका नाथूला सिक्किम का प्रमुख दर्रा है ठीक है ज दर्रा है यांग पाग दर्रा और लिखा पानी दर्रा यह तीन दर्रे और उडांचर प्रदेश के प्रमुग दर्रे हैं बाकी एक तुझु दर्रा है आपका यह मडीपूर में पड़ता है तुझु दर्रा यहां पे पांग शाड दर्रा यह भी आपका यह पड़ता है नाग अब नीचे भी है कुछ नीचे आपके तीन दर्रे हैं प्रमुख ठालगाट और पालगाट ठीक है यह दो महराष्ट्र में है थालगाट भोरगाट देखे आप पूरे जाएंगे यदि तो पूरे थालगाट से आपको गुजनना पड़ेगा मुंबई जाएंगे तो भोरगा ogen दखें गुजनना पड़ेगा प्रमुख दर्रे आपके दच्छन भारत के है चारी दच्छन भारत के और बाकी के मुख दर्रे आपके यहां पर ठुक यह हो गया हमारे प्रमुख धर औरे फिर भारत के अब पर पठारी छेत्र हैं परवत छेत्र में क्या क्या चीज़े चाहिए थी हमें लगवक सारी हो गई कि कुछ बचा है बताइए हमारा हिमाले का छेत्र हो गया पूरा परवस सीखर और परवस रेडी उत्तर नौर्थीस्ट हो गया हमारा परवस सीखर और परवस रेडी इसके ब कौन कौन सा पठारी छेत्र गई रहा पठार आपका है पर्वति 가운데 हो गया ठीक कि चलिए पठारी कर देखो पठार एक ऐसी सन्राश्चना है जो उपर समतल होती है और टरीके से टे stud Doom माकरती है Leo मैदान ओता है पूरी तरीके से समतल होता है लेकिन जो जो पठार चेड़र है पहला आपका पठार यह है उत्तर प्रदेश में पढ़ता ही उत्तर प्रदेश के लगवागों का अर्थनों जीले से पठार पे आते हैं मुंध्यल कंट का ठार are такая सबसे बड़ा पठारी च्षेत जहां से चंबल होगा जाती यह मालवा पठारी चेत है यहीं बगेल खंड का पठार है छोटा नागपूर पठार है यह फिलिस्ड है बहुत ज़्यादा यहां पर गुर्णवाना करम की पर चट्टाने पाई जाती हैं इसके बाद यहां पे हैं मेघाले का पठार यह भी आपका दक्कन के पठार कहीं हिस्सा है यह आपका है दक्कन का पठार यहां पर आपका तेलंगाना का पठार ठीक है यह आपका है कक्ष का पठार नेट्स्ट है आपका यहांपर करनाटक का पठार, तो पठार आपका कुछ, इतने आपका कुल टोटल पठार है, आपको सारे पता होने चाहिए और इनको मानचितरन पर आपको खुद भी इंगित करना चाहिए, ठीक है? पठारों के निर्मार कैसे हो सकता है इनके निर्मार का क्या करण हो सकता है पठारों के निर्मार का तिबबत के पठार के निर्मार कैसे हुआ कोबर ने क्या बताया कोबर ने कहा कि जब आउशादी बलन पड़ा तो तो जब भी यहां पर आप देख रहे हैं यहां पर बहुत कंकाली सनड़शना नीचे का पूरा स्ट्रक्चर और स्ट्कण सीड है उसके उसके उपर दरारी उद्भेदन हुआ है धक्कन है और सका कंकाली सनड़शना पौर जब घान कि और क्या हो रहा था गतिमान था कब गतिमान था कारबेनी फेरस इरा में जब अभी भी टेथिस सागर के उपसे थी भारत इंडो अश्टेजन प्लेट में था तो री यूनियन द्यूप के पास से जब भारत गुजरता है तो वहां पर एक सक्री जौलाम की होट इसपॉट इसके कारण से दरारी उत्वेदन हुआ था टीग है उसी दरारी उत्थवेदन का पईडाम क्या है आपका है ठीक उसी दरारी उत्वेदन का पैडाम है हमां पूरा यहां पर काली मिट्टी पहे जाती है दखकन ट्रैप दखकन सील डखकन का पठार ठीक है बहुत असान है इसमें कुछ हैने चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह आपका हो गया दखकन को यह पठार भारत के जितने भी हो गए यह भारत के प्रमुख मैदानी मैदानी छेत है तो भारत में जो प्रमुख मैदान है पहला है आपका उत्तर भारत का विशाल मैदानी छेत्र यह पूरा मैदान गंगा नदी ने बनाया है उत्तर भारत का विशाल मैदान जो है इसमें आपका पंजाब का कुछ हिस्सा हर्याणा का हिस्सा उत्तर प्रदेश का बिहार का जहरकंड का मद्ध प्रदेश का खुछेसा यह सब समलित है गंगा नदी तंत्र के द्वारा बनाए गया है सतलर नदी और सिंदु नदी तंत्र ने यह हर्याणा का और पंजाब का कुछ मैदान बनाया है ये सिंदु नदी तंत की द्वरा बनाए गया है ब्रंपुत नदी ने अशम के मैदान का निर्माड किया है तो यहाँ पर अशम का मैदान है यह आपका रेतीला छेत है और यह आपका राइस्थान का यह भी मैदानी छेत है भी मैदानी आता है ठीक है लेकिन है यह मरुस्था गुजरात में जो टटिये छेत्र है यहां पर गुजरात का टटिये मैदान है जो समुद्र ने खुद बनाया है ठीक है इसके बाद पश्मी टटिये मैदान है यह भी समुद्र ने बनाया है और नदिया जो यहां पर बहने वाली नदिया है उनके द्वारा लाए गए अबनाे गया है ठीques यह आपका च्छतिजगड़क मैदान है यहां पे ठीओ तो यह आपके कुल जो है टोटल प्रमुख मैदान है बाकी यह पठार हिस्सा है ऊपर पर्वति हिस्सा है तरह यह इतना हिस्स लगवक्ळ तालिस परसेंट का हिस्साप का मैदान का है ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रमुग घाटियां गाटियां क्या है परवतिये छेत्रों के नीचे का स्थान ठीक है जहां परवत होगा परवत के नीचे का जो पादिये छेत्र है परवत पादिये छेत्र को गाटी कहते हैं ठीक है परवत के ये परवत छेत्र है तो इसका जो परवत पादिये छेत्र है नीचे का स्थान इसे इतनी घाटियव आपकी कौन से कहा पर हैं जंबु कास्मेर में जंबी घाटी कांग्ला गार्टी लाहूल गाटी मालना गाटी स्पीति गाटी पांगी गाटी कुलू गाटी संगला गाटी पारवती गाटी किन्नावर गाटी यह आपकी हिमाचल प्रदेश में ठीक उत्त्राखंड में दून गाटी जोहार गाटी फूलो की घाटी धर्मा गाटी सोर गाटी यह आपकी भारत में देख लेते हैं ठीक है एक साइलेंट वैली है सांत घाटी सांत घाटी आपकी केरल में पड़ते हैं इससे भी पहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं तमिलनाड में कंबल घाटी है ठीक है तो तीन घाटियां है दच्छन भारत में प्रमुक अराकु घाटी आंदर तंत्र यहां से चालो हो जाता है तो बेसिक बेसिक परवतिय छेत्रों से जितने भी प्रश्ण आपके बनेंगे लोकेशन वाइस या तो दर्रे से बनेंगे दर्रे हमने देख लिए या तो आपके परवस सिखरों से बनेंगे वो भी हमने देख लिया परवस स्रेडिएंगे वो भी हमने देख लिया और क्या-क्याचीज़ा हो सकती हैं है भाटियों से थे जार्टियां भी हमने देख लि कहते हैं अब बात करते हैं नदी reco ले अगला जो प्राक्तिक विभाजन है वो है नदी तंत्र इससे बहुत सारे प्रश्णापके बनते है ठीक है तो देखे एक चीज समझे पूरे भारत में यदि हम नदियों को दो भागों में बाट देते हैं पूरे भारत की नदी तंत्र को दो भागों में बाटते हैं पहला है प्राइद्यूपिय भारत की नदियों में जल की उपस्तिती मानसूनी काल में अधिक रहती है, सामान इस्तिती में सामान नहीं रहती है, तो पहला है जल के स्रोत के तोर पे, पहली तो ये हमने बदलाव किया, ठीक, दूसरा क्या है, नदियां कभी भी अकेले नहीं बहती है, कोई नदीय अपने साथए अकेले बहे नदियां बकाइदा पूरे नदी को ले करके बहती हैं अपने साथ एक नदीयों को दो भागों में बाढते हैं पहला है बंगाल की खाड़ी में जिरने वाली नदिया और दूसरा है अरब सागर में गिरने वाली नदियां दो भागों में हम इनको बाट के देखते हैं तो आप बेसिक एक एक करके हम देखेंगे सबसे पहले बात करेंगे सिंदु नदी तंत्र की ठीक है सबसे पहले हम देखेंगे सिंदु नदी तंत्र की कि सिंदु नदी तंत्र तो सिंदु एक अ सिंदू सिंदू देखे यहां से निकलती यह आपका सिंदू है आधिया आपका सिंदू नदी है अठीक है अरब सागर में जा करके जल्गी राती है कहां से निकलती है ये मान सुरुवर जील के पास से निकलती है ठीक दूसरी आपकी अंतर रश्टी नदी है यहाँ पर उसका नाम है सतलज यह राकस ताल जील से निकलती है यह आपकी सतलज नदी सिंदू में जाके यह मिल जाती है तो दो अंतर रश्टी नदिया मिल करके इस तंत्र को बनाती है अब इनकी कुछ सहायक नदिया है कुछ छोटी-छोटी इस्थानी नदिया है कुछ बड़ी-बड़ी इस्थानी नदिया है तो दोनों को एक बार देख लेते हैं कौन-कौन स से इनकी साइक नदी अहैं सबसे पहले सिंदू के बाद दूसरी नदी कौन सी इन के साथ कि ये कौन सी उप जह लम क्रम पूषता है इसके बाद next जैनाम बारा लाचला दरे के पास चेनाब नदी रोट अंगला के पास ज भावी नदी ठीक इसके बाद व्यास कुंड के पास से व्यास नदी लेकिन व्यास जो है आपकी हरीके के पास जो है कहां पर मिल जाती सतलच पर तो क्रम याद कर लेते सिंदू नदी तंत्र का पहली नदी इसकी मुख नदी तो आपकी सिंदू ही है सिंदू में देखो बहु आजए आपकी शल नइसलिए इसको इसमें से बयास को मुख नदी नहीं मानते हैं وैसे लेकिन ब्यास भी एक नदी है तो पंच नदी छेत्र बोलते हैं इसको पंजाब इसही मतलब है पंजाब मतलब पांच नदियों की भूमी जो पांच नदियों से मिलके बना कि ब्यास पहले ही पंजाब में या कि इससे मिल जाता है तो यह पांच बड़ी नदिया मिलके आदा पंजाब पाकिस्तान में आदा हमारे भारत में ठीक है यह तो गई बड़ी नदिया प को पता है ये कहां से निकल रही है मांसरोवर जील के पास से ये आपकी राकस्ताल से निकल रही है सतलच सिंदू मांसरोवर से निकल रही है इसके बाद अब देखे इससे बहुत सारी तो उसका ये वाला हिस्सा कैसा टट होगा ये ये दाया टट होगा और उसका लेफ्ट लेफ्ट राइट जैसे आपका होता ना इधर का लेफ्ट ये तो ये आपका बाया टट होगा तो स्योक इसके दाया टट में आके मिलती है जासकर इसके बाया टट में जासकर भी इसके ल लेकर के आप लोगों ने आयार में पढ़ा भी होगा कि इस भारत पाकिस्तान के बीच में किसा नंगंगा नदी विवाद भी था हुआ था क्या कुछ नहीं भारत ने ऐसे करके देखिए जेलम की साइक नदी है आपको साथ पता होगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सिं तीन नदियां हैं पहला कौन सी है सिंदू जेलम चिनाव इन शुरुआती ये तीन नदियों के जल का असी प्रिसत पानी क्यों प्रयोग करेगा पाकिस्तान प्रयोग करेगा और 20% पानी भारत यूज करेगा चुकि जेलम किस्ते आती है जेलम आपकी पढ़ रही है दूसरे नंबर पे उससी की सायक है किसंगंगा तो भारत में किया क्या इसमें एक नहर पर्योजना बना दी जल विद्दुत पर्योजणा थी है ठीक है अब किया भारत ने कुछ नहीं किसंगंगा के पानी को हम भ्यास से जोड़ देते तो पाकिस्तान चला गई अंतर राष्टी नियाले और अंतर राष्टी नियाले ने समझाया उसे की बेटा पानी एके जगह आए अलग अलग जगह नहीं है थोड़ा समझ बात को उसको समझित नहीं आती चीजों को ठीक है तो कहीं नकहीं पे यह आपका जो तीन नदी तंत्र आपके पाकिस्तान को ले करके दिये गए हैं और बाकी के तीन नदी तंत्र तीन नदी तंत्र कौन कौन से हमारे भारत भारबा धंकिया आप देखते हैं यही देता रहता इसी को कहता रहते हम इसे खतम कर देंगे तो खतम कर दोगे तो पानी अत्रिक्त इनने बहुत सारे डेम बना दिये है ना और उससे मतलब एक यह भी दबाव बन रहा कि कभी युद्ध के इस्तिती पर कभी इसका दुर्पियोग न कर दिया जाए और या फिर ऐसा नहों जाए कि यदि ब्रह्मपुत्रा के पूरे पानी को रोग देता है तो असम्म हमारा पूरा का पूरा चेत्र क्रिसी भी खतम होगा और वहां पर जितने भी अवादी रही बड़ी मुसंख्या में पूरा मैदान अनुर्बर हो जाएगा क्योंकि ब्रह्मपुत्र के पानी से ही हो ठीक है तो एक यह अनितिकल वर्क है क्योंकि अंतर अश्टी संदी है ट्रीटी है लेकिन भारत बार बार धंकी देता रहता है तो आपको पहली कौन सी हो गई सिंदू जेलम चिनाब रावी ब्यास अतलज अब इन में मिलने वाली जो सायक नदी तो किसं गंगा आपकी जेलम की सायक नदी है इसके बाद देखिए यहां पर पाकिस्तान च्छेत से यह प्योक्य वाल च्छेत में बैती है इस्थानी नदी गिल्गिट गिल्गिट भी नदिया आपने नाम भी पढ़ाओगा तोची ठीक है गोमल ठीक है कुंदर जोब ठीक है तो प्रमुख नदियां इसमें से कौन सी हैं गिलगित काबुल स्वात कुर्रम को मल कुंदर जोब ये सारी सिंदु नदी तंथर में डायटस से आकर मिलने वाली नदिया बाए टट से मिलती है जासकर ठीक है जासकर सोहन एक छोटी से नदिये पाकिस्तान पर ही जाके मिलती है ठीक है बाकी और बहुत सरी इस बाकी की जितनी भी नदिया है आप अब एक चीज यहां पर देख पा रहे होंगे सिर्फ एक नदी जाकर किसे मिलती है सिंदू से कौन सी नदी मिलती है बाकी की कोई भी नदी सिंदू से डारेक्ट नहीं मिलती है ठीक है बाकी किसमें गिरती है जेलम जाके चनाब में मिलती है चेनाब जाकर यहां पर प्रम नदी चैनल का सिंदु से मिलग आकी पाकिस्तान यहीं से इन्दरागांधी नहर पड्योजना जो की पाकस्तान को वीडियो वी बनाये था ठीक है तो आप लोग देख सकते हैं तो कहां पे हो गए हम लोग कितना हो गए यह पे यह वगया आपका लगबल लगबल पूरा जो है सिंदु नदीतंत्र यहां पे बस यह देखना है यहां पे व्यासकुंडु से निकलती है सदलज आपका राकस्तार निकलती है तो यह आपका होगा सिंद्धु नदी तंट्र ब्कष्ट अगे बढ़ें नेक्स्ट चलिए यह हो गया पहला नदी और हिमाले नदी तंत्र का दूसरा आपका गंगा नदी तंत्र दूसरा नदी तंत्र है गंगा नदी तंत्र तो गंगा नदी तंत्र में आप समझें पहली बाद गंगा कहां कहां एक तो अंतर राष्टी नदी ये भी है अंतर राष्टी नदी किसी साब से ये जाके दूसरे राष्ट में दो देशों में जाके बैती है भारत और ब भागी रथी के नाम से होती है आपको पताओगा पशिम मंगाल में थोड़े से हिस्से में फरक्का बैराज के पास से फिर यह भागी रथी के नाम से ही जाने जाती है तो इसके दोनों सुरुवात और प्रारम यह दोनों भागी रथी के नाम से है अब यहां पर ध्यान से करके मिलती हैं पहली नदी भागी रथी दूसरी नदी आपकी अलखननदा ठीक है यह भागी रथी है कि टीबर प्रवाह में आती है इसका प्रकुप बहुत ज़्यादा अलखनंदाइनको सास बहु भूभी बोला जाता है सास कैसी होती है धीक है इने सास भhu भी बोला जाता है कि दोनों सास भhu हैं यहीं से बनती आपकी द्युप्रयाग से ही बनती है आपकी गंगा, ञीक है तो द्युप्रयाग में इसका नाम गंगा होता है थिक है इससे पहले भी कुछ नदिया है या केले इससे पहले भी बहुत सारी पिंटू-पिंटू नदिया बनती है ठीक है इसके दोनों के संगम पे आपका है टिहरी गढ़वाल डैम बनाया गया है ठीक है बाकी इनसे और बहुत से निदिया मिलती है जैसे पिंडर पिंडर कहा मिलती है कांड़ प्रयाग पे कांड़ प्रयाग पे और रुद्ध प्रयाग पे मंदाकनी मिलती है मंदाकनी मिलती है रुद्ध प्र आग पे भागी रथी अलग नंदा निकलती है ये भागी रथी के नाम से ठीक है आपका जो ये पूरी कहानी है जो चौदा मकर संक्रांती जो आप मनाते हैं ये वही दिन है जिस दिन गंगा का उतराण होता है भारत में अब इसके बारे में बोला जाता है कि उस समय क्या था चाक वंस के साशक तो उन्ते भागी रथी है ना तो भागी रथी के द्वारा अपने पुर्खों को तेजने के लिए उसके बहुत सारे पुर्खे थे रगू दिली बहुत सारे उनको उनका उधार करने के लिए गंगा मा का उतराण कराय जाता है तो पहले गोरता पश्या क उन्होंने कहा कि इनको इनका बेग सहेगा कौन तो भागी रहती पहले बताई ब्रह्मभा जी की तपश्चा करते हैं फिर जब कहते हैं बेग सहने वाला चाहिए तो फिर एक ही आदमी मिलता संकर बगवान बोले बाबा उनको कुछ भी कर बिस पिला दो सर में चंद्रमा टां यह भी सई गंगा अपने सर पर फिर रखते हैं तो फिर गंगा को भागी रथी लेकर गंगा सागर तक पहुंसते हैं आपके तो 14 जनवरी को मकर संक्रांती मनाते हैं यह गंगा का उतरान है उस दिन गंगा जो है गंगा सागर तक पहुंसती है तो गंगा भागी रथी प्र्याक के बाद जु है लगतार इसे बहुत सारी सहायक नदीया मे kg इसके दाय टट से मिलती आप गंगा इस तरफ बहर तो इसका दाय टट कौन सा होगा उपर तरफ दायां होगा और इधर आपका बाय टट होगा ठीख है तो एक बार एक एक कर के देखे लेते हैं इसकी आपको रट लेना चाहिए सारी की सारी ठीक तो गंगा में एक पहली नदी है कनाउज के पास आके मिलती है यहाँ पे सायगा नदी इसका surgical यह राम गंगा राम गंगा जिम कारभिट नेशनल पार्क में गह धा वहां पे राम गंगा नदी जो जिम कारबिट नेशनल पार्क से होकर जाती है आप लोग उन्हें एक देखा होगा वियर ग्रिल के साथ प्रधानमंत्री जी का एक एपिसोड है तो उसमें जो नदी पार कर रहे हो राम गंगा नदी है उसी पे एक डैम भी बना हुआ है वहीं पे काला गड नामक एक जगह है काला गड डैम ये काला गड पूरा का पूरा ठीक है तो ये आपका जो है राम गंगा नदी है ठीक है राम गंगा के बात जो है आपका निक्स्ट नदी आपकी है प्रियाग राज के पास आपकी यमुना भी आती है यमनोत्री ग्लेसियर से यहीं से सेम जगह से उसके पास ह समानांतर बहते बहते प्रियाग राज के पास मिलती है यमुना तो सबसे पहले गंगा से कौन मिलता है राम गंगा दूसरी नदी आपकी राम गंगा कहा मिलती है कर्नाज के पास तीसरी नदी बाहरे टट से आके मिलती है जो सबसे बड़ी नदी है यमुना गंगा की साहिक न नदी यहां पे गोमती नदी लखनव सहर इसी के किनारे उत्तर पदेश की राधधानी इसके बाद छपरा के पास घागरा नदी घागरा जो आपकी निपाल से आती है सारदा नदी के नाम से पर आती है फिर यह आपकी मिल जाती है छपरा के पास ठीक है बिहार में इसके कोशी नदी बिहार का सुक आठवे नंबर पर ये भी आके गंगा के ही सायक नदी बन जाती है ये भी आपकी भागल पूर के पास आके मिलती है और इसके बाद मालदा के पास ही महानंदा जो है गंगा की सायक नदी बनती है ठीक तो ये आपकी फिर से एक बार क्रम से देखते पहली है आपकी राम गंगा राम गंगा के बाद गोमती गोमती के बाद घागरा गागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी कोशी के बाद महानंदा ठीक है गंगा नदीत अंत्र फिर से एक बार देख लिए पहले हम दाया टट देख रहे हैं दाया टट में नहीं तो फ पर पर आपका हो गई यह यमुना फिर या की यमुना मिली ठीक है इसके बाद नेक्स्ट आपकी मिलती है आपकी गोमती फिर आप देखते हैं घागरा फिर इदर से देखे सोन चली आ है नीचे से कि अमर कवाल शर्जी सोंच चलिए आ रही है त altern mais आसे मिलती बाहिए चुट से मिलती है या कि यमुना और दूसरी आपकी यृपकी त्षी आपको याद के बाद गोमती के बाद घागरा घागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी कोशी के बाद महानंदा फिर से एक बार देख लेते हैं राम गंगा राम गंगा के बाद गोमती के बाद घागरा घागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी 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 के बाद जाती है इसकी एक ब्रांच हुगली के तौर पे नीचे चली जाती है निकी कोलकाता में पश्चिम मंगाल में ठीक गंगा ही हुगली बन जाती है और बाद में दूसरी ब्रांच इसकी कहा निकल जाती है दूसरी ब्रांच इसकी निकल जाती है पश्चिम मंगाल में पदमा के नाम से इसका जैसी पश्चिमंग वह माप करेगा बंगलादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम हो जाता है क्या पदमा लेकिन जब यह फरक्खा में दो भागों में बढ़ती है ठीक है हुगली और ठीक है भागी रथी के रूप में बढ़ जाती है थोड़ा सा थोड़ प्रदेश में 1000 किलोमीटर फिर इसके बाद बिहार में प्रवेश करती है बिहार में जुह है यह 405 किलोमीटर उत्तर प्रदेश बिहार की सीमा 110 किलोमीटर की बनाती है फिर इसके बाद जहारखंड में 40 किलोमीटर सबसे कम फिर पश्चिमंगाल में 520 किलोमीटर और टोट समझ पार है नहीं समझ पार रहा हूं बहुत आसान है कुछ नहीं है फिर से एक बार देखते हैं दाइट से मिलने वाली पहली नदी कौन सी है देखो सबसे पहले यहां से देखते हैं यहां सुरुवात से सबसे पहले ठीक है भागी रती में मिलती है कौन पिंडर ठीक है आगी रती देव प्रयाग में मिलती हैं यहीं के बाद फिर राम गंगा मिलती है राम गंगा के बाद गोमती गोमती के बाद गागरा गागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी कोशी बाद महा नदी क्लियर ठिक इसके बाद दाएं टट से मिलने वाली यह हो गई दाए पाaky तो प्रियाग राज में जिप संगम में नहलाते हैं तो तो वह क्या कहते हैं कि देखो यह हरा पानी हैं या मुना का यह देखरा मटमेला पानी गंगा का तो जो गहां ऑफ Kr string नहाते संगम में आप नहां कि यमुना में आते हो ठीक है लेकिन क्योंकि यमुना का घाट वहां चौड़ा है गंगा का घाट ज्यादा चौड़ा नहीं मिले गा समाने दिनों में बांसून में तो थोड़ा बहुत ज्याद्धा पानी हो गया जलिस्तर बढ़ने कांट से चंबलनास और काली सिंध यह दो नदिएं जो है चंबल से मिलती है फिर चंबल जाकर आपकी कहäng मिलती है ठिक है इटावा के должны प्रदेश में जाकर मिल जाती है ठीक है इसके बाद है बेत्वा ये icos Googles घंशा ठीक है इक सिंध नदी आज इस थानी यह दो दोटीख मिनेरницу और हैं यहाँ सोन नदी जो आपकी है यह पत्वना के पास मिलती है पत्वना में सोन नदी गंगा से मिल जाती Cyrus extr come क्लों निकलती है उसमें कहते हैं कि सोने के कुछ अंग पाय जाते हैं कुछ dens पाय जाते हैं बहुत-स लोग यहोड़ते मिलते हैं है सबस्सक्राइब सब्सक्राइब कोई फाइदाधा नहीं है तो यहां पे आपका यह होगी सोननदी आ दी सोननदी के बाद फिर यह आपकी यहां पर हुगली में बढ़ जाती है और यह ब्रांच इसकी निकल जाती है बांगलादेश पदमा पदमा इसका अंतिम नाम नहीं है फिर नाम बदले गी है फिर इसके बाद यहां से एक बराक नदी मडीपूर से एक बराक नदी चली आ रही होती है और यहां और पदमा का संगम हो जाता है और दोनों का नाम पदमा हो जाता है जमुना पदमा दोनों मिलके पदमा बनती है लेकिन जब बराक आती है मड़ीपूर पहाड़ियों से तो बराक कही बराक या मेगना उसे बोलते हैं जब वो मिलती है बराक और मेगना पदमा से तो इनकी दो क्या नामी नाम बदल रही है कितने नाम ऊपर से बदलती चली आ रही ठीक है तो यह हो गई आपकी गंगा नदी की यात्रा ठीक तो और इसमें कुछ बताईए अभी आगे ब्रहम पुत्रा देखेंगे फिर मिला देंगे इन दोनों को यह गगा नदीत अंत्रे गंगा के दाएं तरफ से मिलने वाली नदिया बाएं तरफ से मिलने वाली नदिया ठीके आप जगे तोड़ा से याद कर सकते हैं गंगा देव प्रयाक से बनती है फिर इसके बाद कन्नौज में राम गंगा से मिलती है प्रयाग राज में यमुना से मिलती है गाजीपूर में गोम्ती से मिलती है छपरा में घागरा से मिलती है सोन पटना में मिलती है हाजीपूर में गंडक मिलती है कोसी में भागलपूर मिलती है और मालदा में मानंदा मिल थीक है यह आपका टोटल यह सके डिस्टेंस है यह हुग बात ठीक है चलिए आगे बरते नेक्स्ट अगला है ब्रंपुत नदीतंत यह है अपका यह भी मांसरोवर जील के पास से ब्रंपुत्रा भी निकलती है ब्रंपुत्रा का भी उद्गम छेत्र मांसरोवर जील के पास से ही आंग्सी ग्लेशियर है वहां से निकलती है ठीक है नाम रहता है सांगपो वहां पर ये भी नाम बदलती है तिब्बती नाम है सांगपो तो वहाँ से निकलती है और अवदांचल प्रदेश के पास ही वहीं से नामचा बरवा पर्वस्य धाल यह अवदांचल प्रदेश में प्रवेश कर जाती है ठीक है काफी चौड़ा घाठ है इसका भारत का सबसे चौड़ा घाठ जमुना का ही इसी का ब्रह्म पुत्र का ही है ठीक तो ब्रह्म पुत्र नदी में बहुत सारी वहां की भी लोकल साहेक नदियां जैसे कि एक नदी ये है न्यांक्यूल नदी ये तिब्बत से आती है पाल होगा राइट होगा इसका और यह इसका बाया टट होगा ठीक है बाया टट होगा तो इसके बाया टट से मिलने वाली प्रमुख नदी में दिबांग नदी ठीक है दूसरी यह लोहित नदी यह प्रमुख नदी है इसका घाट चौड़ा हो जाता है और यहीं पर एक बीच में ड्यूब बनता है माजुली तो ठीक अब यहीं पर देखें यह दिबांग नदी इसके बाएं टट से मिलने वाली दिबांग और लोही दो प्रमुख नदी बाएं टट से बाकी और भी धंसरी कापिली ठीक है य दूसरा है शुबन सिरी रंगा नदी जिया बरेली ठीक है तेजपुर्गा पिथु मारी मानस अशम में है यह प्रमुख नदी तिपकई संकोष ठीक है तीस्ता इधर से गंगा आती है पदमा के नाम से ठीक है तो आप डाय टट से एक बार करम से देख लिए दाय टट से द पिथु मारी मानस टिपकई संकोष ठीक है आपको यात होना चाहिए क्रम से से मिलने वाली नदी दाय ठट से मिलने वाली प्रमुख नदिया दिहांग, सुबनसिरी, जियाबरेली, पिथुमारी, मानस, तिपिकई, संकोस, तीस्ता ठीक, एक और है, दाय टट से ही, गंगा भी पदमा के नाम से मिलती है ध्यान रखेगा, ठीक है, चांदपूर वाला छेतर है, चांदपूर छेतर पे दोनों मिलती है यहीं पे मेघना आती है, यहां से, बाय टट से, लोहित, उससे पहले दिबांग, लोहित, धनसरी, कापली, ठीक है और फिर यह बाराक नदी आपकी मड़ीपूर पहाड़ियों में सूर्मा घाटी से नीचे आती है और इसकी एक सायक नदी है, भैरो नामकिस्थान पे यह सूर्मा नदी जो है इससे मिलती है और इसके बाद मेघना के नाम से यहां से हो जाती है, पदमा मेघना का संगा मोता चांदपूर पे यही से पूरी नदी मेघना के नाम से हो जाती है और मेगना बंगाल की थाड़ी में गिरती है तो यह हो गया आपका ब्रंपुत नदीतंत्र क्लियर कुछ नहीं है असान है यह भी ठीक है यह दोनों तीनों नदीतंत्र आपके प्रमुख प्रमुख हो गए अब बात करते हो गए आपके कौन से नदीतंत्र हिमाले नदीतंत्र अभी हिमाले के बाद अब हम चलेंगे नेक्स्ट आपका यह दच्छन भारत का प्रमुख नदी तंत्र यह भी है ठीक दच्छन भारत की प्रमुख नदियां इनको एक बार देख लेते हैं इनको भी दो भागो में बाटेंगे पहला आपकी बंगाल की जिती और आप सबसे पहले अब यहां पर देखिए यह पदमा यह है यहां पर जो यह पदमा नदी है या कह सकते हैं यह हुगली नदी है आपकी हुगली नदी आई थी न कहां पर आई थी गंगाही फरक्का से दो भागों में बटी थी हुगली में उसी की सहायक नदी है दामोदर बंगाल का सोग भी कही जाती है तो सबसे पहले नंबर पर कौन सी है दामोदर, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली, दूसे नमबर पे हैं स्वांड रेखा, तीसे नमबर पे हैं महा नदी, चौथे नमबर पे हैं इंद्रावती, ठीक है, इंद्रावती सहायक नदी है गोदावरी की, अब चलिए यहां से बात करते हैं गोदावरी की, गोदा किसी जगह से निकलती महा कालेश्वर से तो निकलती है ना महा बलेश्वर उस से में बोल रहे तो महा बलेश्वर से कृष्णा निकलती है हां महा कालेश्वर जो आपका उज्जैन के पास से यह निकलती है उज्जैन नाशिक है या उज्जैन के पास से नाशिक से निकलती है है नासिक से निकलती है आफ करिये कर गड़ बढ़ हो गया यहां पर कौन से परवसीखर है यहां पर है त्रमभी केश्वर यहां पर त्रमभी केश्वर त्रम्बिकेश्वर त्रम्बिकेश्वर से निकलती आपकी गोदावरी नासिक के पास कुझ जो है शिप्रण नदी की किना रहे मुए जो दुदे को ऐसा रहे थि मैं ने यहां से गोदावरी is गुदावरी आपकी जो है यहां पे जो है केजी बेशन है क्रिष्णा गुदावरी बेशन है इस छेट पर आप देखेंगे तो दोनों नदियां बड़ी मात्रा में गाद लाकर के लगातार यहां पर डेल्टा बना रही है और गाद लाकर पूरे ठटको कुछ समय बाद आने महा बलेश्वर से क्रिष्णा निकलती है और ब्रम्वगिरी से कावेरी निकलती है ते तीनों नदियों को अलग जो इनके उद्गम छेत है गोदावरी में बहुत सरी सायक नदिया है इसकी पहली है इंद्रावती तूसरी है बेन गंगा तीसरी है पेन गंगा और इधर है म अब देखो एक पता नहीं कौन मूरक ने बनाया है दच्षण घंगा दच्षण भारत की घंगा यह नहीं समझ में ब Whew कौन सब्सक्राइड किस ने गुष्टन बना दिया और फिर हम लोग इसे पढ़ते चले जा रहे हैं किस मतलब का कुश्यन है और गोधावरी का है गंगा क्यों गंगा से कंपेर कर रहे है उसको फिर दो गंगा बना दी देचलिदी गंग अलग देचंद भारत की अलग तो देचल यह तो मुझे आज तक समझी नहीं आया और इस पर बहुत कंप्यूजन भी रहता है लेकिन जो कुश्चन आपका दच्छड गंगा गोदावरी है दच्छड भारत की गंगा कावेरी है यह थोड़ा से ध्यान रखना आप लोगे दिक अभी पोस्ता है तो दोनों में अंतर य दिया है इसके बाद यहां पर इस वाले ख्यत्र को हम देख रहे थे दामोदन नदी पिर आपनी प्रमूख नदी के बाद है गोदावरी गोदावरी के बाद कःुर मरी नदी परेरू नदी फिर आपकी पलेरू नदी पुलार लिखा हो है पलेरू है पलेरू नदी ठीक है फिर इसके बाद कावेरी नदी कावेरी नदी और फिर वैगई तो एक बार ये क्रम पूरा देख लेते हैं प्रेक डामोंदरर नमबर दो 1 महा नदी नमबर चार आपका गिदावरी नदी नमबर पांच रितवाञा नदी फिर पलेरूं नदी पलेरूंurg कावेरी नदी वैगया नदी एक और है ताम रिलिपती यहां पर छोटी सी नदी यह सक्सेदव ताम रिलिप्ती नदी यह टोटल प्रमुख जो है इधर की बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदिया है ठीक है टोटल छह साथ नदिया है क्रम आपको क्रम से एक बार इनको याद रखना चाहिए ठीक है अब आगे बढ़ते हैं कि नदियों को देखना हो तो एक बार आप भारत दर्शन का वह एपिशोड जरूर देखेगा आपको कम समय में ज्यादा ज्यादा आधे गंटे में मैं उसको बता दिया था अगला नेक्स्ट है आपका यह है आपकी जो बंगा अरब शागर में गिरने वाली नदिया तो यहां पर एक नदी इसका नाम है माही नदी देखो इससे उपर भी कुछ नदिया है सबसे पहले एक अंता इस्थली नदी है लूनी नदी वह विचारी आके ही रह जाती है ठी समय काटती है तो गुजरात की दो प्रमुख नदिया है एक माही है दूसरी साबर मती है ठीक है दो प्रमुख नदिया दोनों नदिया जो है अरब सागर में जलगी राती है साबर मती भी और माही भी ठीक फिर एक प्रमुख नदी है अमर कंटक से निकलती है अमर कंटक से धुआधार जलपरपाद और और इसके बाद आपकी दूसरी कोई इतना बड़ा मात तू नहीं है अच्छे यह देखा आरपसागर में जल गिराने वाली दो प्रमुख यह Harry है बाकी तो बना दि गए बाकी का कोई इतना बड़ा मात तो नहीं है तो बंगाल की खाडी में जल गिराने वाली दो प्रमुख नदिया यह है लेकिन आगे अभी कुछ नदियों को पारे में अभी यहां पर बता देता हूं जैसे कि पहली नदी आपकी यहां पर है दो नदिया है आपकी जो गोवा में जल गिराती है पहली है मांडवी मांडवी नदी और दूसरी है जौरी नदी मांडवी और जौरी नदी इसके बार नेक्स्ट है आपकी करनाटक की दो नदिया हैं पहली है आपकी सरावती सरावती पे ही आपका भारत का सबसे उचा जल प्रपाथ है गोर सप्पा जल सप्पाथ ठीक है जो आपका सबसे उचा जोग जल प्रपात है लेको जोग जल प्रपात को लेकर कि फी विवाद है बहुत साई लोग करते हैं कि जोग जल प्रपात सबसे उचा जल प्रपात नहीं है कुंचिकल जल प्रपात है तो कुंचिकल और जोग यह जो भी है जोग जो है भारत म 829 मीटर उचाही से गिरने वाला यह पहला जल प्रपात है जो सीधा गिरता है कुंचिकल ऐसे गिरता है मूरग बनाता है ठीक है सीधी नुमा गिरता है तो दोनों का लागे वैसे देखा जाते लंबाई नापेंगे तो इसकी सबसे ज़्यादा है ठीक है और वैसे बीद्विफ को आप जोग है ना ठीक है वह नहीं चि alles को समझते हैं तो लेकिन आप नट पर अप कहीं फोलकalten देखेंगे तो आपको जोग ही मिलेगा 90% आप जोग देखेंगे आपको मिलेगा कहीं कहीं पर अब कोईरा वगरा में लोग लिग देते हैं तो सही नहीं हो तो दो नदियां गोवा की है मांडवी और जुवारी यहां की दो नदियां पहली है सरावती नदी और दूसरी है दूसरी कौन सी है गंगावेली ठीक है दो नदियां आपकी करनाटक की है गंगावेली तीसरी नदी यहां पर केरल में पिरियार और एक और है भरत पूजा ठीक है तो यह तीन चार नदियां है क्रम से आतकले ना पहला मांडवी जुवारी सरावती गंगावेली पिरियार और भरत पूजा ठिक ऊपर आपकी थी माही उससे पहले साबरवती माही नरबदा तापती तापती के बाद यहाँ पे मांडवी जुवारी सरावती गंगावेली पेरियार और भरत पूजा यह आपकी प्रमुख नदियां जो हैं यह अरब सागर में जल गिराती हैं यह हो गई आ हो गया क्लियर मामला तो नदी तंत्र में आपका लगबग लबग जितना नदियों से जुड़ा हुआ था यह हो गया आपका अब बात करते हैं भारत की प्रमुख जीलों के बारे में अब जाए टाइमिकाओ अभी कितना हुआ हमारा दो घंटे हुए बस अरे दो घंटे हुए तीन हो गए अब चलिए भारत की प्रमुख जीले तो नदियों में देखो जल में जल के अंतर गता आपका एक नदी तंत्र क्या हुआ नहीं आप ही से पूछाओ ठीक है ना सब बढ़िया सब बढ़िया रहना चाहिए कोई दिकत नहीं होनी चाहिए खतम करना है तो खतम ही करके उठेंगे ध्यान रखेगा जो उठ गया उसको बिद्या कसम है बहुत विद्या कसम खाया है किसी की साथ मेडिकल एमर्जंसी हो तो जा सकते हो यह द्यान रखना बास मेडिकल एमर्जंसी नहीं रुकनी चाहिए ठीक है जानते ना प्राकतिक पीड़ा वह जदी प्रसर करने लग जा उठके निकल जाईएगा चली अगला चलते हैं नहीं पता चला जोग्रोफिक की चक्कर में बाई लोजी खराब हो गए आपके वह नहीं कर बढ़ करने हैं ठीक है तो एक एक करके देखेंगे पहले हम जंबू कास्मीर की जीले देखेंगे यह सारी जंबू की जीले हैं और लद्दाग की जीली है जो चाइना को लेकर इसम पेर रखा हो और चोटी जल्रासी हो जील के तौर पर होती है यदि यहीं जल्रासी बड़ी हो जाती है तो सागर के तौर पर हो जाती है ठीक तो जील क्या है यह आपकी छोटी जल्रासिया है दो तरीके की जीले हो सकती है कृतिम जील और प्राक्तिक जील करतिम जीले कैसी बनती हैं जब हम बहुत देशी पर्योजनाय बनाते हैं तो बहुत देसी प्रयोजनाय यानि कि किसी नदि के मारं रोक देते हैं तो फिर पूरा मार्फ आपका जील में करमड हो जाता वहां पर जल कटा होंने लग जाता तक तो आजाएगा रूड़की बात तक इतना है कि चला जाए तो जाता बड़ी इधर ना है नहीं दिल्ली तक की बात संकच जताई जाती कि जब कभी तीरी गड़वाल तूटेगा तो दिल्ली भी आपका निपट सकता है ऐसी मान कहते हैं लेकिन देखो क्या होता है आप उत पैस्ती अंसागर कहां पहुंच रहाए है आप झिल का जी ठीक है भारत की चिल का जील ठीक है तो यह NOR जीले पहले तो याद कर लो सबसे मीठे-पानी की जील बुलर जील यापकी ठिक खारे बाने के, आगे बढ़ते हैं, डल जील, ये भी आपकी जम्बू कास्मीर की है, सेसनाग जील और जनसर जील, यह चार जीले और है यहांपे, ठिक, यहांपे एक जीले, प्योंग जोग जील, यह आपकी लद्दाग की है, बहरत चाइना में भी काफी हिस्सा है, इसका और जो है आपये कुछ कंफ्यूजन भी है कुछ ताल उत्रकंड के पास भी है नैनी ताल जैसे नैनी ताल आपका उत्रकंड के पास भीम ताल साथ ताल यह सारे उत्रकंड के हैं तो ताल आपको ध्यान रखना है सूरज ताल और चंड'll व् drinks दोनों है हिमाचल फिस गड़े अगीृ है।它的 बातुपी जील्फेंश मिर्ट जीए फिर एक है आपकी नाको जील्फेठी जील यह चार जील आपकी हिमाचर प्रदेश की हैं उत्राखंड में हैं साथ थाल भीमताल रूपकंड जील नैनीताल और एक है नौटुषिया ओपनड और ननौटुछिया जील थेके वहाद यहां पर आते हैं हम लोग पिस वाले पंजाब बल हैं हिस्से पे तो पहला आपका यहां पे है हरीके जील, हरीके बैराज पे बनी है, सूरजकुंड आपका, सूरजकुंड जील, सूरजकुंड कहां पड़ता है, हरियाणा में, हरीके आपका पंजाब में है, सूरजकुंड आपका हरियाणा पे है, इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे आपका राजस्थान पे राजस्थान पे आपका है पुसकर जील ठिक डेडवाना जील यह भी खारी पानी की जील है लूनर कर जील पंच भद्रा जील धेबर जील राज समंद जील ठिक है तो यह सारी जीले आपकी कैसी है यह सारी आपकी यहाँ पर है ठ उत्तर प्रदेश में रामगर ताल है ठीक है यहां पर आपकी लोकटक जील फेमस जील है आपकी यह मड़ीपूर में मड़ीपूर पर लोकटक जील पर ही क्या है एक आपका तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान है केबुल लाम जाओ ठीक है तो यह आपका लोकटक जील हो ग सित किया गया है इसके बाद यूपी का किसम हाँ हाँ आते हैं रुक जाइए मैं पालक से पूरी 42 लिस्ट बता कर जाऊंगा आपको अइसके बाद आपका बिमबा नुटु जील बिमनाद जील बीरन पूझा जील ये सब करल की हैं बिमनाद बेटा-नुटु बीरन ही नचीया सहinery आपगी फिर इसका तमन सब चल में पौलिकण जील क्योंकि यहां पे काँंस है किसका रेसी छींटर स runners 19 किस का ए यहां पे प्रच्छत प्रच्छे सेंटर है फुलीकट जीन के अंदर कोलोर्य जी इसके बाद आपका उस्मान साग्र जील हिमायास साग्र जील चिलका जील आपने देख लिया, लोक्टक जील आपने देख लिया मेन मेन जील यह हो गई, अब बात करते आदरभूमी छेतरों में कुछ जीले आपको यहां से मिलेंगी ठीक है, आदरभूमी इस्थल जो हमारे भारत में अभी इस बार जो है, कुछ प्रमुका अदरभूमी इस्थल घोसित किये गए ठीक है, 42 के 42 एक बार मैं आपको बता देता हूँ, अभी लेटेस्ट हैं तो साइदीन से प्रस्ण भी पूछे जाएंगे आपके यह है, भारत के 42 रामसर इस्थल बेटलेंड मतलब समझ रहे हैं, आदरभूमी इस्थ हैं, दो फरवरी 1971 को इरान की रामसर छेत्र में जो छेत्र जो दलदली छेत्र हैं, जहां पर जल भराव बना रहता है ऐसे छेत्रों में जैवित्ता सनरक्षन को लेकर एक सम्मेलन किया गया, और उस सम्मेलन के साइद विस्थ भर के प्रमुख जो आदरभूमी छेत्र हैं, उनका सनरक्षन किया राता है तो रामसर इरान पे है, यह आईरान पे इस्थित है, उसी के तहट यह अभी जो है, टोटल 42 इस्थल हो चुके हैं, कौन-कौन से एक बार देख लिजेगा कोलोरु जील जो आपकी है, आंद्र प्रदेश में इसको रामसर इस्थल गोसित किया गया है गहरा बील अशम में हैं, नल सरौर पक्षी अब्यरन गुजरात में हैं, चंदेटल विटलेंड हिमाचल प्रदेश में हैं, पौंग यह सब पुराने हैं, अभी नए जो होंगे जो अभी लेटेस्टेड होंगे हों बता दूँगा पौंग बान जील हिमाचल प्रदेश में हैं, रेडुका विटलेंड हिमाचल प्रदेश में होकेरा विटलेंड जम्बू कास्मीर में हैं, सुरिसार मानसर जील जम्बू कास्मीर पे हैं, त्योंग सो मुरारी लद्दाक में हैं, बुलर जील जम्बू कास्मीर में हैं, ठीक है नेक्स्ट आपका है। मुराद नगर से है ना मुराद नगर में आप देखे एक नहर आई हुई है आपर गंगा कैनाल आपके गाउं से है और ये पूरी नरावरा तक गई हूई है बुलन सहर तक तिसको भी जो है किसमे रखा गया है पूरा का पूरा ये भी आपका रामसर जलसंदी के अंतरगत है पूर्भी कलकत्या नी कृतिम है ये ये वैसे नहीं है पूर्भी कलकत्या वेटलेंड पश्चिमंगाल सुन्दर वन डेल्टा पश्चिमंगाल अब इस वर्स जो सामिल किये गए हैं पहले 10 छेत्र फिलेटेश दो अठाइशो नंबर में नंदूर मद मदेशो नासिक मद महाराष्ट्रा केशोपूर मियानी कमूनिटी डिजर्व पंजाब व्यास सनरक्षन डिजर्व छेत्रकु पंजाब नागल वन जी अभेरंड रूपनगर पंजाब यानि पंजाब से कितने हो गए आपके 3 फिर सांडी पक्षी अभेरंड हर्दोई उत्तर प्रदेश ठीक है फिर समस्पूर पक्षी अभेरंड रायबरेली उत्तर प्रदेश इसके बाद नेक्स्ट है आपका नमाब गंज पक्षी अभेरंड उन्नाव उत्तर प्रदेश समनपूर पक्षी अभ्यरंड मैनपूरी उत्तर प्रदेश से कितने हो गए ठीक नेक्स्ट आपका पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यरंड उत्तर प्रदेश सरसई नावर जील इतावा उत्तर प्रदेश से कितने हो गए ठीक है आसन रिजर्ब काबरतल बिहार लोनार जील मह महराष्ट सुर सरोवर आगराब कितने हो गए तो कर लेक यह लद्दाख में तो टोटल यह संख्या टोटल 42 हो चुके लेटेस्ट डेटा 42 का है अभी यह 2020 में यह पूरा कपूर अक्टूबर में 16 अक्टूबर के असपा सब्डेट हुआ था ठीक यह चीज मैंने मास्टर वी सबसे बची ब sempre चीज यह आपकी चोल ल्यामु जीज यह सबसे उचाई पर अवस्तित है यह भी देख लो टीक है एक आपकी सबसीर कि यह सब सिक्क्ख्किम की जीज सिक्किम की है खेचियोश्य पलारी जील यह budget सिक्किथ हैं भाक्य आपकी सारी एक यह सारे हो गए हमारी यह वो गया जीलों से जुड़ा हूँ मुद्बा, अगला है जलपरपात, जो प्रमुक जलपरपात बनाए गये हैं, जलपरपात समझ रहे हैं, कुछ प्रमुक प्रमुक कुछ प्रमुक बताऊंगा, सारे आप याद भी नहीं कर पाऊउगे, कोई मतलब भी नहीं है, π्रमु बगल पे बराही नदी पे बना हुआ है कुंचिकल जल्प्रपाथ ठीक है दो प्रमुग जल्प्रपाथ तो यह है इसके बार नर्बदा में धुवाधार कपिल धारा जल्प्रपाथ पुनासा जल्प्रपाथ यह सब आपके ठीक है इसके बाद आपका यह आपका नुहास बंगी थी आट ये भी कई बार पूछा जाता है यह आपका ब्रहमपुत्र में बना हुआ है नुहास बंगी थी आट ठीक है ब्रहमपुत्र नदी पे है इसके बाद आपका वांता वांग लू नदी पर बना हुआ है वांता वांग जल्परपाथ बाकी आपके कोई प्रमुख नहीं है इतना ज्यादा चंबल पे है चचाई जल्परपाथ ठीक है यहीं पे है बनास नदी पर बना हुआ है चूलिया जल्परपाथ ठीक है तो प्रमुख यही दो ही प्रांडा है हुंडरू है तो आप देख लिए जगा प्रमुक यही है और सबसे उचा यही है सबसे उचा यही है सही ऑप्षन ही होता है लेकिन एक बार ध्यान रखेगा जहां पुंचीकल और जोग आ जाए वहां पे पुंचीकल ही मारना है ठीक है थोड़ा लेंग्वेज समझना है लेंग्वेज क्या दे रहा है लेंग्वेज जैसा पूछ रहा है कि सबसे उचाई से गिरने वाला जल प्रपात क्या है यदि यह लेंग्वेज दिया तो जोग होगा यह सबसे उचा जल प्रपात क्या है तो कुंचीकल होगा दोनों ठीक है कहां कहां पर कौन कौन से दूइब है सबसे पहले यह है गंगा सागर दूप ठीक है भूगली नदी के मुखाने पर यह यहाँ पर एक दूप है न्यू मोर दूप इस दूप के साथ बिवाद भी रहता है दरवसल 1970 से पहले दूप था नहीं ठीक है खात्तर के बाद देश बना ये भी प्रकट हो गया तो बंगलादेश कहता है कि मेरा है भारत कहता है मेरा है ठीक है तो यह देश के ये दूप भी समय के साथ जो है तेवी बिवाद का विशा है, विलर दूब, ठिक, विलर दूब का नाम बदल गया है, इसका नाम डाक्टर एपी जब्दुल कलाम के नाम से कर दिया गया है, और यहीं दूब से ही चांदीपुर में है यहीं से आपका डियоде का प्रच्छे पड केंदर है, डिय어줘्यो के दौर जो भी गदविदी की जाएंगी वो श्रीहरी कोटा से की जाएंगी ठीक है सतीज दवन अंतरिक्ष केंद्र है यहाँ पर ठीक है एक होप दियूफ है आपका यहाँ पर इसके बाद देखो यह क्या है इस्च्यू समुद्रम दियूफ यह दरसल कवेरी खुद दियूफ बनात ठीक है ब्रह्म पूत्रा जैसे माजूली दूप बनाता है वैसे ही यहां पर यह जूप है ठीक है इसके बाद प्रमुक्व द्यूपों में एक बिलिंगटन द्यूप है आपका ठीक है आंद ये आपका केरलक पे है करुआ द्यूप है वलिया परामबा द्यूप है बाकी छोड़े-छोड़े द्यूप है बहुत सारे थुमबा द्यूप जो आप लोग पढ़ते हैं वो यहां से पहला राकेट पर सझिर्पित किया था ठीक है बाका बाकी एक द्यूप है सी लंका और भारत के बीच में विवाद भी है और प्रदेश कच्छा तीक्यी दियुक्ट बारे में आपको पता है रामियसи impressum जो आपका मुह पंबन द्यूप में हैं ठीक है तो ये भी आपका तमिलनाड़ में हो जोगा रामियस्वरम खुद एक दूप है ठीक है पंबन के अंदर एक दूप है क्रोकोडाइल डूप ठीक है यह आपके टोटल लिए टोटल डी उप अभी पूरे नहीं है कुछ डूप यह पिये हो गए कुछ डूप फिर अंडमान और उसको देख लेंगे इदर भी बहुत सारे दीउप है मोरा दीउप नोरा दीव बेट दीव बेला दीव पाचन दीव करककर दीव यह फुदी ए ठीक है और बैठ दीविहां पर आलिया बैठ है एलिफंटा की गुफाएं ए यह आप जाओ गाना तो This Release Cop आपको समुद्र पर चलना पड़ेगा ठीक है यहां तक के लिए और बीज बन गया वह ब्रीज बना दिया गया है तो आप उसके थू जा सकते हैं एलफेंटा की गूफाएं यहां पर फिर के लावा और बहुत बार दोनों को समस्तें यह आपका याम्डमाननों निप और और भूसके भर वह बहुत सार आर कई यहां पर आपका देखे इसमें मुख तौर पर आप देखे तो चार प्रमुख द्यूप है यहां पर पहला आपका उत्री अंडमान है दूसरा आपका मध्य अंडमान है तीसरा आपका दच्छडी अंडमान है यही तीन द्यूप है आपके ठीक है और चौथा आपका लीटिल अंडमान है तो यह जो अंडमान है अंडमान में चार प्रमुख द्यूप आपको देखेंगे वैसे टोटल 238 के आसपास द्यूप है इसमें अकेले ठीक है लेकिन जो प्रमुख द्यूप है अंडमान के चार ह निकोबार अलग है निकोबार के पास इसके पास तीन द्यूप है निकोबार में भी तीन द्यूप है बड़े बड़े ठीक है एक बर निकोबार को देखे निकोबार में पहला है आपका कार निकोबार कार निको बार दूसरा है आपका लिटिल निको बार और तीसरा है आपका ग्रेट निको बार ठीक तो इसमें तीन है उपर चार 10 डिग्री चनल दोनों को क्या करता है अलग करता है फिर इंटू पिंटू दिूप बहुत सारे हैं यहाँ पर यहां जाने लाइक भी नहीं जन जाती हैं पकड़ के मार भी देती हैं बहुत सारे द्यूपों में आप जा सकते हैं बहुत सारे द्यूपों में आप नहीं जा सकते हैं सकता है इसी साल मैं आपको यहां से भारत के अभिष्यू के सभी द्यूप पढ़ाऊंगी अंडमान सही खड़े होके लेकिन पोल्ट वेयर की इदा उधर नहीं ही लेंगे वज़ चला लोटी की नहीं आए करता है खताम होगे यह parle कहान यहां पर प्रमुख इप रृट लेंड द्यूप थिक्थ हो लोग द्यूप जो एक प्रमुख धे वैरन द्यूप यह सक्री जależ ऑलमुखी भी है इनका इसके बाद साउंड द्यूप इसमित विन्टयू Mogal थिक्थी शेंटिनल द्यूप दच्छडी Central ड्यूप ठीक है डंकन पास जो है वो लिटिल अंडमान को दच्छडी अंडमान से अलग करता है यहाँ पर एक जलसंदी है डंकन पास के नाम से जो की दच्छडी अंडमान को लिटिल अंडमान से अलग करता है ठीक है नील ड्यूप जॉन लारवेस ड्यूप अ अंडमान का हिस्सा नहीं है आए हैं आप देखेगा एक दो आपको कुशन ऐसे मिलेंगे तो आपको इसको भी बारीकी से देखना पड़ेगा ठीक है तार मुगली द्यूप तो यह आपके हैं अंडमान के हिस्से अब निकोबार के देख लेते हैं एक बार जो इनकी राजधानी है पहले ये भी पूछ लेता है कि राजधानी किस द्यूप में आवस्तित है तो राजधानी किस द्यूप में इसकी किस में है दच्छडी अंडमान में ये दियान रखना अंडमान निकोबार द्यूप समूग की राददानी दच्छडी अंडमान में आवस्तित है ये ध्यान रखिएगा ठीक है पोर्ट ब्लेर के बारे में देख लिए वो निकोबार द्यूप समूझ जो है निकोबार में सबसे बड़ा ये है आपका ठीक है ग्रेट निकोबार इसी में ही दच्छडी बिंदु है भार निकोबार छोबरा द्यूप यहीं पर कुमारता द्यूप अबुल आफ में द्यूप इसके बार ननकौरी द्यूप ठीक है कैचल द्यूप यहीं पर कैचल द्यूप और लिटिल निकोबार द्यूप के बीच में एक चैनल है जिसका नाम है सुम्ब्रेरो चैनल ठीक है इसक डिगरी लेकिन आप देखेंगे सोम ब्रेरो चैनल जो है आपका यह किससे किससे प्रथक कर रहा है आपका किससे किससे प्रथक कर कैचल द्यूप को लिटिल निकोबार से और लिटिल निकोबार को ग्रेट निकोबार से प्राइस चैनल यह दोनों चैनल आप याद रखे का यह भी कुश्चन पोच सकता है ठीक तो यह होगे आपका अंदमान निकोबार द्यूप समूँ अब लक्ष द्यूप पे आते हैं लक्ष द्यूप के पास भी बहुत सारे द्यूप है यह लेकिन सारे प्रवाल द्यूप है प्रवालों पे बने हुए द्यूप है ठीक है प्रवाल एक तरीके का उसके का जीवी होता जो मुंगा-चत्टानों पे अपना जीवन एक Latino कार्भॉनेट के खोल पे रहता है और जब एक घिल सियम कार्भॉनेट का खोल यही बड़ी मात्रा में क्या होते हैं द्यूपों के रूपे बन चुके हैं यहां पर बड़ी मात्रे में द्यूप तो लक्ष द्यूप समूँ में जो हैं इसके अंतरगत आपके जो प्रमुख है काबारती इसकी मुख इसकी राध्धानी है अमीनी द्यूप समूँ ठीक है इसके बाद इसमें पर यहां पे कौन से हैं एक एंडरोट इंडरोट कश्राइब्स आधा कभईरति से भी बड़ा एंडरोट इसवस्बीटी इसका सबसे बड़ा इस पर दिखाये नहीं गया यहीं पर इसका एंडरोट इफ ठीक बाकि और हैं छोटे-छोटे द्यूप यह भी देख लिए यह एंड्रोइड द्यूप माफ करेगा एंड्रोड द्यूप इसका सबसे बड़ा द्यूप है जो ठीक है बाकि मिनिकाय भी एंड्रोड से बड़ा फिर मिनिकाय है मिनिकाय अलग है और मिनिकाय और इससे अलग होते हैं दोनों आठ डिग्री चैनल से में निकाय से वो अलग होता है यह आपके हो गए पूरे द्यूप ठीक कंप्लीट हमने कितना कुछ कर लिया अभी तक में देखो राजनितिक मांचित देख लिया फिजिकल मांचित देख लिया परवत देख लिये नदिये देख लिये जीलें देख लिये जीलों के बाद जो है हां दर्रे देख लिये परवत सिखर देख लिये और द्यूप देख लिये और पठारोगरा देख अभी तटीय मैदान देख लेते हैं अब नेक्स्ट है तटीय मैदान अब ठीक है टटों के नाम अलग अलग है हई जग इससे भी प्रश्ण पूस्ता है तो सबसे पहला है आपका काठिया वाड टट यह है काठियाबार टट आपका ठिक काठियाबार टट यह केरल वाला टट जितना है देखिए टटिये मैदान है नदियों के द्वारा जो अच्छेप ला रहे हैं हो मैदान में परिवर्तित हो जाते हैं यह आपका टटिये मैदान है तो इस वाले टट का नाम दिया है काठिया वाल टट, गादी जी यहीं से थे, इसके बाद ये पूरा टट, जो गोवा वाला टट है, ठीक है, दमन से लेकर के गोवा तक जो टट है, दमन से लेकर गोवा तक के टट का नाम क्या है, कोंकार टट, इसका नाम देते हैं कोंकार ट ये टट है पूरा इस टट का नाम है कोंका टट ठीक है इसके बाद आपका गोवा से लेकर के मंगलोर तक का जो टट है गोवा से लेकर मंगलोर टट का यहां तक का टट इसका नाम है कन्ना टट या कनारा टट भी बोलते हैं या कन्ना टट बोलते हैं फिर से ध्यान से समझेग दमन से लेकर के गोवा तक के टट का नाम है कॉंकर टट गोवा से लेकर मंगलोर टट के टट का नाम है कन्नर टट और मंगलोर से लेकर कन्या कुमारी टट के तक के टट का नाम क्या है माला बाल टट ठीक इनके सबके अलग-अलग इस्थाने ध्यान रखे इनको याल रखेगा इसके बाद कन्या कुमारी से ले करके कन्या कुमारी से ले करके क्रस्ना नदी का डेल्टा कहा है क्रस्ना नदी उत्तरी सरकार पुलिकट जील तो क्या माप करेगा यह है आपका आंद्र प्रदेश तो यह आपका पूरा का पूरा हिंस्सा जितना भी है आपका यह यहां तक का ठीक है यह पूरा आपका कोरो मंडल टाटाता है पुलिकट जील तक कन्या कुमारी से लेकर पुलिकट जील तक के टट को क्या बोलते हैं कोरो मंडलते ठीक है इसके बाद नेक्स्ट आपका है पुलिकट जील से ले करके महा नदी का जो डेल्टा है ये डेल्टा इसको बोलते हैं उत्री सरकार टट क्या बोलते हैं उत्री सरकार टट और महा नदी के डेल्टा से ले करक ये वाला हिस्सा गंगा नदी का यहां पर डेल्टा है ना यह पूरा पदमा गंगा का डेल्टा यहां तक को बोलते हैं उतकल टट तो पहले टटों के इनके नाम फिर से एक बार देख लेते हैं नमबर एक काटियाबा टट कहां से कहां तक रन आफ कक्स से लेकर दमन तक काटियाबा टट कहते हैं दमन से लेकर के गोवा तक के टट को कॉंकर टट कहते हैं इसके बाद कॉंकर टट से गोवा के टट से मंगलोर टट के टट को क्या बोलते हैं कना टट या कनारा टट मंगलोर से लेकर कन्या कुमारी तक के टट को क्या बोलते हैं माला बार टट माला बार टट से लेकर के कोरो मंदल माला बार कन्या कुमारी टट से लेकर पुलिकट जील तक के टट को कोरो मंदल टट यानि पूरवी घाट के टट को कोरो मंदल टट पश्मी घाट में माला बार है पश्मी घाट में माला भार पूर्वी घाट में कोरो मंडल ठीक है पुलिकट जील से लेकर महा नदी के डेल्टा तक क्या है उत्री सरकार है ना महा नदी के डेल्टा से के गंगा नदी के डेल्टा तक का उन सा टट है फुद्कल टट है के सिंपल सा कुछ है नहीं इसमें ठीक है याद कर लिजेगा इसको कुछ है नहीं है बहुत आसान है ठीक है अब भारत के राश्ट्यु अध्यान के लिए पर्यवरन का विशेवस्तु है वहां लग पढ़ें आप लोग अभी ध्यान रखना है क्योंकि पता चला कि राश्टी उद्यान की संख्या कितनी है टोटल इस समय वर्तमान में 104 राश्टी उद्यान है ठीक है लेटेस्ट आपका सायद राश्टी प्रदेश का था औरंग औरंग था टोटल एक सुचार है पहला नाम था पहला है जिम कार्वेट नेशनल पार्क तो जिम कार्वेट वाला एक मेरा भारत दरसन देख सकते हैं आप लोग वहां पर मैंने सारे राश्टी उद्यान पढ़ा है ठीक है और देखना हो तो देख लेते हैं जाए टाइम नहीं लएगा देखना है क्या नहीं देखना चलिए बहुत सारी चीज़ें अभी तो अभी सुरुवात अभी तो आप लोग गुद्योगों में आई ही नहीं है ठीक है बाग रिजर्वों की बात करें तो टोटल संक्या कितनी है पचास पचास यह तिरपन कहां से आ गया है हां ठीक है लेटिश्ट पंना है 18 है तोटल इनकी संक्या है यह भी पड़ना जरूरी नहीं है टोटल संक्या पंना बना है 18 वा आपका मद्ध्य Прदेश का ठीक लेटिश्ट बाकि देखना ओ तो अठार हमें देख लेते हैं दो मुनिट लेगा इसको देखने में ठीक है सबसे पहले आ ठीक इसके बाद उत्त्राखंड में है पंजाब में कोई नहीं है याणा में कोई नहीं राजिस्तान में कोई नहीं गुजरात में रनौफ कक्ष का है इसके बाद मद्द प्रदेश में दो है आपका पन्ना है और दूसरा है पंचमडी ठीक है इसके बाद तीसरा आपका नेक जो काफी विस्तारी थैं कर नामनाड और के रल तीनों पयाता है अगस्तिया मलाई थिक के अगस्तिया है सब राष्टि उद्ध्यान मैंने सारा पढ़ाय था राष्टि उद्ध्यान वने जी अबेरेंड संरक्षण अभार आगार समुदाय आगार जैव मंदाला रक्षी छेत्र सारी चीज़ें वहां पर पढ़ा था हमने ठीक है इसके बाद आपका सेसा चलम यह आपका अंद्र प्रदेश प्रदेश के पास एक जैव मंडार्ट अच्छी छेत्र त्र यह कौन करता है योनेसilstक के द्वारा माणों और जैव मंडल के बीच में अंतर संवंद स्तापित करने के व्पधत्देश से यह बनाए गया है इसके जोद्धान है आut क्लिए आपको कह पर हैं मेघा ब्रुसेख हुआ ठीक है कंचन जंगा आपका पड़ता है सिक्किम में ठीक बस यह इतने यह टोटे और मद्ध्य प्रदिस में लेटेस्ट अठारवाँ आपका पन्ना है यह भी लेटेस्ट यह अभी बनाएं ठीक है रामसर बताई दिया मैंने आपको पूरा ठीक है रामसर ह से दो तीन होते हैं एक उद्देश से नहीं बनाए जाती है मल्टी परपस प्रोजेक्ट है पहला उद्देश इनका होता है बाड़ प्रबंधन का किसी छेत्र में यदि बाड़ बहुत तीब्रता से आ रही तो उस छेत्र के जल को रोकने के लिए यह बना जाते हैं अब उ हमारे जल्विदूत उत्पादन में काम आता है दूसरा वहां पर हम मतस्यपालन का काम कर सकते हैं ठीक है मतस्यपालन का काम कर सकते हैं तीसरा पर्टेन का काम कर सकते हैं पर्टेन यानि आर्थिक गद्विधी विक्सित कर सकते हैं चौथा वहां पर क्या कर सकते हैं प्रबंधन तो है इसके अलावा यहां पर नए प्रकार कहीं कि एको सिस्टम डिबलप किया जा सकता है एको सिस्टम भी हाँ क्या बोल रहा है कुछ और भी है कि नहीं न है हाँ हाँ जैविता वह इको सिस्टम तो कई सारी चीज़ों को ले करके किया कुछ नहीं जाता नदिय हैं मानलों दो नदिया हैं इनका पानी जो है यहीं पर रोक दिया गया और कुछ हैंसी परिस्तितियां उन्चे ही कि जल को नीचे हम बांद के तुरू गिराते हैं टर्बाइन चलता है जल बिदू तो पादन होता है सिंपन औरीजी ठीक है तो यहां पर हर जगे पर हर नद गंगा परियोजना में जो है सतलज नदी पे सतलज नदी पे आपकी कौन सी परियोजना बनी है सतलज पे भाक्रा नागल परियोजना भाक्रा नागल गबांध परियोजना आपकी सतलज पे बनी होई प्रमुक परियोजना है ठीक इसके बाद यहां पर आपकी दामोदर अदिया रिहन्द तो रिहन्द पर ही रिहन्द बांद बनाया गया जो उत्तरप्रदेश पर आपका है ये वारा हिस्टां जो आपका पड़ता है उत्तरप्रदेश्न मद्ध्र प्रदेश बॉर्डर पे सोनबद्ध्ष वाले हिस्से पे कौन सा एक वो मैं जहील बनी हो यह लेकिन यह पूरा का पूरा आपका लिए Gτι पास ही है सिंग्रैनी सिंग्रैनी प्लांट लगा हुआ है सिंग्रैनी जो यहां पर ठीक है तो रिहंद परियोजना हो गई आपकी इसके बाद कोसी नदी पर कोसी परियोजना है सारे जल बिद्दुत परियोजना है हर एक नदी पर पर बनाए गई है भागी रती और भिलांगना के संगम पर टिहरी गड़वाल भारत का सबसे उचा बांद कौन सा है टिहरी गड़वाल भांद यह आपको धियान रखना है अचिक सबसे उचा बांध आपका टिहरी गड़वाल भांध है इसके बाद आपकी नेक्स्ट जैसे की जेलम है तो जेलम नदी पे ही तीन बड़ी परियोजना है आपकी ठीक है पहला है आपकी यहां पर दुलहस्ती परियोजना आपके जेलम की है एक बार चेक करिए नेट पर चेक करिए दुलहस्ती परियोजना आपकी साहिज जेलम की परियोजना है दुलहस्ती तुलबुल और किसन गंगा किसन गंगा तो जेलम की साहिक नदी है तो उसी के साथ हो जाएगी ठीक है इसी पर भी वाद था ठीक है तीन परियोजना ये हैं चिनाप पर बनी हुई दो परियोजना हैं पहला है बगली हर परियोजना और दूसरी है सलाल परियोजन मैं जबफ फालोइंग में कॉशन पूछे जाते हैं तो आपको पता होने चाहिए कहां पे कौन सी परियोजना है इसके बाद लूनी नदी पे भी परियोजना बनाईगी है जवाई परियोजना ठीक है इसके बाद आपका रेडु का बांध बनाए गया है आपका यह मुना सागर गांधी सागर और एक और हैं आपे कौन सा है नहीं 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 गोविन सागर जील तो यहां पर आपका भाक्रा नागल के पीछे बनी हुए चलो याद हैगा तो अभी बताऊंगा मैं ठीक है इसके बाद यहां पर बाकी पर्टिकुलर आपकी एक माता तीला पर योजन याफ फॉरका भाकी मेरे खैल से जहां तक दुलасती आपकी इस पर यह लब बता रहाता है को अधर कन्फूजन नहीं होना चाइब चिनाब पर चिनाब पर तो दुलहस्ती परियोजने यहां पर गलत है चिनाब नदी पर है दुलहस्ती परियोजने आपकी चिनाब पर है कई बार पूछी गई यह परियोजने तो यह ध्यान रखिएगा चिनाब नदी त्स्रिक इसके बाद आपकी और particular हैं तो बहुत सारी प्रिश्ण नदी पे नागरजुन सागर है स्री सैलम पर्योजना है निजाम सागर पर्योजना है कोईना पर्योजना है पूंचब बात पर्योजना है ठीक है तो यह पर्टिकुलर आप एक बार इनकी लिष्ट देख देजिएगा इसको यहीं तक रखते हैं कि कि अधिक है तो यह आपके सारे प्रमुख हां एक यह पूस्ता है यह कुश्टन जो प्रटिकुलर फोच्टा छे श्यू समूद्रम पर्योजना तो श्यू समूद्र माप का वेरी नदी पर बनीुए श्यू समूद्रम आपका का तो दावरी नदी की परियोजना है नागारजुन सागर कृष्णा नदी की परियोजना है भीमा परियोजना भीमा नदी पे बनी हुई है तो आम तौर पे जहां पर नदियों का संगम है वहां पर ये पर्टिकुलर परियोजना पर्टिकुलर नदी के नाम पे बनी हुई है तो कुस्त वा पहुंच लेंगे अब परियार नदी पे दो परियोजना है परियार परियोजना और इडुकी परियोजना नर्बदा नदी पे कई परियोजना है नर्बदा नदी पे ये आपकी सरदार सरोर परियोजना है काफी बिवादित भी रही है तो बिवादित होने का क बार रहा लोग अभी लोगों को रख दिया गया आप भी तो नहीं हो जो लोग हैं तो फिर अच्छा का सब मौाजाबी सरकार देती है ऐसा नहीं होता कि ऐसे कि किसी को भेट दिया जाता है उपयासा पैसा भी समाप्त हो जाता है जहाँ पर अप समझे देश के कितने हिस्सों पर प्रयोजनाय बनी तो जब बहुत सारी परियोजनाय बनती हैं तो फिर एक बीवात की इस्तिती दो बनती है यहीं पर सरदार पटेल की मूर्टी भी लगा गी एक अंतराश्टी इस तर पर बनेगा क्यो की सबसे उची मूर्ती है फिर यह इसी पर नर्वदा पर तीन प्रमुक पर्योजना है आपकी एक है इंद्रा सागर पर्योजना तवा पर्योजना उंकारेश्वर पर्योजना और सरदार सरवर पर्योजना ठीक है तापी नदी पर यह पूछी जाते हैं दो पर्योजना पर नदी पर पंचेट बांद, यहां पर बहुद सारी है, दामोदर परियूजना आठ नो परियूजनाओं से मिल के बने हुई है, क्योगी हो», ठीक है तो यह एक तरब से ठीक हैं तो यह हो गई आपकी कुछ particular चीजें अब बात करते हैं कि अब हम आ जाएंगे अन्य चीजों में देखे प्राक्तिक तोर पर लगबल लगबग सारी चीजें आपकी हो गए जो प्राक्तिक तोर पर होना चाहिए सारा हो गया लगभग-लगभग हो गया अब यहां पर कुछ पॉइंटे दिबस्ते हैं तक बार मैं देख लेता हूं कि बताइए बाकिए आप लोग भी यह दिकुछ प्राक्तिक पर छूटा हो तो हां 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 वी मिट्टी पर आते हैं मिट्टी टेंशन मतले जिए प्राक्तिक बनस्पतियां सारी सावी सभी पर आते हैं कि अग्याइब कि कि अग्यात कि अग्या इपनी विल्ण को भारत के प्रमुक हिम्नत हिम्नत नहीं देखें हमने तो भारत के सबसे बड़ा हिम्नत कौन सा है कि भारत का सबसे बड़ा हिमनत है सिया चीं यह ध्यान रखिएगा क्योंकि कई बार जो है गलत होता है कई बार जो हम एक कौर हिमनत है आपका वहीं पर ही है ससाइमी हिमनत तो कई सबसे बड़ा आपका सिया चीन यह लेकर कोश्चन आया है और ससाइमी जो है ऐसा लंबाई वे ना कि वह छेत्रफल के अधार पे हैं तो सबसे बड़ा ग्लेशीयर जो आपका है सिया चेन यह आपका कहाँ पर अवस्तिथ है सियाचीन वियू फिर आपका अवस्तीर कारकोरमस्रेडी पर हुगें फिर आपका ब्याफों है रिमों गंगोत्री tu मिलाम है कंचन जंगा प्रमुक्त प्रमुख़ से आधropheए है कई और यह इंद को वहां पर देख मानचित्र पर देख लिया जाए ठीक है कुछ चीज़े मैं आपको मानचित्र पर भी बनाता हुआ चलता जाओं रूँ यह हैं तो सबसे पहला आपका यहां पर है यह वाला हिस्सा यह है जेमू ग्लेसियर कहां पर पढ़ता है सिक्किम पर यहां पर आपका यह कौन सा है सिया चिन ग्लेसियर ठीक है यहीं पर हैं आपके लाइन से हिस्पर बाल्टोरो वियाफो यह लाइन से ग्लेसियर हैं आपके सारे यहां पर है गंगोत्री ग्लेशियर बंदर पुछ पे ही है आपका उत्तराखंड पे गंगोत्री ग्लेशियर तो आपके तीनसिया चुन, हिस्पर, वियाफो, बाल्टेरो ठीक है और बातुरा यह चारो कारखोरम पे हैं चोमो लुंगमा भी आपका कारखोरम पे ही है इसके फोसी इसके बाद आपका एक है नेपाल ऊईर सिक्क्वम पर डोगे दो हैं आपके सिक्के पे एक यह गलेशियर दूसरा हो गयान kचिन जंगा अंग अ ठीके इतने से ही आपके प्रश्णाते हैं इसमें और ज्यादा कुछ नहीं है इसके बाद नेक्स्ट गाटियां हमने देख ली थी घाटियों में चुम्भी घाटी कहां पर है सिक्किम पर अवस्तित है कांगणा घाटी कहां पर है धरमशाला हिमाचल प्रदेश पर लाहूल घाटी कहां पर है लाहूल इस्पिती हिमाचल प्रदेश में मालना घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे इस्पिती घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे कुलू घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे सांगला घाटी कहाँ पे है हिमाचल प्रदेश पे पार्वती घाटी कहाँ पे है हिमाचल प्रदेश पे किन्नावर घाटी कहाँ पे है हिमाचल प्रदेश पे जुकु घाटी कहाँ पे है नागलेंड पे धर्मा घाटी कहाँ पे है ये भी आपकी उत् उत्ताराखंड पे हैं कि उत्तराखंड पे वे यूधाग घठी कहां पे थी चुम्भी घठी और यूधाग षाटी ये दोनों सिक्किम t थी सिक्केम पे वने बताए था राकू घाटी आपकी आंद्रप्रदेश में कंबन घाटी कहां बताए था तमिल नाड़ु पे और सांत घाटी केरल पे ठीप है पशी मंगाल में एक जगे हैं नयो वरा घाटी यहां पर पशी मंगाल पे इस पूरिय अवधी में अब आपके vos particular सिर्फ मिटियों वाला चिप्ठर बचा है प्राक्तिक बनस्पतियों वाला चिप्ठर बचा है और आपका बचा हुआ है जो प्रमुक ॉध्योगी छेत्र है फिर agriculture का सेक्टर इतने सेक्टर बचे हुआ है पानी पीना है हाँ क्लाइमेट होगा रखे चलो अब अगला क्लाइमेट ही डिसकस कर लेते हैं जार टेम नहीं लाएगा क्लाइमेट के बारे में चर्चा कर लेते हैं क्लाइमेट क्लाइमेट में थोड़ा सा कुछ कॉंसेप्ट है कुछ कॉंसेप्ट समझे फिर इसके बाद क्लाइमेट को समझता है ठीक है नेक्स्ट है भारत का जलवायू तो भारत की जलवायू के बारे में पूछा जाया तो भारत की जलवायू कैसी है मानसूनी जलवायू ह मानसूनी जलवायो और कैसी है उजड कडबंधी जलवायो है भारत की उजड कडबंधी जलवायो क्यों कही जाती है जबकि भारत तो सीतोर्ड कडबंध में भी कुछ हिस्सा आता है बताईए मानसूनी और उजड कडबंधी जलवायो है हमारी तो भारत की जलवाई उजड कड़बंदी जलवाई क्यों कहा जाता है क्योंकि भारत का कुछ हिस्सा यदि हम लोग कड़बंदों को बाटें तो यह 0 डिग्री हो गया 0 से 30 डिग्री का हिस्सा जो है वो आपका कैसा कड़बंद है North and South कैसा है उजड कड़बंद है ठीक है कैसा है यह उजड कड़बंद ठीक इसके बाद सीतोंड कड़बंद कहा तक है 30 से 60 तक का जो हिस्सा है आपका सीतोंड कड़बंद का है इसको दो भागों में बाट देते है इसको हम दो भागों में बाट देते है पैस आलिश डीगरी के नीचे वाले को बोलते हम और सीतोर्ड कड़िबंद और इसके उपर वाले को बोलते हम सीत सीतोर्ड कड़िबंद अब ये नामकरण किया कैसे गया क्यों किया गया? बताइए सबसे महत्यपूर्ण कारा की सूर्य है सूर्य की द्वारा उस्मा की प्राप्ते दरसल प्रत्वी आपकी साड़े तेज डिगरी टिल्टेड है ठीक है तो सिंपल और असान भासा में सूर्य जो है वो साड़े तेज डिगरी नौर्स से साउथ क्या करता रहता है ब्रहमण करता रहता है कभी उत्राइड रहता है कभी दच्छनाइड रहता है क्यों क्योंकि प्रत्वी गोडन के साथ साथ क्या कर रही है परिक्रमण गती कर रही है ठिक इसके साथ घूम भी रहे इसके चारों तरफ तो कहने का तात पर ये है कि जहां पर जैसे यह 0 डिग्री है यहां पर वर्ष भर सूरी की केड़े सीधी पड़ती है इस कारण से साड़े 30 डिग्री उत्री और दच्छडी अच्छांस के बीच में सूरी क्या है रमड करता रहता है तो 0 डिग्री से लेके 30 डिग्री के बीच में क्या है यहां पर क्या पाय जाता है उल्ड कड़ बंधी जलवाई पायाती है जैसे यह से हम द्रों की और जाते हैं सूरी की के भाव होता जाता है ऐसी इस्तिती में क्या हो जाता है यह आपका इस हिस्से में उस्मा कम होगी तो यहां पर ठंड ज्यादा होगी सीध ज्यादा होगी तापमन कम होगा तो यहां पर आपका यह होगे आपका साठ तक का साठ से उपर को हम बोलते हैं सीध कड़िबंद यह 90 डिग्री है यह आपका सीद कड़िबंद है यही इस्तिती यहाँ पर भी है दोनों तरह तो भारत की अवस्तिती आपकी कहाँ पर है भारत आपका 8 डिग्री 4 मिनट से ले करके 37 डिग्री 6 मिनट तक है यह अवस्तिती यहाँ पर भारत तो सीटोष्ड में भी प्रवेश क कर गया तो भारत को फिर भी उञ्ड कडबंदी जल्वाइवाला देश क्जिए क्यूंं कहा जाता है सी तोस्ट भी जल्वाय तो पाई जा रहे ही isekon dg सीतोल्ड कडबंधी जलवायू में पहुंच जाता यद हिमालय नहीं होता तो हिमालय की उपस्तिती के कारण से साइबेरिया से आने वाली जो ठंडी हवाय हैं उनको हिमालय का औरोधक की तरह काम करता और उन्हें रोग देता है तो हिमालय की उपस्तिती क्या करती है भारत को कैसी जलवाई प्रदान करती है उल्ड जलवाई प्रदेश प्रदान करती है हमारे यहां की उस्मा को संतुलित रखता है तो यहां पर हिमाली को पस्तिती सबसे बड़ा कारक है तो जब भी कभी यह पूछा जाएगा मानसून का मतलब यह है कि रितुओं के परिवर्तन के सासाथ पाउनों की दिशा में परिवर्तन पाउनों की दिशा में परिवर्तन पाउनों की दिशा भी बदल जाए इसका मतलब है मांसून ठीक है? लेकिन पाउनों की दिशा के बाद ये दि हम बात करते हैं यहाँ पर कि उष्ड कडबंदी ये क्यों है तो उष्ड कडबंदी का अंतर है हिमाले की ठीक आब इसको समझते हैं दरसल सबसे पहले हम समझते हैं कि पाउनों की दिशा बदलती कैसे तो इसके लिए हमें समझना पड़ेगा एक बार पाउन तंत को विंड सिस्टम को ठीक सबसे पहले दाब को समझना है और वेग को समझना है एक चीज ध्यान रखे जहां पर वेग ज़्यादा होगा प्रसर ज़्यादा होगा वहां पर प्रसर कम होगा माफ करिएगा जहां पर वेलेस्टी ज़्यादा होगी वेग ज़्यादा होगा वहाँ पे दाब क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है बहुत सिम्पल सी बात है जहाँ पे वेग जादा होगा इस्पीड जादा होगी वहाँ पे दाब क्या हो जाएगा कम हो जाएगा जहाँ पे वेग क्या होगा कम होगा वहाँ पे दाब क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा सिम्पल असान भासा में एक चीज़ ध्यान रखिएगा अब एक चीज़ और समझे कोई भी चीज चाया वो हवा हो, चाया आप हो, चाया कोई भी हो सबकी प्रकति यही होती है कि वो कम दाब की और खीचे जाएं हमारी कम दाब की और जाने की प्रबत्ती होती है जहां पर दबाओ कम होता है जहां पर प्रशर कम होता है ठीक है? तो कोई भी चीद कम दाब की और जाने की और अग्रसारित होती है समझ रहे हैं इस बात को? पर सिम्पल सी दो बाते समझना है जहां पर ये फिरिक्स का रूल है जहां पर दाब कम होगा वहाँ वेग जादा होगा जहां पर वेग कम होगा वहाँ पर दाब जादा होगा पर सिम्पल सा ममला है जैसे कि माली जग क्या होता है कई बार रात में तूफान आने लग जाए तो आपके टीन सेट क्यों उड़ जाती है उसका कारण यह है कि जब यहां पे माली यह टीन सेट है आपके घर पे लगा हुआ है ठीक है तो यहां पे बहुत तेजी से क्या होगी हमाई बहुत तेज हो कि यहां पर वेग कम है दाब क्या होगा दाब क्या होगा तो टीन सेट कहां जाना चाहेगी जिदर दाब कम होगा ठीक आसान बासा में दूसरा एक एक्जम्पल और बताता हूं आप रेल्वे आपको लिए चली जाएगे वह अपने साथ क्यूं बेग ज्यादा है तो दाब क्या होगा उसके आसपास कम होगा और दाब कम होगा तो आप इसके पास खड़े रहे तो आप इदर भागने का प्रयास करेंगे जिधर दाब कम होगा हम हमेशा दाब की और जाने का प्रयास करते हैं सिंपल असान फार्मूला है आप कभी ट्रक को भागते हुए देखें ट्रक जितना तेज भागेगा उसके पीछे धूल कंकर सब उतनी थे वो किसलिए नहीं भाग रहे हैं हवा नहीं ले जा रहे हैं उन्हें दाब ले जा रहा है दाब कम है और वो ज़्यादा दाब से कम दाब की और जाना चाहते हैं आप ही हैं ज़्यादा पढ़ाई में दबाव होने लग जाता है तो आप कम दाब की और जाते हैं कम दाब क्या है निपट लोग गोल गोल बनाया निकल ग लगज जाते हैं पर लेडिफा बहुत ना चाहता को stratég कम द्दबाव है हर चीज में हमारी प्रबत्तिक य выше जाने की तो हवा की बीजी प्रकति वह कम द्दबाव की और जाए इस कि नहीं समझ रहा जहां पर दबाव कम पड़ेगा वहां पर आप लोग ज्यादा ज्यादा अकर्शित होगे तो सिंपल सा रूल अब इसी को हावा पर हम अप्लाई करेंगे यह जगह पर बिंट सिस्टम का यही रूल है और कुछ नहीं है देखो आप समझते हैं बहुत आसान है इसी है आप पिर्दी है यह आपका शूर्ण है क्यों है हुए 10 फिर यह फिरो डिग्री सिक पृति फिस्वत्वात्त रेखा में परता है वहां पर यहां पिस Wat रेखा विकुल तप जाती है गरम हो जाती है ठीक है तो जो जो धरातल को जाएगा ज़्यादा टाபनान पाएगा बार बार सूर जो है कुछ नहीं पाता तो विस्वत रिखा को गरम करता रहता है तो धरातल केसे हो जाएगा ये गरम हो जाएगा यदि धरातल गरम हो जाएगी तो धरातल के संपर्क की वायू देखो एक सिंपल सा रूल जब सूर से आने वाली जो उसमा होती है उसमा से पहले धरातल गरम होता है सूर से आने वाली लगू तरंगे जो होती है लगू तरंगों से पहले कौन होता है लगू तरंगों से पहले कौन गरम होता है धरातल गरम होता है ठीक है पहले कौन गरम होता है धरातल गरम होता है और धरातल के संपर्क होते हैं तो धूप आपको धरातल से मिल रहा होता है कि उपर से मिल रहा होता है कि उपर से कहां से मिलेगा फ़ले तो आके धरातल गरम होगा ना आप मूरक बनते हैं हर बार आपको लगता है कि सूर्य कुछ नहीं कर रहा है सूर्य आपको गरम ही नहीं करेगा सीधे कि आप भी धरातल का काम करने लग जाते हैं औरे आप भी तो ठोग अब सीधा गरम होते हैं शुरी की प्रकास यानि कि वाइव गरम नहीं होती बीच की वाइव किसके संपर गरम धरातल के संपर्ख से गरम होती है तब ही तो काली सथ पहन के चलिए काले काली सथ का क्या प्रबत्ति है वह ज्यादा उस्मा असोसित करेग उसका एलबीडो ज़्यादा होगा ठीक है तो सिंपल असान सा फर्मूला है धरातल आपका जो है धरातल गरम होगा तो धरातल गरम होने से धरातल के संपर्क की वायू गरम होगी ठीक है संपर्क वायू गरम होगी गर्म वायू कैसी होगी गर्म वायू हल्की होगी हल्की वाय भी तो गायब यहां से जो वाई हूँ है उसने अपना इस्थान छोड़ दिया निकल गई उपर की तरफ कहां से जीरो डिग्री के पास से तो अब यहां पर वाई हूँ है नहीं जब कोई चीज है नहीं तो उसका दबाव होगा कि नहीं होगा माहा लेज़े पढ़ाई अभी मैं आपको दो मिर्ट में बोलों कि पढ़ाई आज से करना ही नहीं है ऐसे ही बनाए जाएंगे यूपीएसी में दोड़ से बनाए जाएंगे सीधी दोड़ की जाएगी पांच एर मीटर की दबाव खतम स्लेवा सी बदल जाए यूपीएसी प अब करा दाए मुझे नहीं पढरेगा ना तो जब यहाँ पर हवा नहीं तो यहां पर क्या बन जाएगा आपका सिम्पल आशान लोग ऎक्सन तीम्यूचा क्या बन गैए यहां पर फ्रश बनें जब हावा ही नहीं तो प्रशरीं नहीं today और हावा गयी कैसे यहांसे चुकि धरातल गरम ओ रहा संपर को यह गरम और हल्को हो रही तो हल्की झाली त्रक उपर यह अब ऊठोड़लेगी तुपर उठने पर जाने पर क्या होता है उपर temperature घटेगा बढ़ेगा उपर जाएगा तो क्योंकि उपर temperature घटेगा ठीक है ठंडी ho जाएगी ठंडी वाइव कैसी होती है भारी होती है भारी वाइव उठेगी कि नीचे बैटेगी ठीक है तो यह आफ कहाँगी कि भाई आप कहीं पर जगह लें degree के पास नीचे वैठेगी लो कि इस है लिए समझ पा रहे हूं इतनी बात समझ गए कि नहीं समझ गया तो नीचे बैट रही है तो यहाँ प्रसार बनेंगा मजबूरी हो जाएगी हाई प्रसार बेल्ट बन जाएगा यह आपका ठीक है ये कैसा बेल्ट बन जाएगा हाई प्रसर यानि कि 0 डिग्री के पास से उठने वाली हलकी गरम वायू 30 डिग्री के पास जाकर क्या होती है नीचे बैठती है जिसका अंसे तो ये क्या हो गया आपका हेडली कोस क्या हो गया है आपका headlicose इसको बोलते है headlicose इसको क्या बोलते है headlicose headlicose simple अब वाईव जाएगी कहाँ वाईव यहां आ गई high pressure to high pressure to high pressure to simple सासान यहां से आने वाली वाईव किधर निगलेगी क्योंकि कोई भी high pressure पर पर नहीं रहना चाहेता थिक एक बिंट सिस्टम ये क्रियेट हो गया इसको बोलते हैं ट्रेड बियापारिक पाउने अभी रुख जे इनकी पाउनों की दीसा बाद में बनाएंगे इसमें फिर लगाएंगे हम फेरल का नियम कोरियोलिस बल कोरियोलिस बल से पाउनों की हैं वाल चाहिंगे तो अब यह तो गई यहां पर हाई प्राई कैसे भंस पेर किसे वपर उठा रहे हैं कौन से हवाएं हम हाई प्रेसर वाली कहां उपर उठेंगी कौन हलकी कहां से उपर नीचे कर रहे हैं अब रुख जाओ यहां वाली छोड़ दो भी यहां वाली की जाया दिमाग नहीं लगाना है अभी चलते हैं 90 डिग्री पे फेर अलकोस बाद में बनाएंगे ठीक है पहले हम समझते हैं आप का पूरल कोस यानि की दुरुवी एकोस यहां पे 90 डिग्री 90 डिग्री मतलब खूप ठंडी दरातल ठंडा क्यों ठंडा क्योंकि भाई साब जा नहीं रहें अपने अटिट्यूड में ठीक है यहां पे भी यह भी आपका 90 डिग्री ठंडा रहे गए छे तो दुरुवी छे हो ठीक है तो यहां पर क्या बन गया एक हाई प्रसर जोन बन गया यहां पर बहुत सरी वाई हो है यहां पर भी एक हाई प्रसर जोन बन गया पर्मनेंट हाई प्रसर जोन ठीक है अब यहां पर जो हाई प्रसर जोन है अब इसको समझने का आपको प्रयास करना है कि यहां प लाएगा है कि अधिश्टम नहीं फिजिक्स पीछे के कोई रूल है कोई नियम है बिना नियम की थोड़ना चलेगा कुछ भी जब रजस्ती लो प्रेसर जोन बनेगा तो लेकिन बन कैसे रहा है यही तो बताओ फेरल कोस कैसे क्रियेट करें अधिली तो बन गया है है यह है कोई देर में घंडा है अरे दरातल जल्दी ठंडा जल्दी गरम होता है दरातल की प्रकतिये पानी की तरकतिये वह तो आप कहां पहुंच गए इस्थल समीर और अलग का नहीं हो गए आपकी और लोकल विंडे में काम करता है घाटी वाटी पाउन वहां पर काम करता है यहां पर क्या काम करेगा है पड़त तो पड़त होगे टॉपिक फिर कि आइटी सीजेट कहां गया हो आइटी सीजेट जा जएदा बस उतने तक ही घूमना है उसको 30 डिगर तक ही घूमना है उपर नीचे होना है फेरल कोस कैसे बनेगा बना पाओगी की नहीं नहीं हो पाएगा नहीं बन पाएगा बहुत बुरा हाल है आप लोगा वाताग अभी कैसे बन जाएगा पहले वाताग के लिए आवश्यक दशाएं तो बनाएंगे हम बिना वश्यक दशाओं के वातागर बना देंगे यहां पे मैं कह रहा हूं लोग प्रसर जोन कैसे क्रियेट करें लोग प्रसर जोन कैसे बनेगा यहां पे पौने तभी तो इधर उदर आएंगी जाएंगी इधर से हाई प्रसर जोने तो पौने उपर जाएंगी उपर से है तो वहां पे तो लेकिन लोग बनेगा कैसे लोग बनने का कारण क्या होगा क्या करें आप लोग का देखिए समझे अभी यहां का यहां का रूल थोड़ा सा अलग है यहां पर ही नहीं समझ में आती है कहानी अब चूकि देखिए यहां पर क्या हो रहा है यह तो हेडली आपको समझ में आ गया बहुत आसानी से ठीक है फेरल का रूल थोड़ा सा हैं तो घंडी हवाएं कि होंगी आपकी ठंडी हवाएं यहां पर आएंगी गुद है इस तरह की और भागेंगी अब चुकि यह वाला छेतर उस्ड़ कड़ बन दिए जोलबी दरातली चैतर की बात कर रहा हूं यह छेतर कैसा आपका उल्ड कड़ बन दिए जोल है जहां पे आप आप पुक आप तो यहां से साथ डि़ी की जिए और आपका क्या होगा यहां पाज़ते ऋब्राइबर के समपर की गरम पाज़े वह यहां से पहुंचेंगी इस तरफ ठीक है क्योंकि हाइप प्रसर है यहां पर in accident आप छेत है और जब पावन धरातल के संपरक में डिए तो गरम हो रही है यहां पर क्या है आपका हाई-pressure जोने लेकिन ठंडी पावने हैं समझने का प्रयास करिएगा यहां पर दोनों चीजों को ठंडी पाउने हैं तो यहां से गरम पाउने जाकर और यहां से ठंडी पाउने जाकर के क्या होंगी वातागर का निर्माड करेंगी ठंडी नीचे की ओर जाएगी और यह उपर की तरफ जाएगी यानि यहाँ पे पहुने एक दूसरे के साथ जा करके ठंडी पहुन नीचे प्रवेस कर जाएगी और गरम पहुन उपर प्रवेस कर जाएगी उपर उठ जाएगी समझ पा रहा है नहीं समझ पा रहा है नहीं समझ पा रहा है नहीं समझे अब समझो फिर से ये आपका हाई प्रिसर बेल्ट है ठीक है हाई प्रिसर बेल्ट पे पाउने बहुत तेजी से नीचे बैठ रही है लेकिन जोन कैसा है ये उस डिकड़बंदी ये जोन है जहां पे सूरी की उसमा पर्याप्त है तो जब इस धरातल से पाउने ट टकराएंगी तो टकराने के बाद पाउने क्या होंगी गरम होंगी गरम होंगी कि नहीं गरम होंगी अब चू कि इस तरफ क्या है यहां पे आपकी ठंडी पाउने है ठीक है यहां पे ठंडी पाउने होने के काट से पाउने कैसी है आपकी भारी है और यह इस तरफ भागें क्योंकि यहां पर HIGH-Presour Zone है यहां पर भागेंगी लेकिन भांगने के सचाथ यहां पर जो लो pressure zone बन रहा है उसका कारण कि यहां पर यह दोनों पावने ठहरी नहीं रही है कारण जो ठंडी पावने है वह भारी होने ठंडी और गरम दोनों के पहराम से बड़ी मात्रह में बादल बनेगे और यहाँ पे चुकी पाऊवने तो यहाँ पे कि a temporary low pressure zone बनेगा यहाँ पे लोग प्रिसर जोन बनेगा Temporary क्योंकि जो भी पाऊवने हैं वो पाऊवने यहाँ पे रुक नहीं रहें नहीं समझा भी भी यहां पे जो ये 60 डिगरी के पास low pressure zone बन रहा है इसका कोई particular reason नहीं है इसका reason है कि यहां से जाने वाली high pressure bed से जाने वाली पाउने और 90 डिगरी से आने वाली पाउने दोनों एक साथ मिल करके वातागरी इस्थिती बनाती है अब भी नहीं समझ आया है कि नहीं शुक्त आने वाली पानों की तुलना में तो यह तो यहां से जाने वाली पाउने और यहां से आने वाली पाउने कैसी होंगी यह नीचे बैठने की प्रवत्ति रखेंगी क्योंकि ठंडी और बारी हैं यह पाउने गरम हैं और यह उपर उठने की प्रबत्ती रखेंगी तो यहां पे पूरा complete cycle बनेगा इस cycle को बोलेंगे फेरल कोस फेरल चक्र बनेगा ठीक है और यहां से यह जो पाउने फिर वापस जाएंगी यहां पे पूरल कोस बनेगा ध्रुवी कोस बनेगा ठीक है और इस पाईडाम शुरूप अब देखो अगले ही चित्र में आपको यह समझ में आ जाएंगे अब देखे पाउनों का पूरा का पूरा खेला यह है यह जीरो डिगरी यहां पे हमने समझा कि एक यहां से पाउने गरम होकर के उपर उठ रही है उपर उठने के पैडाम सुरूप जो है 30 डिगरी के पास नीचे वैठ रही है ठंडी होकर के तो यहां पे हाई प्रिसर बेल्ट बना यहां पे लो प्रिसर बेल्ट बना ठीक है और यहां से पाउने जो है इस तरफ की ओर मूप कर रही है क्योंकि यहां पे लो प्रिसर जोन है ठीक है प्रसारण यहां पे हो रहा है यह जीरो से 30 डिगरी के बाद दोनों तरफ सेम कंडिश यहां पर हो रही है यहां पर 90 डिग्री पर हमने यहीं समझा कि यहां से माफ करेगा 90 से 60 डिग्री के ओर आपका 60 डिग्री है यहां पर भी आपने देखा कि भारी पाउने इस तरफ आ रही है लेकिन आने के पैडाम से यहां पर भी चुकी हाई प्रेसर बेल्ट है तो यहां से भी पाउने इधर की ओर जा रही है लेकिन जब पहुंसती है तो यह सापेक्षता इनके गरम होती है और यह सापेक्षता इनके कैसी होती है ठंडी होती है ठंडी होने के पैडाम सुरूप ग पूरे एक pattern develop होता है प्रत्वी पर इस्थाई पौनों का यह कैसी पौने इस्थाई पौने तीन प्रकार की इस्थाई पौने पूरे प्रत्वी पर पाई जाती है पहली प्रकार की पौनों का नाम है वाड़िजिक पौन क्या बोलते हैं से वाड़िजिक पौन वाड़िजिक पावन दूसरे प्रकार की पावनों को बोलते हम पच्छुआ पावन पच्छुआ पावन और तीसरी आपकी दुरुवी ये पावन दुरुवी ये पावन ठीक सेम पैटरन आपका यहाँ पर भी बनता है यहाँ पर भी यह हाई प्रिसर बिल्ट है आपका यहाँ पे एक high pressure बना ठीक है तो एक बार जो है एक यह complete पेटी को आप जब समझेंगे तो आप पौनों की दिशा को निर्धारित कर पाएंगे यहाँ पे low pressure है zero degree पे यहाँ पे high pressure 30 degree पे यहाँ पे आपका high pressure 30 degree पे ठीक है 60 degree पे आपका क्या है low pressure और यहाँ पे high pressure यहाँ पे 60 degree पे एक low pressure create हुआ यहाँ पे high pressure create हुआ पौने high to low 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 यह direction create हो जाएगी अपकी लेकिन पौनों की दिशा क्या यही रहेगी क्योंकि प्रित्वी घूडन कर रही है है ना प्रित्वी क्या कर रही है गती कर रही है बहुत वेग से गती कर रही है और वेग से गती करने के कारण से जैसे माल लिजे आप भी बहुत आसानी समझाओं आप लों को माल लो यह आपका गतिमान जल है गतिसील जल है ठीक है गतिसील जल पर आप लोग यहाँ पर खड़े हैं आप यहाँ पर खड़े हैं आपको यहाँ पहुँचना है तो आप कहाँ से तहरेंगे यहाँ से ज़िसोचे हैं कि यहाँ सीधा सीधा मैं पहुँच जाऊंगा तो आप मूरक हैं एक नमबर के आप यहाँ पहुँचेंगे क्यों? क्योंकि इसमें एक अभासी बल कारे कर रहा है ठीक है? वैसे ही जब प्रत्वी गत्सील है पौनों की दिशा में तो यहाँ पर एक अभासी बल कारे करेगा जिसका नाम है कोरियोलिस बल कोरियोलिस बल ठीक है? तो कोरियोलिस बल क्या करता है? फेरल के द्वारे पूरा नियम प्रत्वादित किया उसने कहा कि चुकी प्रत्वी गत्सील है तो उत्री गोलार्द में जो पवने हैं वो अपने दिशा के दाईयोर इसका दाया क्या होगा? लेft राइट दाया और क्या हो जाएंगी? अब उत्तरी गोलार्द पे दाया और और दच्णी गोलार्द पे बाया और घूम जाती है तो इसका बाया तो आपको जो फाइनिली डाइग्राम आपको मिलेगा कुछ ऐसा है पाउनों की जो डिरेक्शन है ठीक है अब यह सारी चीज़ें देखो डिटेल से कराने पर थोड़ा सा एक दो यह पांच-छे दिन की क्लास है कम से कम मेरी बेक्तिकत तौर पर तो पांच-छे दिन में जाके फिर आपको मैं समझा पाऊंगा 10-15 मिनट में जितना आप समझ जाए तो बहुत अच्छी बात है नहीं समझ जाए तो पर मैं कुछ नहीं कर सकता कोई पॉसिबलिटी यह नहीं बची देखो यह आपका डिरेक्शन निकल के आया ठीक है यह डिरेक्शन निकल के आया ठीक है यह डिरेक्शन निकल के आया यह डिरेक्शन निकल के यही निकल के आएगा यह डारिक्षा निकल के आएगा पॉन आउगा फाइनली ये कनक्लूजन निकल के आए कि हमारे प्रतवी में जो तीन इस्थाई पहुने हैं वह कुछ यह है ठीक है ये पच्छुबवा पहुन है आपकी 30-30-30 के बीच में बहती है पच्छुबवा दिखान था है इतना जीदा इसमें कुछ था नहीं ट्रिकर यह डाइग्राम आपका निकलता है अब इसमें है क्या कुछ नहीं है महासागरी धारायें इसी तरीके से भाघती हैं महासागरी धारायें क्या है अब पाउनों को देखे यह क्या कर रही है इसके नीचे कोई पानी होगा यह पाउन इस दिशा में डारेक्टि बह रहे हैं बहुत तेजी से बहुत तेजी से गती से यह पाउने बह रहे हैं अब यह पाउने इस दिशा में बह रहे हैं कुछ नहीं अपलाई कर तो कुछ भी अपल समुद्री जल का डाल को पानी बहता है दूसरा उसके उपर कोई फोर्स हो समुद्र जल जो है उसका डाल क्या है कि नदी के उपर बह रही है पूरी तरीके से तो ऐसी कंडिशन में आपको एक चीज समझना है यहां पर बहुत आसान है बहुत तीजी है कि जो आपका जो यह महासागर है महा सागरों में आप देखेंगे दि जूम करके तो पानी एक दिसा तेजी से भाग रहा है ठीक है इसी को बोलते महा सागरी महासागरी जलधारा है ठीक एक डिरेक्शन है क्लॉक्वाइस डिरेक्शन है ठीक उस क्लॉक्वाइस डिरेक्शन में तो महासागरी जलधारा है अलग अलग है अट्लांटिक महासागर की अलग है और प्रसांत महासागर की अलग है हिंद महासागर की अलग है लेकिन हिंद महा महासागर की परिगटना और किसी महासागर में नहीं पाई जाती है ठीक है यानि की पाउनों की दिशा ही पूरी तरीके से बदल जाती है तो ऐसी कंडिशन को एक बार समझने का हमें प्रयास करना है हाँ कुछ ठीक ठाक चल रहा है ना अभी तक मामला समझ में आ रहा है कि नहीं समझ आए बहुत बेसिक था बहुत आसान थे इसमें कुछ था नहीं कि समझ नहीं आए यह यह बिंड सिस्टम को जब जस्ती मत वो लिए जाने बोल थेंगे तो जल्दी जाने को मिलेगा कि बिंड सिस्टम में जो हमें फाइनल डाइग्राम मिला है तो डाइग्राम कैसे मिले यह तो समझ में आ गया ना अना आई नहीं आया क्यों पक्का जोड बोल रहे हैं नहीं पक्का नहीं समझ में आया होगा आप लोग को समझ में चाहिए बहुत इजी है अब इसको समझाने हम थोड़ा एक दो तीन दिन की क्लास लगती है तब समझ में आता है हाँ बिलकुल होंगे बाप हां क्या पच्वाई पुरुवाई नहीं समझ में आती है पावन जिस दिशा से आती है उसी दिशा से उसका पावन का ठीक है देखो मैं आपको दो मिनट में सब्सक्राइब तो पावन का नाम कैसे रखते हैं जैसे कोई पावन इस दिशा को बह रही है तो इसको बोलेंगे दच्छडी पावन कोई दिशा से बह रही मालों जैसे कोई पावन ऐसे बह रही है तो किस दिशा से आ रही हम समझ करो कि हम लोग भी और दचनी को समय हैं हम अत्री गुलार्da के नवासी हैं ठीक है और जो हम लोकल बिंडी की बात करते हैं पुरुआई पछवाई का मतलब चिसे गाजयावाद है तो गाजयावाद में दी पवन आपकी पश्चिम की और से आए तो पचियाओं है पूरब की तरफ से आप डिरेक्शन देखे न किस डिरेक्शन से बह रही है जिस डिरेक्शन से आएगी उसी डिरेक्शन से उसका नाम हो जाएगा समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं समझ पा रहे हैं नहीं लोड दो करना को आपको बताए किस ड्येरक्षाइन के और किसी जी देरेक्षान से आ रहोगी उसकए दूसर आप ऊजी डेरेक्षान में अलमीटी किर रही होगा आ रही तो रूल बताया जिधर दाब कम होगा पवन उदर भागने लग जाएगी वह दाब मलब पूरे छेत्र को समतल करने का प्रयाद और गतीवी पवन की जितना दाब कम होता जाएगा उतना तेज पाउन भागेगी वैक्यूम को फिल करना चाहेगी ठीक है जिधर दाब कम ह होगा जिस चेत्र की तरफ पौन उदर भागेगी जैसे कि आप देखेंगे पहाड़ी चेत्र में आप रह रहे हैं गरम होगा तो गरम होनी के पईडाम शुरूप यहां पे क्या हो जाएगा गरम होने के पैडाम सुरूप से यहां पर आजपास की संपर्क वाईव कैसी तो यहां पर क्या होगा यह वाला छेतर जो आपका है यहां पर लोग प्रेसर जोन बन गया और जो नीचे घाटी वाला छेतर है तो मेसा दिन के समय पर पहाड से नीचे की ओर आएगा ठीक है नहीं उल्टा बोल गया क्या मैं नहीं समझ पाया अभी हाँ थोड़ा सा उल्टा हो गया कहानी थोड़ा समस्ते हैं इसको दो चीजे समस्ते हैं दो तरीके की समीर होती है घाटी समीर होती है समुद्री समीर होती है दोनों समस्ते हैं दिन के समय पर यहां पर क्या उपर कि ओ पावन ऊपर चड़ेगी रात के समय में क्या हूगा यहां पर ठंड बड़ेगी उपर आले हिस्थे पर यहां पर हाइप राइप क्या बन जाएगा और यहां पर क्या बन जाएगा नीचे लो प्रेशर बन जाएगा तो पकव। नीचे उतरेगी, इसलिए जो खेती की जाती है, कभी भी घाटी वाले छेत में नहीं की जाती है ठीक है, नहीं तो ठंडी हवा आकर करके डेली पाला लग जाए ठीक है, यहाँ पर की जाए, सीड़ीदार खेत बना दिए जाते है कभी बी पर्वति चेत्रों में ठीक है यही चीज उल्टा होता आपका समुध्री NICK यहां पर प्रशर है रात के समय यहां पर यहां पर प्रशर यहां पर लो प्रशर बिल्कुल समझ गया समझ गया बात को समझते हैं ठीक है नेक्स्ट है आपका अब समुद्री छेत में यहां पर माली जली है जल है तो दिन के समय में क्या होगा दिन के समय में इस्थल गरम हो जाएगा इस्थल गरम का मतलब क्या है यहां पर लो प्रशर बन गया ठीक है यहां पर क्या बनेगा आपका इस जगे पर यहां पर हाई प्रशर बनेगा तो पावन आइसे बहेंगी ठीक है इसे हो जाएगी direction दिन के समय पेढ़िंके समय पर आपको समुधर से जोका आता हुआ दीखेगा रात में क्या फोगा उल्टा हो जाएगा कहानी रात में His यह जल्दी ठंडा हो जाएगा और इसको ठंडा होने में टाइम लगता है तो यह बन जाएगा आपका हाई प्रिसर नाइप में और ये वण जाएगा आपका संहोपता उसी साब से लोज तो पॉण ऐसे बहने लग तक मान्सूनी महीना को देखते हैं घेकिंगे बहुत आसान है आपका यह का भारत इहाँ पर ठिक है यहाँ पर आपका आश्ट्रेलिया भूमी है ठिक यह आपका आश्ट्रेलिया है यह आपका बहृता है इंडिया है को जि utra होता है उत्तराइड का मतलब क्या है उत्तरी गुलार्थ पर रहे सूर मार्च के महीने के बाद से उत्तरी गुलार्थ पर पूरी तरीके से आ होता है तो जब उत्त्री गॉलार्थ पे रहेगा चुक्सकी भारत कहां पे उत्त्री गॉलार्थ पे तो यहां पर क्या होगा धर्डराटल गर्म हो जाएगा ठीक उत्तर भारत का मैदान गरम जाएगा पूरी तरीके से ठीक है यहां पर क्या है चुकि इस समय सूर्य उत्तराइड है तो यहां पर क्या होगा जो अस्ट्रेलिया का मद्ध भागे पूरी तरीकी से रेतीला है ठीक है यहां पर जो जनसंक्याबादी रहती है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा आपका यहां यहाँ पे हाई प्रेसर बन जाएगा पूरी तरीके से exactly दोनों चीज़ समझना है बहुत सिंपल कुछ नहीं है यहाँ पर्मनेंट जीडियो डिग्री पे ठीक तो जब उत्राइड होगा सूरे तो होता क्या है हाई प्रेसर यहाँ पर हाई प्रेसर बना है यहाँ पर लो प्र सब्सक्राइब जितना लोग प्रसर है इस से भी तीब्र लोग प्रसर यहां पर बना वाई उत्तर भारत के मैदान पर क्लियर तो होना कुछ नहीं है बहुत आसान है पाउने जो है बहना इधर चालू होंगी ब्यापारिक पाउने अबस ही प्रसर फिर इसको यहां पर लोग प्रसर में जब पाउने आएंगी तो आपको पता है कि जैसे ही यह उत्तरी गुलार्ध में पहुंचेंगी तो कोरियोलि सबल प्रभाव करेगा, को इन पौनों को क्या क्या करेगा, दाहिनी और मोर देगा त्योंकि यहाँ पर लो प्रिसर तीब्र लो प्रिसर बना तो यह पूरी पवणों को क्या कर लेगा उपने धृच लेला का सिंग कर लेगा यही है यही इस्थी यही अपका है उत्राहिण के इस्थी में जब सुर्धर दच्छणायन हो है तो दच्षणायन के इस्तिती में इस्तिती पलट जाती है हमारे यहां पर सेप्टेंबर के महीने के बाद से मांसून लौटने लग जाता है ठीक है यह पहली कंडीशन हो गई रुख जाब दूसरी कंडीशन भी देख लेते हैं फिर मैं समझा भी दूंगा आपको बहुत क है तो दच्षणायन के स्तिती में क्या होगा हैं यहां पर गर्मी होगी बहुत ज्यादा तो यहाँ पर startर वो जाएगा याओ लेडी लोग्रसर इससे भी जादा थीब्र होगा यहांilar चुक्क Aufraksi मैदान में बहुत तेज अभी जैसे बहुत थेश ठंड चल रही है तो अभी यहां पे क्या है एक हाई प्रेसर टिल्ट create है ठीक सीधे सी बात है हाई प्रिसर टू लो प्रिसर पाउने लौटता हुआ मांसून यहां पर आ जाएगा यह पाउने जैसे जीरो डिग्री पाउस करेंगी अपने बाहिए और मुड जाएंगी और आस्ट्रेलिया का लो प्रिसर इने खीच लेगा यह लौटता हुआ मां सोन इसमें बहुत सारी दसाएं ऐसी हैं जो इसको सहायक सिद्ध हो जाते जैसे आई सी इंटर ट्रॉपिकल कनवर्जन जोन अब यह क्या होता है यह पेटी जब सूर उत्राइड होता है तो अब माल लेजे हर बार हम लोग यह तो देख रहे हैं कि सूरज हर साल जीरो डिग नीचे हो जाती है और जब उत्राइड हो तتي उपर हो जाती है तो हो जून के महीने के बहुए आवस्थित हो जाती जिसके पैडाम लोग प्रसर और भी ज्यादा तीब्र हो जाता है और तेजी से जितने भी पाउने अपनी तरफ कीज़ता है और इसमें है क्या जब आता हुआ मानसून आपके जून महीने में मानसून आता है क्या अब यह पाउने कहां से आ रही है समुद्र से आ रही है तो अपने साथ आप पर पाउने कहां से आ रही है मरूस कहां से इस थल भाग से आ रही है तो इस थल भाग से आने वली पाउने कहां बारिस कराएंगी कहीं नहीं उनके पाद पानी नहीं तो बारिस कहां कराएं कुछ पाउने हैं जो बंगाल की खाड़ी से होके आती तो तमिल लाड़ में बारिस होती है कोरोमंडल टट पे कुछ नहीं बहुत आसान सा मामला है तो पाउन का एक जो सबसे बड़ा जो आपका कारक है वह यह है आई प्रिस बहुत इजी है इसमें मानसून समझ में नाये तो आप लोग दुरभाग गिसाली है पाउनों का खेल है और क्या है इसमें है बारिस होना नहीं होना इब def に नीदाव नीनों होता है फिर यह होता सदर्ण ऑंक्सिलेशन यैंभणी दोलन ठीक है यह सारी चीजियन जो है ना यह कारक होते है जो ini मांसून को तीबर बना देते हैं तो प्रसाथ महास अगर की गटना अल्नीमों की दसा उसमें होता क्या है कि परेऊबियन टठ है पता नहीं परोमें टठ में क्या हो जाता है कभी नहीं चला है कि वहां से ठंडा पानी जो वहां पर हम बोल्ट जल्धारा यह ठंडी जल्धारा है तो यह जल्धारा का जो ठंडा पानी है यह चुकि जल्धारा आप इसको मुझे पुरा एक डाइग्राम बनाना पड़ेगा आपके लिए यहां पर यह आपका है मालेजे दच पश्च्छी अमेरेका टट तक शडी अमेरिक की तक पर आपका आश्ट 14 यहां से हमबोल जलदारा पर बारती ना Right आता है यहां पे तो जो पूरी यहां पर प्रति विश्वतिय धारा यहां पर यह महासागरी जल धारा के द्वारा यह जो जल आता है यह ज्वल जो है यहां पर रिप्लेस हो जाता है इधर चला जाता है और पैडाम सुरूप भारत में बर्सक कम होती है क्यों क्योंकि जो हजाएगा यहां पर लोग नहां पर बन जाएगा न यहां पर क्रिकोंट क्या बन जाएगा प्रेसर बन जाएगा यही लोग बन जा रहा है जब ये low pressure बन जाएगा तो पाउनों की दीषा बदल जाएगी ना इधार हो जाएगी ना पाउनों की दीषा high to low हो जाएगी ना तो जो जो पाउने सहायक होनी चाहिए भारत भूमी में मानसून कर आने के लिए इधर बाग जाती है क्योंकि यहां पर लोग प्रिसर बन जाता है और आटकामा मरुस्थल में कहते हैं कि जो विस्व का सबसे सुख्टम मरुस्थल है वहां पर खूब बरसा होती है अएल नीनों में कुछ नहीं बस इतनी इसे घटना है कि ठंडी जल्दारा का पानी रिपलेस ओकर यहां पे अजयर अब्धि गरम-पानी आने कई सारे कारण बता जाते हैं पहले तो यहां पे विश्वती यह गरम जल्दारा है इसको बहुते प्रसांत विश्वतिय जलधारा ठीक है कहते हैं यह जब आती है यह पानी आती तो आने के बाद क्या होता है इसके आपोजिट में चुकि यहां से पूरा पानी चला आ रहा है कहा रहा है यहां पर पानी इकठा होगा तो वापस तो जाएगा तो इसको बोलते प्रति जलधारा प्रति विश्वति यह महासागरी जल्धारा जिब ज्यादा थीब तीब्र होती है तो ऐसी कंडिशन त soy यहां पर गरम इस्थि उत्पन हो जाती है और हम बोलत हो बढ़ारा नीचे चली जाती कि आप उस कांट से यहां पर लोग प्रेसर बन जाता क्योंकि यहां का दरातल प्रष्ट भूमी यहां का लोग प्रिसर क्रिएट कर देता है और जो पाउने अब यही इस्ति यहां पे दिमालीजी हाई प्रिसर रहें फिक्रत तो भारत के मांसून को तीब्र बना देंगी और उल्टा हो हो गया पक्का मैं इसलिए कहा हुए क्योंकि मैं मान की चल रहा हुँ कि आप लोगो कुछ पढ़ रखा आपने समझ रखा पहले से इसलिए आप लोगों के लिए होना चाहिए इसमें कुछ है नहीं ठीक है इसी में दच्छणी डोलन है वाकर चक्र यह इसी को वाकर चक्र बो कभी ऐसा हो जाता है यहां से भारत का जो यहां से पमने हैं और उदर पहुंसती और हब आने इस्को ला लीनवगा और जब यही इस्तिति हो जाते तो यह ळिनो वन जाती तो ला लीनो के दसह ही मत्तॉर मानसून में ऐसा काउन सा आसानी समझ में आ गया मांसूनawanष इ hang पर नहीं आया जुट मत बोलिएगा हैं है पक्ता समझ में आगया मनसोन क्या है भारत भूम में बारिस कैसे होती है बताइए जून के महीने में कैसे बारिस होती है नहीं समझ पाया ना प्रफर क्या नहीं कुछ नहीं मैं इसमें ज्यादा परसान वाइए बहुत आसान इसी है ठीक है तो चलिए बिंट सिस्टम समझ गया दिया आप तो असानी से वह सिस्टम है अपोजी डिरेक्शन समय के साथ बदलती रहती है उत्राइड होगा तो मांसून भारत की तरफ आएगा दच्छनायन होगा तो मांसून भारत से जाएगा लौटता वह मांसून होगा ठीक है बस सिंपल सी बात है अब दो तीन बाते और समझते हैं मांसून जब आत होते हैं तो शुकि भारत की प्राइद् intentarी है तो क्या होता है दो वहागों में बढ़ जाता है तो पहली धार और पहली साखा 152 आनारब सागर की साखा कि वहता होता है पूरा हमालय कारे हो जाता ह है है और खूब बारिस होती है गारोखाशी जेंतिया में पहाड़ीयां कीपाकार का पूरी पौन को रोक लेती हैं और चेरा-पूजी मासिन राम में खूब दबादब बारिस होती है तब ही आप देखते सबस्यादा बारिस वाल च्षेतर भाई है उत्तर भारत में भी भूब बारिस होती है मानसून के टाइम पर लेकिन अरब सागर की साखाएं स्वतंत्र होती है उनको रोकने वाला कोई है नहीं अरावली की परवस्रेणिया जो है समानांतर होती है ना तो इसलिए यह जितना करवाई तो करवाई पश्मी घाट में थोड़ा बहुत बारिस कर करें वाई का का वाता है जून के महीने में एक जून को भारत में पहली जून को किती थी एक एक जून को माई के मैंने में अंडमान निकोबार द्यूप समों फिर एक जून को केला टट पर आता है ठीक आने के बाद जुह है यह दो भागों में बढ़ जाता है एक ब्रांच इसकी यह रहती है दूसरी ब्रांच यह रहती है हां क्या हुआ अच्छा आप थे तो कुछ न पहाड से टकराती है तो इस छेतर पे बादल बनते हैं और खूब बारिस कराती है जमा जम बारिस होती है लेकिन इस छेतर में कुछ नहीं कराती है क्यों यह ब्रश्ट इछाया प्रदेश होता है ठीक है तो आप देखेंगे तो पश्मी घाट का जो यह वाला हिस्सा है इस वाले हिस्से में तो खूब बारिस होती है ये वाले हिस्से में लेकिन इधर के हिस्से में कोई बारिस नहीं होती इसलिए बिदर्व किसान विचारा सूखे से मरता रहता है हैं यहां पर सिचाय की कृतिम तरीक अपनाने पड़ते हैं यह पूरा छेतर यह भी आप का बृष्टी चाय प्रदेश हो जाता है ठीक है वह беспonomi की खाडी की साख200 यह भी प्रवेश करती है यहां से यहां से प्रवेश करती है यहां पर इसको औरोध के तौर पर हिमाले परवस्त्रेडी होती है तो उत्तर भारत में खूब बारिश होती है लेकिन दिल्ली आते आते कम जोर हो जाता है आपको बता है उत्तर प्रदेश में सबसे कम जो बरसा ह होती है मतुरा वाले चेतर पर होती है मतुरा में ज्यादा परसा नहीं होती सबसे कम बरसा मतुरा पर ही होती है इधर से आरब सागर की साखा यह भी जो है यहां पर आवली परवत्रेडी है तो इसके समानांतर निकल जाती है तो ज्यादा बारिस और यह यहां तक पहुंसते लद्देलेद लद्दाक में भी ज़्यादा बारिश ने होती है इसलिए इसको बोलते है सीत मरूस्थल क्यूं क्यों क्योंकि जब तक ही पहुंचता है वहाँ तक तब तक कमजोर हो चुका होता है ज़्यादा पावर इसके पास नहीं बस्ती है बंगाल की खाड़ी की साखा को भी ज़्यादा पावर नहीं मिलती है ठीक है दिल्ली वगएरा में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर जब दोनों पहुंचती है तो यहाँ पर थोड़ा बहुत संबहनी वर्सा होती है या फिर मांसूनी वर्सा भी होती है तो दिल्ली ठीक है तो ब्रेश्टी छाया प्रदेश के कारण बहुत सारे छेत्रों में बारिस नहीं हो पाती है और इसी कार्ट से वर्षा का विंतरान है हमारे यहां पर यह 400 सेंटीमीटर के आसपास यहां पर वर्षा होती है दिरे-दिरे 200 सेंटीमीटर और फिर यहां पर 100 सेंटीमीट यहां पर 400 cm के आसपास बारिस होती है फिर घटती जाते हैं यहां पर 100 cm और फिर तो यह अलग लग तरीके से यहां पर बरसा का एक पैटर्न मना हुआ है ठीक है कोरो मंडर टट पे बरसा नहीं हो पाती क्योंकि यह भी ब्रिष्टी चाया प्रदेश होता है पश्चमी घाट का ब्रिष्टी चाया प्रदेश आये इस पर बरसा कब होती है लौटता हुआ मानसून पर जब सूर दच्छनायन जाता है लौटता हुआ मानसून होता है तो जो पाउने यहां से लोट रही होती है तो बंगाल की खाड़ी की साखा से जल लेती है और यहां पर बारिस कराती है तो दिसंबर के महीने में हमेशा सुनने को मिलेगा कि तमिल नाडु में यदि आप घूमने जा रहे हैं तो छाता लेके जाएं वहाँ बारिस होती है ठीक है नहीं फास जाएंगे आप ठीक है ना चले यह बात हो गए आपकी लगभग लगभग मानसून से कुछ है नहीं इसमें खास नहीं है इजी है अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अब एक करके थोड़ा सा यह भी देखते जाते हैं भारत के तापी उर्जासजंद है यह आपका अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट को लेकर के जो काम चल रहा है झाल नेक्स्ट है यहां पे भारत के परमाण उर्जास स uniform okay सो कि शुद्ग क餐 तो इसमें भी सबसे बड़ा रोल होता है नदियों का इस नदियों का रोल हैं दूसरा वर्षा का भी है वर्षा का वित्रण नदियों द्वारा और सादों को ला करके डालना और दूसरा कई छेत्रों पर इस्थानी प्रकार की विभिन विशेस्ताव कांट से मित्यों का निर्माड होता है ठीक है तो यह वाला जो पूरा हिस्सा है आपका यह वाला पूरा हिस्सा यह देख रहे हैं यह आपका गंगा नदी का मैदानी छेत्र है ठीक है यह चेत्र में पाई जाने वाले मिट्टी आपकी इसका काई इसका नाम क्या है जलोड मिट्टी यह आप देख रहे हैं जितना भी मैं ग्रीन कलर से करू इसका नाम है जलोड मिट्टी ठीक है दो प्रिकार क्यों होती है पहले खादर दूसरी है बांगर खादर जो होती है नवीनतम जलोड होती है नवीनतम जलोड और बांगर जो होती है आपकी वो बांगर जो आपकी होती हो प्राचीन या पुरानी मिट्टी पुरानी जलोड मिट्टी ओни हैं 후मस की मात्रह इसमें पड्याप्त को पूर्य्यत्यु समस्ते मित्टी में बहुत सारी बनसपतिया और यह जितनी प्रकार की प्रकार के आपकी होती हैं जैसे कपास की फसल below सबस् Meanwhile को काली मिट्टी इसको रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है तो आपका जो पूरा खेथ रहें फिर गुजरात फूर्प महाराष्ट का चेथर ऐहां पर पाई जाती आपकी काली मिट्टी अवी इसके बाद नेक्स्ट है कि नेक्स्ट मिट्टी है आपकी यह आपकी इधर वाली यह लाइनिंग आप देख रहा है एक में यह यह वाला हिस्सा जो देख रहे हैं आप यह आपकी लाल मिट्टी लाल है तो लाल समयनी चाहिए ठीक है यह आपकी लाल मिट्टी यह लाल मिट्टी का छेतर है यह पूरा जितना भी छेतर है लाल मिट्टी का छेतर है इसमें आइरन के तद तो जली ये निच्छे पड़ के पैडाम सुरूब जब जल की मात्रा जो है बार-बार किसी चेत्र को निच्छालित करती है तो वहाँ पर आइरन के तत तो इससे मिल जाते हैं और मिट्टी का रंग लाल हो जाता है तो फेरस अकसाइड की उपस्तिती में मिट्टी लाल हो जाती है ठीक है यह आपकी पूरी के पूरी लाल मिट्टी नेक्स्ट है आपकी लेट राइट मिट्टी यह जो हमारे टटी यह चेत्र हैं यह वाले चेत्र है इन चेत्रों में पाई जाती है लेट राइट मिट्टी यह पूरी है लेट राइट मिट्टी ठीक है यह पूरी है आपकी लेट राइट मिट्टी कुछी छेत्रों में पाई जाती है सबसे आदर छेत्रों में पाई जाने वाली मिट्टी आपकी जलोर मिट्टी है ठीक है इसके बाद यह आपकी है मरुस्थलिय मिट्टी यह आपकी रेती ली मिट्टी होती है यहां पर पाई जाती है कुछ इससा इसका यहां पर भी पाई जाता मरुस्त ली मिट्टी का क्योंकि यहां पर भी बारिस कम होती है करनाटक वाले छेत में तो यहां पर भी मरुस्त ली मिट्टी पाई जाती है ठीक है इसके बाद नेक्स्ट है आप देख रहे हैं यह weilt है आपका परवती इमेटियों का यह पूरी आपकी है परवती हिए मेर्टी या वनी इमेटि कि ठीक और नेक्स्ट है आपका अंतिम लास्ट लास्ट है आपका लवड़ युक्ति मिट्टी जो आपके मैग्रोव वन छेत्र है यहां पर आपके लवड़ युक्ति मिट्टी पाई जाती है in a new group on 66 यहां पर भी आपकी हैं लमण युक्ति मिट्ट्टी तो मिट्टी कितने प्रकार कि हो गए यहां पहले है जलोड मिट्टी तो आगके इसके बाद दूसरी पर्वतिय मिट्टी थीख सिर्फिए यह आपकी मरुस्त लिए मिट्टी नेक्स्ट है आपकी यह काली मिट्टी नेक्स्ट है आपकी लाल मिट्टी लाल मिट्टी कहां पर हैं यह जितनी भी मिट्टी है यह मिट्टी यहां से यह मिट्टी यह है लाल मिट्टी ठीक है काली मिट्टी का कुछ हिस्सा जो है आपका इसके बाद नेक्स्ट है आपकी लैट्राइट मिट्टी देखो लैट्राइट मिट्टी यहां भी भी पाई जा रही है और यहां पर भी पाई जा रही है यह तो लैट्राइट मिट्टी नौर्थ इस्ट में भी है और जो आपका पश्मी घाट है लैट्राइट मिट्टी ठीक है इसके बाद आपकी ये वे परवतिय हो गई है कि यहां पर यह कौन ठी एक मिट्टी और है ये इसको बोलते हैं जय हुए पेट मिट्टी यह रावा च्चतर जो यह जय ув मिटी यह पीट मिटी ठीक है ब्हारत में ये मिट्टियों का वित्रण है next है आपका प्राक्तिक बनस्पतिया अब देखो तीन चीज़े ध्यान रखना है पहला हमने वर्षा का वित्रण देखा प्राक्तिक बनस्पतियों तीन चीज़ों से निरधारित होंगी पहले चीज़े वर्षा का वित्रण वर्षा का वित्रण ठीक सबसे पहला तो यह पॉइंट दूसरा पॉइंट है आपका दूसरा पॉइंट है आपका मिट्टी यह भी निरधारित करेगी ठीक है तीसरा है आपका अच्छानसी है अच्छानसी है इस्थिती इस्थिती चौथा है आपका उचाई या उच्चावच यह तीनों चारों अवियों मिल करके किसी भी छेत्र की बनस्पति को निरधारित करता है ठीक है तो अब यहां पर आप देखिए बहुत आसानी से इसको आप समझ सकते हैं पहले तो भारत पूरा उल्ड कड बंदे में ही आता है ठीक है तो आप बनस्पतियों की बात करेंगे तो बनस्पतियां बहुत आसानी से आप डिकोड कर सकते हैं लेकिन मैं आपको बनस्पतियों का एक तरीका बताता हूं पूरा का पूरा की कैसे हम बनस्पतियों को परशिवालों बताओं हां मैंने एक तरीका बताया था उसी तरीके के हिसाब से आपको मैं समझाने का प्रियास करूगा ठीक है कैसे हम विश्चु की जलवाईयों को निकल सकते हैं किसी भी तरीके से ठीक है चलिए थोड़ा सा टाइम लेगा थोड़े टाइम में आप एक बड़ा कॉंसेप्ट फिर से आपका रिवाईज हो जाएगा और यह दिन नहीं जानते तो जान जाएंगे है तो सबसे पहले हम विश्चु के कटिबंध प्रदेशों को देख लेते हैं कि यह आपका थिक है यह आपका है विश्वतिये कटिबंध बोलते हमाई से विश्वतिये कटिबंध अप यह जो ने इसे बना भी सकते हैं अप ठीक है एक रोँल वताओं सले क्लिशित को आपको अपलाई करना है ओवहां पर अप्लाई करते ही आप उच्छी के प्राक्तिक बनस्पति के बारे में पता कर लेंगे ठीक है तो एला है आपका विश्वती दूसरा है आपका यहां से ले करके हम इसको बाट रहे हैं दस डिग्री सेंटीग्रेट तक इसको बोलते हैं उज्ड कडबंध ही यह छहत्र है बोलों गुलार्दों में एक एक करके देखेंगे इसको ठीके दोनों गुलार्दों में एक एक करके देखेंगे तीसरा है आपका कि हां एसा करते हैं रुख जएए एक मिनट अब जीरो डिग्री जीरो से दास डिग्री जीरो से दास डिग्री इस पूरे कटिबंद का नाम है विश्वतिय कटिबंद तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं भारत की सवे जल विदुद परियोजनाओं को ठीक है तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदी राम गंगा राम गंगा में आपकी राम गंगा परियोजना रिहंद में रिहंद परियोजना इसके बाद एक टोंस नदी है टोंस नदी पे टोंस परियोजना है चिल्ला परियोजना चिल्ला नदी पे है माटा टिला परियोजना आपकी ह प्रियोजना इसके बाद अगला जाए आपका उत्राखंड पर उत्राखंड पर पहली मुव इस लीए यह पाल द då परियोजना भागी रथी नदी पर बनी हुई है कालिक नदी पर टनकपूर परियोजना है धौली गंगा पर बेकांग बिलिंग परियोजना है टून्स नदी पर किसाव बांध परियोजना है धौली गंगा नदी पर मलेरी जेलम परियोजना है वीहरी गंगा नदी पर गोहन सागर परियोजना, बारगी नदी पर बारगी परियोजना, नर्बदा नदी पर नर्बदा सागर परियोजना, नर्बदा नदी पर इंद्रा सागर परियोजना, चंबल नदी पर गांधी सागर परियोजना, महेश्वर परियोजना, आपकी नर्बदा नदी पर, उंकारेश् आपकी सरदार चुरौर परियोजना भी गुजरात में पढ़ती है यह भी आपका किस पर है नर्वदा नदी पर है नेक्स्ट है आपका पंजाब पंजाब में है व्यास नदी पर पोक परियोजना सदल नदी पर भाकड़ा परियोजना नागल परियोजना जो है आपकी वह कह पर्योजना चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर पर्योजना चंबल नदी पर है जवार सागर पर्योजना नेक्स्ट है आपका हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में जवाई नदी पर जवाई पर्योजना रावी की सहायक नदी है वैरा शूल पर्योजना यहां पर रही है इसके बाद सतलच पर नाफ्था जाकरी पर्योजना हिमाचल प्रदेश में इसके बाद आपकी सत्लच की सायक एक स्थ पीती नदी है इसमें भाप पर योजना है तो बीट फित पर योजना है माचल में कोलं पन भिजली पर परियोजना चुटक परियोजना शुरू नदी पर निंबो बाजगो परियोजना शुरू नदी पर तुल्बू परियोजना जेलम नदी पर बगलिहार परियोजना चेलम नदी पर जेलम नदी पर उरी परियोजना चिनाब नदी पर सलाल परियोजना बुरसर परियोजना तुम भद्रा परियोजना काली नदी के संगम पर है काली काली परियोजना नेक्स्ट है आपका अगला स्टेट है करनाटक में ही है कृष्णा नदी पर है अलमाटी परियोजना सरावती नदी पर है सरावती परियोजना घाट प्रभा नदी पर है घाट प्रभा परियोजना भद्र नदी पर है बद्र परियोजना कवेरी नदी पर है सियू समुद्रम परियोजना उडिशा में हीरा कुंड परियोजना महा नदी पर, बाली मेला परियोजना सिरेरू नदी पर, अशम पर है कुलसी परियोजना कुलसी नदी पर, कोपली परियोजना है कोपली नदी पर, केरल में है आपका छोटी नदी उद्वारा संचालित है परामबिकुलम अलियार परिय परियोजने को चलाती हैं इडुक्की परियार नदी पर मदिरा पूजा नदी ये बल्ली बासम परियोजना मदिरा पूजा नदी पर है और पंबा नदी पर है सबरीगीरी परियोजना सिक्किम में तीस्ता नदी पर तीस्ता परियोजना रंगीत नदी पर रंगीत परियोजन नेक्स्ट है आपका अगला है अगला है अगला इस्टेट है आपका नेक्स्ट है आपका तमिल नाडु पे पेरियार नदी पे पेरियार परियोजना मैटूर परियोजना कवेरी नदी पर पापनासम परियोजना ताम्रपंडी नदी पर कायपारा परियोजना कायपारा नदी पर ठीक है नेपाल में पंच परियोजना भूटान में कर्चू परियोजना और बुनाखा परियोजना भूटान पे इतनी आपकी टोटल ये परियोजना थी ठीक है ये अपका ब्रीफ थोड़ा सा हमने कर दिया आगे से अब चलिए प्रारम करते हैं नेक्स्ट आपका जो मैं पढ़ा का है एक रूल बताए उस नियम को कहीं भी अपलाई करिये वह लेकिन सार्वत्रिक नहीं है ऐसा नहीं है लेकिन इसके बावजूद भी आपको हर जगे आप रफली पता कर सकते हैं कहीं की जल्वाई पता करना वहां से कर लेंगे अब बात करते हैं भारत की प्राक्तिक बन सबसे पहले पहला अधार होना चाहिए वर्सा का वित्रण वर्सा का वित्रण दूसरा अधार होना चाहिए आपका तापमान टेंपरेचर क्या है तीसरा है उच्चावच उच्चावच चौथा है मिट्टियां मिट्टियां भी निर्धारित करेंगी कि कहां पे कौन सी बनस् जाती है ठीक है temperature और वर्षा का वित्रा तो सबसे पहले आपको पता है कि वर्षा इस छेत्र में बहुत बड़े इस्तर पर होती है यहां पर यहां पर बंगाल की खाड़ी की साखा 400 से जादा वर्षा कराती है ठीक है यहां पर आपकी भारत में और यह आपको आपको पता अर बनाया ना बनस्पतियों का देखिए उसमें क्या है जीरो से 10 डिग्री के बीच में सदा बहार बनस्पति आपको मिलेगी उज्ड कट बन दिये सदा बहार बनस्पति तो इन छेत्रों पे उज्ड कट बन दिये सदा बहार बनस्पति पाई जाएगी सदा बहार बनस्पती पाई जाएगे लेकिन देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीजे है वर्सा का वित्रण चुकी इस जगह पर कुछ और है ठीक है तो यहाँ पर बनस्पतियों का अधार बदल जाएगा यहाँ पर कोरो मंडल टट पर भी वर्सा होती है उजड कडबंदिये सदा बहार बन ठीक है यहाँ पर पाई जाते है यहाँ पर वर्सा सबसे कम पाई जाती है ठीक है तो जब यहाँ पर वर्सा सबसे कम पाई जाएगी तो यहाँ पर पाई जुकी पूरा भारत उजड कडबंद में ही आता है तो यहां पर पाई जाएगी उजड कडबंदिये काटेदार जाड़िया या सुस्क बनसपतिया उजड कडबंदिये सुस्क बनसपतिया तो इस जगे पर क्या पाई जाएगी उजड कडबंदिये सुस्क बनसपतिया सुस के बनसपतिया मैंने आपको लिखवाया होगा चार नंबर देखिए मरुस्थली बनसपतिया कुछ लिखा होगा चुकि आप इसको देखेंगे तो यह आपका इसी चौथे नंबर पर आएगा ठीक रफली आप देखेंगे तो यहां पर आपकी मरुस्थली चुकि मरुस् पाए जाती है अब बात है यह वाला चैति यह परवतीय चैत्त है बहुत आसानी से कड़ बन दिए कौड़ धारी one क्यूं क्योंकि यहां पर उच्चा वच यहां पर कारक बन गया उच्च वच ऐसा है यहां पर क्योंकि बहुत हight में 4000 मीटर से उच्ई आपकी पर्वत चोट़्ट्यां तो यहां पर कैसे पाए जाएँगी तुंड्रा बनास्पतियां पाए जाएंगांगी ॥ी ची यहां पर सुखसक्बान और बनास्पतियां द्ट परवणत्य होताइं आपकर अब है यहां पर उज्ड कडवन दिये पंड पाती बन पाए जाएंगे जैसे नीम है नीम के पंड पाती बने अपनी पत्तियां गिरा देता है ठीक है तो यह वाला पूरा जो आपका बेल्ट है यह पंड पाती बनों का पाये जाएगा ठीक है भारत में मुख ताउर पे यह प्रमु प्रकार की बनस्पतियां पाए जाते हैं जितने भी जुआरी यह चेत्र हैं यहां पर आपको मेग्रों प्रकार की बनस्पतियां पाए जाते हैं जुआरी यह वन पाए जाते हैं ठीक है तो भारत में प्रकार की प्राक्तिक बनस्पतियां पाए जाते हैं नेक्स्ट आगे ये अग्रिकल्चर पैटर्न है कि कहां पर कौन सी ठीक है ये देख लेंगे कोई बहुत बहुत इंपोर्टन नहीं है आप ठीक आप कर दो अब नेक्स्ट आपका इसी के अंतरगत थोड़ा सा कुछ चीजह और देख लेते हैं उज्ड कडबंदी सबसे पहले आप इनके बारे में दो दो बाते मैं आपको बता देता हूं कि कहां पे कौन-कौन सी किस प्रकार के पौधे पाए जाते हैं अब सबसे पहले भारत में वण महशुन मनाय जाता है प्रतिवर्स कब मनाय जाता है देट कि एक जुलाई से लेकिए हर साल भारत में फर्स में लोग चारकाम मनाय जाता है तो आप देखेंजियां लाल मुंसी केम मुंसी साहब जो थे इनों ने ही ये 1950 में अधिक ब्रक्ष लगाओ अंदोलन शुरू किया था उसी के तहत ये पूरा एक जुलाई से साथ जुलाई के बीच में पूरा क्रिस्प बन महस्व मनाई जाता है तो इनके द्वारा जो पूरा का पूरा ये वन इस्त पती पाई जाती है सबसे पहले बात करते हैं हम लोग सदा बहार छेत्र जो होता है आपका सदा बहार छेत्र या उष्ड कड़ बन दिए सदा बहार छेतर आप में कौन-कौन से ब्रच पाए जाते हैं सबसे पहला ब्रच होता है आपका नारियल का नारियल का सदा बहार ब्रच का पेड़ है इसकी कभी भी पत्या नहीं गिरती है आबनूस का पेड़, रोजबुट का पेड़, बेत का पेड़, एबोनी का पेड़, महोगनी का पेड़, तार का पेड़, ये सारी पेड़ आपके सदा बहार, जो सदा बहार बिल्ट है, उसमें इस तरीके के पेड़ हाएंगे, तो कुछ लिखना हो दो लिख लिजे, सदा बहार बन कहां पाए जाते हैं यदि हम लोग एरिया वाइस देखें मैंने आपको एरिया वाइस बताया जो आपका नौर्थ इस्ट का छेत्र है आसम मेगाले त्रिपुरा मिजोरम ये वाला चेत्र अंडमान निकोबार द्यूप समू पश्मी गाट का छेत्र तो यहां पर कि किस तरीके के पेड़ आपको मिलेंगे तार का पेड़ महोगनी का पेड़ नारियल का पेड़ एबोनी का पेड़ आबनूस का पेड़ बास का पेड़ रोजबुट का पेड़ बेत काव पेड़ इस तरीके के पेड़ यहां पे आपके पाए जाएंगे ठीक है दूसरे प्र इस हिस्से में आपकी जो प्राक्तिक बनस्पति उष्डगडबंदी पंडपाती बनस्पतियां होती हैं यहां पर कौन-कौन से पाए जाएंगे वन साल का पेड़ साल सागौन सीसम चंदन आम हरड बहेडा आवला मौहा हल्दू बहुत सारे पेड़ है ठीक है अब आप बाक ठीक है यह सारे पेड़ आपके जितने भी हैं तो आपका जितना भी उत्तर प्रदेश है उत्रांचल है पश्चिम मंगाल है महराष्ट है ठीक है उडीशा है चत्तिस गड़ है यह पूरा बिल्ट आपका यही है इसी बिल्ट पे उज्ड कडवन दिये पत्जडवन पाए जाते हैं दूसरा है जो आपका कांटेदारबन है जहां पर आपका यह वाला पिछेत्र इस छेत्में सुस्क छेत्में किस तरीके के ब्रक्ष पाए जाएंगे तो लिख लिए यहां पर कौन-कौन से बबूल खजूर नागफणी रीठा बेर आवला करील ठीक है बबूल खजूर नागफणी रीठा केर बेर आवला करील आदी के ब्रच यहां पर पाए जाते हैं तो यह आपका जो राजिस्थान है गुजरात है दच्छनी पस्चमी उत्तर प्रदेश है मद्द प्रदेश है और करनाटक का जो छेत्र है करनाटक का यह वाला छे शेत्र ध्चेत्र में यह बल पाए जातें तोमाइब मनस्पति को डेल ताई बन यहां पर आपके का यहां पर आपका कैसूरीना कैसूरीना नारियल फोनिक्स नारियल फोनिक्स नीपा नीपा सुन्दरी ब्रच्छ भी यहां पे उगते हैं सुन्दरी ब्रच्छ भी यहां पे उगते हैं इसलिए सुन्दर बन का जो डेल्टा का नाम पढ़ा है वो इसलिए पढ़ा कि गंगा ब्रमपुत के डेल कि लिख लिए ओक देवदार देखो सबसे पहले जब आप हिमालेन छेत्र में चढ़ेंगे उपर तो 900 मीटर तक की उचाई में जाएंगे तो वहां पर सदाबहार पेड़ मिलेंगे आपको सदाबहार बन लेकिन जैसे उसके उपर जाना चालू करेंगे आप 900 से 800 मीटर पर तो आप इसी तोल्ट कट बंदी चौड़ी पत्ति वाले बन पाए जाएंगे तो आपको जैसे 900 मीटर से उपर जाएंगे वैसे ही बनस्पती बदल जाएगे तो यहां पर क्या-क्या पाए जाते हैं लिखे ओक देवदार ओक देवदार वर्च मैपिल ठीक है इसके बाद आप जैसे 1800 से 3000 मीटर की उचाई पर जाएंगे तो यहां पर समसी तोल्ड कोड़ धारी बन पाए जाएंगे आपके जैसे से उचाई पर बढ़ते जाएंगे एक बार इसको भी आप बनाना चाहें तो बना लीजिए साथ में हाइट के हिसाब से भी बनस्पति आपकी बदल जाती है यदि हम हाइट के हिसाब से उपर चलते जाते हैं तो सबसे उपर आपका यह क्या है 900 मीटर तक की बात है सबसे पहले हम 900 मीटर तक उचाई में 900 मीटर तक चढ़ेंगे तो यहां पर सदा बहार बन पाए जाएंगे यह बना लिजिए ठीक है 900 से 1800 मीटर तक यह आप जाएंगे तो यहां पर क्या पाए जाएंगे सीतोजड कडबंदी चौड़ी पत्ती वाले बन पेड़ सीतोजड कडबंदी चौड़ी पत्ती ठीक है यदि इसके उपर जाएंगे 1800 लेकर के आप 3000 तक जाएंगे तो यहां पर सम सीतोजड कोंड़ धारी बन पाए जाएंगे 3000 मीटर तक जाएंगे तो सम सीतोजड कोंड़ धारी बन ठीक है इसके उपर यह दिया आप जाते हैं तो आपको 4800 से 5000 इसके उपर यहां पे 4800 से 5000 मीटर तक में टुन्डरा बनस्पती मिलेगी टुन्डरा बनस्पती बनस्पती और 5000 से उपर जाएंगे तो बनस्पती बिहीन हो जाएगा बनस्पती नहीं होगी बनस्पती बिहीन छेत्र होगा बर्फ से ढखा हुआ छेत्र होगा ठीक है हमेशा बर्फ से उपर जब ही रहती है जब भी आप जाएंगे पाड़ों में तो आप एक यह पैटन देखेंगे ठीक है तो आप देखेंगे कि फारे स्प्रूस चीड सनोर चीड वगयरा जो होता है ना चीड आपका यहां पर मिलेगा इस तीन हजार से उपर वाली उचाही पर जाएंगे और देवदार आपको पहले मिल जाएगा इस वाले बेल्ट पर ठीक है तो इन दो इनका सब कर लि देख लीजिए अठारा सो वाले पर नौसों से अठारा सो के बिल्ट पर क्या क्या मिलता है कि ठीक है कि यहां पर आपके कि सीटोड कडवंदी चौड़ी पत्ति वाले बनों में आपकी जितने भी बन हमने उस पर देखे हैं ये वाला जो आपका बता रहा हूं मैं जो दूसरे वाले में देखा है हाँ यहां पर लिखे ओक देवदार वर्च मैपिल ठीक है इसके उपर लिख लिजे फर इस्प्रूस चिड़ सनोर इसके उपर में फर इस्प्रूस चिड़ सनोर ठीक है इसके उपर लिखे यहां पर समसे यहां पर लिखे ब्लू पाइन यह भी ब्रच्छों का एक प्रकार है कहां पर नहीं टुन्डरा तो अलग बनस्पति और लाइकें टुन्डरा बनस्पति घास काई लाइकें ऐसे टाइप की बनस्पति होती है चोटी-चोटी बनस्पति ठीक है जैसे आप नीचे जाएंगे पत्तियां ऊपर उपर जाने चोटी होती जाएंगी नीचे आते जाएंगे बड़ी होती जाएंगी ठीक है तो नेक्स्ट हो गया अब देखो एक चीज यहाँ पर समझ लो जैसे आप हिमाले की पश्मी हिमाले का पश्मी हिमाले में आपका जो पैटन है वो यह पैटन पैटन पाए जाता आम तोर पे ठीक है पश्मी हिमाले पर मेंटर नंसांव Ettwich के खतम हो जाती हैं पूरवी हिमाले पर चार मीटर के बाद बर्हा स्पतियां नहीं पूरवी हिमाले जो परवत चोटियां लेकिन च्छा दिना पर च्रुंध पर च्रबायात यहां पर यहां कि चीया होते थिए थी तो एसे में यहां पगल यहां पर शूर्धाय मेठ रहता है और आंग और यहां पर आपका 5000 मीटर है 5000 पथाइरर घैंच बहुत की और जाले ला कि इसको बोलते हैं रेखा यानि हे ऊपर कि आपका क्या होगा बर्फ ही जमी मिलेगी हमयशा बनस्पति भीहिंच चैत्र मिलेगा ठीक है तो यह होगी आपका कि ठीक है और आपको तो सबसे नीचे वाला चेत्र जो यहां वाला चेत्र होगा यहां पे यहाँ पे ब्रच और जाडिया बहुत सारे मिलेंगे आपको जाडिया एवं ब्रच ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं next यह हो गए आपकी बनस्पतियां सारी की सारी कि अब बनस्पतियों में कुछ बचा है लगबग लगबग कहां पे कौन सी बनस्पति पाई जाती है हमने देख लिया ठीक है आगे एक चीज और लिख लिजे भारत को आठ बनस्पति छेत्रों में बाटा जाता है भारत को आठ बनस्पति छेत्रों में बाटा जाता है आठ बनस्पती छेत्रों में बाटा जाता है भारत को आठ बनस्पती छेत्रों में बाटा जाता है लिखना हो तो सबके नाम एक एक लिख लिजे पहला है पश्मी हिमाले छेत्र पहली बनस्पती छेत्र है पश्मी हिमाले छेत्र दूसरा है पूर्भी हिमाले छेत्र पश्मी हिमाले छेत्र में चीड़, देवदार, संगुधारी, ब्रच्छी ये सब पाए जाते हैं पूर्भी हिमाले छेत्र में जो है ओक, जैफल, दूइफल, फूलों के बड़े-बड़े पेड़ ये सब पाए जाते है तीसरा है अपका आसम छेतर, पहला है पश्मी हिमाले छेतर दूसरा है पूर्भी हिमाले छेतर तीसरा है आसम छेतर चौता है सिंदु का मैदानी छेत्र सिंदु का मैदानी छेत्र नेक्स्ट है गंगा का मैदानी छेत्र सिंदु का मैदानी छेत्र गंगा का मैदानी छेत्र फिर नेक्स्ट है दक्कन छेत्र दक्कन छेत्र नेक्स्ट है मालाबार छेत्र next है अंड मान चेत्र अंड मान चेत्र ठीक है बनों से बहुत सारे प्रोडत bending निकलते हैं forest प्रोडक्त निकलते हैं जैसे कि मालीज्य अपका तेंदू का पत्ता है ठीक है तो यह बनों से ही प्राप्त होने वाला प्रोडक्त है है ऐपका जो ऊडिशा है मद्ध प्रक्रदेश चतिस गड़ है दच्छेण पूर्भी राजिस्थान है यहां पर आपकी इनकी जो है यह 00 WOW यह पत्ते का प्रयोग करते बीडि उद्ध्योग ना पूरा बीडी की थेवर तेंदू के पत्ते पर लिट गया इसके पूरा भरा हुटा हुट है तन दू का होता है और बीड़ी त्योग में इसका प्रेयोग करते हैं ठीक है दूसरा आप तो बीड़ी लोग संद्ध हो गई आप थोड़ा ग्रेड कीड़े कीह को तो लाग का प्रयोग हम लोग करते हैं जारखंड में इसका प्रयोग औसधी बनाने में रेसम रंगने में है ना चूडियां बनाने में पेंट बनाने में इलेक्ट्रोनिक बहुत सारे समान बनाने में spirit बनाने में इन सब चीज़ों में लाख का प्रयोग किया जाता है तो तेंदु पत्ता हो गया लाख हो गया बेंट मेट हो गया वेट वेट एक तरीके का कह सकते हैं कि बनों क्यों के लडलों में ब्रेंग उगता है से बहुत सारे तार बना जाते हैं रस्तियां बना और इसके माध्यम से आपका तmee बनाय जाती है स्नीहक पदार्थ बनाय जाते हैं गोंद ढहीं आप देखते हिना एक गोंद तो हम परियोग होती है पिंट में परियोग होती कउडी में में परियोग होती है ड्रकस बनाने में भी गोंद का पर fusion किया जाता है थिक है इसके बहुत सारे प्रकार के रंग पाय जाते हैं हमें तो जिसे पेंट होते हैं पेंट का प्रयोग जो है जैसे आपका मेहंदी हो गया चंदन हो गया चंदर पेंदी क्या है मेहंदी का पेड़ क्या है कलर ही तो मिलता है उससे आपको एक कलर एक खैर के बख्षे से प्राप्त होता है लेकिन यह इक टरीके का रंग है कथा भी आपका इक कलर होता है तो बहुत सारी चीजें ब्रच अमारे लिए मतलब एक तरीकिसे प्राक्तिक तोर पर ब्यापक और सदिया भी मिलती हैं और साथ-साथ ठीक है हर एक ब्रच में और सदिये बोड़ भी होते हैं तो ब्रच मतलब पर्याप्त संसाधनों के एक बड़े रूप है ठीक है वन जीव अगयरा मैं यहां पर कोई पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है वन जीव आपका वहां पर है टॉपिक ठीक है और नेक्स्ट आपका बचा क्या किस डीरेक्शन से बढ़ना चाई है है मुट रिखियो और ऽी lle इम इस्ट सेक्टर की तरफ निकलना चाहिए ना है अब अब क्या बचा किए अग्रि कल्चर हां इंग्री कल्चर है आपको आपको हाइँ कि चलता है तो देखे भारत में जो करिसी रितुएं हैं तीन प्रमुक करिसी रितुएं हैं भारत में ठीक है अभी जैसे कि आपका जो चल रहा है दिसंबर ये दिसंबर और जन्वरी के महीने का है तो खरीब की फसल पहली होती है आपकी जून से सितंबर के महीने तक होती है इसके बाद खरीब की फसल में धान की खेती करते हो आप, चावल, कपास, बाजरा, यह सारी, मक्का, जुआर, आरहर, यह सारी फसले कवंपरीयोक करते हैं, जब खरीब की फसल होती है, ठिक? रभी की फशल में गेहूं, चना, तरोई, सरसो, जव, ये सारी चीज़े रभी की फशल पे तो क्रिसी रित्वें, तीन प्रमुक्रिसी रित्वें पहली है पहली आपकी खरीब की फशल करीब की फशल का टाइम क्या है जून से लेकर के सेब्टेम्बर तक जून से सेब्टेम्बर तक करीब की फशल ठीक Одज ठीक रभी की फसल अक्टूबर से मार्च के महीने में जिसमें गेहू चना सरसो जव इत्यादीона प्रमुब फसले इसके अलावा जायद की फसल जो होती है आपकी दो महीने-तीन मेंने होती है अपरेल से लेके जूम तब जिसमें बनस्पती सब्जियां, फल, चारा फसलें यह सारी चीज़े यहां पर होती है तो यह हमारे यहां का देश का पैटर्न मना दिया गया है और इसी पैटर्न से चीज़े चल रहे है तो सबसे पहले बात करते हैं एक एक फसल को उठाए जाए या फिर एक बार इसमें देख लेते हैं साइध मानचितरण है यह आपका अगरी कल्चर पैटर्न है कि भारत में कैसे खेती कि जाती है ठीक है तो कहां पे कहां पे जूमिंग कल्टिवेशन है कहां पे आपका परवती इक्रिसी है एक यह के सपॉर्ट से करने के लेकिन सब परवतिये नहीं कुछ मैदानी चैत्रों में ठिक, जहाँ पे spot लगे हुए हैं, पहले चीज़ यह समझने, दूसरा ये pattern आपका पुरा परवती एकरिसी का है, इलए छेटर जहाँ पर परवती एक खेती होती है, क्योंकि हमें इसी अधार पर पता चल पाएगा कि कहां पर क्या हो रहा है इसके बाद जो है दूसरा है सिंचित क्रिसी यह वाला पंजाब यह पूरा हरित क्रांती वाला छेत्र है इनके पास बड़ी मात्रा में सिचाई के साधन नदियां और सासा तुरबरत यह पूरा का पतलब यह नदियों द्वारा नदिया बहुले छेत्र हैं जहां पर पर्याप्त मात्रा में जल के उपलब देता है तो यहां पर आध्र क्रिसी की जाते हैं नदियों के द्वारा नहरों के द्वारा नलकूपों के द्वारा ठीक है भारत में अलग अलग अगरिकल्चर उत्पादक ज्यादा होता है उत्च उत्पादक तक ऐसे होती है तो एक करके इसमें थोड़ा सा कुछ फैक्ट जानने बहुत जरूरी है हम इस पर कुछ फैक्ट लेकर के चलेंगे सबसे पहले लिख लिजे भारत को पंद्रा क्रिसी जलवायु च्रहों में बांटा गया है है टूटल एक ग्रीक लेमिटिक जोन कितने हैं पंद Corinna इस प्रश्ण पोर्सता आपका लुटल भारत में पंद्रा क्रिसी जलवायु छेतर है में है में पंद्रा क्रिसी जलवायु छेतर है ठीक है 15 की 15 लिखवानेक जुरूत नहीं है ठीक है पहला है आपका पश्मी हिमाले प्रदेश दूसरा है आपका पूर्भी हिमाले प्रदेश तीसरा है आपका गंगा का निशली घाटी वाला मैदान चोथा है आपका गंगा का मद्ध वर्ती घाटी वाला मैदान पांचवा है आपका गंगा का उपरी घाटी वाला मैदान छट्वा है आपका ट्रांस गंगा का मैदानी छेत्र सात्वा है आपका पूर्वी पठारी वा पर्वतिय चेत्र आठ्वा है आपका मद्ध वर्तिय प नवाहां है आपका पश्मी, पर्वतीय पर्वतिय चेटर, दसवाह है आपका दच्छनी-पर्वतिय छेतर, ग्यारवाहां है पूर्वी-टटी मैदानी या करवतिय चेतर, लगानी- क्रिसी जलवाई छेत्रों में बाटा गया है ठीक है तो अलग अलग है सबके राज्य अलग अलग है पश्मी हिमाले प्रदेश में हिमाचा प्रदेश जंबू और उत्तर प्रदेश इतने राज्य आते हैं पूर्भी हिमाले प्रदेश में अवडांचा प्रदेश असम मेघा शिक्किम और नागलेंड आते हैं निचली गंगा घाटी का मैदान इसमें पश्ची मंगाल आता है निचली गंगा घाटी का मैदान ठिक मद्दवर्ती गंगा घाटी का मैदान उत्तर प्रदेश और विहार दोनों मद्दवर्ती छेतर में आते हैं गंगा का उपरी घाटी मैदान केवल उत्तर प्रदेश आता है इसमें उत्तराखंड का छेतर भी है इसके बाद Trans-Ganga का मैदानी छेत्र इसमें चंडीगड यानि गंगा के उस पार Trans-Ganga चंडीगड, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और राजिस्थान यहाँ पे गंगा नहीं है Trans-Ganga के छेत्र है इसके बाद पूर्वी, पठारी वा पर्वतिय छेत्र में बिहार, मद्द प्रदेश, ओडिशा, महराष्ट वा पश्चिमंगाल मद्वर्ती, पठारी वा पर्वतिय छेत्र में मद्द प्रदेश, उत्तर प्रदेश वा राजिस्थान पश्मी परवती वा पठारी चेत में मद्ध प्रदेश वा महराष्ट, दच्छनी पठारी वा परवती चेत में आंध प्रदेश करनाटक वा तमिलनाडू, पूर्वी टटीय मैदानी वा परवती चेत में आंध प्रदेश तमिलनाडू, ओडिशा पुदूचेरी, पश्मी क्रथ्ट Story मैधानी कार estiloo घाट चत्में गोवा करणाटा केरल महराश्ट वा तंइल नाडू गुजराथ बंबटीयवा मैदानी चत्में गुजराद, दमंद्यूब, दादरानगर, हवेली, राजिस्थान, पश्मी, सुस्क, प्रदेश में, राजिस्थान, और दूपीय छेत्र में, अंडमान, निकोबार, द्यूपसमू, लक्ष दूप द्यूपसमू, ये मतलब एक पूरा पैटर्न बनाये गया है, ठीक है, पै बड़ी मात्रा में क्या होना चाहिए, पानी के उपलब्धता होनी चाहिए, बिना पानी के चावल की फसल होना मुस्किल है, तो खरीब के फसल की रूप में इसे उगाया जाता है, और देश के कुल खाद्यान वाले छेतर में, 47% छेतर में हम चावल की क्रिसी करते हैं, ठी एक फसल इसकी सरदियों में भी होती है, तीन फसले, तीनों फसलों को आप लेख सकते हैं, चावल की तीन प्रमुक फसले हैं, पहली आमन, आमन जो है सीत कालीन फसल है इसकी, आमन, दूसरी ये बोरो, बोरो ग्रीसम कालीन फसल है, आमन, बोरो और तीसरी आउश, आउश ज कि ठिक है कहां कहां इसल्य चावल होता है भारत में पूर्भी भारत में सबसेज़़ now और भारत के मैदानी च्षेट यह preacher यह है आपको जिन च्षेटरों में उच्षेटरों पादक ता होती यह वालज च्षेटर이 यह आप देख रहे हैं न उड़ीसा चतिसगर पश्रिममंगाल जारखंड इस छेत्र में खूब होता है चावल और उत्ता प्रदेस और बिहार के इन छेत्रों में चावल खूब होता उच उत्पादक्ता होती है यहां पे पंजाब हर याणा यह वाला छेत्र में आपके यहां पर चावल आपका खूब होता है कि मध्यमुत पादक्ता में आप देख रहे हैं दूसरी यह बीच में मध्यमुत पादक्ता लेकिन जो मुख छेत्र है बाकी जहां ब्लैक है इसका मदब यहां चावल आई नहीं राइस्तान वाले चावल इंपोर्ट करते हैं गया का इसके बाद आपकानी गहूं तो देश में चावल के बाद दूसरा मुख खाद्यान फसला आपका गहूं है देश के लगबक कुल खाद्यान फसल के दस प्रिस्षद भूमी पर गेहूं उगाये जाता है 47 प्रिस्षद हिस्षे पे चावल उगाये जाता है 10 प्रिस्षद भाग पे गेहूं की किर्शी की जाती है कि इसका जो उत्पादन है ना वह जादा गेहूं से प्रति हिक्तेयर उत्पादन नियूल का चावल से ज्यादा है ठीक है और चावल के लिए ज्यादा खेती की करिशिसी चाई की जूरत होती इसके लिए ज़्यादा कृषिसुचाई को उसकी अपेक्षा काम है तो देश के कई हिस्सों पर जो है गेहुं की फशल होती है ठीक है इसके अलावा प्रमुख उत्पादक राजी कौन है उत्तर सबसे प्रमुक्राज्य जो गेहूं की फशल का को उत्तरप्रदेस ठीकिए पंजाब दूसरा है कि productivity में सबसे ज़्यादा पंजाब हर चीज में आपंजाब है लेकिन सबसे ज़्यादा कि परफ दन करता उत्तर प्रदेस ठीकिन अगला है जल्ले छरह फास सब्सक्राइब प्रभाव जो पढ़ा वो गेहूं की क्रिसी पर ही पढ़ा यह आपको ध्यान में रखना पड़ेगा गेहूं की क्रिसी पर सबसे आदा पढ़ा और इसका सबसे जादा उत्पाधन जो है उत्तर-प्रदेश-Panjab और हरियाणा इन तीन राज्यों ने भरित करांती पे उस फसल का सबस्यद उत्पादन किया ठीक तकि मात्रा भी अलग थी और उच्छ उत्पादक साथ उत्पादन भी अदिक था अगला है जव जव जो मोटी मोटे अनाच के रूप में इसकी गड़ना के जाती है ठीक है और यह हमाव समानता बालुई मुट मुझता परदेश्ट दो छेतर हैं दो चेत्रों में जोगी खेती की जाते अगला है चया जो है यापका इसमें जरुई ज्टाइची ज्युरुत पड़े तो इसके लिए आपकी इस पे बालूई Talk यह आपका यह रा इस्थान में भी जोडरत सबसे चाफ सूखा सहने वाली फसल है अब सबसे आदा सूखा पढ़ भी जाए तो भी यह हो जाता है तो राजिस्थान में सबसे आदा आपका राजिस्थान गुजरात हरियाना मध्य प्रदेश उत्त्रप्रदेश में बाजरे की खेती होती है ठीक है बेसिक इसके बाद नेक्स्ट है आपका बाजरा मतलब गरीबों का भोजन है कुछ मिले न मिले गाहों में गामीड जन संक्या मुक्काचाहिरों में लोग तो देखने को नहीं पाते हैं लेकिन बाजरा नेक्स्ट है मक्का मक्का जो है यह आप होनी चाहिए अच्छी खेती होनी चाहिए और देश में सबस्यादा मक्का उत्पादन का कारे करता है उत्तर प्रदेश लेकिन सबस्यादा मक्का उत्पादन करता है आपकी पंजाब में ठीक है पंजाब का मक्का अच्छा होता है मक्का है वैसे देखा जाए ओवरॉल ये प अगला है दाले तो जो लोग साखा हारी है उनके पास एक ही साधने प्रोटीन प्राप्ति का वह दाले दालों से ही आपको प्रोटीन मिलती है और हमारे यहां पे रभी और खरीब डोनों फसलों के अंतरगत दालों की परियाप्त केती होती है अरहर चना मतर मसहूर मूंग अग्माव दाल है कि कि इस तीलहन में आता है तो प्रोटीन यदि देखा सब से ज्यादा जो प्रोटीन पया जाती वह पाई जाती मूंग फर सोया बीन और मूंग फली में लगब लबग बराबर प्रोटीन पाई जाती है बड़ सबसे जादा लिए देखें उच्छ उसमें मुंफली नहीं रहता option तो आप लगा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अगला नेक्स्ट है आपका अरहर तो अरहर के बारे में दो तिन बाते हैं सबसे ज़्यादा अरहर आपका कहां होता है जितनी दलहनी फसले हैं दलहनी फसलों में सबसे प्रमुक राज्य है अपका मद्ध प्रदेश ठीक है मद्ध प्रदेश में सबसे अदर दलहनी फसले होती हैं और सोयबीन तो नंबर एक है आपका मद्द प्रदेश बाकी देखिए महाराष्ट तमिलनाडु करनाटा कांद प्रदेश आदीन छेत्रों में भी पर्याप्त मात्रा में होता है ठीक है बाकी नगदी फसले होती है कुछ वाड़िजिक फसले जैसे कि गन्ना गन्ना सुगर के इस ठीक है तो संपूर्ण विस्व में गन्ना उत्पादक में भारत पहला स्थान पर आता है और लगबग विस्व का 40% गन्ना भारत में उगाया जाता है इसके अलावा जो है गन्ना इस समय देखें तो सबसे आदा मिले जो हैं महाराष्ट्रा में और सबसे अदा उत्तर प्र प्रदेश में अच्छा तो और इन्होंने सारी कुल आच्छा तो सबसे ज़्यादा हो गए आपका यूपी ठीक है चलिए अच्छा नेक्स्ट है आपका रबर रबर भी आपका एक नगदी फसल है और नगड रबर जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है आपका ब्राजील तो नगने है डचनी अमेरिका में ब्राजील में सबसे अधा रबर की केसी होती है लेकिन वहां लाह करके ये केरल वालेא छहत्तं में पेरियार नदी के किनारे लगाया गया तो हमारे रबर सब सबसे अधाधा केरल रबरी सापका केरल ठीक है इसके बाद प्रेप यूद प सबसे य्दा खतंब कर देते क्योंकि बढारत में बायत बात में चाय पिला जाती है घारों पर जले यो घी गी दूद्ग का उतना मात नहीं जितना चाय का तो काहएं 変 सबसे यादा इसको शेतर में करनाटक जो है और असम जो है आपका चाय उत्पादन पर नंबर एक है ठीक है हाँ केरला में भी होता है तो छुटपूट होता है लेकिन सबस्याद का हुआ का करनाटक में होता है ठीक है रेसेदार फसले हैं रेसेदार फसले में आपका जूट आता है ठीक है भारत में विस्सु की सबसे बड़ी इंडस्ट्री हुआ करती थी लेकिन जब भारत का विवाजन हो गया तो दिक्कत यह हो गई कि जितनी मसीने थी फैक्ट्रियां थी भारत में रह गई और जूट छेत्र जो हो पश्री मंगाल से अलग होके बांगलदेश में चला गया तो वहां ज़्यादा होता है लेकिन फैक्ट्री हमारे पास है यह हो गया नहीं तो एक समय था कि जूट उतपादन भारत में सबसेज़ादा हुआ करता थे एक समय में क्योंकि इसको उतपादन करने में बहुत जरूरत नहीं होती बहुत सस्ता स्रम्भी मिल जाता है और देश म में अभी सबसे आदा जूट उत्पादन का कारें पश्यमंगाल ही करता के लिए 70 परसंट जूट उत्पादन आपका पश्यमंगाल करता है ठीक है तो यह हो गया लगबाल लगबाल आपका क्रिसी से जुड़ी हुई कुछ कुछ फैक्ट है और एदी कुछ फैक्ट मुझे कठे मिल जाते हैं तो मैं आपको बता देता हूं अग्री कल्चर का मात तो बढ़ रहा है इस समय लेकिन लगतार अब एग्री कल्चर पर्टिकुलर हम खुदी प्रयास करेंगे कि अब अगला एक सब्जेक्ट ही पर्टिकुलर एग्री कल्चर चालू किया जाए क्योंकि यूप्यस्ट में इस बार 11 कुछन पूछे हैं इन हाँ तरी ऐगरी कल्चर को अब अलग से मोग देखेंगे अब बात करते हैं खने संसाधनों को ले करें ठीक है तो सबसे पहले खनी यह क्या है खनीज एक प्रेकार का प्राकतिक शंसाधन है जिसकी रचना एक सधिक तत्तों के संयोजन से सेलों से मिलती है वो खनीज कहलाता है आपका और भुगार्विक संसे मपदा के तौर में पराप्त कैसी होता है उत्खानन के द्वारा प्राप्arta होता है जब हम जीवास्मों में का उत्खानन करते ठीक है तो धात्तिक खनीज हुए होते हैं जिनको गलाने से धातु प्राप्त होती जैसे तांबा हो गया लोहा हो गया टीन हो गया बैक सीट हो बैक बॉकसाइट हो गई मैगनीज हो गया है ना यह सारा आपका धात्तिक खनीज है और अधात्तिक खनीज हो वह है जिनको गलान है ये साहिजो आगनेएग चट्ट्टानोंचे पनी हिए ऑधातिक नि यहीं होते हैं और जो निच्छेपट के ओपर दूसरी अवसाध के तौर पर जाएं ठीक है तो दो प्रकार से खनीज होते हैं और इन में से भी हम खनीजों को दो प्रकार से और बांट सकते हैं लोहा खनीज या अलाओ खनीज जिन खनिजों में लोहे का अंस होता है उन्हें लाओ खनिज कहते हैं और उन्हें लोहा इस पात उद्योग के लिए प्रयोग किया जाता है जैसे कि Magneja, Tungustan हो गया, लोहे के सारे आयसक हो गये आपके, यह सारे आपके कैसे होते हैं, लोहा खनीज होते हैं, अलाव खनीज वो होते हैं, जिन में लोहे का आंस नहीं पाया जाता है, इने अलाव जैसे Tamba, जैसे Sona, जैसे Sisa, जैसे Voxite, जैसे Tin, Magnecium, यह आदी जितने आपके कैसे हैं अलाहो खनीज है तो खनीजों को दो प्रकार से बाटा जा सकता है पहला है धात्वी खनीज और दूसरा धात्वी खनीज यानि जिस्म को गलाने से धातु मिले जिसको गलाने से धातु ना मिले एक प्रकार यह है या फिर दूसरा प्रकार है कि हम इसे लोहा ख सबस्क्राइब आपका ओरीशा का पठार है नाकपूर का पठार है चत्यसगर्ण का उत्री भाग गए इस पूरे छेत्र में बड़ी मात्रा में धातुएं पाइज आप एक बार देखते हैं इस पर कुछ मांचेत्र में मिले ठीक है अच्छा अभी एक क्रिसी एकरी कल्चर कही है चाय का उत्पादान है यह चाय का देखिए असम का छेतर है आपका और यह हिमाचल प्रदेश में भी चाय पाई जाती है आप जब कभी धरम साला वगरा जाएंगे तो टी गार्डेनी पूरा लग लग से आपको कई सारे मिलेंगे जहां पर चाय की और यहां पर केरला में भी चाय होती है ठीक है कॉफी उत्पादन चेतर में यह है आपका पूरा करनाटक केरल तमिलनाड यह परमपरागत चेतर हैं बाकी कई चेतरों में भी यहां पर भी जो है गयर परमपरागत चेतर हैं यह हमारा यहां से चालू हो जाएगा कहां पर क्या पाए जाता है तो सुरुवात किस से की जाए लोहा एस्क से है ना ठीक है तो देश में सबसे पहले चालू करते हैं लोहा एक सबसे प्रमुक्त हनी स्साद Yoo हमारा क्षे बेज में कुड़प्पा धारयूप की जितने वी चट्टाने है इन चट्टानों में लोहा यस्क से ठीक है अब लोहे के प्रमुक्तस के कौन कौन से हैं पहला है मेग्नेटरैट सबसे प्रमुक्त दूसरा हेमेटाइट तीसरा ॥ी हीमेट right limonite ठीक है लैट्ट राइट यह प्रमों क्याइस्क हैं और देश में सबसे ज्यादा जो लगभाто magnet ट्में बाहत्तर प्रिस्टत से जचादा आपका लोहगे की सुभinyत कूल पाये जाता है भीजिद है सबसेदा किसमें पाये यहां पर कहां थी बाबा बूदन दिया गया इसमें एक तो धरवाड क्रम है यह आपका धरवाड क्रम सीमोगा वेलारी यह पूरे जितने छेत्र हैं करनाटक वाला छेत्र पूरा का पूरा आपका अब इनको आपको बनाना पड़ेगा अलाग अलग से करके आप इसे और यहां पर पर्टिकुलर सारे छेत्र दिये गये तो छेत्र आपको बनाने होँगे मैं एक-एक करके आपको कुछ बता देता हूँ सबसे पहला है आपका जहां पर पाये जाता है आपका हेमेटाइट आयस के एक है चिक मंगलूर जिला में बाबा बुधन की पारियों में हेमेटाइट पाये जाता है ठीक है इसके अलावा मेगनेट आयस कापका करनाटक के कुद्रो मिल्क में पाय जाता है तमिल नाडु के सालिम में पाय जाता है उत्री अरकाट छेतर में, नीलगिरी छेतर में, देवला छेतर में, आंधर प्रदेश के आदिलाबाद में, करीम नगर में, निजामाबाद में, केरल के कोजी कोड में, हरियाणा के महेंदरगड में, जारकंड के सिंग गोवा में पाकी फिल लिमोनाइट पाया जाता है, पशिम मंगाल के बीरभूम जिले में, हिमाचर प्रदेश के मंडल छेतर में, जंबू कास्मीर के उधंपूर और जंबू कर जिले में, उत्तर प्रदेश में भी गलवाड उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड करे दे, गड़वाल, अ एक बार देख लिजेगा हर्याना का महंदर गड़ भी दिया है यह गड़वालपूर दिया हुआ है यहां पर देखिए पूरा छेत्र है तो क्यों जर छेत्र है यहां पर आपको यह सालिम छेत्र है ठीक है अबेदकर छेत्र है कुद्रे मुख छेत्र है ठीक है तो इस सारी छ कच्चे माल के रूप में प्रियुक्त mahdollina tuoे मैगनीज मैगनीज जो है लोْहे उध्योग में मैगनीज का भी प्रियोक किया जाता है काले रंगin का होता है प्राक्तिक भसमों के रूप में धार्माद युक्त कि चटानों में पाई जाता है कहां का इसके प्रमुः की एस्कि ज्ञादा तर पोस्छ से जाते हैं तो आपको आयसक पता होना चाह प्रिंट्ध अब हया आएसक दोसरह आई कर लिखना चाहिए तो क्यों आयसक ऐस्क लिख सकते हैं ठीक है पहले लूहा के लिख लिजी है लूहा के आपके चार एसकंप पांच अजसके लिख लेजे लेक्ट है मेरने के मैगनेटाइट है है मेटाइट के लिमोणाइट तथा लैटर राइट मैगनेट, हेमेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट, तथा लैटराइट इसके बाद दूसरा था आपका मैगनीज मैगनीज का लिखे साइलोमैलीन, ब्रोनाइट दो प्रमुख हैसक हैं, साइलोमैलीन और ब्रोनाइट ये दो प्रमुख हैसक हैं, इसके अलावा भी पाय जाता है ये पाइरोलुसाइट से पाय जाता है, हाउस मैटाइन से पाय जाता है में देश के प्रमुख मैगनीज उत्पादक राज्य हैं और मद्ध प्रदेश का बाला घाट और छिंदवारा जिला यह आपका मैगनीज छेत्र है और महाराश्ट्र का जो है नागपूर और भंडारे की जो जिलों में पेटी है वह है गुजरात में भी है गोवा में भी आं अगोष्ट का आशो को बैस मद्ध कॉपर के दाइस क्लिक लीजे छलको पलाई आइट अ चलको पलाई राइट अ dragging को साइट गहिए यह की चैल को साइट इस एक मुर्नाइट अ मुर्णाइट पर नाइट अ इसको क्यूप्राइड भी बोलते हैं आक्साइड या क्यूप्राइड तथा कार्बोनेट कार्बोरेट क्यूप्राइड कार्बोरेट क्यूप्राइड कार्बोरेट इसमें दो हैं मैचलाइड और एजूराइड तो पहला है चाल चेलकोपैराइड चेलकोसाइड वोनाइड कितीनों सलफाइड हैं इसके सधंशायड हैं एक साउड है तक और कार्बोनेट हैं मैचलाइट और कि तुआ यह इसके टांबे के प्रमुकियस हैं और यह तांबा आगने अवशादी और क्यांती तीनों प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है तांभी के बारे में एक चीजह आपको पता होगा कि विद्दूत का सबसे अच्छह सुचालक होता है सबसे अच्छा होता है चांदी ठीक है चांदी के बात आंभा फिर कर दें पहले तो चांदी की इतनी उपलब दिता नहीं है और हो भी जाए तो फिर छोड़ेंगे नहीं फिर चाहे जैसे भी हो तो एल्मूनियम का प्रयोग फिर उसी साब से करते हैं तो लिखिए इसमें ठीक है इसमें सबसे ज़्यादा तामबा उत्खनन होता है आपका सिंग भूमी जिला से जार्खंड के सिंग भूमी जिला से यहां पर जार्खंड में कई सारी खाने हैं मोसा बानी की खान है राखा की खान है पाथर गोड़ा की खान है सुर्गा की खान है बहुत सारी खाने ह तो राजिस्थान में भी आपका है खेतड़ी खेतड़ी में तांबा होता है आपका राजिस्थान में खेतड़ी भील वाड़ा उद्यपूर बहांस वाड़ा जिंजनू वाकी के यह जिले हैं तो यहां भी पाए जाता है तांबा ठीक है सिंदुगाटी सब्विता में आपक खेतड़ी की खान से ही तामा लाया जाता था काली बंगा पहुंचाया जाता था और काली बंगा आपको साइद पता हो काली बंगा सिंदुगाटी सब्विता की भारत की सबसे बड़ी साइट है राकी गड़ी से राकी गड़ी के सिमलर राकी गड़ी भी बहुत बड़ी साइ लेकिन है सिंदुगाटी शीपटा कि चले गए पाकिस्तान तो अब हमारी सिंदुगाटी सब्यता काना में रख यह काली बंगन सब्यता लेकिन बड़ा मिलब बिढमना है जब मैं यहां से काली बंगा का एक मेरा आए भी ना मालो मैं आपको सजेस्ट करूं क्यों करूं भाई मैंने उन से कहा कि आपने हालत क्या बना रिगोले साब पैसे नहीं है इतने ज्यादा लाइट ही नहीं खोलके रखते बंद पूरे म्यूजियम की लाइट बंद जब कोई जाता है हाथ पाउंच ओड़ता तो फि पूरी खोद आप जाएंगे कभी साइट में जाएंगे तो साइट में कुछ नहीं मिलेगा आपको सब मिलेगा म्यूजियम पे साइट पे सिर्फ खंडार पड़े हुए उसको पूपर से इन्होंने पड़ दिया है और भी मुझे लगता बहुत जाए टाइम नहीं लाएग वहां जाओगे आपको लगए चलावा है गलत पड़ाया जाता है क्या खुदाई यहां पर कुछ दिखता है नहीं वहां पर कोई खुदाई हुदाई कुछ भी ठीक है तो कम सक्क्रम खोदा हुए दिखे ना कि यहां से नरक अंकाल मिला है यह जूता हुआ खेत था अब प गड़वाल में भी पाय जयता है सिक्की में पाये जाता है ऀत्रा खंडınd के गडवाल जिले में भी पाये जाता इसके बाद जंबु कास्मिर कास्मीर घंटी बधेस पस्चिम मंगाल करनाटक दुनिया वर के जितने वी राज्ज बुस्में अगह है आफ कि अगला है आपक प्रमुक्त है आपका बाकसाइट ठीक है फिर बाहर है बोमाइट डायसफोर और गिबराइट यहां से भी एलमुनियम पाए जाता है ठीक है तो सबसे ज्यादा प्रमुक्त पादक राज फिर उन्हीं का नाम आएगा जार खंड चत्तिस गड़ मद्द प्रदेश उड़ी इसा गुजरात महराष्ट तमिल नारुकर नाटक इन सब जगहों में कुछ जगह हैं बाबा बूदन की पहाड़ी कुल याद रखेगा स सब कुछ यहीं से मिलता है अगला है गोल्ड सोना तो सोना में आपका इसका सबसे बहुमूले धातुओं में सिसकी गड़ना की जाती है और उपयोग इसका अंतर राष्टी इस तर पर आधान-प्रदान के रूप में होता है महिलाओं को सबसे ज़्यादा प्री हैं इसको यह भी सुद्ध रूप में नहीं मिलता है और इसमें चांदी के बहुत सारे अंस होते हैं इसको भी तो इसके बारे में इसका जो प्रमुख इसके वारे में लिख लीजे जो करनाटक राज्जी सबसे ज़्यादा अकेले करनाटक राज्जी इसका उत्पादन करता है कोलार और हट्टी कि स्वाड़ खाने हैं यहीं से सोना सबसे ज़्यादा निकलता है कोलार की खान और हट्टी की खान बाकी और बहुत सारी खाने है यहीं पर करनाटक में मैसोर खान खाना आण्द प्रदेश में कउननाद कोईला निकलता है लोग सोन नदी पर ढूरते हैं स्वाड़रेखा नदी वैसे वह वह नदी निकलती वहाँ पर अगला है माईका अब्रक अब्रक आपका जो है कायांत्रित रूपांत्रि T वह ड़त के भंडों में पाई जाता है ठीक इसकी तीन किस्में पाई जाती है दूसरा है पीत अभ्रक पीत अभ्रक को ही फ्रालोगोपाइट बोलते हैं फ्रालोगोपाइट फ्रालोगोपाइट पीत अभ्रक को और तीसरा है स्याम अभ्रक सियाम अभरग को हम बोलते हैं बायो राइट बायो राइट थीक है, नेक्स्त है आपका अब्रक की प्रमुक खाने जो हैं वो भी फिर वही बात है कोई अंतर नहीं है अब्रक उत्पादन में देश का हमारा विश्व में पहला इस्थान है भारत का सबस्यादा अब्रक भारत उत्पादन करता है तो देश का विश्व में प्रथम इस्थान है सबसे पहले चीज यह और सबसे अच्छी खिस्म का अब्रक भारत से ही मिलता है विदेशों को निर्यात भी किया जाता है जार्खंड में सबस्यादा अब्रक जार्खंड में है ठीक है जार्खंड भी आपका अब्रक उत्पादन में नमबर एक है ठीक है यहां पे कई सारी हैं हजारी बाग में हैं सिंग भूम में हैं पलामू में हैं यहां सब अगला हीरा डायमंड कार्बन का सबसे सुद्ध रूप है यह और यह भी क्या है आपका कायांति चट्टान है ठीक है कोईला हीरा में बदल जाता है है इतनी जादा औसमा सहता है जितनी ज्यादा औसमा और ताप सहता है वह घीरे में बदल मूझें बदल लेता है अपना सीधा चेंज तो यह आपका सबसे 15 में फारे प्राचीन और एक खान है आपकी गोलकुंडा की खान तिलंगाना में यहां से कोहनूर हीरा निकाला जाता था ठीक है और कोहनूर हीरा सब चले गए हमारे यहां से एक तो बिर्टेन की महरानी अपने ताज में लगाये हुए बभारत का आपस और बाकी नादर साय चुरा के ले गया मुहमत सार रंगीला से एक कोहनूर उसके पास था और है अग्रेज़ ले गया आपके यह राजा रजी ऑस से ले जाए गए गया था रजी सिंझ में admira अ उनके पास कोहनूर ही रहा था तोंग्रेजों में कभी आप जाईएगा तो वहां पर यह होता है कि आपने दो फूर्ट तीन फूर्ट चार फूर्ट जमीन करीद ली उप्यस्ति नहों तो हीरा कुदाई कर लिजिएगा तायद के दो किसे लिए करते हैं लोग लेतें हैं सौफुड जगा ले लेते हीरा इसका तो ही काम कर रहे हैं कर सकता है उकते नेक्स अगला है अपका तीकं यह आंपे एक नदी है उस नदी के निचेपों से कहते हैं ही एहीरा हुआ भागने नदी है यहां पर पास में उसी के जम्हा किए गए निचेपों से यह यहां पर टीक है बाकी अगला वह जिप्सम जिप्सम ठीक है तो जिप्सम को हम बोलते हैं अमोनियम सलफेट आम तोर पर जो सीमेंट होती है सीमेंट पर जिप्सम भी मिलाए जाता है कारण यह होता है कि वो जम न जाए पत्थर न हो जाए तो जिप्सम का वहाँ प्रियोग करते है बहुत सारी अनुरबर भूमी होती है उस भूमी को भी उरबर बनाने में जिपसम का प्रयोग होता है तो जिपसम का सरवादी कुदपादन राजिस्थान द्वारा किया जाता है ठीक है तो इसमें राजिस्थान का नाम लिख लीजिए पाकी प्रमुखुत पादक्षेत में पूरे भारत का नाम लिखे हर जगे पे जिपसम है कहां नहीं है उत्तरा अंचल पे है गुजराद पे है महराश्ट पे है इमार्चा प्रदेश पे है जम्बू कास्मीर भूटान पे है लेकिन पर्टिकुलर आपको कुछ-कुछ लिखन पोस्ता है पेमस चगेत hostel पेव गति पूस्ता है अगला है क्रोम आइट क्रोम फयर होता है क्रोम अध़ी आइप हो जो होता है यह ए प्रचारा है फिर क्रोमीयम और लोहें का प्रब्रीयाफ पूस्तरान ठीक स्था फ्रमुक उत्पादक छेत्र में महाराज फो गया जहारकंड तमिलनाड़ अंद्रप्रदेश हो गया है सब गया अगला है सीशा लेड तो इसका ऐस्क है गैलेना गैलेना एस्क से प्राप्थ होता है सीशा इसक बिद्दुत का कुछ-ालक होता है ठीक है और हमारे देश में सीसे का उत्पादन सबसे कम होता है इसलिए हम इसको आयात करते हैं विविन देशों से स्वेंगतराज अमेरिका से अस्ट्रेलिया से यहां से सब आयात होता है ठीक है प्रमुक खाने इसकी राजिस्थान में सबसे प्रमुक खान राजिस्थान में से जावरा नामक स्थान पर इसकी खान है और कि हिंदुस्तान जिंक लिम्टेट द्वारा इसका उत्खानन किया जाता है अगला जिंक जस्ता तो जस्ता की प्राप्त होती है जिंक सलफाइट जिंकाइट बिले माइट हैं chemimorphite यह सारे इसके आयश्क है जिंक सलफाइट कलेमीन कि जिंक आइट केलेमीन जिंक गाइड बिलेमाइट और है मृम हैमी मोर्फाइड है ठीक है तो लौहे को जंग रोदी बनाने के लिए हम जिंक का प्रयोग करते हैं ठीकि ताकि जंग से बचे ठीक है इसका उप्योग और कई जगहों पर किया जाता है दवाईयों में किया जाता है मोटर के कल पूर्जों में किया जाता है रंग रोधन में किया जाता है सेल बैटरियों में किया जाता है कई जगह पर इसको किया जाता है जिंक भी आपका राजिस्तान से निकलता है उद ती मिक्स रूप में पाई जाती हैं इसके प्रवुक्वकष के लिख लीजे चांदी के अरजन टाइट हो कि अर जंट टाइट पहरा जाईराइट हो और न सिल्वर इन थे अ इसट्य फैनाइट अ इसस्ट्य फाईनाइट जाइट अई दो तथा आव इस्टाइट तो इससे भी कलात्मा का भूष्णों का जो है सस्ते और कलात्मा का भूष्णों का निर्माड किया जाता है विद्धुत की सुचालक होती है भारत में ज्यादा है नहीं इसलिए बाहर से हम मंगवाते हैं ठीक है चांदी भारत में ज्यादा नहीं बे दावर की है राइस्तान हो गया करनाटक में चित्र दुर्ग और बिलारी से ठीक है आंद्र प्रदेश में कुड़पा गुंटूर करनूल से जहार खंड में संथाल परगना सिंग पूम से पश्चिमंगाल अत्राखंड से भी कुछ है ठीक है और क्या हुगा है यही तो बहुत सारी है इनको आपको एक बार बैठके वो करना पड़ेगा या फिर पर्टिकुलर इस पर ही मुझे मैं आप लोगों को एक जिस्ट बनाके कोई एक क्लास इस पर देना बनता है अगला ग्रेफाइड ग्रेफाइड को काला सीशा यह कहते हैं काला सीशा और इससे जो है ग्रेफाइड से ही जो आप पेंसिल है ना जो लिखते हैं ग्रेफाइड ही होती हो पेंसिल की जो लेड होती है आप क्यों ग्रेफाइड से लिखते हैं ठीक है तो पेंसिलों प्रयोग की आता है दूसरा इसका सबसे बड़ा प्रयोग होता है परुमा प्रमुखुत पादक राज्य आपका है जारखन जारखन ए उडिशा में काला हंडी छेतर रहे उडिशा आंद्र प्रदेस जम्भू कास्मिर मद्प्रदेस केरल उत्तर प्रदेस में बहुत कम पाए जाता है अगला है फिर आपका अणुशक्त यानि की जो न्यूक्लियर खनी जाना कोई जाए गई नहीं आप प्लान कर रहें क्या नहीं नहीं जाने ही और अटमिक मिनरल्स बस खतम बहुत नदीग आ रहे हैं आप टेंसन क्यों ले रहे हैं क्या कि इसकी इसकी बात मत करिया भी हां तब ही तो बियार बिहार ही रह गया जार्खंड जार्खंड बन गया किसी कि इसकी बिहार के जार्खंड अलग हो गया जार्खंड चला गया जो में जहां पर इंग्रिष्ड था इतने सारे संसाधन थे वो चला गया इसलिए वह रहत रहे हैं बियार पॉलिटीशियन के कार्ट से वहां पर राजनीती बहुत गरीब ही बनाई गई गई ना ठीक है तो भीहार का काम बनाएगा पूरे विष्व को पूरे भारत को श्रम उत्पादन करना को जिर्वार बिस्व फैक्ट्री बना देंगे श्रम चाहिए विष्वार का बिहार से ले जाओ लोग दे रहे हैं सब स्रम सक्ती के तौर पर काम कर रहा है लोग प्यानी होते जो ग्यानी होते है नौलेज आप पूरे भारत में देखेंगे हर जिगे जो बड़े छित्रों बैठें सब बिहार के लोग बैठे हुए लेकिन दुरबाग क्या पॉलिटीशियन निखा गए वहाँ पे ऐसे लोग आ गए यह सब हुआ है 75 के दसक के बाद से जब इमर्जनसी लगी है उसके बाद से बिहार तबाह होना चालू हो गया गुंडा राज चालू हो गया वहाँ पे आज भी चल रहा है भी सेम कंडिशन है कोई बदलाव नहीं है ठीक है पबलिक जातिवाद में बट गई बोट बैंक की राजनीती धर्म की राजनीती इन रा इन in फ्रीघ लो है श्टेमर देश के मद्य प्रदेश और ये सब हुर इसेलिए उनकी नाम बी मार्वी दे दिया गया और जलदी सही잖ें और टाइम लहा है को सब क साउनी न होत्ता है इस सब्सक्राइब नहीं होगा टाइम लेगा थोड़ा सब्सक्राइब क्या करना चाह रहा है क्या कह रहा है ने दीजिए प्रकति के साथ प्रकति बहुत बुरी है आप साय जोग्राफी नहीं समझते इसलिए इतना बड़ा प्रस्ण आपने कर डाला यह जानते कैसे हैं इसका ढाल ऐसे चड़ाना पड़ेगा आप घर पे जैसे की ऐसा आप करें कि नल का पानी आपका सीडियों से चड़ता हूँ अच्छा तो दोबाइ की जेक्राफीकल कंणीशन अलग है ना दुबाइ की जो प्र хот भारत से नहीं जोड़ी है ना उसको रेतीला रिट पर बना हुआ है रेत के समदर पर दूबाई बना हुआ है उनक्त से मदों इत्टा सा है इतने कितने दूबाई भारत में पता है आपको बहुत अं तोड़ा साथ कोई बात नहीं समय लगे का जान जाएंगे है कि अधिया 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 नेक्स कहां पर थे हां अब हम बात करें थे कि जो आपके मिनरल्स है उनके वारे में चर्चा कर रहते तो हमारे देश में आपका सबसे इंपर्टन थोरियम आ थे थये थोरियम भारत में पाये जाता है और टटिय च्हेतरों में Kafi पाये जाता है जैसे कि आप आपह देखेंगे केरल वाले छेतर में मोना जयर्ट बालू पाय जाती है तो वहान पे बालू का निच्शेप फोरियम परयाप्त मातरा में पाय जाता है लेकिन अंभी पाया तो जूते है यह लेकिन उसको सब में पाए जाता है कर Gram वे पाए जाता है करनाटक में पाए जाता है औरषा में मैं यूरोनियम जु है ऐसा यहां पर धार्वल क्रम की चातानओं के थोड़ाव बात पाए जाता है और बाकी यूरेनियम जो है आपका जहारखंड करनाटा का अंद्रपदेश राइस्थान केरल और तमिलाड यहां पर भी पाए जाता है तो केरल में जो मोनाजाइड बालू है वहां पर भी जो है कुछ मामले में कुछ हद तक युरेनियम पाए जाता है अगला है बिरेलियम तो बिरेलियम भी आपका ये भी आगनिय चट्टानों से पाएजाता है ठीके यह भी आपका प्राप्ति स्थान इसके भी जहारखंड विहार राईस्थान आंदर प्रदेश जिर्कॉन नेक्स्ट है जिर्कॉन आपका जिर्कॉन भी इसको जिर्कॉनियम आयस्क है वहां से जिर्कॉन पाये जाता है और बाकी प्राप्ति स्थान केरल तमिलनाडव आंदर जहारखंड है अगला है वेनडियम वेनडियम इस दादव का प्रयोग जो है मिश्रित इस पातों के निरमाण में किया जाता है वेनडियम का और यह भी जारखंड औरीशा ओंद परदेश and derivatives यहां पर पाये जाता है मौनी विल्रिण नहीं है इनको देखने की अब बात कर रहे हैं उर्जा के स्रोत उर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या परंपरागत स्रोत देखो दो तरीके के स्रोत हम देखते हैं उर्जा के पहला है परंपरागत स्रोत और दूसरा है गैर परंपरागत स्रोत का मतलब क्या है परंपरागस रोत का मतलब है जो परंपरा से चले आ रहे हो यह आपका परंपरागस रोत है जो मलब परंपरा से चले आ रहे हैं लेकिन अब जो है इनको आने वाले समय में यह खतम हो जाएंगे समाप्त हो जाएंगे ठीक है तो यह है आपके परंपरागस रोत तो कोईला जो है आपका परंपरागस रोत है गैर परंपरागस रोत वो है जैसे कि परंपरागत में आपका कोईला है पेट्रोलियम है प्राक्टिक गैस है परमार उखनी जैसे यूरेनियम थोरियम यह गैर प्रमप्रागत है जो alternative energy के तौर पर सामने निकल के आए हैं यानि कि जिनको हम renew कर सकते हैं जैसे स्व उरजा पवं पुचा है तो यह सारी जितनी विजा आपकी ओपकी यह सारी जटनी बीक अठीय है ही तिक है जैसे की गया narrative energy जिए user energy lehar उर्जा नग्रिय कर्च कच्रा उर्जा नगरों में कच्रा तो कभी खतम नहीं होना एक तरफ सो आता जाएगा और लगाते जाएंगे हम लोग ठीक है तो फसल अप्सिष्ट हो गया लकडी इधन बायो डीजल इथेनौल आएंसे बहुत सारे जो है यह आपके गैर परमप्रा परमप्रागत है और नवी कर्डी है जितने भी गैर परमप्रागत थे इनको नवी कर्डी है कहते है नवी कर्डी मतलब इनको फिर से रिनू किया जा सकता है जैसे सौर उर्जा रिनवल है पावन उर्जा रिनवल है जितने भी परमप्रागत है नवी कर्डी है यानि कि आपका संसादन है जो परंपरागत है लेकिन नवी करड़ी है कौन सा जल विद्धुत जल विद्धुत हम परंपरागत तौर पर प्रयोग करते आ रहे हैं परंपरागत मतलब जो परंपरा से भी चला रहा है यह परंपरागत हो गया नवी करड़ी मतलब जिसको चल विद्दुद भी रिवależy आपका जल की जब improving अप्लब दी रहेगी तब तक रिवल रहेगा तो कोईला आपका कैसा है कोईला कैसा हैं परंप्रागत है और अभी कंडी है इसको ब्लैक गोल्ड बोला जाता है काला सोना कहा जाता है डिगे तो सबसे पहले 1774 में जारखंड में आधनिक ठंसे कोईला को उत्पादन करने का या उसको माइनिंग करने का पहला प्रयास किया गया था ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह कोईला के छेत्र हैं हमारे भारत में सबसे बड़ा बिल्ट आपका है यह आपके तीन प्रमुख उत्पादक छेत्र हैं आपके 36 गर जारखंड और इशा और यहाँ पे आप देख सकते हैं भारत में कोईले के जो प्रमुख आयस्क है सबसे पहला सबसे ज़्यादा कोईला होता है एंथ्रेसाइट में इंथ्रेसाइट कोईला इसमें क्या होता है जलते समय धुआ नहीं निकलता ज़्यादा धुआ भी नहीं निकलता और ज़्यादा तर इसमें कार्बन रहता है तो कार्बन की पात्रा पर्याप्त होती है 80-90 प्रिसत कार्बन पाये जाता है किसमें? इंत्रेसाइट में, तो कारबन अधीक होगा, जिसमें जितना ज़्यादा कारबन होगा, उतना अच्छा कोईला होगा, ठीक है? तो इंत्रेसाइट सबसे बेहतर कोईला है, भारत में पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है? पाया जाता है, जम्बू कास्मीर के सियास जिले में इसकी यह पाय जाता है दूसरा लिख लिजे बीटू मिनस कोईला इसे काला कोईला भी बोलते हैं बीटू मिनस को इंत्रेसाइट को हम बोलते हैं कठोर कोईला और बिटू मिनस को बोलते हैं काला कोईला काला कोईला जो है आपका ये पाये जाता है गुंडवाना क्रम की चट्टानों पे ठीक है गुंडवाना क्रम की जो चट्टाने हैं कोईला इसमें लगबख 60-80% तक कर्बन पाए जाता है कहां कहां पाए जाता है भारत में किस-किस छेत्र में लिख लिजे जारकंड में उडिशा में, 36 गड़ में और मद्य प्रधिस में बीटू मिनस पर रे याप पाए जाता है कि फिर तीसरा प्रकार क्या है कोईले का लिगनाइट कोईला है लिगनाइट कोयला लिगनाइट कोईला को हम बोलते हैं भूरा कोईला लिगनाइट को बोला जाता है भूरा कोईला ये किसका था आपका था इसको बोलते हैं भूरा कोईला इसमें 40-60% تक कार्बन पाया जाता है जलने पर बहुत धूओ देता है अब आप देखें आपके घर में कौन से कोईला रहता है जलने में बहुत अधिक धुआ देता है थीक है यह कहां कहां है तमिल नाडु में एक जगह है नेवेली अरकाट जिले में नेवेली में यह पाये जाता है असं में लखेम पूर जिला है वहां पे कोईला है पश्रिम मंगाल में दार्जलिंग छेतर में और कस्वीर में करेवा छेतर में चार छेतर लिए तमिल नाड़ु में अरकाट या नवेली अशम में लखीमपूर पश्रिम मंगाल में दार्जलिंग कस्मीर में करेवा इसके बाद आपका पीट कोईला यह निम निम निस्तरी कोईला होता है और इसमें नमी बहुत ज़्यादा होती है ठीक है नमी होता है तो जलता नहीं और जलने में बहुत धुआ करता है पागल हो जाएंगे ठीक है तो इसमें 40 प्रिसर से कम मात्रा में कार्बन पाये जाता है चालिस प्रिस्ट से कम मात्रा में कार्वन पाय जाता है तो गोंडवाना छेत्र जो आपका है गोंडवाना छेत्र में गिरी डी है जिला है जरिया जिला है बोकारो जिला है रानी गन जिला है लोहर दगगा जला है औरंगा जला है ताता पानी जगा है हिमगिरी जली है कोरबा है जमसेत पूर है पंच गाटी है बहुत सारे छेतर है कोईला उत्पादन में सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है उत्पादक है कितना ये अलग बात है उत्पादन कौन सबसे ज़्यादा कर रहा है ये अलग बात है तो उत्पादन करता है सबसे ज़्यादा 36 गड़ ठीक है है नहीं उसके पास निकाले पड़ा है दूसरे के दूसरे नबर में औरीशा के पास मैं तो दोनों अलग लग चीज़े हैं उत्पादन सबसे ज़्यादा ज्यादा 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 भर आस कोई पूरा छुपाया बैठा हुआ खतम करो बैठा जो खतम करो फिर बताएंगे है ना तो अपना कम निकाल रहा है ठीक है सबस्यादा कोईला उत्पादक छेतर अब जगे कुछ लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कोईला की कहां कहां पर कौन कौन जगा फेमस हैं यह ज जारखंड में जरिया बोकारो करनपूरा और गिरिडी और गिरिडी इसके बाद पश्मी बंगाल में रानी गंज बरजोरा बीर भूम उडिशा में ताल चेर संभलपूर इब नदी घाटी मद्द प्रदेश में उमरिया सिंगरॉली मद्द प्रदेश में उमरिया और सिंगरॉली 36 गड़ में कोरबा सुहागपूर सोनहट संदुरगड़ आंद प्रदेश में गोदावरी घाटी सिंगरेनी अगुदावरी घाटी शिंगरेनी महाराष्ट में वर्धा घाटी अमटेर इस ठीक है तो भारत में जो आपका ताब विद्दू था जो बिजली हम प्रियोग कर रहे हैं अभी यह भी बिजली जो आप मुझा प्रह प्रियोग कर रहे हैं सब कोयली 20 प्रीयोग कर रहे हैं बारत में सबसे अधा बिजली का निर्माड़ tender जाता है हमारे यहां पे कोईला आधारित बहुत सारी विद्दृद्ग्रै बनाए गे गैं जैसे की निवेली ताप विद्द्धड्रै तमिलनाडु पर है पतरा तुत अप हजारी बाग से करके आपके बहुत सरे अंटीपी सी जो आपका फ्टीप करें पास हैं एंटीपीस्य से काम ये विद्धूत से विद्धूत उत्पादन करना तो भारत को में जादा मात्रा में कान से हमा Кोईला पाला जाता है इसादा अधार का कोईला पालस कहले आधा ये वहा alta कोईला अगला है आपका पेट्रोलियम थोड़ा से पेट्रोलियम के बारे में लिखे लिजिए देखो कोईला भारत में बना कैसे कोईला भारत में बना कैसे जब आपका पैंजिया का बिगटन हुआ पैंजिया के बिगटन के बाद भारत ने यात्रा प्रारम की उत्तर की ओर लेकिन अचानक जब युरासी किरा में उलका पात हुआ और उसके बाद से जो है भारत का जो ये छेत्र था इस छेत्र में जो बनस्पती थी पूरी तरीके से दब गई जमीन के अंदर बसमी बूत हो गई और उसका ही औशेयस आज हमें कोईले के तौर पे निकल रहे है तो प लकड़ी को जलाते हो तो क्या बनता है तो वही तो था जमीन के नीचे बनस्पती दब गई और दबने के बाद ताप के कारण दाब के कारण कोईले में परिवर्तित हो गई आप लोग उसका उसे स्यूज कर रहे है ठीक है बस सिंपल सी बात है जलिए जीओं को यह दी हम ज लिखे पत्थर से निकला तेल पेट्रोलियम कहलाता है पत्थर से निकला तेल पेट्रोलियम कहलाता है पेट्रोलियम के जैवी कुत्पत्ति का सबसे महत्यपूर्ण स्रोत हाइड्रो कारबन तरल पदार्थ है पेट्रोलियम जैवी कुत्पत्ती का सबसे बड़ा सुरोत हाईडरो कार्बन तरलपदार्त है जिसका निर्मार बनस्पतियों तथा जीवों के जिसका निर्माण बनस्पतियों तिथा जीवों के चटानों में निछिप्त हो जाने तिथा उन पर दबाओ के फलस्रूप रूपांतरंड से होता है तो पेट्रोलियम से सिर्फ पेट्रोल नहीं निकलता है उससे केरोसीन मॉम उसका हर एक चीज प्रयोग होता है पेट्रोलियम पदारत में सब आता है डीजल पेट्रोल केरोसीन मॉम जो आप मॉम का प्रयोग करते हैं का वाइसलीन लगाते हैं आप लोग ये भी पेट्रोलियम पदार थी है आपका नेफ्था लुब्रिकेंट ये सारे आपके जितने भी होते हैं पेट्रोलियम पदार से होते हैं तो अब कहां कहां पे पेट्रोलियम कहां कहां पे हैं हमारे आप पहला है भाग्यम छेत्र पहला केयर से इंडिया के नाम से कंपनी है ठीक है ठीक है यहाँ पर इनके तीन प्रोजेक्ट हैं तीन है बार मेरे मंगला भाग्या में इस्वर्या ठीक है मंगलम भाग्या और एश्वर्या यह तीन पर योजना है एक अरब बैरल तेल की निकासी की संभावना है यहाँ पर यह आपका भी ज़्यादा पुराना नहीं हुआ भाग्यम तेल छेत्र जो है यह प्रारम भूए आपका 20 जोनरी 2012 से कहां पर प्रारम भूए राइस्थान के बारमेड जिला में किसने प्रारम किया है केर्स इंडिया नामा के कंपनी है यह पब्लिक सेक्टर अंडेटेकिंग है इसके द्वारा प्रारम किया गया है ओएंजीसी और केर्स इंडिया दोनों ने मिलकर के काम प्रारम किया है ठीक है तो यह कहां पर भाग्यम तेल छेत्र अंकलेश्वर अ ठीक है तो यहाँ पे कई सारे छेत्र हैं इसके बाद असम्रण घाटी है आपका तीसरा है तेल्ण चेत्र असम्रण घाटी तो असम्रण घाटी में एक सेना का अधिकारी था और सबसे पहजे इसने ही जो आपका सुरूमा घाटी है डिग्बोई का चेत्र है वहाँ पर सबसे पहले तेल का खोज उसी टेम पर की गए थी ठीक है तो लिखिए इसमें छेत्र जो है असम में डिग बोई नहार कोटिया नहार कोटिया हग रीजन मौरान ठीक है आठ सो तेल कूप है यहां पर लगबख और आठ सो तेल के कूएं हैं क्या हुआ नहीं होने चाहिए बंद करवा दिये जाएं इसमें क्या ठीक है आठ सो तेल छेत्र हैं जिसमें बपा पांग पानी टोला हसा पांग ऐसे करके नाम दिये गए इनके ठीक है वहीं के इस्थानी जिंजातियों के नाम पे होंगे तो यहां पर ब्रहाद इस्तर का तेल हो निकाला जा रहा है जिकिन जादे तर इतना ज़्याद हमारे यहां पर और सकता है इसकी कि हमें बाहर चाहा आद करना पड़ता इतना जादा भी नहीं ठीक है जितना होना चाहिए जिनके पास है वो इस समय बैठे हुए अरब में जो कह रहे हैं कि दुबाई का खेल क्या है ते लिया जिस दिन खतम उस दिन दुबाई खतम लेकिन तब तको दूसरे अल्टरन इस वाले छेत्र में अगला है आपका नेक्स्ट है आपका बांबे हाई छेत्र है बांबे हाई छेत्र ठीक है तो मुंबई से 110 समुद्री मील पश्चिम में कहीं यहां पर इस जगए पर यहां पर कहीं पर बांबे हाई छेत्र है ठीक है तो यह भी आपका जो है किस से जुड़ा हुआ है यह और इस पर किसका किसका इस पर अधिकार होगा यह चुकि समुद्री के अंदर एक यहाँ पर इससी और दीकार पर कोई तेयलसोधन सादा अंदर यहां पर यहां पर तो यहां पर सकार पर राज सरकात में गत्र mmP कें सरकार ठीक है तो बांबे हाई आपका यह है बसीन दियूप के पास निकाला जाता और यह स्य बक्ष्चर कच्छ अप्टट छेत्र गुजरात के भुज में कच्छ अप्टट छेत्र तो जहां पर आपका पाया जाएगा पेट्रोलियम वहां पर पाया जाएगी प्राक्तिक गैस ठीक है पेट्रोलियम का ही आस्वन जो होता है वो आपका प्राक्तिक गैस में उपर इकठा होता रहता है जहां जितना ज्यादा प्राक्तिक गैस तो हमारे यहां पे सबसे ज़्यादा मुंबई हाई है जहां पेट्रोलियम सबसे ज़्यादा यहीं पे सबसे ज़्यादा आप है नेचुरल गैस प्राक्तिक गैस में आपका है सीएंजी इस समय सबस्याद सीएंजी का प्रयोग आपका किया जाता है तो यह भी आपका ठीक है कोई छोड़ दीजिए अगला है परुमाड उर्जा न्यूक्लियर एनर्जी नापकी रियक्टर कहां कहां पर है तो एक परसन क आपका नाम पता होगा जिनकी आकस्मिक मृत्ति हो गई डाक्टर हुमी जहांगीर भाबा इन्हीं के निर्देशन में भारत में परुमाड उर्जा योग के स्थापना की गई थी कप की गई थी 1948 में परुमाड उर्जा विभाग बनाए गया था लेकिन इन्होंने फिर उस इन्होंने परुमाड उर्जा संस्थान भी स्थापित किया था 1967 में इसका नाम बदल के बाबा परुमाड उर्ण संधान को के नाम से है और भारती परुमाड विद्दूत निगम लिम्टेट का गठन 1987 में किया गया तो जहांगीर साब को तो खतमी कर दिया गया था यह कहत ठीक है और वो खतम कर दिये जाते हैं ऐसे हमाइसद बहुत सारे बैग्यानिकों के साथ हुआ है जिनको मार दिया गया है पता नहीं चला है इसे टाक्टर कलाम को लेकर के भी बहुत साइव लोग कहते हैं ऐसा कि उनकी आकास्मिक मृत्तु थी या वास्तविक मृत्तु थी क्योंकि जिस कंडिशन में वो बिल्कुल एक कॉलेज में जा रहे हैं और वहां पर जाकर के आका अचानक वहीं पर जाके गर जाते हैं लेकिन फिर लोगों ने जहांच वांच कुछ हुआ नहीं हमाएं देश में बहुत साइव लोग जब आगे आए कोई जैसे कि लाल की साहता से 1979 में बनाए गया तारापूर महाराश्टर में लिख लिजी लिखने हो इनके नाम लिखना हो आपको ठीक है तारापूर महाराश्टर में इसके बाद दूसरा आपका है रावत भाटा राजिस्थान में कनाड़ा की साहता से ठीक है तारापूर आपका अमेरिका क आपका है काक्रापार गुजरात में काक्रापार दो सहीं त्रियां पर लगे हुए 220 मेगावार्ट चमता के इसके बाद कुड़क कुलम तमिलनाडु में हैं रूस के साथ रूस के सहयोग से है थीक है नेक्स्ट आपका है गयर प्रमप्रागत स्रोतों में से कुछ जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि भारत सरकार के द्वारा ब्रहाद इस्तर पर क्या किया जा रहा है साथ रूस को बढ़ावा दिया जा रहा है तो गयर प्रमप्रागत स्रोतों में सबसे प्रमख है आपकी साथ रूस को लेकर संचालित होने वाली जितने भी स्कीम है और इसके लिए आप देख रहे हैं उजाला योजना भी चालू की गई उजला योजना तो आपकी प्राक् सबसेडी योग तो बल्ब भी मिल जाएंगे मलब यह जो से बल्ब आपको बाहर महंगा मिलेगा तो आपको विजलीवाग में सस्ता पड़ता है साथ मिरे ख्याल से ऐसा बनाए गया कुछ है ना इसके बाद जो है आपका गैर प्रमप्रागत में अप चीज़ों को खतम करक सबसेडी योग तो आप सभी के घर में सोलर लाइटे लगवाई जा रहे हैं सोलर लाइटे हर जगे हम सोलर तो इसको लेकर भारत सरकार ने भारत का सबसे बड़ा सौर सरयंत्र जो है भुझ के पास मादोपूर में स्थापित किया है सौर तला भी नाम दिया उसका तो भार लगावाट का सौर उजय सहयंत्र रीवा में लगाया गया मद्यप्रदेश के और अभी रीवा अल्ट्रा मेगा सोलर प्रोजेक्ट के नाम से लगाये गया है तो इस दिसा में लगातार काम किये जा रहे हैं भारत सरकार के द्वारा सौर एक गडबंदन भी बनाये गया है जिसमें कि वोई देश जो बिस्वत रेखा के विस्वत रेखा के आस पास आवस्ति थे उंस सारे देशों के साथ मिलकर करके जिसका जो मुख्याल है आप Link गुर्द गाया है तो आने वाला फीचर आपका किसका है सौर उरज्ञा का आने वाले अर primitive से चलने वाली कारें अपके एक next और इसके बाद जितने भी आपके आपू जल्विदूत संयें भेभी गेर परम परागत में आएंगे जल्विदूत पर यूजिटना है जो आपकी नागल भारी जल्व शॉयंत लगाय गया है बाकी बहुत इतने भी आपकी जल्बिदूत पर योजनाय संचालित हैं सारी हमने चर्चा करी लिए हैं देश में बहुत सारे सोलर प्लांट आपके आप कभी इस वाले छेतर से आएंगे पंजाब से हर्याण यहां से दिल्ली से आप राइस्थान जाईए तो रास्ते में आप पाएंगे और पंजाब होते हुए तो बड़े बड़े एहिए में बहुत सब्सक्राइव प्लांट लगाये झाया है पूरा का गाउं इस डिसार प्लांट पर Wonderful पर इस पर बड़े लेवल पर काम चल रहा है ठीक है बहुत सारी कैनाले बनाए जाती है जो कैनाल के ऊपर पूरा का पूरा सोलर प्लांट पर ही बनाए जा रहा है तो इस दीशा पर काम चल रहा है ठीक है नेक्स्ट आपका है पावन उर्जा पे भी काम किया जा रहा है बड़े इस तर पे तो पावन उर्जा जाए तर लगाए कहा जा रहे हैं समुद्र टटीय छेत्रों पे जहां पर पर्याप्त मात्रा में तो वह इस लिए समीर और समुद्री समीर जो आप पढ़ते हैं उसका प उतार ली कि कोई गलती नहीं है ना यहां चोड बारत के लोगों की प्रॉब्लम है मांसिक्ता की दिक्कत है आप ठीक है तो आपका जो है किसमें आप इस कंक्लूजन में कैसे पहुंच गया कि एक काम की नहीं है अच्छा वह भारत के लोग सौरूजन की सब्सक्राइब अपने देश के लोग कहीं तो यूच कर रहे होंगे ना उसका उनको सकता रही तो ठीक है वह उसमें कोई बुराई नहीं है अपने देश के लोग है अपने देश तक जाए इसके बाद आपका तरंग उर्जा लहर उर्जा इसको लेकर के भी काम चल रहा है ठीक है तरंगों में जो है टर्बाइन लगाए जा रहे हैं समुद्री तरंगी छेत्रों पे ताकि उससे भी विद्धुत पादन हो सके तो यह सब थोड़ा सा टेक्निकल चीज़े हैं इतनी टेकनलोजी हमारे पास है नहीं ठीक है तो नार्बे की साहता से भारत सरकार के दोरा बहुत सारे तरंग उर्जा को लेकर काम किया जा रहा है एक नगरी कच्रा उर्जा को लेकर के भी काम किया जा रहा है इसमें विस्व के कई कमपनियों के साथ और दूसरा नीरी राष्टी पर्यावरण अनुसंधान केंदर 3.75 मेगावार्ट विद्दूत पादन का काम आपके किया जाएगा फिर आपका जो है ओसनिक थर्मल एनर्जी करने कंजरवेशन ओटेक एनर्जी को लेकर के भी कारे किया जा रहा है तो इसको लग रहा है संभावना की जो COP होगा साइद उसमें पेरिश जल्वाई समझाता को लागू कर दे नियम पुस्तिका बन गई है अमेरिका भर को ढूंड रहा है थे कि भाई ये भी समलित हो जाए बिना इसके कहां बात बन पाएगी तो अमेरिका यदि समलित हो गया तो पेरिश में भर में बताया था पूरा का पूरा वहाँ पर बता पाना भी मुसक्शिल है इसके वाद सोलर पॉंड के बारे में चर्चा चल रहे है कि हमएं क्या करना है भारत में बड़े इस तरफे कुछ छेत्रों को पॉंड में यह बदल देना है तो यह हो गया पर्टिकुलर आप का जो पूर्जा वाला छेत्र है और क्या गुमाफिरा की यही सारी बाते हैं इसमें उर्जा वाले छेत्र में नभी कंडी और अनभी कंडी अब अगला आपका है भारत में अध्योगिक इंड़स्ट्रियल सेक्टर तो सबसे पहले बताएए तीन प्रकार के उध्योग होते हैं पहला प्रकार का उध्योग है सू इस निरमार और दूसरा आपका सरुस सेवा चे सेट। तो यदि आप manufacturing सेक्टर में जाते हैं विनिर्मान उद्योग में जाते हैं कोई चीज कोई product बनाते हैं तो उसके तहत यदि आप 25 लाख रुपए तक का निवेश करते हैं तो आप किस सेक्टर पे हैं सूख्षम उद्योग में हैं ठीक है दूसरा है लगू उद्योग में सीमा बनाई गई है 25 लाख रुपए से लेकर 5 करोड तक इतने तक है 句 इंवस्टमनट करके कोई business open करते हैं तो आप लगू इत्योग में हैं और मध्यमूद्योग में पांच करोड रुपए तक है यदि आप investment करते हैं तो आप मध्यमुद्योग में यह तो हो गई आपकी बिनिर्माड सेक्टर में यह आप इसी चीज को हम ले करके जाते हैं सेवा स्वारा चेत्र में तो सेवाथ 6 यहं दियाना लगाते हैं किसी भी यह समझ रहें सर्विस समझ ईसे डॉक्टर सर्विस दे दें और यह सर्विस सेक्टर है हमारा है तो इसर्विस सेक्टर में 10 आप है यहांपे 25 लाक्य रोपए था यहां पर दस रुपई था दूसरा लगू उद्योग 10 लाग से लेकर रुस्त करोड़ तक की सीमा वहां पे 25 लाग से बेकर 5 करोड तक की सीमा बनाई गई थी यहां पर मध्यum जो तो पांच करोड़ धू तो पहले तो यह मारे देश में उध्योगों को इस तरीके से विभाजित किया गया है ठीक है तो भारत में हमारे यहां पर taught करण को लेकर करके प्राचिनकाल से ही ब्यापक थी जैकτε सूती वस्ञito तो लेकर के विदेशी वस्तों को हम निर्यात करते थे हमारी चीज़े बहुत फेमस हो गई थी लेकिन अंग्रेज जब आए तो अंग्रेजों के आने के बाद हमारी दुर्गती हो गई और द्योगिक छेत्र हमारा हमने उन्होंने वाणिजिक फसलों की तरफ भारत भारत देश को ज़्यादा प्रस्रे किया और देश के उद्योगों को उन्होंने निरुसाहित किया ऐसी नीतियां लेकर के आए फिर इसके बाद हम समल नहीं पाए और अभी तक बना नहीं पाए अभी टाइम लएगा इंडिस्ट्राइजेशन अभी भी हमारे यहां पर नहीं उसी स्तर का जैसा होना चाहिए अब जाके भारत सरकार के द्वारा ऐसी बहुत सारी नीतियां लेकर के आई गहीं तो लेकिन इसके बावजूद भी हमारे यहां पर बहुत सारे छेत्र हैं जो तीसरा है बंगलूरू तमिलनाडू प्रदेश चौता है गुजरात प्रदेश पांचवा है विसाखा पत्तनम गुंटूरू प्रदेश छटवा है आपका साथवा है गुडगाओ दिल्ली मेरट यह वाला पूरा बेल्ट है और आठवा है आपका कोलम तिरुवन्त पुरम ठीक रत बिल्ट बनाये गएं कि प्रमुख अध्यों प्रदेश प्रदेश हमारे यह है और लगवा अध्योंगीग में भी बाता गया है पहले आपका 8 मुख्य अध्यों प्रदेश पर दूराइब बात गये हैं और track लखनव, जलपाई गुडी, कटक, गोरकपुर, अलीगर, कोटा, पूडिया, जबलपुर, बरेली ये सारे आपके और दोगीक छेतर के तौर पे विक्सित किये गए हैं ठीक है इसके अलावा आपके तेरा लगू और दोगीक प्रदेसों में भी भारत को माटा गया है जिसमे अंबाला, अमरिच्सर प्रदेस, सहारनपूर, मुझफर नगर, विजनावर प्रदेस, इंदाओर, देवास, उजयन प्रदेस, जैपूर, अजमेर प्रदेस, कोलापूर, दच्छनी, कन्नर प्रदेस, उत्तर, मालाबार प्रदेस, मद्ध, मालाबार प्रदेस, आदिलाब तो सबसे पहली industry आपकी लोहा इंडस्टी लाव इस पात उद्ध्योग ठीके देखो खनीज में लोहा अलग चीज है लेकिन जहां पर इंडस्टी डेवलफ है इसकी तो आप बताई लोहे की इंडस्टी कहां डेवलफ होगी जहां पर लोहा होगा जहां पर कच्छा माल बनके तैयार हो रहा होगा वहीं पे लोहे की इंड़ेस्ट्री डिवलप हो जाएगी तो भारत में बहुत सारी पुब्लिक सेग्नल अंडर्टेकिंग बनाई गई हैं जैसे कि जो लोहे के जहां पर अयस्क यहां प्राप्त ही वहां पर भारत से भारत के पुब्लिक सर्विनिक च्यतः को पकरम लगे होएं ठीक है तो हर जगए अलग-अलग नाफ आपने सुनाओ ठीक है टार्टा तोहवा इसपात कंपनी है आपकी कहां पर सबसे पहले जमसेदपूर को टिसको टाटा नगरी के नाम से जानते हैं ठीक है तो इस तरीके से बहुत सारे आपके कारखाने बनाए गए हैं बहुत सारी आपकी टाटा आयरन एंड इंड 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 इसको है इंडियन आयरन एंड इस्टील कंपनी तो इस तरीके से भारत में बड़े इसपात कारखाने बनाए गए हैं जिनका काम है कि देश के कच्छे लाहो इस तो मैं कुछ नाम आपको बता रहा हूं पहला है आपका इसका लिखना हो तो आप लिख सकते हो कुछ चाहिए कोईला ठीक है तो लोहा और कोईला दोनों कार खाने बहुत नस्दीक हों पर्टिकुलर कोई भी यह दिया आप कंपनी डाल लेंगे तो उसके लिए कोईले लोहा कहां से आएगा तभी तो आप कर पाएंगे है ना फिर उसका बाजार कहां होगा कहां उसे सेल या नि बंदर गाह कांसा होगा उसका भारत में बेचेंगे आंत्रिक बजार या तो विदेशों में निर्यात करेंगे तो तीनों चीजिए को लिखना है मैं तो आप लिए पहले कंपनी थोड़ा सा इस्पेसिक हो जाएगा कंपनी लोहा एसक छेत्र कांसा है फिर उसका रह पात हैं संयंत्र को टाटा रहा इस पात संयंत्र को इस को कहा पर जमसेद्पूर जहरखंड में इसका लाओ ऐसक स्चेत्र है उडीशा का गुरु महिसानी यों मैयूर भन्ज जिला उडीशा की दो खाने हैं इसकी गुरु महिसानी खान और मयूर भन्ज एक और है नोवा मुंडी खान भी है उडीशा में तीन खाने हैं गुरु, महिसानी, मयूर्भन्ज और नोवा मंडी कोईला छेत्र है इसका जरिया की खान जरिया की खान, बाजार है इसका कोलकाता तो ये जो है आपका निजी छेत्र टाटा प्रबंदन है न टाटा के द्वारा इसको प्रबंद किया जाता है टाटा एक निजी छेत्र की कमपनी है उसी के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है टिसको को ठीक है एक और है टिसको का टिसको की दूसरी है भारती लहोवा इस्पास सयंत्र इसको है भारती लाहुवा इस पाथ स्यंत्र इसको कहाँ पर है बर्नपूर पश्चिं मंगाल में है लाओ आयस्क चेत्र इसका क्या है छोटा नागपूर की पठार यहां से लोहा लेता है और उड़ीशा के क्योंजर से लाव ऐसक लोहा मिलता है छोटा नाकपुर के पठार और उडिशा के क्यों जर से कोईला छेत्र है जरिया वा रानी गंज की खान जरिया वा रानी गंज की खान बाजार इसका भी कोलकाता है अगला है आपका विश्वे सरया लाव इस्पाथ सैयंत्र विश्वे सरया लाहु इस्पाथ सयंत्र भद्रावती करनाटक में ये बियाई एसल बोलते हैं से ये सार्जनिक छेत का पहला कार खाना है विश्वे सरया लाहु इस्पाथ सयंत्र सार्जनिक छेत का पहला कार खाना बनाया गया था ठीक है कहां से लेता है लोहा बाबा बूदन की पहाड़ियों से अब इसके पास कोईले को लेकर के थोड़ा संकट है यहां पर खोएला नहीं है जाहां पर यह खुला है तो अब आएसे में क्या करेगा जल विद्दुत सहीं अंत्र से बिजली लेगा ठीक है तो लिखे पश्मी घाट से जल विद्दुत प्राप्त करता है पश्चमी घाट से जल विद्धुता और बनों से लकड़ी काष्ट लकड़ी से भी प्रयोग करता है काष्ट कोईला लकड़ी का कोईला ठीक है इसका बाजार दच्छनी भारत है छोटा सहयंत्र है बहुत बड़ा सहयंत्र नहीं है अगला है आपका भिलाई लवा इसपात सह सहयंत्र बिलाई लवा इसपात सहयंत्र यह रूस के सहयोग से बनाए गया था कहां पर बनाए गया बिलाई कहां है बिलाई चत्तिस गड़ में बिलाई लवा इसपात सहयंत्र चत्तिस गड़ लोहा कहां से मिलता है इसको डली राजहरा च्छेत्र से डली राजहरा च्छेत से कोईला कहा से मिलता हैbra so go ela कहा से मिलता है कोईला इसे मिलता है कोईला जरीया वा बोकारों चाहां जर फ़रीया वा बोकारों關係 ठीक है इसके बाद इसका बाजार है मुंबलई कलकंत्ता मदरास दिली यह इसका मापाट है कि दच्छनी भारत है उम्बै कुलकाता मदराज दिल्ली से दिल्म मार्केत इसके नेक्स्ट नेक्स्टाइ आपका दुरगापूर इस्पाथ सायंत्र दुर्गापुर इस्पाथ सायंत्र पश्चिमंगार ये ब्रिटेन के सायोग से बना है दुर्गापुर ये पूस्ते हैं कुश्चन ब्रिटेन के सायोग से दुर्गापुर बना है ब्रिटेन के सायोग से दुर्गापुर बना है ठीक है नेक्स्ट राउर के ला आते हैं दूप्टे फुड़ा पस्चिम मंगाल दुर्गापूर है पस्चिम मंगाल में ब्रिटन के सायोग से बना दुर्गापूर ये इसको लोहा मिलता है छोटा नागपूर पठार औरीशा से ठीक है कोईला मिलता है इसको जरिया छेतर से बजार है कुलकाता अगला है राउर केला इसपाथ सेयंत्र राउर केला पड़ता है कहां उडिशा में ये बनाए आपका जर्मनी के सहयोग से राउर केला है आपका जर्मनी के सहयोग से पूस्ता ये सारे कुश्चन बहुत इंपोर्टेंट है मैस्दा फॉलॉइंग भी आते ही आते हैं मतलब इसमें हम फंसते भी बहुत ज़्यादा है राउर केरा आपका बना है कहां से जर्मनी के सहयोग से इसको लोहा मिलता है उडिशा के क्योजर बुनाई छेतर से बुनाई खान है क्योजर की खान और बुनाई की खान कोईला मिलता है जर्या और तल्चर की खान से जर्या यूम तल्चर की खान से हीरा कुंड बान से जल बिद्दुद भी मिलता है इसा बाजार इसका चन्नाई मुंबई बिसाखा पटनम ठीक है अगला है बोकारो इसपाथ सहियंत्र अगला है आपका बोकारो इसपाथ सहियंत्र बोकारो आपका कहां पर है जहार खंड में किसके सहयोग से बनाए बोकारो रूस के सहयोग से बोकारो आपका बना है रूस के सहीयोक से कहां पे हैं उडिशा उडिशा से इसको लोहा मिलता है हाँ उडिशा के खानों से लोहा उडिशा के खानों से लोहा और कोईला जरिया करनपूरा के समीब इस्थानी एकोईला मिलता है जरिया करनपुरा ठीक है बाजार कुलकाता अगला है सेलम इस्पाथ सैंत्र शेलम इस्पाथ सैंत्र तमिल नाडू सेलम इस्पाथ सैंत्र तमिल नाडू तमिल नाडू ठीक है कहां से मिलता है इसको लोहा बाबा बूदन बाबा बूदन की पहाड़ियों से कोहिला है नहीं को अस्ट्रेलिया से आयात करता है कहां से लेगा समील नाडू वालत होटिए से Technie कंई इंदर लिए заг contains a है इसके वजार फैर देख्षणी भारत अगला है विशाखा पत्तनम इस्पाच सहींत्र विशाखा पत्तनम इस्पाच सहींत्र आंद्र प्रदेश में है लोहा मिलता इसको बैला डीला की खानों से विशाखा पत्तनम इस्पाच सहींत्र लोहा मिलता इसको कहां से बैला डीला की खानों से ये भी आपकी आंद्रप्रदेश में है कोईला अश्रेलिय से आयात करता है बाजार इसका दच्छनी भारत अगला है आपका बीजय नगर इस्पाथ सयंत्र बीजय नगर इस्पाथ सेंत्र बाबा बूदन की पहाड़ी से लोहा पाता है ये भी लकड़ी के कोईले का इस्तेमाल तथा पश्मी घाट से बिजली ठीक है जगह है आपकी इसका बाजार है दच्छनी भारत अगला है पाराद्यू पिस्पाथ सयंत्र ये आपका उडिशा में है इसको लोहा मिलता है उडिशा की क्योजर बुनाई खानों से क्योजर बुनाई खानों से कोईला मिलता है जरिया तलचर से टीक है बाजार इसका भी आपका आंत्री क्यों अंतर राष्टी बाजार एक्सपोर्ट करता है आंत्रीक में दच्छन भारत है बाकि अंतर राष्टी बाजार अगला अल्मूनियम उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् पे जहां पर इल्मूनियम के कार खाने होंगे वहां पे कोईला होना जरूरी है यह भी ध्यान रखेगा तो भारत में इल्मूनियम का पहला कार खाना 1937 में लगा कहां लगा जेके नगर आसन सोल पश्मी बंगाल में ठीक है तो लिख लिजे इस चीच को देश में इल्मूनिय आफ इंडिया के नाम से स्थापित किया गया जेके नगर आशन सोल पश्चिम बंगाल ठीक है नाम क्या है एलमूनियम कार्पोरेशन आफ इंडिया के नाम से के तो भारत में जैखो बहुत सारी यंप जो लोहे के प्रमुख हीलमूनियम सही अंत्र लगाए जैसे भारती यलमूनियम कंपनी लिम्टेड इसको बोलते हैं नालको नेशनल एल्मूनियम कंपनी लिम्टेड एक हैं लिम्टेड हिंडाल को ठीक है इस तरीके जितने काल को लगे हों जैसे मद्रास एल्मूनियम कंपनी लिम्टेड माल को जितनी भी है सब इस जोड़ी हुई ठीक है तो भारती एल्मूनियम company limited जितनी कंपनिया है सब का काम क्या है अब ये सब कहां कहां हर जगे पर इनकी branches है हिंडाल को मुंबई में भी है आधित वर्ला गुरूप द्वारा संचाली थैं है इंडाल को को आदिती विल्ला गुरुप का है हिंडाल को ठीक है तो कुछ प्राइबेट सेक्टर भी है और कुछ पब्लिक सेक्टर भी है इसमें दोनों चीज़ें है ठीक है ज्यादा थोड़ नहीं लिखना है कितना लिखेंगे कि बाकी चीज़े कुछ पढ़ लीजेगा आपको बाकी मिल जाएंगे तो भारतिय लोहा वा इसपात कंपनी आपकी अगला है अगला उद्योग है आपका सूती वस्त्र उद्योग कॉटन इंडस्ट्री तो देश का सबसे इस इंद गाटी सब्वता से कोई उद्योग हम करते हैं तो यही था ठीक है और हमने ही सबसे पहले कॉटन का अभिश्कार किया है इंडस्वेली शिविलाइजेशन से कोटन था तो लिख लिजेश सूती वस्त्र की प्रथम मिलके स्थापना कहां हुई 1818 कॉलकत्ता में फोर्ट ग्लाश्टर में पहली सूती मिलके स्थापना की गई लेकुनी आसफल हो गई फिर क्या हुआ फिर एक लगाया हमने अगला प्रयास किया 1859 में मुंबई में फिर असफल हो गई अब क्या करें फिर हमने एक प्रयास किया 1854 में सफल हो गई तो पहली ग्लाश्टर फोर्ट ग्लाश्टर में लगाई गई थी 1818 कॉलकत्ता में असफल प्रयास 1859 में मुंब मुंबई में एक कार खाना लगाए गया यहीं से आपका मुंबई मलब सूती वस्रुद्योग आपका यहीं से प्रारम हो जाता है कि तो देश में सबसे आदा देखें तो कपास का उत्पादन गुजरात और महाराष्ट्र इसी रीजन पर होता है तो सबसे आदा सूती वस्रुद्योग कहां पर विक्सित है आपका इनी दोनों चेत्रों में महाराष्ट और गुजरात वाले चेत्र में महाराष्ट राज में 119 मिले हैं जहां पर हैं और लगबग 43% मिले यहीं पर हैं तो सबसे आदा मिले हैं आपकी महाराष्ट में सूती की राददानी किसे बोलते हैं मुंबई को कॉटन पॉलिस ऑफ इंडिया बोला जाता है मुंबई को ठीक है और यहां पर विभिन प्रकार के विदेशों के भी वस्त बनाए जाते हैं महराष्ट के बाद दूसरा इस्थान किसका 118 मिले एक मिल रहे गई है दो और बना ले तो 60 मिले यहां पर टोटल हैं अकेले अहमदाबाद में तो यहां पर जो है कई सारे वस्तर आपके यहां पर बनते हैं इसके लाव बढ़ाओदा है बढ़ाओच है मोखी बीरमगाव है कलोल है नवसारी बावनगर है नडियाल है सूरत है यह प्रमुख सूती वस्त रुद्यो पूर मोदी नगर बनारस मुरादाबाद इन जगहों पर भी सूती वस्त का उत्पादन किया जाता है तो पहले नंबर पर महाराज दूसे नंबर पर गुजरात तीसे नंबर पर उत्तरपदेश पर पश्रिम मंगाल फिर तमिल नाडु यह सारे आपके कपास उत्पादन औ का है कोईवाद नहीं एक ही रहा का नाम किसी नाम पर ठीक है अग्ला चलिए अगला है जूट उद्ध्योग और आपका इसको गोल्ड को तौनि का रेशा भी कहा जाता है तो इसका पहला लेकिन फिर वही बात है आजादी के बाद विभाजन हुआ विभाजन के बाद जो है हमारे पास 120 खाने रह गई और उनके पास 10 खाने गई लेकिन उनके साथ दिक्कते थी कि उनके पास उत्पादन बहुत ज्यादा था कच्छा माल वहीं पे था लेकिन खाने नहीं थी यहां बांगलादेश में और भारत जोए दूसरे नमबर 7 कच्चेमाल को लेके जब कि जूट उतपादन में नमबर 1 में भारत थिक कै पहला इस्थान है पस्षी मंगाल सबसे जूट उत्पादन होता है 114 जूट कार खाने हैं पस्षी मंगाल में हुगली नदी के दोनों किनारों पे जूट ही जूट है लगबग आपको इसरा है बाली है नौहाटी है यहां पर बड़े इस तर पर जूट इंडेस्ट्री को लेकर कोई यह कहें कि भाई भारत सरकार की कंपनी नहीं सारी यह प्राइबिट कंपनी यहां पर काम कर रहे हैं प्राइब यह प्राइब जूट इंडेस्ट्री आपकी उद्योग का मतलब है कार खाने लगे होने चीए अगला है चीनी उद्योग ठीक है सुगर इंडेस्ट्री तो सूति वस रुद्योग के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिसी पर नेरफर उद्योग कौन सा है चीनी मलुद्योग ठीक है तो भारत में आदनिक धंग से चीनी जो है इसका उत्पादन का प्रारंब हुआ यह काम शुरू किया डच ब्यावसाईयों ने डच के जब डच भारत में आये तो अठारा सो चालिस में उन्होंने वेतिया बिहार में एक उन्होंने प्रयास किया जो की असफाल रहा ठीक है लेकिन 1903 में सबसे पहला प्रयास लेकिन आपको पता हुंची सबसे पहला प्रयास डच के नागरी को ने किया लेकिन वो क्या हुआ असफाल हो गया फिर 1903 में अंग्रेजों द्वारा बिहार के मढ़ावरा में पहली चीनी मिल स्थापना की गई पहले का पर बिहार के मढ़ावरा में सारण जिला में पढ़ता है मढ़ावरा ठीक है चीनी उद्योग का पूरा बेल्ट जो है वह आपका उत्तरप्रदेश महाराज बिहार आंद्रप्रदेश तमिलनाड़ और करनाटक चार-पांच स्टेट है जहां पर आपको चीनी उद तक ठीक है और लगबक 65% चीनी का उत्पादन यहीं पिके आता उत्तर पर्सेंट उत्तर प्रदेश में और सबसे महेंगी चीनी भी यहीं बिखती है प्रमुग जिले कौन से हैं जैसे आप इस बिल्ट की तरफ प्रवेश करेंगे यहीं से जो आओ इनके मुराद नगर से आप आपर गंगा कहिनाल पर बगल से पकड़ देना रास्ता चोटी वाले ढाबे के बगल से तो वहां से जैसे जाते जाएंगे आपका सहारनपूर ने रट फिर उदर मुरादाबाद फिर उदर आप पहुंचेंगे तो वह आपका क्या पड़ता नगीना धामपूर है ना वह पूरा बिजनाओर वह पूरा बिल्ट जो आपका पड़ता उत्राखंड तरफ नैनी ताल की तरफ जब जाएंगे पूरा आप देखेंगे आग बहुत समाल चलाना पड़ता है वहां पर एक बार में फंस चुका हूं इसलिए बता रहा हूं ठीक है तो यह आपका बहुत एक पूरा का पूरा जो बेल्ट है यह आपका पश्मी उत्तर प्रदेश पूरा बेल्ट है सहारनपूर मुझाफर नगर मेरट गाजियाबाद ऑच्छा अच्छा अच्छा इस पीछे वह गन्ना वाला लगा हूँ ए तो इसको तो देते होंगे न नहीं वहां पर आप लोग समहल के रहना पड़ता है ठीक है नेक्स्ट आपका है अगला है आपका तो जी तूड़ उत्तर प्रदेश का छेत्र हो गया इसके बाद बिहार का जो आपका पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी देवरिया गोरकपुर बस्ती गोंडा बारा बंकी जौनपूर सीतापूर अर्दोई बिर्जनावर इस छेत्र में भी आपका गन्हा उत्तपादन है बिहार राज्ज में भी लगबग 29 मिले उसके आसपास बिहार राज्ज में हैं तो बिहार राज्ज में आपका सारण चंपारण मुझापफरपूर दरभंगा आदी जिले यहां पर रहें और दच्छणी बिहार में बीटा बकसर डालमियन अगर यहां पर भी चीले की बहुत सारी मिले महाराष्ट में लेगी में पाट डेटा 143 जी लें एदि एक्सवाठारा उत्तर प्रदिश महाराष्ट नमबर एक में तो महाराष्टी हुआ ना पिर अच्छ कर दो में गड़ नहीं करेंगे आप क्योंकि सबसेधर डेट अब ही तक के साब महाराष्ट में है तो महाराष्ट में महाराष्ट में सबसेधर चीनी मिलें कोर्षण पूछा कि गलत मत करा देना आप लो पाचल आपके चका मेरा भी गलात हो ठीक है वार चेक कर लेना महाराष्टी सही है यहां तक तो सबसे अधर नासिक मनबाड पुड़े एहमद नगर मिराज सोलापूर कोलापूर इन जिलों पर आपका जो है सबसे अधर हैं फिर तमिल नाडवी चीनी उत्पादन में सबसे एक महात्पूर्ण स्थान रख रहा है जहां पर कोयम बटूर दच्छनी तथा उत्री अरकाड तिचरापली मदुराय आदी जिलों में 30 मिलों की स्थापना की गई है यूपीसी में कोश्चन भी आया था कि उत्तर भारत की जगे पे दच्छन भारत में आपका सुगर क केन जो पूरा इंडस्ट्री है यह होता जा रहा है इसका क्या कारण है ठीक है तो इसका कारण एक तो पहली बात वहां की जलवाय विसेश्था आप देखेंगे उधर का गन्ना और इदर का गन्ना है ना उधर की 15 गन्ना के बराबर करना से एक वहां पर सुगर जो है उच् सिफ्ट होती जारे क्योंकि गन्य की गुलवत्ता के कारट से ठीक है तो आप लोग ने गन्ना अभी साइद दच्छनबाद का गन्ना नहीं आप लोग ने चुआ हां मौका मिला की नहीं मिला अर इसर्फ वह भी वह अर आप लूज पूरायग की जो पुराइज पूरा प्रश्चि मिलें जी रो जी जी रोड़ दो फरोड़ती थैंड़ अच्या उसमें सब्सटे यह चीनी लगती है तेकि प्रोड़म यह हमारे ज़ितने मिले यह प्राइब इचले डेड़ दो साल जा अच्छा तो इसका अच्छा जो इसमें घर नहीं आज़ तो इसका नहीं ए सब्सक्राइब मुर्ची मिल जाइए जो जो इसमें आज़ इन अच्छा अच्छा तो बहुत सारी दिक्कते हैं इसी दिए सब लोग रोड पर बैठ है जाना है तो उसमें फिर चलते हैं मजबूरी नहीं जरूरी है मजबूरी क्यों है जाना है ठीक है नेक्स्ट अगला है आंध्र प्रदेश में भी आपका सुगर केन इंडस्टी है एक तालिस मिले हैं यहां पर जिनका केंद्री करण आपका गोदावरी क्रिष्णा विसाका पत्नम मेड़क निजामाबाद चित्तूर जिलों में अधिक हुआ है करनाटक राज्ज में यह उद्द्यों काफी उन्नत रहा है यहां पर बिलगाओं मांडिया बीजापूर बिला पर ब्रिगान अगरजिले में एक पूरी चीकंदर से चीनी बनाने का लोगाने का इस्थापित किया जा चुका है तिये था आपका गदना इंडश्ट्री ठीक है अगला है सीमेंट उद्द्द्यों ठीक है सिमें इंड़्यों को भारत में पहली बार जो है आदनिक ढंक से स आज भी बोला जाता है और भारत में जो पहला कार खाना पड़ा है पहला है 1904 में चन्नाई में लगाए गया जो असफल रहा दो तीन प्रियास हमारे असफल होते हैं लेकिन पता होना चाहिए ऐसे भी गुमाते हैं लोग ठीक है तो 1904 में चन्नाई में पहला कार खाना लगाए गया फिर 1912-13 के अवदी में इंडियन सिमेंट कंपनी लिम्टेड द्वारा गुजरात पोर बंदर में कार खाना लगाए ठीक है यह सफल रहा आपका 1912-13 में 1914 में यहां पर उत्पादन कारे भी प्रारम कर दिया गया प्रतम विशुद्य के दौरान कई सारे कार खाने लगे आपके किलिक निक्संद कंपनी द्वारा राइस्थान में लखेरी बूंदी पेक लगाए गया खाटाओ कंपनी द्व सार में उत्पादन बढ़ाने के लिए एसोचीएटेड सीमेंट कंपनी लिंटेड एसीड थापना की गई छीओ तो इसे छीओंध आपका यहीं का है 1934 पर बना था कि इसके पाद सीमेंट उद्धयोग कच्छा माल अधारी तो द्ध्योग जिसमें कच्छा माल क्या-क्या चाहिए इसमें चूना पत्थर होना चाहिए जिपसम होना चाहिए कोईला होना चाहिए यह प्रमुख है और इसके बाद जो है सिमेंट चितने भी इंडस्टी हैं प्रयास ही किया जाता है कि कोईला इंडस्टी या कच्छे माल के समय जहां पर चूना पत्थर हो जहां पर यह हो वहीं पर लगाए जाते हैं तभी आप देखेंगे मैयर वाले च्छेत में सिमेंट इंडेस्ट्री डिबलफ है कई जगहां पर ठीक है तो यह आपका जो है हो गया सीमेंट उद्ध्योग इसके बाद हाँ अच्छा अजादी के पहले हैं घरों पर लगा सकते थे घरों पर लगा सकते थे अच्छा आप नहीं लगाने के पर्मिशन लेने पर पहले बहुत सारा बताया ने पहले जो था सारा कुछ सरकार के अंडर में था बाद में इसको दीरे दीरे अगले हर बार इसको कम करते गए अब बनाया इन्होंने महारतने नवरतन और मिनी रतने कंपनिया ठीक है ये कंपनिया भी बनाई गई है तो महारतने कंपनिया वह होती है जिनका 300 वर्सव तक 25 करोड़ रुपए से अधि लाब में रहे company ठीक है और इनकी जो पर संपत्ति है total जो complete asset है इनकी कितनी होनी चाहिए 10,000 क्रोड रुपए के asset होनी चाहिए तो ऐसी company को महारतना company हमें हम क्या करते हैं ठीक है बदल देते हैं नौरतन company हो में भी क्या किया गया है इसमें भी बनाए गया कि भाई कम से कम इसमें जो है एक profit loss और इनके assets को ले करके तो निवेस लाब को ले करके भी बनाए गया भी बरतमान में कितनी जनकारी मुझे भी है दो यदि कौन सी बड़ी एक बार सर्च के लिए अभी ही हो जाएगा यहीं पर क्लास में clear हो जाएगा डालिए महारतना company है कौन कौन सी है ठीक है फिर एक परसन पढ़ेगा पूरी महारतना से हैं मिल गई किसी को की नहीं मिले सच के लिजिए अच्छा इंटरनेट का इश्यों है इसी लिए चेक फिर आप लोग कहेंगे कि पासवर्ड चाहिए बहुत आप लोग हूं ठीक है टोटल नौरतन कंपनियां कितनी है 17 के असपास है नौरतन कंपनियां और मेरी तनतना आ अगुँए मेरी मिनीरat Annarka में विदो कटेगरी बनाएगे मेनीरद रचना मिनी रचना तो तो इसमें भी जो है 18 कंपनियां जो हम देए टोपे हैं और मिनीरद रचना वन पे आपकी चंवन कंपनियां सब में बताए गया कि कि किसको कितना लाब होना चाहिए क्या्जिए तक एक वर्स में 30 करोड़ रुपए का लाब होना चाहिए ठीक है इस तरीके करके इन्होंने मानक बनाएं और बहुत सारी आपकी ठीक है तो कुछ आप टैप में लिख लीजिए भारत में सरप्रतम स्थापित उद्योग कौन सा इस कहां पर कौन सा पहला उद्योग लगा यह कुछ लिख लेजिए सबसे पहला कि 1879 में कागज का सफलकारखाना इस्थापित किया गया लखनव में कागज का पहला कारखाना आपका लखनव में लगाए ठीक है सर प्रथम इस्थापित उद्योग के नाम से लिख लिए इसको कहां पर कौन सा पहला उद्योग लगा है तो कागज इंडस्ट्री लखनव में कब रहा है 1889 में डूसरा लिखे कानपूर में 1876 में प्रथम आधनिक उनिवस्त्रकार खाना लगा गया कानपूर में 1876 में प्रथम आधनिक उनिवस्त्रकार खाना लगाए गया इसके बार नेक्स्ट बेतिया में 1903 में प्रथम सफल चीनी मिलके इस्थापना की गई बेतिया में थे कि 1903 में सफल चीनी मिलके इस्थापना की गई को साफिंग से बिहार में वि determined मदावरा में कि नई बेतिया में हमने चीनी मिलक का प्रथम प्रयास किया था डच ब्यापारियोंने मधावरा में लगा था सफल मधावरा लिखे यह गलत हो गया 1903 में प्रथम सफल चीनी मिल इस्थापित किया गया मधावरा में और बेतिया में 1840 में आधनिक चीनी मिल का प्रथम प्रयास डज व्यापारियों ने किया था उसको रहने देजिए अगला लिखे इस आठारची में भारत का प्रथम भारी इंजन संयंत्र स्थापित किया गया राची में अगला लिखे 1937 में देश का प्रथम ऐल्मूनियम संयंत्र लगाया गया जेके नगर में कि 1937 में देश का प्रथम इल्मूनियम संयंद लगाए गया आप लोग जानकाई देदू आप लोग नौ घंटे से ज्यादा बैठे हुए हैं नौ घंटे के अवधी हो चुकी हमें क्लास करते करते हैं कि समझे अपना एनर्जी पोटेंशियल आप लोग कितने पोटेंशियल वाले हैं अभी पढ़ेंगे भी लिख लेते हैं यह फिर पढ़िएगा आप पूरी रिष्ट खोल लीजिए पिर आप ही को दूंगा मैं पढ़ने कांपे प्रथम लगाए आपका जेके नगर पे यह प मनगर में मैं हम अ मोख सो अगला नेक्स्ट अथा शूत-उट निस सोच व्हाचा चान प्रथम निजि साहिंत लागा या यूनियन कारवाई लिंग तव्ष अथा सुचयन प्रथम निजिस अयंत्र नीजि मतलब प्रेविट कमपनि ने लगाया ट्रांबे में ट्रांबे प फिर 1854 में कावश जी डाबर द्वारा सूती वस्तर का प्रथम कार खाना लगा गया अगला नेक्स्ट ने भारत का प्रथम कृतिम रेशा सयंत्र स्थापित किया गया अगला है 1906 में देश का प्रथम सुपर फासफेट सयंत्रिस्थापित किया गया रानी पेट्ट तमिल नाड़ में रानी पेट तमिल नाड़ में 1906 में देश का प्रथम सुपर फासफेट सयंत्रिस्थापित किया गया चन्नाई में प्रथम सुपर फासफेट सयंत्र रानी पेट में 1904 में भारत का प्रथम सीमेंट सयंत्र कहां पे चन्नाई में अगर्मेंट बहुत सारे काम किये मेकर इंडिया कार्क्रम गौर्मेंट ने चालू किया इस दिशा में गौर्मेंट ने स्किल इंडिया भियान चलाया कि किस तरीके से आप लोग स्किल्ड हो जाएं कौर्मेंट ने फेम इंडिया फेम इंडिया जो है भारी उद्योगों और साज्मिक उद्यम मंत्री राले द्वारा अप्रेल 2015 में चालू किया गया तो विद्दुद बाहनों में तेजी लाने के लिए फेम इंडिया का सुभारम किया गया इस टार्ट अप इंडिया का रिक्ट्रम 15 अगस 2015 को लाल किले में प्रदान मंत्री जी ने ठीक है इसके बाद इंडिया का यह जो है आपका बाबु जग जीवम राम के जन्म दिवस पे 5 अप्रेल 2016 को प्रारम किया गया था फिर इस टार्ट अप उद्यम योजना यह प्रारम की गई आप लोगे बहुत सारी चीजे गवर्मेंट लेकर के आई ठीक है इसके बाद आपका बहुत सारी कंपनियां है जो दोगीक मसनरी निर्मार कंपनिया जो बड़ी-बड़ी और दोगीक मसीनों का निर्मार करती है ठीक ह इसके बाद जो है आपका बहुत सारे सामीक छेत्र के सहिंत्र हाँ पहले कुछ पढ़िए दस के दसों नाम पढ़ेंगे यह बैठके बैठके बस हाँ और क्या आप पढ़िए दस-दस महारतना पढ़ रहें न आप पहले महारतना नौरतना कौन पढ़ेगा 17 ठार कोई बात नहीं पढ़िए अच्छा उन्सी में अपग्रेट कर दिया होगा इन्होंने टोटल कितनी हैं महारतना महारतना दस और यह 14 नौरतना 14 तो यह दोनुं लिख लो कहीं पर लेकलो सिर्फ इतना लिख लो महारतना आपकी टोटल दस है आप आप से यह ना डेटा सही जगह से ले रहे हैं ना गूगल को मैं सही थोड़ा ना मान तो साइट कौन सी है गूगल कोई बात नहीं नाम बताइए आप सारी सभी का भारत है वी लेक्टिक यह बेल हो गई ठीक है नेक्स्ट भारत पेट्रोलियम कर्पोरेशन लिम्टेट नेक्स्ट कौन थी पोरिंग अच्छा हाँ ठीक है नेक्स्ट ठीक है पावर ग्रेड वाली नहीं है जोड़ी है मेरे ख्याल से एंटी पीसी तो पहले से भी थी एंटी पीसी नहीं नहीं है एंटी पीसी पहले भी थी आठ में भी रही है चलिए ठीक है उसको रहने दिजिए नौरत न छोड़ दीजिए को ज़रत नहीं है ठीक है तो दस महारतना है नेक्स्ट आपका अगला कौन सा है आगे हम लोग देखेंगे आपका बहुर भारत सरकार के द्वारा उर्बरक निगम भारती उर्बरक निगम ठीक है उर्बरक च्छेत्र को लेकर के नई यूरिया नीती 2015 में भी आई थी भारती उर्बरक नियांग के स्थापना की गई उन्निस इंक्यानबे में उन्निस इंक्यावन में कितनी है यह यह क्या है कर रहे हैं आप लो नहीं तर यह तरही है अब यूप बाढ़ा है वन फोर एक सोन चास एक सो तिरसट हो चुकी है उत्तर प्रदेश में नंबर एक था नंबर दो करवा रहे थे आप डेटा है अधी अपडेट हुआ है उत्तर प्रदेश में 163 हैं टोटल मिलें कोई बात नहीं आप लिखके मुझे स्क्रीन सॉट कीच के बाद में भेद दीजेगा मैं बाकी देखके सारी जितनी भी अभी जैसे डेटा को लेकर इशू है ना तो यह सारा कुछ एक बार देख लेंगे कोई शू नहीं है यह बाद में देख लेंगे यूपी में अब सबसे ज़्यादा चीनी मिले हैं उत्तर प्रदेश में है ना चीज चलिए तो भारती उर्बरक निगम लिम्टेट के बारे में लिखे इसकी स्थापना उनी स्विंग क्या और भी देश का सबस रहे राम गुंडम चौथा है तल्चर ठीक है कई जगे पर इसके स्थापने हैं अगला हिंदुस्तान उर्बरक निगम इसके भी कारखाने बरावनी बिहार में नाम रूप अशम में हल्दिया पश्यमंगाल में बाकी इफको का नाम आप लोगों ने सुना होगा इफको क्या है भारती क्रिसक उर्बरक सहकारी निगम इसके बारें भी लिख लो भारती क्रिसक उर्बरक सहकारी निगम इसकी स्थापना हुई उनीसो सरसथ में अच्छा उर्बरक और खादमिक अंतर होता है कि नहीं होता उर्बरक और खादमिक अंतर है खाद क्या होता है खाद रसानिक होता है खाद प्राक्तिक पदार्थ है जैसे गोबर है मानो अस्पिस्ट है पौधो क्या उसेश है इनके बिगिटन की सुरूप जो बनता है खाद यह है और जो उर्बरक होता है अकार्बनिक लवन होते है इसमें ठीक है इनका उत्पादन फ फासपूरस पोटेसियम इनकी प्रचुरता होती है ठीक है तो खाद आपका नेचुरल चीज़ है और उबरा और बरा कापका ठीक है तो हरित क्रांती के बाद इस उद्योग में सबसे ज़्यादा तेजी आई थी अगला आपका कागज उद्योग पेपर इंडस्ट्री तो कागज उद्योग का प्राचीर कुटिर उद्योग के रूप में रहा है पहले से ही तो पहला कार खाना 1716 में चन्नाई में लगाया गया था ट्रंक वार में जो सफल नहीं रहा विलियम कोरे ने लगाया था ठीक है आशफल प्रयास था लेकिन आपको जनकारी होनी चाहिए चन्नाई के निकट जो है ट्रंक वार पे लगाया इहनोंने विलियम कोरे ने 1716 में ठीक है फिर सफल का रखाना मैंने लिखवाया ना एक 1889 में लगाए गया ठीक है फिर इसके बाद टीटा गड़ में 1881 इसके लिए भी इसका कच्चा माल क्या है ठीक है वहीं से आता है कि नेक्स्ट अगला आपका है कि इंडुस्ट्री अखबारी कागज ठीक है रासायन यहां पेट्रो केमिकल कि तो इसको लेकर के भारत सरकार के कई सारे निगम हैं जैसे हिंदुस्तान हिंदुस्तान अगलिक केमिकल्स लिम्टेड है ऐसे बहुत सारे हैं जो गवर्मेंट के इस पे काम कर रहे हैं आसम गैस क्रैकर पर योजना हिंदुस्तान फ्लूरो कार्बन लिम्टेड नेक्स्ट है आपका रेलवे उपकरण यह आपका इंपोर्टेंट है कि तो रेलवे उपकरण में सबसे पहले लिखी एक कंपनी बनाई गई थी आपकी रेलवे से संबंदित उपकरण पहले विदेशों से मंगाई जाते थे भारत तात्म निर्भर नहीं था तो आत्म निर्भर बनाने के लिए जहारखंड के सिंग भूम जिले में पैंसिल सुलर लोकोमोटिव कंपनी पैंसिल सुलर लोकोमोटिव कंपनी 1921 पे फिर इसके बाद 1945 में टाटा समूह ने बनाया टाटा इंजिनरिंग एम लोकोमोटिव कंपनी टेलको फिर 1950 में आपका बना चितरंजन लोकोमोटिव वक्स पशिमंगाल में चितरंजन लोकोमोटिव वक्स 1950 में बना मही जाम नाम किस्थाने पशिमंगाल में वहां पर है इसके बाद 1961 में बिजली के इंजन बनाया ने जाने लगे और इसको लेकर के कि 1961 में डीजल लोकोमोटिव वक्स मरुवाडी में बनाये गया वराणसी के पास है मरुवाडी यहां से जाती है ने बहुत साइट मरुवाडी एक ट्रेन का नाम ही है तो बनारस का एक आगामी स्टेशन है उसी में उसी का हिंसा है मरुवाडी । अचा नाम चाहे नाम ँववी ट्रे लौकष्यी गाजयाबाद का अच्छा Mi काम बचा एंड़्उ के काली टाइम पे नाम बदल रहे हैं गाजय ऒबात कब आएंगे पता नहीं इसका नाम रख दें क्या रखना अच्छा फिर गाजयवाद पकाएंगे गाजयवाद के स्थापना की थी मुगल सासक औरंग जेप को सुबेदार थाहां पर गाजु अद्दीन यह जानकारी उनके पास पहुंचे कि यह उनके नाम पर यह तो बदल देंगे फिर उसी के नाम पर गाजयवाद सहर का और नाम होगा नेक्स्ट आपकी है रेल की पट्रियों का निर्मार करती इस्टी लफर्टी ऑफ द्वारा की जाता है पिर टायटा इन के दौरा किया जाता है नों ठिंग जोड़ि आप इसे अप नेक्स्ट आगे जलते हैं है और लिखना एक ले एक योजना भी आपके चलाई गयी अस्ताद योजना उस्ताद योजना इल्प संख्यकिक को ध्यान में रख करके गया हैं उनसे संबंदित हांस्त कला हैं उनको बढ़ावा देने के लिए केंद्री अलब संख्यक कल्यान मंत्राले के द्वारा उस्ताद युद्न चलाई गई है यह आपका कुटी रुद्योग को ध्यान में रख करके चलाई गई है इसके बाद भारत में हैं जलयान सिप 141 में 1941 में सिंधिया इस्टीम नेविगेशन कंपनी द्वारा थीके वायूआन उद्योग वायूआन उद्योग में लिख लिजे वायूआन निर्माड का प्रथम का रखाना 1940 में बंगलूरू में हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी जिसका नाम अभी है हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेड है यही है देश में वायूआन निर्माड का पहला कार खाना है हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी जिसका बरतमान नाम है हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेड है ठीक है तो पांच इकाईयां हैं बंगलूर में आज के इस समय इसकी टोटल जो काम कर रहे हैं एक आपका है मोटर गाड़ी उद्द्योग मोटर वेहिकल इंडस्ट्री तो मोटर वेहिकल इंडस्ट्री में आपको पता है कि सबसे अग्रणी इस्तान है मारुति का ठीक है जब से मारुति आई है तो लिखे भारत में मोटर गाड़ी उद्द्योग की शुरुआत 1928 में हुई तो एक कमपनी थी जनरल मोटर्स कमपनी उसके द्वार प्रावर्म हुआ यह मुंबाई में जनरल मोटर्स कमपनी के स्थापना की गई कब की गई 1928 में जनरल मोटर्स कमपनी 1930 में चन्नाई में फोर्ड कम्पनी स्थापित की गई फोर्ड हाँ वोर्ड विदेशी है वो लेकिन वह आली फोर्ड नहीं है स्थापना की गई उनीच्व च्वालिस में हिंदूस्तान मोटर्स लिम्टेड के स्थापना की गई तो अभी टोटल कितनी है अभी हिंदुस्तान मोटर्स है कुलकाता में फिर आपका असोक लेलेंड का नाम आपने सुना होगा चन्डवी में यह टाटा इंजिनरिंग हर जगे पे हैं टाटा हर जगे पे यहां पे भी है जमसेदपूर पे महिंद्रा एंड महिंद्रा का नाम आपने सुना होगा यह भी है मारती उद्द्योग आपका इसका यहीं पे गुडगाओं हरियाना में इसका प्लांट ठीक है मारती और मारती का सनराइज इंड़स्ट्री बंगलूरू में है और बाकी और भी बहुत सारे कार खाने इनके जगए-जगए लगे हुए लेकिन जब से मारती आई है उसके बाद इसमें करांती जीयों की तरह हुआ है सबसे सस्ते वेहिकल निकाल के इसने टाटा ने कोसिस की लेकिन नैनो फेल हो गया नैनो का प्लांट बंद भी हो गया आपको साथ पता हो पिछले साल एक गाड़ी भी की थी लागड़ान में एक भी न पर गया सॉप्ट्वेर इंडेस्ट्री हमारे यहां पर है ठीक है जैसे कि आप नोड़ा पर पूरा आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलोजी यह सॉप्ट्वेर टेक्नोलोजी पार्क के टौट पर डिवलप किया गया है तो भारत में कई जगे पे ऐसी छेतर हैं जहां पर हम जैसे आपका पूरा बंगलोर है सिलकान बैली के तौर पर पूरा डेवलप किया गया है तो भारत सरकार के द्वारा अब देखते हैं हमारे देश पर जितना भी हमारा कंट्री पर जो सर्विस सेक्टर है आउट्सोर्सिंग पर जिंदा है आउट्सोर्सिंग मतलब हम विद सब्सक्राइब भारत से हो रहा है तो आउट्सोर्सिंग पर पूरी इसको लेके भारत सरकार की बहुत सरी योजना है ठीक है तो यह हो गई आपकी प्रमुक जितनी भी एक अब बात करते हैं परिवाहन प्रणाली उद्योग उद्योग खतम ठीक अब अगला है परिवाहन प्रणाली देश में समाजी कार्थिक भीकास में सबसे मात्पूर्य योगदान है कि नहीं है कि नहीं है तो कम दूरी मद्यम्य सबसे सुगम और सस्ता साधन के तौर पर आपका कौन सा है सड़क परिवहान है तो सड़क परिवहान सबसे विश्वसनी भी है खुद चला के भी जा सकते हैं तो ऐसे में यह सबसे महत्पूर्ण ट्रांस्पोर्टेशन के देखा जाए तो उसमें इसका एक सबसे मड़ा योगदान है तो भारत सरकार ने तीन वर्ग में क्या किया सड़कों का निर्मार्ड किया पहला राश्टी राजमार्ग ठीक नेशनल हाइवेस इसको लेकर एक संस्ता है आपकी कौन सी है एनेचे ठीक है दूसरा है आपका राज महामार्ग इस्टेट हाइवेस और तीसरा सीमा वर्ती सड़के जो भारत के जितने भी सीमा साजा करने वाले देश हैं उनसे जो समय तो इसको लेकर संस्था बना दी गई है बॉर्डर रोड्स और ब्रो तो उसका काम रहता है बॉर्डर में निर रख रखाओ का अदाई तो भारत सरकार द्वारा निभाय जाता है और इसके ही लिए बनाए गई है केंद्री लोक निर्मार विभाग बनाए गया है जिसको क्या बोलते हैं CPW CPWD यहां पर गाजियावाद में इसका मुख कारयाल है CPWD का CBA Academy के जस्ट बगल पे ठीक है इस दलहौजी के द्वारा जो है सबसे पहले यह बनाए गया इससे पहले भी मुगलकाल से पहले सेरसा सूरी ने भी एक बनवाया था सिंदुगाटी सब्वता से लेकर बंगाल राज सोनार घाटी तक उसने एक रोड बनाए जिसका नाम दिया ग्रांट ट्रेक रोड ठीक है अ एनेच वण आपका जो है और एनेच टू दोनों मिलके ग्रांट रोड का निर्मार करते हैं तो इसी को लाड लहौजी ने बाद में पूरा निर्मार कार इसका कराया इससे पहले भी आप और जाएंगे तो इससे पहले उत्त्रापत और दच्छिना प्रत करके दो मार्ग थ सूड़ते ठीक है तो ढ morale tech रोड आपका ये दो खंडों में विवजी था है पहली आपकी दिली से अमरस्तरत तक है ऐसे हिलंग है और दूसरी आपकी जो है डिली ससे कॉलकाता तो दिल्ली से कॉलकाता अब इन्होंने पूरे नाम बदल आपको पता हो अब एनेश 24 था ये भारत का सबसे चौड़ा हाइवे काजियाबाद से होके जा रहा है आपको बताओ चौदा लेन का बन रहा है ठीक है अब इसका नाम था नाम बदल के नहीं कर दिया पता नहीं क्यों किया अब इसमें नाम बदलने का क्या मतलब बनता था एनेश टू जो था उसका नाम नहीं को कर दिया किसको किदर मलब पता नहीं दर डाल दिए अब नाम बहुत जदा कंफ्यूजन नाम को लेकर कोई भी गूगल भी नहीं बता रहा है क्योंकि पर्टिकुलर जो नाम थे अभी नाम को लेकर इनकी साइट में भी इस पश्टता है नहीं है जैसे एनेश सेबन पहले भारत का सबसे लंबे आई बहोता था अब एनेश परिवान के साधन है पहला है स्थल मार्ग दूसरा है जल मार्ग तीसला है वायुमार्ग में देखी तो सड़क परिवहन रेलवे और पाइपलाइन पाइपलाइन के थू परिवहन तो होता है तेल का परिवहन उसमें ट्रांस्पोटेशन कोई चीज संसाधन जा रहे हैं उ उसे पेट्रॉलियम का पाइपलाइन भी शादिए उससे अपको जरूरी रखेशं कोई से सब्सक्राइब लोका तो पाइपलाइन भी तो इजी है उससे भी कैरी फारवड हो रहा है अन्हीं तो पता चलता कि घर में अभी पाइपलाइन लगी तो पानी इजली आ जाता है आप लोंके और नहीं पता इंतजार करते कि कब आएगा टैंकर तो पाइपलाइन भी परिवहान का एक बहुत बड़ा बरतमान में साधन है अप्टिकल फाइबर जो आपकी सब पाइपलाइन के थ्रू आई हुई है या फी गैस अब आपकी प्राक्तिक गैस भी आपके घर पे लग गया होगा यदि आप सहर में रह रहे हैं तो आपको हर ज प्रागरी जलमार्ग है जवाब बैठेंगे उसमें और अन्ता इस तिलिए जलमार्ग भी विक्सित किया जा सकता है देश के अंदर नदियों को ही हम क्या कर सकते हैं परिवहान योग बना सकते हैं वाइव मार्ग दो प्रकार का एक तो घरेलू परिवहान दूसरा अंतर र करूर ने की थी संचालन रच्छामंत्रा ले करता इसका साथ मही 1960 को यह बना था काम इसका क्या है देश की सीमा वर्ती सडकों का और हवाई पत्तियों का निर्मार करना तो लिख लिए इसके बारे में थोड़ा सा लिख लिजे इसके बारे में सीमा सडक संगठन बी आरो ब क्यां परने चाही काम नहीं करती क्या क्यों क्ये इसके रिके तो इसको इसको लिखलाई इसमें देश के सीमा और निर्मार करना वूतान में सब्स fed тр प्रोजेक्ट हीरक चला रहा है और भूटान पर प्रोजेक्ट दन तक चल रहा है प्रोजेक्ट बीकन चला रहा है जो आपकी बहुत सारी साइनिक चानिया चानिया है जो कि आपकी पुर्वत्तर राज्य में वहां पर भी काम कर रहा है ठीक है तो कई जगर पे जितना भी सीमावर्ति छेट पर काम यह करता है क्यों रच्छा मंत्रा लें फौजी भाई है अपना जो है निपट भी लेते हैं कोई सीमा में आ जाता है नहीं तो इनके 5600 किलोमीटर लंबी सड़क है वैसे लगतार जैसे की नितिन गटकरी साब को सुनो तो बताते हैं कि हम प्रद्दिन 27 किलोमीटर डेली बनाते हैं सड़क प्रद्दिन के इस तरपे उन्होंने अपना टार्गेट रख रखा है तो अभी निरंतर काम इस पर चल भी रहा है व सक्षित मैं से कीओर 2% से इनका है तो देश के शंपूर जो सड़ परिवहान का है ठीक है जो आपका सड़क परिवहान है ब्र motherboard का 40% सड़क परिवहान से होता है कुल परिवहन यानि ज्यादत तो लोग विश्वास किस पर करते हैं सड़क परिवहन पर ठीक है तो अभी बर्तमान में देश में कुछ 75 राश्ट्री राजमार्ग है जिसमें 14 अभी प्रस्तावित हैं ठीक है राश्ट्री राजमार्ग सात पहले सबसे लंबा हुआ करता था अब इनेंच 44 है आपका ठीक है कस्मीर से कण्या कमाई तक जाता है बस यहीं लिख ली ज़िए और क्या बताने इसमें ठीक है नेस्नल हाइवे पहले यह क्या होता था इसका पहले नाम क्या था था पहले वन ए होकर के आता था यह वाने आता था आपका यहां तक अमरशर तक वाने के बाद एनेच वन से दिल्ली तक आता था दिल्ली से अमर फिर वहां से एनेच टू हो जाता था पूरा चेंज कर दियें नहीं पता कहां पर क्य बाता को तो एक स्वाइडिम जो है चतुर्भूद योजना बनाई गई ठीक है इसके बाद कि बाकी कुछ लिखना ठीक नहीं है आपका क्योंकि अब मैं आपको लिखाऊंगा में पास डेटा जो है वही है अब जिसे एनेच 47 भारत का सबसे छोटा राजमार्ग था क्योंचाई किलोमीटर का है जो बिलिंगटन द्यूप से केरल को और कोचीन तक जाता है बस केरल के छोटे से हिस्से में नहीं नाम बदल दिया होंगे लिखना चाहों तो यहीं लिख सकते हो आप लेख लीजे बाद में आप देख लीजेगा चेंज कर लीजेगा एनस फोर्टी सेबन भारत का सबसे छोटा राजमार्ग है यह मुझे नहीं समझ मांग है यह क्यों किया इन्हों ने राजमार्ग का चेंज करने का कुछ अभी कि पिछले एक-दो साल पहले हुआ है कि छे किलोमीटर लंबा है जो विलिंगिटन केरल से कोचिन तक जाता है कि पले बहुत आसानी से हम क्या करते फें डिली से निकलते थे इन्स टूप बाट ते कोलकाता पहुंच जाते ठिक है फिर यह上 से अधर और से मुंबाई इनेस चले जाते थे ठीक है Hey फिर हम ठाडे से मुंबाई से चन्नाई जोड़ता था जाते पहुत आसानी से हमिस लोने पर भी नहीं मिल रहा है यही डेटा दे रहा है हर जब पी डेटा दे रहा है ठीक है अगला लिखे नहीं सेवन भारत का सबसे लंबा राश्टिया इस फोटीफोर लिख लिए ना अपने नाम बदना अच्छी कोई बात ने पहले बनार्सी से कन्या को आई था बदल गय हुआ है अने एक्सप्रेश रहे हैं यह नहीं है अग्रस नहीं स्टू है नहीं स्टू है नहीं स्टू आपका जो है यह यह वाला पूरा रूट जाता है ना बुलंसहर से होता हुआ है यह पूरा बुलंसहर अलीगर्ड होता हुआ जाता है कानपूर और कानपूर से फिर आपका इटावा कानपूर से निकलता है हाँ क्या हुआ हाँ वो नाम बदल गया उसका है नहीं कर दिये बता दिये यह जाके यह चीज़े बहुत है ठीक है तो राश्टी राजमार्ग विकास नीती है जिसके तहट जो है भारत सरकार के द्वारा एनेच ने लिख लिए इसके बारे में देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश से, सरकार ने दस्मी पंचवर्सी योजना में राश्ट्री राजमार्ग विकास कारक्रम प्रारम भी किया है और मैं आपको दिखा भीदू मैफ आफ इंडिया का मैं लेटेस्ट आपको दिखाओंगा उसको भी नहीं पता है उसमें भी जितना भी डेटा मैफ एंडिया का उसकी साइट से मैंने डेटा उठाये भी था ये कहां पे थे अप 10 वी पंचवर्सी योजना के दोरान भ्यापक व्यापक राश्ट्री राजमार्ख विकास कारकरम सुरू किया गया राश्ट्रिय राजमार्ग विकास कारक्रम सुरू किया गया नेक्स्ट यह परियोजना देश में संचाली तब तक की सबसे बड़ी परियोजना है संचाली सबसे बड़ी परियोजना है इसका संचालन भारतिय राश्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरण ने चयाई द्वारा किया जा रहा है इसका संचालन भारतिय राश्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरण ने चयाई द्वारा किया जा रहा है बीस्थो का सब्से अंचा रेल्पुल भी बना जा रहा है ठीक है बीस्थो का सब से उंचा रेल्पुल बनाए जा रहा है ये मडिपुर के नोनी में और लगवग 141 मीटर ऊंचा है और अभी जो है जो बरतमान मेंश्ग का सबूंasmांचा उचा पुल रेल पुल वो है यूरोप में ठीक है लेकिन अभी भारत में इसको लेकर के काम किया जा रहा है एक और भारत सरकार ने काम किया से तु भारतम योजना का प्रारम किया है इसके तहत राश्टी राजमार्गों पर पुलों का निर्माड किया जाएगा ठीक है तो से इसके तहित क्या है सड़क परिवान हुआ राजमार्ग मंत्राले द्वारा सड़क परिवान हुआ राजमार्ग मंत्राले द्वारा सागर माला सिपिंग प्रोजेक्ट मॉडल पर आधारित सागर माला सिपिंग प्रोजेक्ट पर आधारित सिपिंग प्रोजेक्ट पर आधारित भारत के अंतर राष्टी सीमा छेत्रों को सडको से जोडने के लिए भारत माला पर योजना पर कारे किया जाना है तीस अपरेल 2015 को शुरू की गई थी योजना तीस अपरेल 2015 को प्रारम की गई अब देखो करना क्या है इस से जितने भी अंतर राष्टी से जैसे मिजोरम से सुरुआत करते हैं मिजोरम मडीपूर नागा लेंड अवडाचल प्रदेश अश्रम सिक्किम जितने भी सीमा जो सीमा से जुढ़े हुए इधर से देखें तो इधर से क्या आपका गुजरात है गुजरात के बाद राईस्थान के पंजाब है पिर इधर ऐसे करके रोड़ बनना नहीं है पूरी एक क्यों सीमा पर यह ऑ्पूरी जो इतलीए सीमा इसको मिंया करना यहाइन भारत माला पर्योजना भारत माला ठेक तो भारत माला पर्योजना के बतलब है कि इनको आपसे में जोड़ो पस्षिम रिखोम ही समनेथा ऊच्छेट अगला नेक्स्ट है आपका देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेवे एक्सप्रेस वे जो बनाये गया है इसको बोला जब इसका काम सुरू हो चुका है गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना जेपी इंफर्ट्रेक्ट के द्वारा बनाया जा रहा है और यह आपका आगरा लक्ष्णव एक्सप्रेस वे की सफलता के बाद यह गंग ग्रेटर नोड़ा से बलिया तक प्रस्तावित है लिख लिए इसका यह एक्सप्रेस जो आपका लखनव आग रहा है उससे भी बढ़ा है चाहिए चालू हो गया अब पांच परियोजना को प्रारम मलब प्रस्तूत किया था मायवती सरकार ने 2007 में उसने प्रजेंट किया था लेकिन बाद में जो है परियोजना काफी लंबे बिवाद में जमीन बिवाद और दुनिया वर की चीज़ें जेपी इंफर्टेक्ट ने इस पर काम भी शुरू करने की 30,000 कर 2014 को लिख लिए इसको स्विकृति प्रदान कर दी गई पांच अक्टूबर यह सपा सरकार में इसको स्विकृति प्रदान की गई थी पांच अक्टूबर 2014 को इसको स्विकृति प्रदान कर दी गई यह आठ लेन का होगा यह 8 lane का होगा प्रवेस वा निकास नियंतर्ण प्रणाली पर अधारेत देश का सबसे बड़ा express way होगा तो देखे कहां कहां से जाएगा greater noida के बाद बुलन सहर बुलन सहर के बाद यह जो नरौरा वाला च्छेत्र है बुलन्सहर नरोरा, बदायू, फतेगर, कन्योज, बिठूर, उन्नाव, उचाहार, भधोही, मिर्जापूर, चुनार, गाजीपूर, रामनगर, फिर बलिया, बलिया कहां पढ़ता है पता है आपको, सबसे उत्तर प्रदेश का सबसे कैसा सहर है, कौन से जिला है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया है, तो कहां से शुरू करेंगे, हम ग्रेटा नोड़ा से कहां ले जाएंगे बलिया, यह आपको कहां जाता है, ग्रेटा नोड़ा से चलू होता है, यमना एक्सप्रेस है, और कहां खतम होता भी लखनाव में, इसको भी हम एक्सपैंड कर रह जाएगा यह बलिया तक जाएगा उत्तर प्रदेश के अंतिम किनारे तक तो लिख लिए प्रवेश वा निकास निहंतरम प्रणाली पर अधारित देश का सबसे बड़ा इसके बाद अगला है रेल परिवान रेल ट्रांस्पोर्टेशन तो इसका तो एक ही आदमी को जाता है डाल लाड लहोजी को ठीक है तो लिख लिजिए इसके बारे में थोड़ा से दो चार बातें तो देश में जितने भी विसालतम समार है बड़े मात्रा पे जो परिवहान होता जैसे अब लोहा इंडस्ट्री है तो अपना माल जो है ट्रांस्पोर्टेट करने इधर से उधर बेजना तो उसके लिए वह रेलवे का अंत्रिक परिवहान में सबसे बड़ा रोल अदा करन नहीं तो आन्टा अप रेलवेय आपको सबसे सुरक्षित और सबसे सस्ता और सबसे आपको मलब सबसे बड़ी परिवहान सुभिधा के तौर पर आता है इसका विकास लिख लिए सबसे पहले किस ने करवाया विकास देखो प्रारम होता हम लोगों को जनकाई 17 डिखाई और उसने यहां पर काम वी प्रारम कराया बाइस दिसम्बर निस्वंग यावन को पहली रेल गारी भारत में चली इंद्धि लेकिन ओं मालhen इंतु Coming च्हाँ थे था हां रहन है चलि भारत में रेलवे के विकास के दीसा में सर पर्थम प्रयास hypoc ही 823 रहत में रेलवे की का सकी दीसा में सर पर्थम प्रयास 1944 में तद्कालिन गवर्नर्ज लाड हार्डिंग ने ऑठारा सुवाली जो में उन्नीस बोलूँ अठारा सुनना आपको पता है दस घंटे हो चुके हैं ठीक है तो सका प्रभाव दिखे का दिमाग में में निजी कंपनियों के समक्ष रेल प्रणाली के निर्मार का प्रस्ताव रखा था कि देज में पहली रेल गाड़ी का परिचारन 22 दिसंबर 1951 को किया गया 950 को किया गया spend consider record किया गया जिसका प्रियोग रूरुड़की में जिसका प्रियोग रूरुड़की में निर्मार काctar रें दू माल डूलाई है उति पि किया गया ओथार सुर्थ में सबसे पहली माल गाड़ी चली इसके बाद नेक्स्ट कि एतिहासिक द्रिश्ट से भारत में प्रथम रेलमार गठारसुत तिरपन में प्रारम हुआ कि मुंबई से थाने कितना 34 किलोमीटर 34 किलोमीटर ठीक है तो यह आपका जो है लगबग यह हुई थी शुरुवार फिर इसके बाद अब कुछ बस ऐसे लिख से दच्छिन भारत में रेल की शुरुआत एग जनवरी सोल पंन craft में मदरास रेलवे कंत्पनी के दौरा कैं evaluating 1991 में भारती रेल रश्टी करने ने फिर दिर sh legal गया यह presents भारत सरकार ने कहा जाने ऑजादी के बाद की यह यह भारत सरकार की संपत्ति है कब किया ग्या उन्यावन च्पान इसका रश्टी करन वही चलता था पूरे भारत की रेल परणाली को 17 जोनों में बाटा गया है ठीक है यह भी बढ़ गया है अच्छा तो 18 जोनों में विवाजित किया गया है और इस्थानी रूप में बहुत सब्सक्राइब भारत के विविन राज्यों ने मेंट्रो सब्सक्राइब भूमीगद भी है हूं के ऊपर है भारत की पहली पिर इसनल कहा चल रही है मोधिपुरम पहली भारत की रिजनल रेल यहां पर यहीं पर गाजियावाद से होके जा रही है सराय काले खांसे लेकर के मोधिपुरम तक मेरट में ठीक है तो पहली मेट्रो रेल कहां चालो हुई भारत में कॉलकाता कॉलकाता है 1984 कलकता में मेट्रो रेल वी की प्रारंब होती है ठीक है सबसे पहले और इंद्रा गांधी ने दमदम छले के टोली गुंग 2002 को सहाद्रा से 30,000 कोड तक में पहली पहली मेट्रो आपकी चली थी यहां पर आराम हो गई थी तो अब तो इस समय दिल्ली खूब धन SEC बैसमे कोशने पर सफके हुआ दdoo रही है यलो लाइन वैलेट म्लाइन ग्रीन लाइन जितनी लाइन सारी लाइनों में ठीक है टीसरी मेट्रो रेल आपकी कहां पे है बंगलूरु में डैबलब हुई नम्म मेट्व के सब्सक्राइब करने हैं अगली ने मेट्रो जैपूर में प्रारम उत्तरप्रदेश्वालों ने प्रयास किया मेट्रो संचालित करती है तो पर्टिकुलर जैसे एक इस्थानी वहीं के अथर्टी करें तो लखनाव मेट्र परियोजना जो है दिसंबर 2015 को प्रदानमंत्री जी के अध्यक्षता में लखनाव मेट्रो अभी आप देखते हैं बहुत सारी यम्यू चलती है लोकल मेट्रो कि लोकल रेल जो है आपकी यहीं पर से भी आता है प्रबंधन को ले करके प्रथम एक्सप्रेस वे यह जो नोड़ा से ग्रेटर नोड़ा जो यमने एक्सप्रेस वे हैं अच्छा यह वाला बना हुआ ताज एक्सप्रेस जानकारी नहीं है देखना पड़ेगा अच्छा हो सकता है कोई दिक्कत नहीं है इसके बाद आपका नेक्स्ट पुरोत्तर भारत में आपका भी रेलवे पहुंचनी चालो हुई है ठीक है पुरोत्तर भारत में आप देखिए इतना बड़ा विकास हो गया डि अब जाके जब मोदी सरकार आई तो फिर इस गौवर्मेंट ने पुरोत्तर भारत में रेल सेवा प्रारम की कब 2014 में 2014 में ही आपकी पुरोत्तर ठीक है आपको यदि अभी जाना हो यहां से पुरोत्तर तो आप कहां तक जा सकते हैं मुश्किल से इटानगर एदी जाना हो और उडांचल प्रदेश तो आप कोई ही नहीं ट्रेन ही नहीं है वहां के लिए उससे पहले एक बना रखा उन्होंने नागर होल करके ऐसे कुछ बना या तो गुहाटी तक जाए गुहाटी के बाद फिर अपना पकड़िए लोकल जो ट्रांसपोर्ट है और नहीं तो एक इसे करके कुछ बना हुआ है एयरपोर्ट भी नहीं है आपको साइध पताओ जानकरी घरेलू उडाने नहीं चलती वहां पर अउडांचल प्रदेश में रक्षा डिफेंस के अपने बने हुए हैं तो आपको जाना है तो तेजू एयरपोर्ट आपका पड़ता है यहां पर सफ्हार सब्कर्द करें तो इसको मजबूत नहीं किया जोड़ा नहीं ट्रांसपोर्टेशन किया क्यूं नहीं किया ड़तीतर सबस्टे लोग सब्सक्रां सबस्गाइब करों traveler कि यहां पर काम कर रहे हैं ठीक है इसके बाद आपका युनेसको की सूची में भारती रेलवे कई रेलवे आपका जैसे की दार्जलिंग हिमालियन रेलवे इसको ट्रॉय ट्रेन के नाम से जानते हैं यह आपका युनेसको की सूची में समलित है सीवाजी च्छत्रपती सीवाज बाकर श्iegen के नाम से लाहाब जाता है इसको भी आपका जो है युनेस्कों नेगोशित किया ist तो वर्ण को ठीश ए आपका ठीक है बाकी 18 जोन नंए नाई दिल्ली ब्सक्री जोन अधार जेपूर उत्तर पश्मी जोन इसके अलाव गौर्मेंट का काम अब यह है गौर्मेंट हैं परियोजना चला रहे हैं परियोजना के तहद भी जोड़ने का प्रयास कर रही है सारी चीज़ों को पर्टेन अधारित बहुत सारी हमारी चला जाती है जैसे पहले सॉन हुइल यह आपकी जो है 26 दौनरी 1982 को पहली बार पहले सॉन हुइल्स प्रारम की गई स्टीम इंजन से चलने वाली इस ट्रेन को राजिस्थान यात्र के लिए बनाया गया है एक रॉयल राजिस्थान है य उन्हें बता यहीं जगह मिले ठीक है तो राजिस्थान रॉयल के नाम से भी एक ट्रेन चलती है भी बहुत इनका महंगा होता है महराजय एक्सप्रेस चलती है मार्च 2010 में प्रारम की फेरी क्वीन चलती है आपकी दिल्ली से अलवर की यात्तरा के लिए ठीक है वास्म चैरियट चलता है इसमें जो हैंपी के जो यह आपका पूरा करनाटक वाले चेतर में चलती है हमपी के जो बिठल मंदिर है उससे बनाए गया पुरा उसके रतों से यह पूरा इसका नाम गोल्डन चैरियट रखा गया है इसके अलावा गवर्मेंट के द्वारा इस समय जो आपका एक बुलट ट्रेन परियोजना यह सब आपका है जो घरेलू परिवहान को लेकर करके गवर्मेंट के द्वारा अलग से कॉरिडोर बनाया जा रहा है कि जैसे वह जैसे अभी क्या होता है कि पर्टिकुलर जो स्टेशन बने हुए उन स्टेशनों में माल गारी को रो सब्सक्राइब चलने वाली पहली बुलिट ट्रेन की भी बात की गई है इसके अलावा अन्य बहुत सरे हाई स्पीड कोरिडोर बनाया जा रहे हैं जैसे दिल्ली चंडीगर अमरसर पूरे मुंबई एहमदाबाद इसके लावा बहुत साई ट्रेन अभी चला भी दी गई ज से दिल्ली को ले करके यह भी आपकी सबसे तो कुछ ट्रेने अभी ट्रायल पर चल रही है जो सेमी हाई स्पीड है एक सो साट किलमेटर पर गंटे की रफ्तार से चलनी शुरू हो चुके है ठीक है इसके बाद जो है आपका दिल्ली मुंबई और दोगी गलियार आपका है तो इंडिस्ट्रिल कॉरिडोर को डिबलप किया जा रहा है जिसमें केवल और केवल यह रहेगा कि जितने भी आपके निवेस वा ब्यापार को पुरसान देने के उद्देश से इसको डिबलप किया जाएगा दिल्ली से मुंबई तक आसानी से जो आउसन रसनात्मक परियो तो वायू परिवहन को आपको पता है कि भौतिक द्रिश्ट से हमारा देश बहुत विशाल है विबित्ता युक्त है कहीं परवत है कहीं पठार है तो ऐसे बहुत दिक्कत होती है कि आप सडक से जाएं या फिर आप रेल से जाएं तो ऐसे में सबसे जारत बढ़िया क्या ह सीधा सूपरमैन बनके जाएं उड़के जाएं तो वायू यान तीब्र गामी साधनों में सबसे महत्यपूर्ण है और इसके माध्यम से ही देश में विभिन्ने चेत्रों पर हमने बहुत सारे एयरपोर्ट डिवलप कर रखे हैं और इसके में भारत का विश्व में सर्वोच इस्थान भी है भारत में वाई परिवान के सुरुआत 1911 से हुई यह फैक्ट आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इलहाबाद से नैनिक के बीच में विश्व एयर वेज कंपनी की स्थापना की गई 1923 में इंडिवेशन एयरवेश कंपनी की सथापना की गई जिसने लहोर से कराची के 20 भीमान सेवा संचालित की को और फिरटा आएगा 1931 अटाटा एयर्वेश थीक है 1935 में ताटा एयरवेश दौन्बई मुंबई दिल्ली मार्क पर बिमान सेवा प्रारम की तो इस तरीके से देश में अभी बरतमान में 21 वायू परिवाहन कंपनिया स्थापित हो चुके हैं टोटल 21 हो चुकी हैं जिनका लगातार 1903 में भारत सरकार ने आधिस ज्यादा कंपनियों को राष्टिक्रित कर दिया ठी कई निगम बन गए भारती विमान निगम इंडिया एरलाइन्स कार्पोरेशन के अंतरगट आठ कंपनियों को सामलित कर दिया गया ठीक है 1997-1999 में इंडिया एरलाइन्स जो है डेवलप की गई और इसके बाद जो है इसका मुख्याले नई दिल्ली पर बनाया गया और च्छान वे देशों के साथ भारत को जोड़ दिया गया इंडिया के माध्यम से और इसके तहित बरतमान में बहुत सारी कंपनिया है और भारत में चार बड़े हवाई अड़े डिबलप किये गया है मुंबई कलकत्त दिल्ली चन्नाई में और इसके बाद 86 देशी हवाई अ हवाई uthodos को डिबलप किया गया ठीक है अंतर आश्टी हवाई अड़ों की भरतमान में संख्या 25 से टोटल अंतर आश्टी हवाई अड़ों में आपका जवाललनेर हवाई फिसको तक्रूज हवाई अड़ भी बोलते हैं सुभाथ चंदर्यबोस हवाई अड़ा है दम द इड़्री आपकी अंतर थी हाई है अड़ी में दूसरी है प्रधान हुआई एड़्रकमें तीसरी मद्रिम्हारी हाई एड्र Twitch के लूप में तो पूरे भारत भर में होई हैं ये पिर्वाय्ट बना दिया कहां से कहां तक बनेगा गंगा से लेकर गंगा से लेकर ये इलहाबाद से लेकर के हल्दिया तक यानि गंगा से लेकर भागी रती और हुगली नदी तंत्र तक यहां से प्रयागराज में तो गंगा कही नाम है उसका पश्ची मंगाल में आपका वह भागी रती के नाम से और गोसित किया गया सकताइस अक्टूबर 1986 को पदा नहीं कब चालो होगा ठीक है अभी समय लगेगा इसमें और यह आपका उत्तर प्रदेश विहार जारखंड पश्चिम मंगाल से होकर गुजरेगा ठीक है तो हल्दिया से फरक्का फिर फरक्का से पटना पटना से फिर आपका इलाहबाद यह तीन छेत्रों में इसको विभाजित किया गया ठीक है और इसमें 25 मीटर उंचा एक बांध भी बनाया जाएगा कि दूसरा राष्ट्री जलमार्ग आपका है एक तो यह हो गया पहला इन डबलुवन दूसरा कहां से कहां तक है दूसरा है सदिया से धुबरी ठीक है सदिया से धुबरी यानि सदिया असम में और धुबरी असम में तो पूरा ब्रह्म पुत्रा के उपर यह बनाया गया है इतना है 205 किलो मीटर है इसका विस्तार जो है केरल के पश्मी टटी चेत्र में है ठीक है केरल वाले चेत्र में बन रहा है और इसमें 24 गंटे 9 कायन की सुभिधा प्रारम हो चुकी यह देखे केरल है लेकिन विस्तार जादा नहीं है इसका ठीक है इसने अपना काम सुरू कर दिया है इसके बाद यह आपका पश्मी टट नहर उद्द्योग मंडल नहर चंपा कारा नहर तीनों को मिला करके टोटल यह 205 किलो मीटर तक बना हुआ है ठीक है पेरियार नदी पर यह पूरी परियोजना है नेशनल वाटर वे मार्ग तीन चौधा आपका जो है व वजीराबाद विजयवारा से लेकर कृष्णा नदीता के जोड़ेगा अपस में ठीक है तो यह जलमार्ग 1095 किलो मीटर लंबा है तो चौथा आपका कहां पर है गोदावरी कृष्णा के बीच में बनाया जा रहा है पांचवा आपका जो है यह 24 नुमबर 2008 में इसे भी ज द्रबतिया तक साइस को कीं है कियो गया पांच वांग और एक आपका बाकि जो है छट्वा एक बार देखली तगी फिर परकी आपके छोटे-छोटे ठीक है यह हो गया आपका 6 आपके बाकी के जितने भी हैं जलमार्ग आपके अभी गोसित किये गए हैं बहुत पुराई नहीं है भारत के तीरा पुल बड़े बंडर्गाह हैं दो बारत को प्रमुक बंडर्गाह्ओं में बाटा गया है फिरा प्रमुक बंडर गाहों में पहला ह elim कांडला कांडला आपका पड़ता है गुजरात की रनौफ कक्ष में ठीक है ज्वारिय बंदरगाह है दूसरा आपका है मुंबई बंदरगाह ठीक है मुंबई बंदरगाह आपका सबसे ब्यस्ततम बंदरगाह है और यह वर्सभल खुला रहता आपका सबसे अधर काम ही होता ह इसको न्यावा सेया भी बोलते हैं ठीक है दस किलो मीटर यह दच्छनी अलिपेंटा गुपाओं के निकट बनाए गया है और इसका नाम रख दिया गया है जवालाल नहरू बंदरगा तो तीसरा बंदरगा आपका यह जुआ यह आपका न्यू मंगलूर कोचीन दोनों के मदधवस्तित करनाटक पास न्यू मंगलूर में यह बंदरगा तीक है राश्ट्री राजमार्ग 17 जो है इससे यहां से जाती हैं अगला है कोचिन कोचि कोचि केरल के तड्पर प्राक्तिक बंदरगाहा तीज़ा के बाद आपका नेक्स्टर है नाम्य चन्नई बंदर गाह चन्नई यह सबसे पुराने बंदर गाहों में एक और यह कृतिम बंदर गाह थेका यानि प्राक्तिक नहीं कृतिम तवर पर इससे बनाए गया है फिर आपका विसाखा पत्नम काकी नाड़ा टट पर आंध्र प्रदेश के पास स्थीथ और पोत निर्मार मरम्मर उद्द्धो काफी चीज़ यहां पर डिबलब्ड है एक चीज जाने लिए भारत का सबसे गंदा गहरा बंदर गाह गंदा नहीं बारत का सबसे गहरा बंदर गाह यहीं प्राकितिक बंदर गाहों में ठीक है यह ध्यां दखिएगा दूसरा आपका पाराद्यूप पारद्यूप उडिशा में पड़ता है पारद्यूप कुलकाता वह चिन्नई के बीच कटक से सौ किलोमीटर दूर महानदी डेल्टा के उडिशा के पास इस्तित्य है यहां मुक्तिया जापान से कच्चा लोहा निर्याद किया जाता है ठीक है और इसका पो हल्दिया ग्यारवे नंबर पर आपका हुगली नदी पर अवस्तित है और बंगाल की खाड़ी से 128 किलोमीटर अंदर इस्तित है इस तालबाग से ठीक है और अंग्रेजो द्वारा इसको डेबलप किया गया था भारत की पहली राद्धानी जो है कोलकाता ही थी आर्थिक त है अंदर है 128 किलोमीटर अंदर कोलकाता अंदर है हल्दिया आपका ठीक है दोनों एक दूसरे से काफी दूर है अगला नेक्स्ट है इन्नावर बंदरगाह इन्नावर बंदरगाह आपका तमिल नाडु पे है चन्नाई के उत्तर में अवस्तित है 2001 से परचालन चालू हुआ कंप्राइस्ट बंदरगाह है कोई तरीके से ठीक है चन्नाई से 24 किलोमीटर उत्तर पे अवस्तित है और काफी काम जो है यह समाल लेता है चन्नाई बंदरगाह के जब से बना है तब से उसका थोड़ा सा बहुत हलका होगा अगला है पोर्ड ब्लेयर आपको पता ही है सागर माला परियोजना सागर माला परियोजना भारत माला परियोजना अलग चीज़ है सागर माला परियोजना अलग चीज़ है सागर माला परियोजना से जितने भी बंदरगाह है इन सब को जोड़ करके हमें सडकों को आपस में जोड़ देना है ठीक है जितने भी एक लिए ते रवड़े बंदर का पिंटू-पिंटू बहुत सारे लोड़ाही सों उनको थे इन्हें झाहन तो सागरमाला-पर्योजना वारे मैं 24 सब्दस्स लिख लीजी इस परीयोजना की गोस्ण पंद्रा-ःगस 2003 को की गई अटल बिहारी बाचपेजी के द्वारा की गई यह परियोजना देश के सभी बंदरगाहों को यह परियोजना देश के सभी बंदरगाहों को आपस में जोडने से संबध है इसे सागर माला इसलिए कहा जाता है कि इसे सागर माला इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंतरगर्द कि इसके अंतरगर्द देश के प्रमुख और गैर प्रमुख बंदरगाहों को कि नई तक्नीकी से युक्त करना तथा समुद्री व्यापार को बढ़ावा देना ठीक है तो पंदरा गज़ दोजार चौदा को प्रधानमुख नर्द मोजीजी के द्वारा सागर माला परियोजना को स्विकरत प्रधान कर दे गए अटल विहारी वाचपे जी के टाइम पे इसका प्रोजेक्ट रखा गया था प्रारम कर दिया गया है प्रधानमुख जी के द्वारा तो पंदरा गज़ दोजार चौदा को यह परियोजना क्या हो गई स्विकरत प्रधान कर दी गए तो समुद्र टटिये राज्यों के लिए एक महत्वा कंशी प्रियोजना है इससे ना केवल बंदर गाहों का विकास होगा बलकि बंदर गाहों के द्वारा विकास सुनिश्चित किया जाएगा वहां से एकॉनमी को हम बड़े इस तर पे लेकर के आएंगे और विशेस आर्थिक छेत्रों में हम सड़क परिवान के माद्यम से समुद्र टटिये छेत्रों को रेल परिवान और सड़क परिवान वाई परिवान जल संपर्क को सब एक साथ जोड़ पाएंगे ठीक तो ये हो गया आपका बंदरगा भी हो गया आपका अब आगे हम चलते हैं नेक्स्ट भारत में पाइपलाइन पाइपलाइन भी था ना आपका एक तो पाइपलाइन आप लोग कह रहें कि यह ही नहीं तो भारत में पहली pipeline डिकबोई से बरावनी जहां पे पेट्रोलियम सोधन का रिखाने हैं तो वहां से पेट्रोल आएगा कैसे उसके लिए pipeline बिचानी पड़ेगी आपको तो भारत में पहली pipeline डिकबोई से बरावनी वर्स 1964 में बनाई गई ठीक है तो जहां पे तेल कुए है जैसे कि अब ये तेल कुए हैं, आपका नहर कटिया है, मोरान हुजरी गंज है, तो यहां से कच्चा तेल सोधन को बरावनी रिफाइनरी तक लाने के लिए, पेट्रोल तो निकाल लिया लेकिन और लाएंगे कैसे रिफाइनरी तक, तो रिफाइनरी यदि वहां से लाएंगे परिवान सड़क परिवान के मद्दम से तो कितना लाओगे कितने कितने लीटर लेके आओगे कितने बड़े ट्रक होंगे आपके पास वाइव यहां से लाओगे तो कितना लाओगे आंत्रिक जलियान है नहीं आपका तो बेतर क्या है सीधा pipeline ही लगा दो नल खोलो निकलने लगए सबसे आसान तरीका सस्ता और नहीं तो प्रेट्रोल के मांग फिर पता चला सर्क फोड़ रहे हैं एक दूसरे का साइकल से चल रहे हैं नहीं कर बहुत महेंगा हो जाएगा तो इसलिए pipeline काम है इसका transportation करना जहां पर आपके तेल सोधन जहां से कच्चे कुए कच्चा तेल निकल रहा है उसको रिफाइनरी तक पहुंचाना ठीक तो पहली pipeline आपकी कब बनाई गई डिकबोई से बराउनी तक बराउनी कहां पे बिहार में बिहार में बराउनी रिफाइनरी आपकी ठीक है इसके द्वारा आसम में तेल कुए अटिक अच्छा तेल को सोधन है तू बरावनी रिफांडी तक लाया जाता है ठीक है ठीक है ठीक है फिर अब वहां पर तेल सोधन हो रहा है तो तेल सोधन के बाद उसका डिस्ट्रिब्यूशन भी जरूरी है है दिस्ट्रिब्यूशन के लिए और पाइपलाइन बना दी के तो बरावनी से कानपूर अब बना गई गई ठीक है वहां से जो सोधित तेल होता है उसको कानपूर तक कंपूर तक ले आते हैं अच्छा तेल था वो पूरा हल्दिया से आकर के मतुरा रिफाइनरी से बजार थे छेत्र तक पहुंचाया जाता है तो ऐसे करके पूरे देश भर में बहुत सारी रिफाइनरी बनाई गई है ठीक है कि सबका नाम लिखवाना आप लोग एक बार देख लीजेगा अब बात करते हैं मेरे ख्याल से अंतिम ही टॉपिक होगा भारत की प्रजातियां और जंजातियां ठीक है तेक बार देख लेते हैं साहिव मानचीत हूं मानचीत हुआ पास सारे थे तेल सोधन सरीयंत्र देख सकते हैं अब अभी एक बार देख लेते हैं यहां पर भी कहां कहां पर हैं तेल सोधन सरीयंत्र यह देखिए यह कच्चे तेल के छेतर नहीं है लेकिन यहां पर तेलों का क्या किया जाता है सोधन किया जाता है मतुरा आपका हो गया यहां पर दे चिंदखनी नागापतिनम कोची मंगलोर ठीक है मुंबई यह सारे आपके यहां पे मिलेंगे इसके बाद भारत के तेलवा गैस पाइपलाइन छेत्र ठीक है तो यह आपके जितने भी इदेखें पाइपलाइड छेत्र हैं यह आपकी पूरी पाइपलाइन बिच्षी हुई ह पूरे भारत भर में यहांप लेकर डिक बोई से लेकर यह आपकी घई हुई है ठीक है यह आतकी बरावनी की की बरत्मार में कितनी चल रही है तो जो इस डॉट में हैं बाकी कुछ प्रस्तावित हैं कुछ आपकी गैस पाइपलाइन बनाई जानी है तेल सोधन कारकाले ठीक ठीक धातिक उद्ध्योगों स्जूड़ा हुआ था अब हमें जन्जातियों का देखना है अधिक औरफिड्योग सस्मेंट और तो कागज फचानें canis चीनी द्योग मनें युद्योग और मुंद्योग और मौंनियन द्योग मैं आपको स्वाडिम चतुर्भूच पर योजना है यह पूरी के पूरी पूरी तो भारत के कहां पर कौन से रेल्वे जोन है ठीक है यह रेल कोच फैक्टरी का पूर्थुला में है मैं आपको यह पीडिया फुपलब दे करा दूगा अप लोग इसको योज कर लेजेगा दो दो जगें लगा दूगा जादे इस एकडमी के एप में भी लगा दूगा और टेलीगाम चैनल पर दो जगा भारत के अंतर अश्टी हवाई एड़े तो हवाई एड़े यहां पर सारे दिये गए हैं जहां पर अंतर देशी जल परिवहन यह आपका बना हुआ है आपका जियोन खली से लेकर तलचर तक है ठीक है तो यह आपके पूरे नहीं सिकस यह आपका भांगा से लखीपूर्त या टेकर तो इस तरीके से बने हैं आपके राष्टि जल्मार्ग पिर यह प्रमुफ बंदरगान एक बार यह देख लेते हैं खिश्त यह पूरे हैं क्रम से देख लीजे आप लोग कह रहे थे हल्दिया यहां पर है कोलकाता यहां पर दोनों अलग अलग बद्दर गाएं दोनों में दूरी है पारद्यू पुडिशा में हैं विशाका पट्टनम आपका अंद्रप्रदेश काकी नाड़ा मचली पटनम सारे यह आपकी है भारत की जन गर्णा होएं जन जातियों का देख लेते हैं नहीं तो फिर मैं आपको ऐसे बता दूंगा कि यह आपके पूरी जन जातियां तो भारत में विभिन राज्यों में अलग अलग जन जातियों का निवास है हर जगह पर टोटल मैंने कितने परसेंट बताया था है इस्टी कर्टिगरी का आठ दिसम्लो छै प्रसत अंसूची जन जाति के लोग हैं भारत में तो कहां पर कौन सी जन जातियां रहती हैं देख लेते हैं एक बार सबसे यह आपकी जंबू का स्मेर की जन जातियां हैं बक्करवाल गुजर मौन चंगा वाल्टी गद्दी सि जार इहां जानकारी जैसे एक मालो सबसे बड़ी बड़ी जन जाति समू कौं साह तो गोंड़ी जन जाति को सबसे जदा है ठीकत मद्ध प्रदेश میں भी हैं और गोंड़ी जन जाति है आपका 46 घर मैं भी है सबसे बड़ी जनजाती प्रदेश है आपको फिर इसके बाद भील का नमबर आता है भील आपको भी उत्तरबाद के कई छेत्रों मिल जाएगी गुजरात में भील, बंजारा, बार्वा, बारली, खीरी, धोडिया, कॉंगड़ा, कोली, पटेलिया, पोमला, चारण ठीक है, दमंद्यूप में धोडिया, सिद्धी, बरली, जनजाती पाई जाती है दाद्रयम नागर हवेली में वरली, कलोडी, कोकना, नायकड़ा, ठीक है गोवा वाले महराश्टवल छेत में बर्दा, बावचा, भील, भुंजिया, बिर्हुल, धनवार, धोडिया, कोली इसके बाद गोवा में धोडिया, बरली, करनाटक में बरला, चेंचू, कुरुंबा बजन जाती, मलेरू, टोड़ा तोड़ा जन जाती, आपकी नीलगीरी की पहाड़ियों वाले छेत में पाई जाती है, सोलगमा जन जाती, राथवा जन जाती, पिनियम, कुर्मू, कुर्दू, लक्षदीप में मलामी बजन जाती, केरल में मोपला, मोपला बिद्रो हुआ था आपका, 1921 पे बड़ी फेमस है और इसके 200 साल पूरे होने जा रहे हैं अगले साल, ठीक है तो इससे जुड़ा हुआ कोश्चन है, किसान थे मोपला, मुस्लिम किसान थे, इनका बिद्रो था, पिट्सस के खिलाप और राजी के खिलाप, अगला है, नेक्स्ट है, नायर, मलकारा, अलवार, अदियान, कादर इरूला, ठीक है ये आपकी केरल के हैं, तमिल नावड में टोडा, कुरूंबा, टोटा, इरूला, बढ़गा, नेक्स्ट है आपकी आंद्र प्रदेश में चेंचू, लंबाडी, यनाडी, यरकुला, संबरा, खोंड, बगाता, कुलिया, यायक, कॉंडा, कोया, केपचा, और अंग, मुंडा, नेक्स्ट आपका है, यहां पर ये मेगाले वाले छेत में, गारी, खासो, जहनतिया, मिकिर, होजांग, हमार, लखेर, समेंत, मिजोरम में, मिजो, लखेर, पावी, चक्मा, गारो, कुकी, हाजमा, यहां पर पूरा जंजाती समूँ है, देख ठीक है, वाणड के अंदर भी विभाजन है, वैसे जंजातियों में भी जंजाती समूँ है, जंजाती समूँ के अंदर भी वाजन है, ठीक है, मिजोरम में, मीजो, लखेर, पावी, चक्मा, गारो, कुकी, हंगमा, मडीपूर में, हंगामी, को, कौम, कुकी, माओ, मारिंग नागलेंड में नागा, कोयांक, सेमा, गारो, कचारी, कूकी, रेगमा अवडांचल प्रदेश में चक्मा, डिम्शा, मिकिर, हाजेंग, थाएंग, कचारी, लुगमा, बोरो नेक्स्ट आपका, बिहार में, बिहार में आपकी बैगा, अशुर, खोंड, उराओ, बिरहोर, बेदिया, बंजारा, जारखंड में, संथाल, मुंडा, हो, बिरहोर, खोंड, उराओ, कोरबा, खरिया, माल, पाहडिया, अशुर, भुया, उत्तर प्रदेश में आपकी प्रमु say 튀 Asia बुखसा जाउनसारी यह उत्त्रकंड में भी पाई जाती यह है यह आपकी उत्तर परदेश में भीपाई जाती से अर brag नाड़ा में मीड़ा है मेयो जन जाती है मद्धप्रदेश में भील अगरिया कोल काकू कमार बैगा गोंड जन जाती है ठीक है तो इस रिसाप से भारत की प्रमुख जन जाती है अब इनके बारे में कुछ छोटी-छोटी भी सहस्ता हैं हम लोग देख लेंगे तो गई आपक यह यह राज्यों का अपना सब्सक्राइब और अट्र सरकारों के द्वारा पूरा और राजपाल करते हैं राजपाल महोदे आप देख어지 सरकार के द्वारा कई आपके आडिकल एंपर आपका है आडिकल 59 अपका है आडिकल 30 यह है जनजाती जनजाती सब्द संभिधान में कहीं भी परिवासित नहीं किया गया इसी सब्द जो है अनसूची जाती सब्द कहीं पर इसकी परिवासा नहीं दी गई है लेकिन भारती संभिधान में अनुख्षे 341 है जहां पर जो है इनको इनके बारे में चर्चा की गई है ठीक में बैदिक काल में अंसूची जाती को चंडाल कहा जाता था चंडाल नाम से इसको बोला जाता था ठीक है और इसके बाद भारत में किसी भी जात को अंसूची जाती कोसित करने का अधिकार इसको है भारत के राष्टपती को है भारत के राष्टपती किसी को भी ठीक है और 1935 इसका जो अधनियम था वहां पर अंसूची जाती को जो है अचूतों के अचूत लोग जो थे जो पूरा समाज का अवर्ण ऐसा वर्ग था जो अचूतों की स्रेडी में आता था उनको अंसूची जाती के नाम से इसको बनाय गया फिर बाद में लगातार जो है संविधान में फिर इन जीजों को के बारें परिभासित किया गया तो इस टेट वाइस आख्रे जाते हैं अंसूची जन जाती एस्टी को ले करके थोड़ी से दो चार बाते हैं यह समय लिजे सबसे पहले इनके लिए एक आर्टिकल बनाय गया संविधान का कौन साइब कौन से अंसूची क्या पांचवी अनसूची दो अनसूची पांचवी और छट्य अनसूचीosti के लिए पाचवी अनसूची का मतलब है एम इंट्यम को छोड कररा बाकी जितने भी राज्य हैं वहाँ पर दी अंसूची जंजाती 6 त्रकोसित करना तो कौन करेगा राज्ट पती और अंसूची जंजाती में गोसित कैसे करते हैं क्या क्या चीज़े देखी जाते हैं पहली बात आदिम जंजाती की विसेष्टाएं होनी चाहिए यानि कि जो हमारे प्राचीन पूर्वस्त है उससे जुडाओ होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई नयाब जिसे आप में प्रवेश कर जाएं जंजाती चेत्रों में आप लोग जंगलों में रहने लग ज चाहिए समान समुदायों से मिलने में उनका संकोच होना चाहिए हमारे साथ हिल्मुल नहीं सकते हैं उनकी अपना खुद का कल्चर ऐसा होना चाहिए तो इस आधार पर जो है इनको क्या किया जाता है अंसूची जंजाती के तौर पे भारत के राश्पती को रेक्मेंडेश के द्वारा इनको आदिवाशियों का पिता भी बोला जाता है इनके द्वारा प्रयोग किया गया था इसके बाद जो है समिधान निर्मात्री सभा में जैपाल सिंग सरप्रथम जंजातियों में आदिवासी जैपाल सिंग जो है आदिवाशियों के समिधान सभा में प्रति यहां पर दिया गया है और इसके बाद एक एक करके थोड़ा सा जन्जातियों के बारे में पिसेश छेत्र का इनका एक बार चर्चा-पर्चा कर लेते हैं एक एक जंजाती को पकड़ेंगे संथाल जंजाती ठीक है संथाल जंजाती मुख रूप से जारखंड में पाई जाती है इसके बाहर भी यह पाई जाते हैं लेकिन सबसे आदा यह कहां पाई जाते हैं जारखंड में संसा यह से बाहर यह बंगाल बिहार उडिशा मद्यप्र और यह सरना धर्म का पालन करते हैं ठीक है विवाह को बापला कहते हैं यह संथाली इनकी भाशा है और लिपी ओल्चिकी है ठीक है इसके बाद दूसरा है गोंड जन जाती भारत का सबसे बड़ा जन जाती समूंग जन जाती है और यह भारत के मैदान से लेकर के गोदावरी नदी छेतर तक पहला हुआ है आश्ट्रेलाइड नट से यह भी है आश्ट्रेलाइड नसले से जुड़ा हुआ है द्रबिडियन परिवार की एक जन जाती है पांचवी और छट्वी सताब्दी में दच्छन में गोदावरी टट से यह मद्ध प्रवेश कर गए थे ठीक है तो यह आपका इनका जो है जन जाती भासा गोंडी है और द्रबिड परिवार से जड़ाव रखते हैं एकला है मुंडा मुंडा जन जाती कहां से हैं सबस्यादा जारखंड वाले छेतर से छोटा नागपूर पठार से बाकि इसके बाद यह द प्रेजों के खिलाब जो है बड़े इस्तर कांदोलन चालू किया और इसको लेकर के भी आपका जो है इसको लेकर एक अलग प्रटिकुलर में क्लास फिर लूँगा बिर्सम उंडा को लेकर के चारखंड वाले चैनल पर ठीक है नेक्स्ट है आपका बोड़ो जन जाती जो ह सबसे सबसे जाता हैं और आप देखेंगे धनौसमंट मतलब ने पहचान है और काई बार जब मुगल आकरमर और यह सब होती थी तो यह एक्टिव हो जाते थे उस दवरान पर और ऐसा माना जाता है कि यह एक तरीके से गुरिल्ला युद्ध पद्धती में अपने आपको बहुत ज्यादा सक्षम थे जन जाती ठीक है नेक्स्ट है आपका खासी जन जाती आपको पता है मेगाले की प्रमुग जन जाती है इसके बाद यह असम बंगलादेश के कुछ छेत्रों में भी रहते हैं इसके बाद सहरिया जन जाती है मद्ध प्रदेश की प्रमुग जन जाती है सहरिया ठीक है इसके बाद सहरिया जन जाती के मुख्या को को तवाल कहा जाता है मीड़ा जंजाती राजिस्थान की प्रमुग जंजाती है ये और मीड़ा का मतलब जो मतस्य जाती से जुड़े हो मतस्य भगवान से जुड़े हो मतस्य भगवान के बंसज हो ठीक है पहला उतार विष्णु का मतस्य था ना तो उसी से अपने आपको पास रहते हैं यह और अंग्रेजियों के सासन के समय लोहे की खान और उनको पिगला कर धातु बनाने का काम करते थे और बरतमान में जो है एक जाती समूं के तौर पे नमक बनाने का काम करते हैं अगर यह जंजाती के लोग नमख बनाने का काम करते हैं उत्तर प्रदेश और 36 गड़वाली सहत्र में जायता है ठीक है एक आपका लला जंजाती ए की देस्षन भारत की जुद झाती है नील गुरि की पाहडियों पर निवास करती है स्याम बढ़ के आदिम जाती के लोग है ये ठीक है और इनको जो है ये ऐसा इनका मानना है कि मृतकों को गाड़ने की प्रथा है और गाड़ते समय उनको जो है पदमाशन की अवस्था में बैठा करके मस्तस को उत्तर की ओर रख देते हैं इरुला जन जाती के लोग ठीक है उ और इनकी इस जन जाती में लगवक 16-17 उप जन जाती भी है इसके बाद ये जंगली जानरों का सिकार करना योद्ध जन जाती है जूमिंग कल्टिवेशन इनमें बहुत ज़्यदा फेमश है इसके बाद नेक्स्ट है आपका अगला है लेप्चा जन जाती तो इसे रोंग जन जाती भी कहते हैं लेप्चा जन जाती को सिक्किम बाले छेतर में सबसे आदा पाए जाते हैं ये पसुपालक समधाय होता है ठीक है अगली है डिमाश जन जाती आपका ये भी असम की प्रमुख जन जाती है तोड़ा जन जाती नील-गीरी के परवतों में रहती है और इनमें बहुपती प्रता मतलब एक मैला कई पतियों से विवा कर सकती है यह इनका प्रमुख है इसके बाद भूमद सागरी जन जाती है अगली है उराव जन जाती उराव जन जाती यह कुरुख भासा बोलते हैं प्रोटो अस्ट्रोलाज समूग के हैं अगला है गसरिया जन पूतों के बंसज हैं और राजिस्थान की जन जाती है उराव जो है जहारखंड की जन जाती है बुक्सा जन जाती उत्त्राखंड नैनी ताल देरादून के तरही भागों में पाई जाती है खारू जन जाती उत्तरपदेश उत्त्राखंड के तरही भागों में पाई जात है यह पित्र सत्तात्मक समाज है यहां पर बहुपती बिवाहा भी प्रचलित है समाज पित्र सत्तात्मक होने के बाजूद भी बहुपती बिवाहा प्रचलन होना यह थोड़ा समझ से बहार है या तो एफेक्ट गड़बर है या तो इसमें वो सकता सही भी हो अगला है भोटिया जनजाती भोटिया जनजाती में समाद में एक पत्नी प्रथा है और पती के मृद्ध के बाद विदुवा दूसरी साधी नहीं करती है इसमें कि कहें एक पत्नी पत्रहुक्त दोनों करते हमेंटंड भी नहीं करता है सब्सक्राइब, को सब्सक्राइब? कि लगबग लगबग complete कितने टॉपिक कि हमने आज क्या क्या बचा नहीं क्या बच गया यह बताईए सोचिए सोचिए नहीं डोड़ पाएंगे हाँ बताईए पसु पालन अभी कर लेते हैं एक मिनट में यहीं बचा है अभी अभी तुरंत करते हैं पसु पालन आपके लिए बचा है एग्री कल्चर के साथ वैसे हो जाना चाहिए लेकिन मैंने सोचा कि शायद आप लोग पसु अब करेंगे कैसे पसु पालन नहीं नहीं और पसु पालन के लावा नेक्स्ट तो सोचिए अ अधियान रखेगा आपको पकड़के पीड़ भी सकते हैं लोग नदी जोड़ोपरयोजना दर अब यूझा नदी जोड़ोपरयोजना भी कर लिए छे क्यों जुड़वा रहे नादियों खो भी जुड़वा रखे छे नदी जोड़ोजना दर असल Uneika यह एक संकल्पना है जो की धिरे धिरे अब संकल्पना स्वरूब में भी आ रही है कई नदियों को आपस में हो जाती है कि मांसून के समय पे उत्तर भारत कि नदियों में अतरक्त जल आ जाता है और दचन वहरत के नद言 वِचारी मांसून के बाती है है इसके बाद उनके पास जलकी नितांत कमी हो जाती है तो इस समस्या के समधान को ले करके बहुत सारे भूब गेरबा या फिर भूगल बेटता बैठे और उन्होंने का कि नदियों को अपस में जोड़ देना चाहिए लगबग उन्हों है इसको बेवहार में लापाना उतना ही कठीन है क्योंकि जो भोगोलिक सनचना उसके विप्रीत आप नहीं जा सकते हैं और प्रकति के साथ खिलवार भी है एक बार हम यह कर सकते हैं कि दो स्थानी नदियों को आपस में इंटर लिंक कर सकते हैं नहर प्रणाली के दौरा जो की लगातार वही रहा है लेकिन कोई यह कहे कि हम कावेरी को गंगा से जोड़ेंगे उससे मुरक को यादमी नहीं होगा कैसे जोड़ लेंगे ना गोदावरी को गंगा से जोड़ लेंग जल को अत्रिक्त जल को ताकि बार प्रबंधन की समस्य का समदान किया जा सके जल नौकायन जलनो कायन परिवाहन को डिबलफ किया जा सके ऐसे खुब सारे पोजिट्व पॉइंट बताने फिर बाद में उतराना निगेटिव है ठीक है निगेटिव क्या हो सकता पहली बाद प्राकति प्रकति से छेंड छाड़ है पहली चीज तो यह ना दूसरा एक चीज यह बताए मांसून के टाइम में मांसूनी जर्ण नदियों में तो ऐसे भी पानी होता है ठीक है और आप औ उस समय पानी कैसे ट्रांसफर करेंगे इससे बाड़ प्रबंदन की समस्य का समधान नहीं हो पाएगा तो आप इसके दोनों पक्षों को लिखेंगे पक्षभी भी पक्षभी पांच-पांच पॉइंट आराम से लिख सकते हैं कोई बहुत बड़ा इसू नहीं है ठीक है त सतलज यमुना लिंक बनाया जा रहा है दोनों को आपस में नदियों को जोड़ा जा रहा है ताकि जोड़ देंगे तो क्या होगा जो बीच का छेत्र है आपका क्योंकि हरियाना के पास पानी नहीं है लेकिन हरियाना के पास पानी नहीं है क्यों हरियाना के पास पानी क्यों उनको सिंचित कर दिया जाएगा ठीक है तो ऐसी इस्थानिय परियोजनाय बना सकते हैं अब कंक्लूजन में जा सकते हैं इस बात को कि उत्तर भारत की नदियों को हम आपस में जोड़ सकते हैं और दच्छिन भारत की नदियों को आपस में जोड़ सकते हैं जिससे हम इस्था को आप इस तरीके से ले सकते अब कुछ सोचे पठार को कैसे काट लेंगे पता नहीं किस ने दिवां मैदान और पठार की कोई बराबरी है फिर बीच में बिंद्याचल पर वह स्रेडी आ जाती है वह अलग कैसे तोड के कैसे बना लेंगे ऐसे पॉसिवल नहीं है ठीक है तो हो पूरे होंगे में पास टॉपिक सारे है अगला नंबर इसी पासु पालन पर ही हुमन अच्छे घरवार भरोसा नहीं करेंगे आज दो नहीं करेंगे आज और अब कहीं और तो ने बैठते है तो हमारे देश में अधिकान जनसंख्या साकारी है ठीक है जाए टा लोग हमारे देश में साखारी हैं और जो हमारे क्रिसक समुदाएं तो दोधारू दो दुधारू पस्वों को कम से कम पालन करते हैं पहले उसका महात तो ज़्यादा होता था क्यों क्रिसिकारे में पस्वों की संलगनता पर्याप्त होती थी लेकिन अब धीरे-धी क्रिसिकार से पसु हटते जा रहे हैं मसीने उसका इस्थान लेती जा रही है लेकिन इसके बावजूद भी पसु पालन भी अपने आप में बड़े इस्तर की आये का स्रोत है ठीक है तो हमारे देश में पसु पालन को लेकर के सरकार के द्वारा प्रसाहित किया जा रहा है और पसु पालन के माद्यम से विवन्य प्रकार के खाद्य पदार्त खाद्यानों का भी पिकास हो रहा जैसे कि दुध दूध हो गया दूध उत्पादन तो क्रसक अधिक से अधिक दुधारू जनवरों को क्या करते हैं और भारत सरकार को ले करके भारत सरकार के दोर्विविने सहकारी समितियों में वो अपने दूद को बेशते हैं ठीक है आपने नाम सुना होगा 1965 में वर्गीच कुरियन के अध्यक्षता में राष्टिय डेयरी डि प्रारम हुई तो यह आपका लाल बहुत सास्त्री थे उस समय और उसी टाइम पे आपका वर्गीज कुरियन की अध्यक्सता में क्या बनाए गया राष्टी डेरी डेवलप्मेंट बोर्ड एक सहकारी समिती थी कॉपरेटिव सोसाइटी थी और इस बोर्ड के द्वारा ही इस समय जो तेजी से दुख दुथ पादन हुआ तीन फेज में दुख दुथ पादन किया गया जुलाई पसु है कौन कौन से है पहली बात गाय तो गायों की तीन नसले होती है तीन प्रकार की नसले गायों की भारत में प्रचली थे पहली नसले आपकी भारवाही नसले ठीक है भारवाही नसले यह वो होती है जो नसले बजन को खीचती है ठीक है भारवाही नसले यह नसले सक्त वही नसले दूसरी है दुधारू नसले ये नसली गाये इस नसली की गाये दूद अधिक देती हैं और इनके जो बैल के इनके जो बच्छडे होते हैं बच्छडे आपके किसी काम के नहीं होते हैं ठीक है भार वहाग के लिए तो कम से कम नहीं होते हैं कुछ नसली कुछ नसल है कई सारी इसमें गायों की नसले जैसे की रेड़ सिंधी का नाम आपने सुना होगा ये लाल रंग की गाय होती है और इसमें एक होती तुर तो इस तरीके से गायों की कई नसले हैं आपकी जैसे कि थापर पर हरियाना में डॉगी देवनी ऐसी बहुत सारी नसले पाई जाते हैं ठीक एक और चली है कौन सी है एक क्या बोलत वाहिए जर सी से जर्शी मिक्स ब्रीड है ठीक है और देसी भी हो ऐसे बहुत सारी देसी नसले बी अगला वख्री पालन थीक्षinese बक्री से दो चीजे मिलता है दूध और मांस दोनों इसका जो बकर होता होता है ऊसको हलाल किया जाता है और वख्री दूद देती है गुडवत्ता के दिश्ट से बकरी का दूद सर्वोत्तम होता है बकरी को कम बे में पाला जाता है लाभर्जित किया जाता है तो इस कारण से इसको महत्मा गादी ने क्या का था निर्धनों की गाये गरीबों की गाये कौन है बकरी और इसकी कई सारी नसले हैं जैसे पस्मीना पस्मीना कस्मीर में है कुलू घाटी में भी हिमाचा प्रदेश में पाई जाती है इससे उन बड़ी मात्रा में निकलता है बरबारी एक आपकी है दिल्ली हर्याना आगराच छेतर में चंबागद्धी है ये हिमालय के पहाड़ी छेतर में है और जमुना पारी है ये गंगा चंबल नदी छेतर में हैं बीटल है आपके पंजाब छेतर में हैं ठीक है तो ऐसी बहुत सारी नसले आपकी हैं ठीक है इसके अलावा फिर आपको पता होगा कि अब आज के टाइम पे दूद के साथ होता क्या है दूद को आप देखते हैं एक आज दूद आया उसको 15-16 दिन ताकि उससे हानिकारक जिवाण उनस्ठ हो जाएं और हम क्या करते हैं दूद को समानता पैसा डिग्री सेंटीग्रेट तक 30 मिनट तक उबाला जाता है और इसको तुरंट ठंडा कर दिया जाता है तिससे जितने हानिकारण और इसको 30-30 दिन तक आराम से आप रख सकते हैं चलता है आपका दूदी पाश्चरी कृत दूद वह आता है प्लास्टिक के डिबो में वायल करने की आपको जोटनी वस लेना है पी जाना है तो आज के टाइम पे एक प्रक्रिया आपकी चल रही है ठीक है इसके अलावा गाय को लेकर के बहुत सारे मिशन चल रहे हैं बिशिया उत्तरप्रदेश सरकार जी के रहेत्ने द्वारा योगिया जी को आप जानते उनके पास मिल आजा तो हर टाइम हो गाय को गासी क्ला रहे होते हैं ठीक है तो गो पालन को ले करके बिविन प्रकार की बहुत सारी नसले और बहुत सारे उनको जैसे की गाय की कितनी नसले नागोरी नसल नागोरी नसल जोदपूर में पाई जाती है बाचूर नसल बिहार में पाई जाती है मलावी नसल मद्ध प्रदेश में पाई जाती है खेरी गड़ खीरी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है हलीकार अमरित महले तुंगुकार हसन करनाटक में पाई जाती है कंग्याल ये तमिलाणों पाई जाती है सिरी दारजलिंग सिक्किम में पाई जाती है छापाकर पाकिस्तान के सिंध प्रांत में पाई जाती है मेवाती मतुरा में पाई जाती है काकारेज जो है गुजरात में पाई जाती है रत यह आपकी नागौरी हृयाणह नुसलों का मिस्त्राण है निमारी नसल मद्र प्रदेश गे निमार जिले नर्मदा अगाडि है डांगी कलाबा थाम ठाडे अड़े महराष्ट अहमद नगर में पाई जाती है तो ऐसे करके विभिन नसले पाई जाती है विदेशी नसलों में जर्सी जर्सी अमेरिका की नसल है खुब दूद देती है ठीक है इसके बाद आपकी होलिस्टीन फ्रिजियन ये नीदल लैंड की नसल है गाय की नसल है ब्र नसले तो देश में भैस की दस नसले पाई जाती हैं दस प्रकार की तो अधिक दूद्द देने में महत्यपूर्ण नसले कौन सी हैं पहली मुर्रा नाम आपने सुना होगा रोता खिसार गुड़गाव अरियाड़ा इस छेत में मुर्रा पाई जाती है कि कि तना देती है यह दूद्द बातन 18-25-25 लीटर तक दूद्द देती है जिसमें फैट की मातरा भी खूब होती है खूब बढ़िया मोटी मोटी गड़ी गड़ी मलाई पड़ेगी खूब सारा घी निकलता है साथ परसंट से जादा फैट पाई जाता है इसमें मुर्रा में अगली है महसाना म महसाना गुजरात में पाई जाती है बढ़ोद्रा और महसाना जिले की नसल है और दुख दूद बातन ये थोड़ा सा मुर्रा से कम करती है 1200-25 लीटर तक ठीक है और सबसे कम आयू में दूद देना सुरू कर देती है इसके बाद सुर्ती गुजरात में पाई जाती है कायर और बढ़ोद्रा जिले की नसल है यह और 16 सुट से लेकर 18 सु लीटर तक दुग दुप्रदान करती है इसमें 8 से 12 प्रिस्ट तक फैट पाये जाता है फिर है भदावरी आगरा के भदावरी छेत्र की नसल है दूद में वसा की मात्रा कम मात्रा इसमें सबसे अदा होती है कुट की नसल मुर्गियों की नसल तीस नसले भारत में मुर्गियों की पायों गाती है और यह जो है आपको पताईए कि अंडा वी मिलता इससे और यद्णा भी मिलता है फूंव jumpsyre – नसल खाते-आं लेकिन तो आते होंगे पूस्ते होंगे ना कौन सी नसल है लेकर आते हो हां तो अंडा तो अंडा सब खाते हों कि साका यह नाम पर आप लोग लगली तरश сторону इनाम चैनल कर दें अरे महापुरूष नूससे चूजा पैदा कर देगे अंडस तो पैदा कर देंगे अरे बैक्टीरिया किस चीज में नहीं डैक्टीरिया हर जगें डूल भी बैक्टिरिया हर चीज़ में बैक्टिरिया लेकिन आप मुझे बताओ क्या दूद्स से जीव पैदा हो सकता है जो बकायदा संक एक अंडाव और संक्राणों का मिस्रड हो ठीक है भूड है वो आप भूड हत्या करते हैं अंडे खा करके ठीक है और क्या कर रहे हैं दूद पीके भूनत्य थोड़ना हो रही है बच्छडा उससे थोड़ना पैदा हो रहा है तो यह चीज ध्यान रखनी है मान सारी नहीं यह चीज को आप बहुत से लोग करते हैं ऐसा तो 30 बिल्कुल निकलेंगे मुर्गी बैठाई यह उसके उपर बकायदा वातावरन दीज जाए तो बिल्कुल निकलेंगे उसमें कौन सा है कि मुर्गी कोई ऐसा की प्लास्टिक से बनाके दिकाल मुर्गी के अंदर से निकल रहा है वह भी आप भ्रम में इसलिए क्योंकि उसको इन टंपरेचर पे नहीं रखा जाता उस वाइव अंडल पर नहीं रखा जाता मुर प्हटी करके कैसे कर देंगे कैसे साकारी मतलब पीएचडी कर लेने से साकारी हो जाएगा अंडा बताई आपको नहीं पता तो किस से पता चला तो पूछ रहा हूं कि क्यों साकारी हां बताई बताय थे तो भूल गया अच्छा ठेक पता जरूर कर लिजे बिलकुल लेकिन म भूण रखता है वो उससे नीचे कुछने ठीक तो तीस नसले हैं और इसमें इंडियन गेम करके सबसे अच्छी नसल होती है मुर्गियों में यदि आपको इस नसल का मांस सबसे अच्छा होता इंडियन गेम का थोड़ा महेंगी भी आती है यह ठीक है परंत यह अंडे कम ेती है ठीक है शिरafebara मांस के लिए प्रयोग होती है इसके लाफ़ पहुसरी अठीन असलेसे नूरी नूरी-सफथेद रउंकी मुर्गी होती है ठीक है काजल काजल काली की होती है याकुब याकूब जो है कलालों और काली इस तोनों र स्कॉर होता है आप जाएगे और एक का नाम होता है पीला पीला जो नसल होती है इसका सुनहरा लाल रंग कलर होता है तो तीन-चार यह प्रमुक नसले हैं फिर विदेशी नसले भी है कुछ जैसे वाइट लेग और हॉर्ण करके आती है यह लंबे सफेद अंडे देने वाली मसबूर नसले इसके बाद आपकी रो करता हूं मैं आप लोगो थोड़ा सा कम टाइम पर ज्यादा समय नहीं लाएगा अंतर राष्टी हैं लेकिन यह राष्टी नहीं है इंटरनेशनल सेंटर फॉर पोटाइटो मलब की आपका आलू का अनुसंधान के जो अंतर राष्टी संस्थान आपका सीरिया में है तो य इसके बाद आपका अंतर राष्टी इस्तर पर जो सेंटर है जनेटिक्स इंजिनरिंग और बायो टेकनोलोजी के लिए यह आपका इटली में है अनुवान सिक्ता और जयो प्रदोक्ती पर काम करता है इसके बाद आपका जो है राइस इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस् इंटरनेशनल सर्विस फॉर नेशनल एगरी कल्चर रिसर्च हेग नीडालेंड में क्रिशियन संदान को बढ़ावा दे रहा है तो इस हिसाब से आपका पसुपालन भी होगे अब बताईए अब बताईए जो सब्जेक्ट आप बोल देंगे मैं तुरण दो मिनट बाद चालू कर दिये जाएगा मेरे हिसाब से लगवख लवख पूरा हो गया हम कितने समय तक लगवख बैट चुके हैं कितना समय हो चुका है हमारा दस गंटे चाड़े-दस गंटे के आसपास में हमने कर लिया तो रफली देखो हमने किया क्या पूरा का पूरा जो सेशान हमने देखा सुरुआत में हमने भारत के बारे में समझा जितना बेसिक उसका धार भूत अवस्तती विस्तार फिर उसके नशना के बाद पिर हमने नदी तंत्रों को सारे देख लिया फिर पूरा आपको अग्री कल्चर सेक्टर देख लिया प्राक्तिक बनस्पतियां बंसंसादन देख लिया मानसून देख लिया भारत में ठीक है इसके बाद जो है आपका पूरा जितने भी इनर्जी सेक्टर है यह देख लिया इंडेस्ट्रियल सेक्टर है यह देख लिया जंजाती है यह देख लिया फिर आपका बचा क्या अग्रीकल्चर सेक्टर यह देख लिया फिर क्या बचा अब क्या है भारत के भूगोल पर जदि हम भूगोल की तरफ जाएं तब भी बहुत सारी चीजह वालग पूछेगा ठीक है पीटी में इसी के फैक्ट पूछेगा तत्थ पूछेगा ठीक है बस यह है UPSC को कोई ऐसा थो नहीं कि अलग से कोई दूसरी धरती से बना रहा है यही सारे टॉपिक है यही साफ टॉपिक से कुश्चन पूछ रहा है वह थोड़ा सा चीडियों को घुमा करेगा बाकी PSC में इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा यदि आप इसी को सही से कर लें तो इतना रखते हैं आज के सेशन में ठीक है आप लोगों को अपने लिए खुद के लिए तालिया मजानी चाहिए अरे नहीं नहीं तो यह एक इतिहासिक लास्ती हमारी इसके बाद हम हिस्ट्री इनको भी उठाएंगे ऐसे उठाएंगे अभी थोड़ा से रिलाक्स दोंगा आप लोगों को की थोड़ा टाइम ले ले लेकिन अभी मैं दो तीन चार गंटे और पड़ा सकता हूं अभी इतना नहीं है यह लग मैं पंदर मिट भी नहीं लोगा आप से दो तीन चार गंटे पूरा इसी एनर्जी के साथ कहीं है तो चल जाएगा कोई दिक्कत नहीं हो सकता पूरी नाइट निकाल दें से आप लोगा भी चल जाएगा दूसरा सब्जिक्ट चालू करते हैं बारती राजवेस्टर एड़ी करके लाए हूं है चलो फिर ठीक है यही से सेश कյा सबस्टे करते हैं बारती हैं जाएगा दो कर दो सकता चशरा भा दोगी सबस्ते हैं झालूवे